हेलो सी एम में इंटर स्टुडेंट्स हावर यौल मेरा ना में रमंदीप सिंग स्वागता आपका मेरे इशनल एफलम में अगाइज आज हम अपना सी एम में इंटर ऑडिट का मैराथॉन स्टार्ट करने जा रहे हैं तो मैं सच्चाई हैं तो मेरे मारा ना भी उता यह हम अपना स्टार्ग नने में न… तो Lock a Marathon मैंने अलड़ी YouTube पर डाल दिया है उस Marathon का लिंक मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ अब उसको भी देख लेना बहुत मजा आएगा, you will love it मैंने Lock a Marathon अलड़ी डाल रखा जून 23 अप्ट के लिए जो relevant है और अब मैं बात कर रहा हूँ Audit के Marathon की, तो इस बार Audit का जो मैंने Marathon बनाया है ये New Role से बस दोने के लिए relevant है और इस बार मैंने दो चेप्टर तो पहले से बने वे थे उनमें कोई chain नहीं था, वो तो हैं है प्लस मैंने दो और cover कर दी है अगर मैं इन चारो चेप्टर की बात करूँ तो मोटा-मोटा 35-40 मार्क्स के चार चेप्टर आते हैं आपके कोर्स के अंदर पेपर के अंदर तो 50 में से 40 नमबर की मोटा-मोटा मैं त्यारी आपको करवा दूँँगा इस वारे Marathon में बदले में आपसे एक छोड़ी से रिक्वेस्ट रफेहिए कि इस Marathon को अभी तक लाइक नहीं करता तो अभी लाइक कर दो बस एक तो यह जरूर कर दो और कम से कम अट लीस्ट अपने दो फ्रेंड्स के शेयर जरूर करना इस वीडियो को मैं आपसे कुछ ज़्यादा नहीं मांग रहा कि हजारों दोस्तों में शेयर कर दो सारे टेलीग्राम के ग्रूपों में शेयर कर दो अगर कर सकते हो तो कर दो नहीं कर दो तो at least दो फ्रेंड तो हर बच्चे के होते ही है आपकी कम्मुनिटी में तो दोस्तों के शेयर जरूर करना और अटमें इस मारथन को लाइफ जरूर कर दो के लोग वाले marathon के notes paid है वो 150 के notes है लोग के marathon के वो लोग के marathon में बताया हुए कैसे लेने है audit के marathon के notes audit वाले free of cost है इसका कोई charge नहीं है कोई charge नहीं है आपको whatsapp पे मेरे को 3 चीय लिखके भेजनी है आपका name x y z जो भी है आपका level level में आप लिखोगे cm में inter and आपका purpose purpose में आप लिखोगे marathon notes of audit mention करना पड़ेगा आपको marathon notes of audit या audit marathon notes अगर नहीं लिखोगे तो मैं confused होता रहूँगा न मैं पूछता रहूँगा तुमसे law के audit के और मेरे पे इतना time होता नहीं में reply नहीं करूँगा फिर तो बैटा रहे कि आप पहले से mention कर देना कि law के चाहिए audit के दोनों के चाहिए तो फिर बता देना law audit दोनों तो law के फिर आप 150 पे कर देना audit के तो free है यह तीन चीज़ आप मैं को whatsapp पे लिख के देना मेरा whatsapp number वैसे तो screen पे flash हो रहा है लेकि स्टिल मैं आपको लिख के भी देता हूँ 880 2233513 यह मेरा whatsapp number है मेरे whatsapp पे मेरे तीन चीज़ लिख के बेच देना मैं आपको नोट शेर कर दूँगा इसका कोई चार्ज नहीं है free of cost है चीक है और call नहीं करने है सिर्फ मैसेज करना आपको मैं नोट शेर कर दूँगा मैराथान के audit वाले एंड यह ओव्यस सी बात है को मेरे detail lectures audit के 60 hours के 60 गंटे के और मैंने ये वाला मैराथान अप्रॉक्सिमेटली साड़े च्छे साथ गंटे में खतम कर दिया है तो अव्यस सी बात है कि उतनी depth में तो नहीं जा सकते है कहां साथ गंटे और कहां साथ गंटे तो 10% में खतम कर रहा है मैंने overall content के लेकिन मज़ा आएगा you will love it है ना तो start करते है marathon को मैं जा रहा हूँ bye-bye क्योंकि मैंने already बना अब तक चैनल को सब्सक्राइब कर दो इतनी request है आपसे अभी करो अब आगे निबढ़ना like कर दो अभी तक like निकर तो वह भी पहले अभी करो आगे निबढ़ना plus दो दोस्तों करना बस इतना कर तो सारे काम free वाले है चलो stop by love you वाइव इसले बोल तुम बैठे रहो मैं जा करूंगा तुम्हारी जो book है जो study mat institute का institute के study mat के अंदर audit को ना ऐसे बनाया हुए study note 1 study note 2 करके और मैंने अपने audit को अपनी book के अंदर 7 chapters में divide करा हुआ है तो अब यह तो नहीं पता है मैं कितने chapter करा हूँगा marathon मेरे को नहीं लगता है मैं पूरे करापा हूँगा कोशिश अब हम पहले से start कर रहे हैं तो बेस जो है वर्डिंग जो है मैं प्रॉपर तुमारे institute के उठाई है लेकिन मैं पूरा आजडिस और इस बात है कि detail lectures में लगकर आते है important topic जितने में थे निकाल निकाल के लग से मैंने बना ली है और हम उसका marathon start करने जा रहे हैं पहला chapter हमारी पहले बुक के साबसे auditing concepts इस chapter को मैं भी start करने से पहले भी book से start करने से पहले तुमसे पहले basic basic बाते करते हैं उसके बाद फिर इसको book से पढ़ेंगे पहले तुमसे कुछ समझते हैं चीजों के बारे में पहले मैं तुम्हें कुछ base बनवा देता हूँ उसके बाद फिर हम बुक से पढ़ना स्टार्ट करेंगे ओडिट वाले चैप्टर को ठीक है देखो तुमसे क्योंकि हम ओडिट पढ़ रहे हैं और आपके पेपर में ओडिट 50 नंबर की वेटेज रखता है तो पहला मेरे एक सिंपल सा कोशन आप से यह है यहीं से बिलकुल बेसिक से स्टार्ट कर रहा हूँ ताकि अगर किसने पहले आडिट नहीं भी पढ़ा तो उसको भी बिलकुल बेस समझ आए तो बेटा आडिट होता है इन्वेस्टिगेशन इन्वेस्टिगेशन बोल लो या चेकिंग बोल लो किसी भी चीज की अगर हम इन्वेस्टिगेशन करते है या चेकिंग करते है that is audit अभी audit भीना कई तरीके के होते है जैसे एक होता है financial audit जिसके अन्दर हम financial statements का audit देखते है एक होता है cost audit इसमें हम cost के matters का audit देखते है एक होता है secretary audit जिसमें हम एक company पे जितने law लग रहे हैं वो धंग से follow हुए नहीं हुए उनकी checking करते हैं तो उसको मोलते है secretary audit एक होता है information system audit IS audit बोलते हैं उसको कि company के information system company के software company के जितने भी हमारे अभी information system के बारे में detail में बात करूँगा वसे क्यों होते है क्या वो धंग से काम कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं क्या उनके अदर proper antivirus वे लिए लिए कि आज इड़ में data बहुत बड़ी power है क्या वो data को धंग से product किया गया नहीं किया गया उसके audit को हम बोलता है information system audit तो आईसे हम बहुत सारे audit के बारे में हम पढ़ने वाले हैं तो audit जिसके आगे लग जाया मतलब हम उस तीच की checking करने वाले हैं मैं तो बताया financial statement audit का मतलब का financial statements की checking करना investigation करना cost audit का मतलब का cost accounting matters की cost records की checking करना है न secretarial audit का मतलब का secretarial word बना compliance से तो जितने भी एक company के पर law लग रहे हैं उन सब की checking करना is called secretarial audit तो ऐसे बहुत सारे audit होते हैं, उनके बारे में भी हम पढ़ेंगे, आगे, लेकिन CDC परशन से कोई पूछा, what is audit, तो audit का मतलब क्या है, investigation checking, नेक्स एक शब्द आता है, कि सर बहुत सारे बच्चों का एक मित हैं, इंडिया के अंदर, कि खाली CA ही audit कर सकता है, जब हम auditor सुनते हैं, तो auditor सुनते हैं, शब्द दिमाग में क्या strike करता है, CA, है न, अभी मैं उसके बारे में बात करता हूँ, कि हमारे इंडिया में न, में इंडिया का audit होते हैं, उसके बात करेंगे, में हमारे इंडिया में तीन audit होते हैं, एक होता है, statutory audit इसको हम financial statements का audit भी बोलते है एक होता है secretarial audit and एक होता है cost audit सरफ base बनवारों भी book से बाद में पढ़ेंगे हमारे इंडिया में statutory audit के अंतर क्या कर रहता है एक कंपनी की financial statements proper तरीके से बनी है या नहीं बनी है उसको check करने वाले audit को हम बोलते है financial statements एक कंपनी की financial statement के बैलेंशीट आती है profit and loss account आता है cash flow statement आती है क्या वो सारी चीजे धंग से बनी है या नहीं बनी है क्या वो as per law बनाई गई है या नहीं बनाई गई है as per accounting standards auditing standards एंडिया के अंदर जो ICI issue करता है क्या वो उसको follow करके बनाई गई या नहीं बनाई गई है तो उस चीज को हम बोलते है financial statements को audit तो इस पहले इन audits के बारे में समझे है ना पहले इसके अंदर auditor क्या check करता है to check whether the financial statements to check whether the financial statements are giving true and fair view or not are giving true and fair view or not इसमें हम ये चेक करते हैं कि financial statements true and fair view दे रही है या नहीं दे रही अब ये true and fair view का मतलब क्या होता है एक company के उपर जब हम balance sheet बनाते हैं तो आप लोगोंने accounts में पढ़ा होगा schedule 3 के according balance sheet बनती है तो बाद schedule 3 कहां का है company law का schedule 3 है companies act 2013 का schedule 3 है आपको पता होगा जो बच्चे हम से company law group 1 में पड़े में है law पड़े में है उनको आपको मैंने बताया होगा कि company law के अंतर total में 470 sections है जो कि 29 chapters में divide है and company law में total 7 schedules है schedules के अंतरा format दिये होते है तो उनी schedule में एक schedule 3 है जो किसमें deal करता है financial statement में deal करता है अगर एक company की जब एक auditor audit करने जाएगा और financial statements को check करेगा अगर वो financial statement चेक करते हैं वो यह देख पा रहा है कि company की financial statements प्रॉपर तरीके से बनी है company act proper follow हुआ है accounting standards प्रॉपर फॉपर हुआ है auditing standards प्रॉपर फॉपर हुआ है कोई भी दिक्कत नहीं है तो इसका मतलब हम यह कहेंगे कि company की financial statements true and fair view दे रही है कि company की financial statements okay है और तो इधर auditor का main काम ही यह होता है और यह audit कोन करता है इंडिया में only CA और CA में भी अगर मैं बोलू तो practicing CA CA में भी अगर मैं better शब्द बोलू तो क्या बोलू practicing CA आपको पता होगा CA हो CS हो या CA हो CA हो CS हो या CMO तीनों में से कोई भी हो यह दो तरीके के बनने के बाद यह दो तरीके की mainly काम करते है एक जाते है जौब में एक जाते है प्रैक्टिस में मतलब अफना खुद کا office खोलते हैं अपनी खुद की firm खोलते हैं अगर कोई CA खुद की firm खोलता तो से हम बोलते है CA in practice अगर वो CA CA बनने के बाद firm नहीं खोलता, job करता तो से हम बोलते है CA in employment तो audit employment वाले नहीं करते है, कून से वाले करते हैं, practicing वाले करते हैं पहला शब्द clear हुआ, सेम ऐसे ही CS में, सेम ऐसे ही CMMA तो CS, CA में भी दो तरीके की हो गए, एक हो गए practicing वाले, एक हो गए job वाले, employment वाले तो जो audit करते हैं, कून से वाले करते हैं, practicing वाले करते हैं, यह बात हो गई तो पहला audit हो गई, सेच्ट अगर इसकों फ्रैंशे स्टमेंट को audit भी बोलते हैं और यह कोन करता है, CA करता है, वो भी practicing, इसका काम जाओता है to check whether the financial statements are given for it fair or not इसमें हम चेक करते हैं, to check overall compliance of the company तो चेक overall compliance of the company तो चेक overall compliance of the company अच्छा एक कमपनी के ओपर जितने भी law लग रहे हैं अचा एक company work करें कि हम पर मजदूर काम करते हैं तो हम पर labor law भी लग रहे होंगे company है अपने अपने वो एक company तो company law भी लग रहा होगा अगर वो company stock market भी लिस्टेट है तो sabby के law भी लग रहे होंगे तो एक company के उपर जितने भी law लग रहे हैं क्या वो law सारे धंग से follow हुए नहीं है उसको check करना है इस कॉल सेक्रेटर्ल ओडिट इसी का दूसरा नाम क्या होता है compliance audit भी बोलते हैं इसको it is also known as compliance audit अच्छा मैं खुद बहुत सारी कंप्रियों को सेक्रेटर्ल ओडिटर रह चुक हूँ अच्छा में अच्छा में इसके बारे में known as compliance audit और यह कौन करता है यह इंडिया में only practicing CS करेगा only कौन करेगा practicing CS यह CS करते हैं अब आते cost audit cost audit के अंदर इसका इसमें auditor का काम क्या है तो चेक the to check cost records to check cost records and to check weather the cost of the products is reduced after compromising with the quality with the quality of the product without without कि इसको ठीक कर लो थोड़ा सा थोड़ा सा ठीक कर लो कोस्टिंग निकाल रही है तो कोस्टिंग निकालते वक्त हर एक कंपनी का एक टारगेट होता है कि उनकी कोस्ट मिनिमम माये कम से कम आये ताकि उसको बेचने में असानी हो तो यह तो नहीं कि क्या करते वक्त तो उस प्रॉड़क की कॉलिटी बहुत ज़्यादा गिरा दिये तो ऐसा नहीं हो न चीए तो ऑसूड़ी रगर काम यह होता है कि इंडिया में ओंली प्रैक्टिसिंग CMA कर सकता है कि यह इंडिया में ओंली प्रैक्टिसिंग CMA कर सकता है CMA कर सकता है ठीक है जी तो इसका आपको एक शीच ले रहो है CACACM में हर बंदा ओडिट कर सकता है सबके अपने-अपने क्या है ओडिट है वो अलग बात है कि हम लोग सबसे आदा इस audit को पॉपुलरली क्यों जानते है इस वाल ओडिट को उसका बहुत बड़ा रिज़नी कि ये वाल ओडिट हर कंपनी पे लगता है कौन सा वाल ओडिट? ये वाल ओडिट, statutory audit, every company पर अपनी के बलता है private company हो, public company हो, बड़ी हो, छोट सब पर लगता है, लेकिन secretarial audit का section है 204, ये कुछी companies के उपर लगता है, इसके बारे में हम आगे जाकर पढ़ेंगे, और cost audit का section है 148, ये भी कुछी companies के उपर लगता है, इसके बारे में भी आगे जाकर पढ़ेंगे, ये सारी companies पर नहीं लगता, तो इनकी वज़ा से ना, इ लेकिन statutory audit every company भी लगते है से जातर पॉपलर ही है और वो limited companies भी लगते हैं उनके बारे में आगे उड़ी पढ़ेंगे लेकिन ये बोलना कि खाली CAE audit करता है वो तोटली सरसर गलत है सारे ही लोग audit कर सकते हैं अच्छा एक शब्दोर हो रहा है यहां पर use statutory audit statutory का मतलब होते है कि ऐसा audit जो law के द्वार authorize किया गया है अगर देखा जाए ना तो secretarial audit और cost audit भी law के द्वार ही authorize किये गए है ऐसा तो है नी कि ये हवा में उड़के आए इनके भी proper section है तो देखा जाए तो ये दोनों भी statutory audit ही है लेकिन हमारे इंडिया में ना initial days में जब audit का concept चलू हुआ था तो उस time पे सबसे पहले खाली यही वाला audit होता था यहा बाद में आया concept second padres concept और cost Murray ऑरा कंसर्ट बहुत बाद में है सबसे पहले खाली यही वाला concept होता था तो उस टाइम पर इसी को statutory audit बोलते थे, इसी को financial statement को audit भी बोलते थे, तो popular यही हो गया, लेकिन आपको समन नहीं है कि ऐसा नहीं है कि खाली यही statutory audit देखा थे, तो सारी statutory audit है, कोई भी ऐसा audit जो law ने mandatory कर रखा है, वो statutory audit ही होता है, लेकिन अगर नम देसी भाशा में अगर हम कि उसकी जुबान से statutory audit का मतलब क्या निकलेगा, financial statement को audit, क्योंकि सबसे अधा popular यही है, क्योंकि initial days में start audit यही से हुआ था, बात समझा रही है, लेकिन देखा रहे तो हैं तीन है statutory audit, पेपर में भी आगर पूछा जाए, तो वो अलग से बता ही देखा, statutory audit वो जनरल बात करें, अब इसी को लिखना, otherwise secondary audit, cost audit के बारे में वो लगसे पूछे गई, ठी कहना, हाँ, नीचे note डाल कहना हो, तो लगसे note डाल देना, कि बही देखा रहे तो वैसे सारे लोग के दवारा authorizer, सारे इसी के लिए होता है, financial statement audit के लिए होता है, यह तो बाना बन गया base की audit क्या होता ह और डायर, वहां से derive हुआ, यहां से derive हुआ, जिसका मतलब होता है, to hear, सुनना, to hear, सुनना, जब पुराने जमाने में, जब audit का concept चाल हुआ, पहले तो audit का concept mandatory नहीं होता है, अप्शनल होता है, जब स्टार्टिं स्टार्टिं में audit launch किया गया, इंडिया के अंदर तो वो optional concept क पहले गुपताज, मुगल्स, मौरयाज, जब यह लोग rule करते थे इंडिया के अंदर, तो उस time पे जब audit का concept हुआ, तो उस time में उनको need feel हुई थी, पहले mandatory need feel हुई कि यार, हम जोई चीज़े बना रहे हैं कि इनकी कोई checking करने वाला बंदा भी होना चाहिए, तो वो लोग एक बंदे को point करते थे, बाद में उसको नाम दिया गया auditor, तो auditor जब उसको नाम दिया गया तो उसको audire word से derive करा गया, और इसका मतलब होता है to hear, उसका reason है कि पहले जो auditor audit करने आता था वो आपकी सुनता था, वो आपके कहने पर audit करता था, आप जो कहोगे वैसे करेगा, जै आज की डेट में auditor सुनता नहीं है आपकी, आज की डेट में auditor जब audit करता है ना, तो हम आज की डेट में auditor को वैसे भी auditor नहीं बोलते हैं, हम independent auditor बोलते हैं, क्योंकि वो आज की डेट में independent audit करता है, independent audit का मतलब होता है कि आज की डेट में auditor audit करता वक्त आपकी नहीं सुनेगा, वो law की accounting चलेगा मलब आप उसे बोले हो कि भाई अगर आज केड में जब auditor financial statements का audit करने आता है तो तुम्हारे कहने से audit नहीं करता वो as per company act जो तरीका पताया है कि क्या क्या चीज़े चेक करनी है क्या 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 चेक नहीं करनी है वो उसके according audit करता है आज केड में secretary audit की बात करूँ और cost audit की बात करूँ तो उनके भी proper section है 204-148 तो आज केड में auditor secretary audit या cost audit करने आ रहा है तो वो आपके कहने पर आपकी नहीं सुनेगा वो as per क्या करता है company act के according जो provisions बोले जा रहे है है ना जो auditing standards बोल रहे है वो उनके according audit करता है आपके according audit नहीं करता है इसलिए हम आज के लूमें बोलते है auditor independent है वो आपके कहने पर काम नहीं करता वो आपकी नहीं सुनता वो अपने इसाफ़ से काम करके अपने रिपोर्ट बनाएगा अपने इसाफ़ से हाँ थोड़ा बहुत आपकी बात है सुन लेगा माल लेगा यह चेक करनी है पहले यह नहीं करनी है यह बाद में करनी है पहले करनी है ऐसे तो सुन लेगा लेकिन आप यह बोलो कि यह तुछी चेक ही मत कर वैलेंशी चेक कर ले पीनल चेक मत कर लेजर चेक मत कर लेजर चेक मत आजके मैं auditor आपकी सुनता नहीं है वह as per law audit करता है और इसे हम independent auditor भी बोलते हैं इसलिए और independent audit भी बोलते हैं कि वो किसी की opinion और इसके base पर क्या करता है audit करने के बाद अपनी opinion form करता है शब्द बड़ा important है इस पर focus करना opinion form करता है आजके कासे और auditor ने audit करा और उसने honesty से audit करा वह अपनी तरस अवी तरस तुम ने उससे कुछ बात चुपाई है लेकिन वह पनी तरस था पूरी कोशिश करी थी निकलवाने की और उसके बाद आपकी कम्पनी में फ्रोड पकड़ा गया तो auditor जिम्मेवार नहीं है तो auditor जिम्मेवार नहीं है बहुत सारी कम्पनीयों कि fraud के बात करूंगा आगे जाकर है तो इसका मलब हम डिटेल वाले लेक्टरस में बात करते ही हैं कि fraud auditors कैसे कैसे करते हैं Deloitte, KPMG, PwC, India में बहुत चार big four कहते हैं worldwide चार big four audit firms हैं KPMG, NY, Deloitte, PwC तो बहुत बढ़ी-बढ़ी companies के auditor हैं कैसे-कैसे fraud करें उनके बात करेंगे तो auditor कभी भी ने जब अपनी opinion फर्म करता है तो audit अगर उसकी auditor ने audit report बनाई और बाद में company में को report पकड़ा है तो auditor जरूरी निया कि हमेशा जिम्मेवार होगा depend ये करता है कि अगर auditor उस fraud में खुद ही मिला हुआ था तो तो वो जिम्मेवार होगा लेकिन auditor से आपने चीज़े चुपाई है अगर auditor court में जाकर ये प्रूफ कर देता है कि मैंने proper तरीके से audit करा था मैंने सारी चीज़े चेक करी थी इन लोगों ने में उसके बाद भी चुपा ली मेरे को नहीं पता है तो ने किस तरीके से mislead करा मेरे को चुपा ली अगर auditor innocent prove हो गया तो auditor उस case से out हो जाएगा company वाले ही फसेंगे जिन लोगों ने गलत कर रहा है तो यह शी जोड़ धियान रखना है ठीक है तो एक यह बात हो गई तो auditor हमेशे independent audit form करता है अच्छा एक question और अगर तुम से कोई पूछे की auditor का objective क्या होता है कि अब्जेक्टिव क्या होता है तो मैं बहुत सारे बैच्चों से पूछता हूं कि auditor का objective क्या होता है तो मैं बच्चे कहते हैं मैं तुमको लिखके भी उता हूं कि यह अड़ेक्तिव वहता है to detect error and fraud to detect error and fraud क्य और यह करता कंपनी में जाकर क्या क्या गल्तियां हैं, क्या कमियां हैं, उनको पकड़ना अचा, Error और Fraud में फरक काता है, अचा, कंपनी के अंदर Balance sheet में कोई कमी है, माले लो, कंपनी का profit वह 10,00, ने लग दिया 1 करोड़, अब इसमें 2 चीज़े होगी, कंपनी ने वह एक करोड जान के करें एक जीरो देखो दस लाग में एक जीरो एक्स्टा करते हो तो एक करोड हो देखा अब कमपनी ने वो चीज़ जान के करी है या गलती से हुई है ये डिपेंड करता है अगर जान के करी है तो that is fraud क्योंकि fraud और error में फरगी होता है fraud हमेशा intentional होता है आप जान के करते हो और जो error होता always unintentional होता है आप ने जान के नहीं करा आप Quickly होई है जानके नहीं कर आपसे क्या हो यह गलती हो गई है क्या error अर्वर फ्रोडम ही फरight समय आया कि आपकी बैलंस चीट में कुछ कमी है आपकी बैलंस सेट में कुछ घरबड़ी है लेकिन वो एक हाता है कि आपने जानके घरबड़ी करी ही है अगर हम जानके तेस इसे एख सत्यम of accounts accounts का जालीपन इंडिया में क्या हुआ था इसके बहुत पॉपलर केस है जिसके नाम है सक्त्यम कंप्यूटर्स इसे आपको पताए इनफोसीज विप्रो है टीसी ऐसे इंडिया में पंच रतन कंपनीज गिनिया दिनी पहले गिनिया थी पंच रतन companies और इसके जो founder थे प्रमोटर थे उसका नाम था रामा लिंगम राजू तो इंडिया में पंच रतन पंच रतन तॉप फाइव आईटी कमणी सी इसमें Infosys का नाम था विप्रो का नाम था TCS का नाम था उसी में एक नाम सत्यम Computers का भी था और इनके auditor थे उस time पे PwC इनके auditor कौन से मैंने बता है ना चार auditor है बड़े-बड़े KPMG, इनके auditor थे PwC इनके auditor थे और ये company क्या करती थी window dressing करती थी window dressing का मतलब क्या है मालनो इनको profit हो रहे हैं पांच करोड के ये लोग दिखा रहे हैं पचास करोड के पचास करोड के अच्छा ऐसा क्यों दिखा रहे हैं because of peer pressure, peer pressure को मैं समझाता है competitors का pressure होने की वेज़ से क्योंकि इनके साथ की IT वाली कमने थे TCS, Infosys, Vipro वो उस टाइम पर बहुत तेजी से grow कर रही थी और इनकी growth उतनी तेजी से नहीं हो रही थी तो इनको लगा हमारी growth उतनी तेजी से नहीं हो रही है तो हम पंचरतन की category से out हो जाएंगे हमारी market में इज़द गिर जाएगी तो ये लोग fake profit दिखाते थे fake profit दिखाते थे इसी को हम बोलते है window dressing मलब profit हो रहा है पांच करोड का दिखा रहे है पचास करोड का जान के profit दिखा रहे है उससे फाइदा क्यों हो रहा है कि market में आप fake growth दिखा रहे है उसकी वैसे market में इनका share का price बढ़ता चला रहा है शूट अप करते आ रहा है इनकी company का share का price बढ़ता चला रहा है वो तो यह फस्त है मिना एक बार क्या हुआ कि इनकी company के उपर किसी को doubt हो और वो doubt कब हो इनके company के promoter एक राद पहले share बेच के बग लीगे फिर भी वो high profit दिखा रही थी ताकि उनकी market में इज़्जत बनी रहा है उनका share का price shoot up करते रहे और उस case में PwC के ओपर भी penalty लगा ही गई थी तो मैं दिखा भी देता हूँ सब्सक्राइब कर दो सो क्रोड की penalty लगी थी कि पतने की penalty लगी थी exactly amount याद नहीं है कि चेक करते हैं कि कितने की penalty लगी चेक करते हैं penalty on satyam computers sorry penalty on PwC in case of satyam scam 13 रूर लगी थी penalty लगी थी लगी थी 2 साल के लेटल लगा थी हो और इस्जार्ड़ा करने को बोल थी कि उइच्प्रोड करने को बोले थी कि जो ऋन्हें fraud करा आव वा पिस करना है कि दो साल का लगा था penalty तो अलग अमांट के लगे तो पर not Когда I am相 alarm याद नहीं आ farm tower है कि अमाउंट कि पेनल्टी अमाउंट कि पेनल्टी का माउंट 5 लाक इच वो तो इंटरनली ऑडिटर के उपर लग लगा था और इन्होंने जितना फ्रॉड करा था जो लोगों से अच्छल में क्या हुआ था इस केस के अंदर सुमार को मैंने सित्म स्केंडल के बारे में य प्रॉड करा था डिया था कि में था जयां है साथ हजार को फ्रोड़ का रॉड वा था और रामलिंगम राजुइन के कौन थे ते उसकंपर फाउंडर थे इस कंट्री के Just brought up 손 i अधिन जहां तक मेरे को याद है मेरे को भी वह मिल नहीं रहा है एक मिन्ट रुक आर मैंने उजन वह स्क्रीन शॉट निकाला थे करल दो मैंने किसी को दिखा रहा था उजन एमाउंट पर नेंट भी गूगल पर शोह नहीं कर रहा है हाँ अभी शोव नहीं कर रहा है वो तेरा कोड़ वाली बात ही शोव रहा है तो आप यह मान के चलों है के लोगए तक है घ्रा कोड़र बापीश किया इस लिए तो 60 में कॉप्यूटरS का गेम और इसमें हुआ रहा है विंड़ो ड्रेसिंग हुई थी अब मैं तुम्हें बत प्रॉव करने कि हम फ्रॉड में इन्वाल नहीं है और हम जैनुवार और हमने कोई गलती नहीं करें और वह honest प्रूव हो गए तो ऑडिटर के ओपर कोई प्रॉड नहीं लगए जो भी प्रॉड नहीं हो कंपनी पर लगेगी तो आज केड़ में ऑडिटर ओपीनियन फर्म करत बैटा नहीं पाश पाइcies कि सी कंपणी करने का हम पर अचा किसी के घर में चोड़ी हुई हैै अब इस चोर को सजा दिलवानी में यह कोट में तो क्या वकील दिलवाएगा यह पलीस वाला दिलवाएगा पूल से पहले error को detect करना नहीं होता पहला काम auditor के दो objective होते हैं लिख लो अपने आप है पेपर में आ भी सकता है auditor के जो objectives है वो two objectives होते हैं एक होता है primary objective एक होता है secondary objective auditor का primary objective क्या होता है to check अभी जो हम पढ़ रहे हैं अभी हम secretary auditor के बारे में नहीं पढ़ रहे हैं इस पूरे audit के नदर जो पहला क्योंकि आपका जो course में audit है वो financial statement audit पे में फोकस है तो अभी हम mainly CA समझाओ कि CA के point interview से बात कर रहे हैं तो हम CA के point interview से पढ़ रहे हैं यहाँ पर enter के अंदर तुमारा सर्फ थोड़ थोड़ा जिकर किया गया से करेटर को सब्सक्राइब का में जो पूरे discussion होता है को सब्सक्राइब के बारे में फाइनल में होता है तो primary objective के auditor का होता है अब हम CA के point interview से पढ़ रहे है तो क्या है तो चेक अभी आपने पढ़ा था whether the financial statements are giving true and for fairview or not to check whether the financial statements are giving true and fairview or not और true and fairview not का मतलब क्या है कि एक company के अपर financial statements बनाते वक्त जितने भी law लग रहे है क्या वो धंग से follow हुए है नहीं हुए है उसको check करना is called financial statements को audit और financial statements जब बनती है तो कैसे बनती है as per company act, company act follow करना पड़ता है साथ में accounting standards follow करने पड़ते है साथ में auditing standards follow करने पड़ते है तो एक company का सारे तरीके से प्रोपर सारे laws को follow करके प्रोपर तरीके से financial statements बनाई है तो हम इसे बोलेंगे कि company के financial statement true and fair भी दे रही है और auditor का काम खली इतना ही होता है और इसके base पर audit report बनानी होता है उसका main काम यही है लेकिन अगर उसको कोई यहां पर financial statement check करते है वक्त कोई गड़बड़ी लगी कि यार financial statement true and fair भी नहीं दे रही अचिसे अब financial statement check करते होंगे तो हम क्या करते होंगे मालोब balance sheet के अंदर asset show कर रहे है है ना balance sheet के अंदर liability show कर रहे है तो उसको books of account से match करते होंगे cash book, sale book, है ना जो company loan वगयर लिए है आपको बता हो ना दो चीज़ी होती है books of accounts, books of accounts के base पर क्या बनती है financial statement, books of accounts में journals, ledgers यह सब चीज आती है अगर journals में कुछ और दिखाया हुआ है, ledgers में कुछ और दिखाया हुआ है और balance sheet में चीज़े में mismatch कर रहे है तो हम बोलेंगे कि financial statement true and fair view नहीं दे रही है है ना, यह company ने दिखाया है कि हमारे पास current asset में stock इतना पड़ा हुआ है और जब हमने stock की checking करी तो पतला का actual में इतना stock company के पास अभी है नी closing balance में तो अगर हमें कुछ गड़बड़ी लगेगी तब हमारा second काम चालोगा secondary objective to detect error and fraud कि अगर company की financial statement true and fair view नहीं दे रही है तो क्यों नहीं दे रही है अब हम error and fraud detect करने की कोशिश करेंगे कि वो error है या fraud है पहले तो यह check करेंगे कि अगर यह चीज़े mismatch हो रही है तो क्यों हो रही है वो जानके की हो रही है या अनजाने में हो रही है यह check कर रहे है कि वो error and fraud है मगर वो secondary objective अभी इस case में पुलिस की भी help ली जा सकती है company के directors की भी help ली जा सकती है और किसी authority को बुलवाना है MCA को ROC में complaint करनी है अधर भी complaint की जा सकती है इस इधर तो बहुत सारे लोग involved हो जाएंगे तो पहला काम सीधा साइटर का यह होता ही नहीं कभी वे secondary objective बात की चीज़े पहला काम तो आईटर का यह है वो प्यार से जाए और प्यार से जीज़े चेक कर क्या है लेजर में कुछ और लिखाओ और बैलनशीट में कुछ और लिखाओ तो एर्रा या फ्रॉड है चेक किया रहेगा इस सिंपल सा चेक करें कि फिनेंट फिरुड फिरुड दे रहें नहीं दे तो वो बागए अगर उनको लगए कि गड़ बड़ी है तो बैड बीन देंगे और वो उसके एंस कंप्री प्रॉपर रिपोर्ट बनाकर आएंगे और कं कंप्लेंट भी करेंगे एंसी एल्टी में अवागे रहें कि पढ़ेंगे नैशनल कंप्री ट्रीट रिवी नगे पढ़ा था ने कंप्री डॉम एक बॉड़ी एक कोट है एंसी एल्टी जहां पर केस के लिए तो यह और के अब्जेक्टिव्स होते हैं नेक्स एक चीज एक शब्द होते हैं वाउचर्स यह सारे शब्द में पहले इसलिए क्लियर करना हूँ क्योंकि इनका बार-बार-बार-बार जिकर होगा तो आपको पहले सबत होना चाहिए तो बुक्स ओप अकाउंट्स प्राइमरी स्टेप्स होता है बुक्स ओप अकाउंट्स के बेस प बुक एट्सेक्टरा यह सब किसमें आते हैं बुक्स ओप अकाउंट्स में इन लेजर जनरल इन सब के बेस पर क्या बनती है फैनेंट्स देट्मेंट्स फाइनल आउट्पुट होता है और इसके अंदर क्या क्या आता है बैलेंशीट प्रॉफिट एंड लॉस अगाउंट पी एनल अगॉंट है कैश फ्लो स्थेटमेंट एडशेक्त्रा यह सब इसमें आता है अच्छा बुक्स और ऐकाउंट्स और फिनाइंशील सेटमेंट्स बनाने की जिम्मेवारी किसकी दिखांगा ऑभी बैलेंशीट के ओपर हमेशा डेक्रश के शाहीं होते बैलेंशीट आप सोचते हैं कि balance sheet वगेरा CA बनाता है नहीं आप सुनना कभी जाके check कर लेने ध्यान से CA balance sheet बनाते हैं CA accounts ready करते हैं companies के लेकिन वो जिस company के accounts ready कर रहे हैं वो उस company को audit नहीं कर सकते law में clear record बना है मालो अगर मैं किसी company आपके पढ़ेंगे कि जो भी CA firm आपकी accounting की account और bookkeeping services और account maintain करती है वो आपका audit नहीं कर सकती दूसरा करेगा तो आप confuse मत हो ना तो मैं यह नहीं कर रहा कि CA कभी balance sheet बनाने सकता बुक्स और account बनाने सकता दिमाग में बिठावला वो भी बनाते हैं लेकिन वो जिस company के बना रहे हैं उस company का audit नहीं करें और यह नॉर्मली यह बनाने की जिम्मेवारी किस के हो कि बनाने की जिम्मेवारी management समने वाला कि माल लो मेरा 10-10000 अख्याव एक electricity का बिल आए मैंने electricity bill pay कर दिया समने वाला क्या करें तो मारे पास क्या proof है तुमने पे कर दिया तो जब मैं बिल पे करोंगा तो bill pay करने की slip generate होती नै चलान generate होता जिसको हम बोलते है चलान generate हो गया कि हमने bill pay कर दिया वही क्या ह वाउचर उसी उस चलान को यह बिल पे, जो हमने पे कर दी हो, हम क्या बोलेंगे वाउचर, है ना, वाउचर क्या है? एक Evidence है, जो प्रूफ करता है कि मारे पास चीज है, मालो, madala मैं बोलता हूं कि मेरे पास लैंड है, कि आपने कब खरीदी थी कहां से खरीदी थी किस जगा पर खरीदी थी तो जो उसके आपने कोई स्टेशनरी खरीदी है या आपने कोई खर्चे करें हैं आप आप उनकी डिटेल्स दिखाओ वह सब कहें हैं तो किसी भी चीज़ को प्रूव करना कि यह खर्चा हुआ है उसके सारे एविदेंस इस शोटे शोटे जो इस में यूज होंगे इस ऑड़िट के चैप्टर में और रिट के अंदर तुमारे लौ में ऑड़िट वाले सब्जेक्ट में तो मैंने पहले से क्लियर कर दिये अब तुम्हारा बहुत अच्छा था से मैंने बेस बनवा दिया स्टॉंग अब हम आड़िट को बुक से पढ़ना शुरू करते हैं अब आपको चीज़े अल्री समझ आ देंगे तो मैं ऐसा लगए तो चीज़े में हैं ठीक है पढ़ते हैं देखते हैं अब नेक्स डिफरेंस क इसको बिना पड़े बुक से बताओ पहले मेरे को बिना पड़े बुक से बताओ आजी हम च्छोटी चीज़े बैर मेरे को हो स्ट परू dinero कर ना होता होगा कि कोई कंपनी पहले अइकांट बनाईगी उसके बाद ही होगा पहले हम यह चेक करेंगे कि अधर सब कुछ आ गया बुक्स अधर काउंट्स भी आ गए और फैनाइंशल स्टेटमेंट्स भी आ गई दोनों चीज़ आ जाएंगी ना और फैनाइंशल स्टेटमेंट्स में फरक क्या होता हुआ मैं तुम्हार को बताई चुका हुँ कि बुक्स अधर के बेस पर क्या बनती है फैनाइशल स्टेटमेंट्स बनती है तो पहला स्टेप अकाउंट्स प्रिपेर करना होता होगा दैन क्या होता होगा दैन सेकेंडली क्या होता होगा और अदिट होगा उसका पहले अकाउंट्स true and fairview दे रही है का मतलब क्या होता है तुम्हारों को इस बात पता ही है कि financial statement true and fairview दे रही है नहीं दे रही है इसका मतलब यह है कि अगर एक company ने financial statement बनाते वक्त जो भी उसके पर applicable laws लग रहे हैं like company law, accounting standards, auditing standards अगर वो ढंग से follow कर रहे हैं जी अकाउंट को prepare कौन करता है तो अकाउंट को prepare करने की जिम्मेवारी किसकी होती है management की accounts को prepare करने की जिम्मेवारी किसकी होती है company की management की इसलिए मैं तुम्हार को बताया भी था जब company की financial statements ready की जब मैं बोलूँ management तो management का मतलब है board of directors company के directors और एकाउंट को ब्याने की जिम्मेवारी इनकी है लेकिन जब मैं बोलूं audit करने की तो audit कौन करता है auditor करता है और auditor जब मैं तुम्हार को बता हूं तो financial statement का audit करने का मतलब क्या है तुम्हार को मैं बताया था कि normally तीनों ही auditor होते हैं करता है वह only practicing CA होता है CS और CMA को financial statement करने का audit नहीं है ना tax audit करना अलाओ अब उसके बारे में आगे पड़ेंगे तो अब हम एक फोड़ा थोड़ा basic चीट है हमार को वैसी पता है accounts और audit में फ़रक कि accounts पहले बनते हैं audit बाद में होता है क्योंकि जब accounts बने हैं वो ढंक से बने नहीं बने उसका check करने को तो मॉडिट बोलते हैं है ना और दूसरी चीज की financial statement कौन बनाती है management board of directors audit कौन करता है auditor और यह कौन होता है by profession practicing CA होता है ठीक है अब हम इसको पढ़ते हैं बहुत सरी चीजिस में नहीं नहीं सीखने को मिलेंगी हम उसके बारे पढ़ेंगे और देखने हैं क्या क्या अच्छा एक चीज़ और बड़े ध्यान से सुनना financial statements कब ready होती है accounts जो बनते हैं उन्हें record कब करते है accounts को record कब के जाता है immediately after happening the transaction immediately after happening the transaction ऐसा यह होता है ना तुम्हारी company ने कोई sales कर दी ख बेची है तो तुम immediately क्या करोगे उसकी entry ढाल दोके बहु आता किDY वहने बेच दी है, sale book में उसकी entry डाल दोगे, तुम्हारी company ने कोई चीज खरी दी है, तो immediately तुम परचेस book में उसकी entry डाल दोगे, तुमने चीज खरी दी है, उसकी journal entry डाल दोगे, लेजर में डाल दोगे, पोस्टिंग कर दोगे, और आखरी में जब financial state में ready की जाएगी, तो उसक कब होता है, once the accounts are recorded, एक बार accounts को अपने record में लिख लिया, once the accounts are recorded in the books of company, once the accounts are recorded, जब एक बार पूरे साल के accounts रिकठे हो जाते हैं, उसके बाद साल खतम होने के बाद आपको बता क्या होता है, audit होता है, इसकल पहले accounts ready होते हैं, उनकी entry डाली जाती है, monthly basis पे, अच्छा आप त audit साल का खतम होने के बाद, एक साल के बाद, लेकिन जो listed companies होते हैं, बड़ी-बड़ी savvy ये बोलता है कि उनको तो quarterly basis पे भी करवाना है, annually भी करवाना है, साल का भी audit करवाना है, तो जब एक बार once the accounts are recorded, then audit is done, तो audit बार में होता है, तो असकल accounts पहले बनते हैं, obvious सी बाद है, तो अब पढ़ना शुरू करते हैं, बुक से पेपर के साब से important है, पहला, accounting और auditing में फरग, it is the collection, classification and summarization of data, preparation of books of accounts and to make financial statement, और आपको पता है, अचा एक बापता हो, जो आपने कोई चीच बेची, आप उस data को collect कर रहे हो, collect करने के बाद आप उसको ledgers के अंदर और cash book में और classify करने के बाद अब उसको summarize कर रहे हो, summarize कहा पर कर रहे हो, balance sheet और P&L के अंदर, आपको पता हो, balance sheet और P&L के अंदर जो entry हो, वह summarize form में होती है, उसकी detail बात तो नीचे, notes to accounts में की जाती है, detail बात तो नीचे notes to accounts में डलती है, balance sheet और profit and loss के तो summarize data होता है, जैसे example लेके बाद वह collection हो गई, उसके तब classify करोगे, classify का मतलब का है माल लो तुमने कोई asset खरीदा, तो वह current asset है या capital asset है, long term है, short term है, उसे हम बोलते है classification करना, फिर उसके बाद अब उसे summarize करके, आप balance sheet में डाल दोगे और P&L में डाल दोगे, उस data को record करके, तो आप उसके base पे क्या बना रहे हो books of accounts and financial statements बनाते हो, और books of accounts के अंदर books of accounts के अंदर ledger, journal, cash book, sales book ये सब आती है, इसके base पे क्या बनती है, financial statement जिसके अंदर P&L, balance sheet और cash flow statement आती है, तो आपको ये पता है कि accounting का काम होता है, इस चीजों को record करना, और auditing का क्या होता है, इन चीजों को analyze करके, इसके base पे एक report बना इन सारे चीजों को check करना critically कि ये चीजों के तरीके से accounts रिकॉर्ड किये गा है या नहीं करेगा है, उसमें कुछ गरवडी तो नहीं है, next, accounts कब record किये जाते है, at the time of occurrence, मतलब, just time हमने transaction करी, आपने कोई चीज बेची, अचा आप किसी की दुकान पे चीज लेने आते हो, तो तुम देखते हैं, वो अगर तुम किसी reliance fresh में जाओगे, या किसी भी जगा पे जाओगे, किसी showroom में जाओगे, आप कोई चीज खरेगा है, इमीजेटली वो उसके entry डाल देगा और आपको bill card के देगे, तो accounts immediately at the time of occurrence बनते हैं, लेकिन जो auditing होती है, वो कब होती है, एक ब यह line बड़ी important है, अच्छा, accounts के अंदर हम खाली monetary चीज़ों को गिनते हैं, accounts के अंदर, यह चीज़ important है, यह चीज़ बड़ी important है, ध्यान से सुनना, मैं क्या बोलने वाला हूँ, accounts के अंदर, हम only monetary things को cover करते हैं, monetary का मतलब होता है, money की form में, only monetary things को cover करते हैं, लेकिन audit के अंदर, audit के अंदर, हम लोग monetary as well as non-monetary दोनों को cover करते हैं, audit में monetary as well as non-monetary, both को cover करते हैं, अच्छा, एक बाव बता हो, monetary का मतलब क्या है, company ने कोई चीज़ बेची, तो वो money की form में होगी ने, कितने की बेची, वो चीज़ चेक करेंगे, कि सही value लगाई ने लगाई, company ने कोई चीज़ खरी दी, तो सही value पर खरी या ने खरी या ने खरी या इसा तो ने हो रहा, कि books of accounts में चीज़ लग value पर दिखाई जा रही है, और balance sheet में चीज़ लग value पर दिखाई जा रही है, financial statements में, यह वही monetary चीज़ जब, monitoring का मलता है, in terms of money, money की form में चेक करना, लेकिन audit के case के अंदर क्या हम, एक बाह बताओ, जो हम financial data check कर रहे है, जो हम books of accounts को financial statements से match कर रहे है, books of accounts and financial statements को जो हम check कर रहे है, वो तो हो गया monetary data, यह तो हो गया monetary data, को चेक करना जाना हो गया monetary data, कि भाहिए यह धंग से बनाए गए यह नहीं बनाए गए, लेकिन जो हम साथ में audit करते वक्त हम यह भी देखते हैं कि management ने पर्फॉर्मेंस धंग से करी थी या नहीं करी थी मैनेजमेंट ने पर्फॉर्मेंस धंग से करी थी या नहीं करी थी मैनेजमेंट ने कंपनी के प्रॉपर लॉप फॉलो करे थे या नहीं करे थे कंपनी की में Directors ने, कनरी चेλε Gibbs के उसी है क्योंकि कमपनीमें shareholders सरा है अब shareholders काreally पैसा है, directors उसका misuse नहीं कर रहे כपनी bena management performance दहन से कर रहे थे Management जो है वह like law follow कर रहे थी या नहीं कर रहे थी law follow कर रही थी यह नहीं कर रहें यह सब और नां अप टो और यह है कितना पैसा आया कितना पैसाइए कितने खर्चे केंडल हुए इस अभार्ट लेकर के अंदडर हम 거지 चैक करतें यह मूनेरी कि अंप्स लेक्ति व हम कितनी त्रांजेक्शन Olympics ले ने जिए आई है क्या वो financial statement से match कर रही है नहीं कर रही है वो सब तो check करते हैं साथ में non monetary चीजे भी check करते हैं कि management की performance कैसी थी management का law ढूंसे follow नहीं का रहा है management का behavior कैसा था यह सब चीजे भी auditor check करते हैं तो audit के अंदर हम खाली monetary चीजे चेक करते हैं और audit के अंदर हम financial as well as non financial matters दोनों check करते हैं next साथ है primary responsibility accounts के अंदर किसकी होती है accounts कोन बनाता है management यह दिवा गई ने management का मतलब board of directors towards shareholders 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 का पैसा लगा है लेकिन shareholders तो खाली पैसा लगा कर बैठ चुके है company को चलाता है कोन है directors तो accounts बनाने की primary में वारी किसकी होती है अदर है management की लेकिन audit करने की primary में वारी किसकी होती है independent person जो auditor आदर और और जसका काम होता है आज के जमाने में auditor law follow करके independent auditor तो आप उसको अपने ही साफ से नहीं चला सकते वो अपने ही साफ से काम करेगा वो चीजे चेक करेगा कि तुमारी कमणी डंग से follow कर रही है नहीं कर रही है वो यह देखने आएगा कि law follow रही है नहीं हो रहा अपने ही साफ से चेक करेगा तुम उसे फोर्स नहीं करोगे अचाउंटेंट का काम यह नहीं होता कि उसका काम है उसका काम है खाली बनाना और बनाकर अचाउंट्स को चेक करना है लेकिन उसको चेक करना नहीं है अकाउंटेंट से भी एक्सपेट निकरते हैं अडिटर के आम है प्रॉपर चेक करके एक रिपोर्ट बना कर देना कि भई फिनाइंचल स्टेटमेंट प्रूएंट फियर्वीव दे रही है या नहीं दे रही है जो अकाउंटेंट होता है वो management के अंडर work करता है लेकिन आपको बता है अधिटर किसी management के अंदर work नहीं करता अधिटर तो independent person है वो खाली shareholders को बताएगा एंड नोट जस्टा अपने इंडिपेंडने परसन है मतलब क्या वह audit करने के बाद अपनी एक रिपोर्ट बनाएगा और वह शेरोल्टर को भी देदेगा और मैंज़्मेंट को भी बता देगा यह रिपोर्ट है तुम्हारी कमनी में यह पकड़ा है लेकिन आप उसको फोर्स नहीं कर सकते हैं अगर उस audit करने के बाद भी फ्रॉड धंसे नहीं पकड़ पाया या audit करते वक्त वह खुद ही उस फ्रॉड में इन्वाल था तो ओडिटर फसेगा थर्ड पार्ड इसको थर्ड पार्ड बाहर वालों को वह लाइबल होगा उसके ओपर एक्शन लिया जाएगा अगर वह मेंडेटरी होता है लेकिन और फिर भी बहुत सारी कंपनी एक लिकांड का है मेंडेनेंस अगर बहुत थोटी होती हैं उनको नहीं बनाने होते एक मेड़ल लेवल को मैं ऐसे समझ सकते हैं कि एकाउंट जो बनाने होते हैं वह जनरली small entity हो तुमारे गली मोहले की दुशनें यह जो बहुत छोटी कंपनी है, small entities, generally वो accounts नहीं भी बनाती, accounts generally किसको बनाने होते हैं, middle level entities को थोड़े ले बड़ी हैं, या फिर large entities को accounts prepare करने होते हैं, आप अपनी मर्जी से, अच्छा वैसे देखा हैं ना, बहुत सारी छोटी छोटी कंपनी अभी, अपनी मर्जी से accounts बनवा लेती हैं, लेकिन उनके लिए mandatory नहीं है, लेकिन audit के लिए थो मैंने तुम्हार को बताया, छोटी कंपनी हो या बड़ी कंपनी हो, उनको statutory audit तो सब कोई कर्वाना होता है, वो अलग बात है कि जो tax audit होता है, उसके लिए अगर सरकार tax audit सर्दे को tax audit और statutory audit में फर्क होता है, tax audit हर कंपनी में रखता है, section 44 AB है, income tax act के अंदर, आप लोगोंने income tax पर रखा है, income tax में section 44 AB हो पर एक limit दिए हुई है, कि इस limit से उपर हर एक company को tax audit करवाना होता है, इसका पर tax audit कुछ companies, छोटी companies के लिए exempted होता है, लेकिन financial audit हर कंपनी को करवाना होता है, लेकिन accounts जो होते हैं, वो छोटी entities को prepare ही नहीं करने होते हैं, बड़ी entities को prepare करने होते हैं, और next है accounting जो होती है, वो as per accounting standards होती है, और auditing होती है, वो as per auditing standards होती है, यह तुमेरे को बताने की जो अथा ही ठीक है यह बात हो गई, next हाता है कि अब audit करेगा कोन, मैंने तुम्हारे को बता है, main focus अभी CA पर है, तो कह रहा है, only chartered accountants कर सकते हैं audit को, क्योंकि यह मैं financial statement वाले audit की बात कर रहे है, वैस मैं तो इतना याद रखो, chartered accountants होता कोन है, जो ICA का member उसके बारे में बात कर रहा है, अब आता है audit और investigation में difference, यह बड़ा important है, यह बड़ा important है, सुनना बड़े द्यान से, इसके बारे मैं समझाता हूँ, अब आगे बड़ो guys, audit और investigation में difference करते हैं, यह बड़ा important है, most important, अच्छा, दोनों ही, अगर आपको starting, starting में याद हो, तो जब मैंने तुम्हारा को audit का मतलब बताया था, तो मैंने बताया था audit का मतलब investigation होता है, अब साला यहां पर audit और investigation में भी फरक बता रहा है, अब जब हम समझते हैं, वैसे जो तुम से कोई investigation का मतलब होता क्या है, अगर हम हिंदी में बोले तो छान बीन करना, तो हम audit में भी छान बीन कर रहे हैं और investigation में भी छान बीन नहीं कर रहे हैं, तो दोनों का जो character है, वो fact finding character ही है, fact finding character का मतलब होता हम कोई कमी ढूण रहे हैं, हम कोई गल्ती ढूण रहे हैं, हम यह चेक कर रहे हैं कि कोई कमी तो नहीं रहे गई financial statements के अंदर, लेकिन audit और investigation में भी फरक होता है, वो क्या होता है पर जहान से सुनना, वैसे तो भी मैंने तुम्हार को बता है कि audit का मतलब भी अपने आपने investigation होता है, लेकिन audit और investigation में main फरक कहा होता है, अगर मैं तुम्हार को बता हूँ, दोनों में यह कमी ढूणते हैं, लेकिन main फरक जो होता है वो पता है क्या होता है, वह half yearly भी हो सकता है एंड वह annually भी हो सकता है लेकिन जब मैं बोलो investigation तो यह periodically नहीं हो सकती है यह anytime हो सकती है यह कभी भी हो सकती है देखो invest audit जो हो रहा है ना audit जो होता है मैंने बता है वो quarterly half yearly जो जो चोटी company होती है उनको साल में एक बार audit करवाना होता है लेकिन जो बड़ी बड़ी listed comments होती है उनको quarterly basis पे भी audit करवाना पड़ता है और उनको half yearly basis पे भी करवाना होता है साल जब खतम हो जागा तो उसके बाद भी तो बहुत एक साल में 4 quarter होते हैं January से लेकर March, April से लेकर June July से लेकर September and October से लेकर December तो एक साल में 4 quarter होते हैं तो audit जो होता है वो quarterly basis पे भी करवाना होता है listed companies को फिर annually महलब एक साल का complete भी करवाना होता है plus 6-6 महिने का भी करवाना होता है जो बड़ी लिस्टिड गमनी चोटी companies को तो annually करवाना होता है लेकिन अगर मैं investigation की बात करूँ तो investigation कब होती है anytime कभी भी जब आपकी company पे doubt हो रहा है कि आपकी company में कोई fraud हुआ है तो उस time पे क्या होता है बड़ी बड़ी companies के अंदर छानबीन करवाई जाती टीम आती है investigation करने जैसे माल लो अगर हमें doubt है कि company ने गड़बड़ी करी है और छोटे level की company है तो ROC वालों की अपनी team है वो आती है ROC वाले भी raid मारने आते है अगर listed company है तो savvy वालों की अपनी team है वो आती है raid मारने अगर वो company foreign exchange में लेन दिन करती है वो इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम करती है अगर कोई company इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम करती है इंडिया से बाहर माल भिजवाती है बाहर से माल इडिया में आता है ऐसा कुछ होता है तो इसके लिए इंडिया में एक authority है enforcement direct trade ED enforcement direct trade अगर आपकी company पे doubt है कि आपकी company ने import export के अंदर smuggling करी है या कुछ ऐसा कुछ करा है तो ED इसको में बोलते है ED जैसे CBI होता है CBI उसी level की टक्तर की authority होती है ED तो यह investigation करती है इसका मिलब investigation जो होती है उसके लिए कोई period नहीं होता जब तुमारी company में fraud का doubt होगा कि तुमारी company ने गलत काम करा है उसी time तुमारे उपर raid मारने आ जाएंगे चापा मारने आ जाएंगे income tax वाले आ सकते है investigation करने अगर आप में tax कम भरा है आपके accounts कुछ और शो करने है और income tax authority को आपके अपर doubt है GST authority को आपके अपर कोई doubt है तो GST वाले भी raid मारने आ सकते है तो इसका मलब investigation तो कोई भी authority कर सकती है और वो कभी भी कर सकते है जब उनको आपके अपर doubt होगा लेकिन audit ज़रूरी थोड़ी है कि doubt के बेस पर होता है audit तो हर साल करवाने ही होता है जो अच्छी company आया है जैसे Tata हो गई Infosys हो गई, Vipro हो गई, Reliance हो गई तो जरूरी थोड़ी यह fraud कर रही है तो यह fraud नहीं भी कर रही है तब इनका audit तो हर साल होता ही है तो auditor का काम ही कह है वह आपके check करेगा कि तुम्हारी company ढंग से बैड रिपोर्ट बना कर देदेगा कि अभी CDC भाषा में तुम्हारी क्लीन रिपोर्ट बैड रिपोर्ट सिंपल वर्ड यूज कर रहा हूं हाला कि टेक्निकल भाषा में इसको qualified opinion, unqualified opinion ऐसे बोलते हैं वह आगे जाके बात करेंगे अभी के लिए पर समझाओ अगर तुम्हारी company okay है तो auditor clean report देदेगा तुम्हारी company गलत है गलत काम करें और auditor bad report देदेगा लेकिन यह periodical based होता है लेकिन investigation कभी भी हो सकती है कभी भी किसी भी time हो सकती है है ना अब पढ़ते हैं इसको book से अब पढ़ो book से auditor investigation में फरक करा auditing is an independent systematic examination इंडिपेंडेंट समझ आता है दोनों शब्दों में फरक सब्जो independent और systematic में independent का मतलब है auditor आपके कहने पर काम नहीं करता है वो law according audit करता है आप उसको force नहीं कर सकते है मेरे कहने पर यह चेक कर यह चेक मत कर वो अपने इसाफ से सब कुछ चेक करेगा जो लो बोल रहे है और systematic examination का मतलब है वो सारी चीज़े law में system बताया है कि आपको proper company act follow करना है accounting standards follow करन नहीं है और साथ मैं आपकी financial statement true and fair way दे रही है नहीं दे रही है लेकिन investigation में ऐसा नहीं होता है investigation आपके accounts और records को check किया जाता है यह check करने के लिए कि special purpose के लिए और यह vary कर सकता है case to case special purpose का मतलब है जिससे मानलो सत्यम scam हुआ था तो इधर अलग चीज का scam था सत्यम scam के अंदर क्या था window dressing हुई थी सत्यम scam में क्या हुई थी तुमार को मैंने भी बताया था window dressing की accounts के अंदर company को profit का मोरे थे और company profit जादा दिखा रही थी इसका मतलब यह special purpose investigation होगा यहाँ पर CBI वाले भी आये थे इस investigation में CBI वाले भी involved थे income tax वाले भी involved थे तो एक special purpose के लिए investigation की जाती है यहाँ पर true and fair view motive चेक करना नहीं होता है यहाँ पर आपका main motive fraud पकड़ना होता है लेकिन यहाँ पर आपका main motive audit के अंदर true and fair view चेक करना है यहाँ पर audit का scope wider है audit का scope wider क्यों है क्योंकि audit management की point of view से भी होता है जैसे अभी आप तुम आगे जाके बढ़ोगे internal audit audit कई तरीके के होते है एक होता है internal audit जो इंटरनल audit होता है वो management के हिसाफस होता है management director से point करते है internal writer को अपने हिसाफस audit करवाते है एक होता है financial audit जिसको आप पढ़ रहे हो सिये करता है इसकला audit का scope बहुत वाइडर है यहाँ पर हम हर चीज़ चेक करते हैं लेकिन investigation का scope limited है यहाँ पर हम सिरफ उसी चीच को चेक करेंगे उसी area को चेक करेंगे जहां हमारे को doubt है जैसे मानलो audit तो हम पूरे annual कर रहे है audit तो हम पूरे financial year का कर रहे हैं पूरे साल का कर रहे हैं लेकिन अगर investigation के तरह मानलो अगर हमारे को गड़बड़ी लग रही है कि में के मन्त में ऐसा हो सकता है मानलो में वाले मन्त में या जून वाले मन्त में company ने financials के अंदर कुछ गडबड़ी करी है तो हम खाली इनी दो मन्त की investigation करेंगे पूरे साल की investigation नहीं करेंगे तो वह यही कह रहे है कि audit का scope wider है यह तो पूरे साल के base पे होता है लेकिन investigation का scope narrow है जहां हमारे को doubt है जिस area में fraud हो है जिस मन्त में fraud हो है हम खाली उसी चीज को check करेंगे पूरी चीज़ों को check नहीं करेंगे तो investigation का scope narrow है ठीक है नेक्स दा था objective, audit का objective है true and fair view check करना और investigation का objective है special purpose ये check करना कि कोई नया partner आ रहा है अगर company के अंदर या कोई नया member आ रहा है तो उसने कोई गड़बड़ी तो नहीं करी, कोई गया था छोड़के तो कुछ गड़बड़ी तो नहीं करी कोई financial statement गड़बड़ी तो नहीं होई, special purpose चेक करना कहरा audit करते है वक्त हम generally accepted auditing principles follow करते है audit के principles हैं लेकिन यहाँ पर हम क्या करते है investigation involved extended audit procedure extended audit procedure का मतलब है audit से बढ़कर हम आगे की चेक कर रहे है audit तो हो चुका है ना जैसे मालो सत्यम के scam में भी audit जैसे सत्यम case था वहाँ पर audit हर साल होता था लेकिन audit होने के बाद भी गड़बड़ियां थी auditor खुदी मिले हुए थे तो इसकल हम audit के beyond जाएंगे इसको हम बोलते है extended audit procedure audit के परे जाकर हम चेक करने की कोशिश करेंगे कि company में आखिर में गड़बड़ी हो का रही है कि audit में तो हमने auditing principles के recording चेक करा और auditory मिले पड़े तो तुर ने ओके report दे दी लेकिन investigation के तरह हम audit के परे जाकर हम चीज़े चेक करते हैं कि कहां गड़बड़ी हो रही है evidence audit को हम audit के इंदर हमारा main evidence होता है accounting records से चीज़ों को check करना और मिलाना कि accounting records जो है हमारी जो books of accounts है कि हम financial statements से match कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं auditing के तरह भी चेक करते हैं लेकिन investigation के तरह हम सब कुछ check करते हैं conclusions कैसे निकालते है evidences के based पर किसने fraud करा कैसे करा कहा करा conclusive evidence का मतलब होता है कि ultimately fraud करा को किसने करा और क्यों और कितने amount का तरह है यहाँ पर हर चीज़ चेक होती है कहां auditor जो होता है वो sceptical होता है not suspicious अच्छा sceptical समझाता है वो कहां auditor जो है वो sceptical है लेकिन suspicious नहीं है sceptical है सकिन suspicious नहीं है sceptical का मतलब होता है unbelieving unbelieving और suspicious का मतलब होता है doubtful देखो दोनों शब्दों में ने पड़ा फर्क होता है septicolor suspicious में देखो auditor आपकी company में आपकी बातों पर भरोसा नहीं करता वो accounts को आप देखो आप बोल रहे हो कि आपके पास इतने asset है इतनी liability है है ना आपके पास current asset इतने है fix asset इतने है वो आपकी बातों पर भरोसा नहीं करेगा वो सारी चीज़ों को proper documents के साथ check करेगा मगर ऐसा नहीं है कि वो doubt कर रहा आप है वो सिर्फ check करेगा चेक करके अगर सब लगए लगएगा तो वो चला जाएगा इसका मतलब auditor जो होता है वो septicol होता है वो आपकी बात पर भरोसा नहीं करता वो records की बातों पर भरोसा करता हम कहते है ना इंडिया में कही जाते है ने जुबान की कोई उकात नहीं होती कावजों की उकात होती अगर आप किसी चीज़ के माली को तो आप प्रूफ कैसे करो कि आप माली को उसके ownership document दिखा दो तो अगर company कह रही है हमारे पास इतने fix asset है हमारे पास इतने current asset है अगर current asset इतने stock में दिखा दो कहाँ पे है अगर तुमारे पे यह fix asset दिखा दो उसके ownership document कहा है तो auditor को आप दिखा दो कि auditor आपकी बात माले बात खतब तो auditor आप पर doubt नहीं कर रहा है मगर आप पर भरोसा नहीं कर रहा है वो कह रहा है मैं कुछ चीज़े दिखाओ मैं भरोसा कर लूँगा लेकिन यहां तो सारा खेल investigation में doubt पर होता है आप किसी company की चानबीन कप करवाओगे जब आपको उस पर doubt होगा जैसे सत्यम के case में क्या हुआ था कि हम यह देख रहे थे कि सत्यम की इतनी sale तो होनी जी है लेकिन सत्यम का price बढ़ता चला जा रहा है profit इतने सारे कैसे हो रहे है doubt पैदा हुआ और doubt पैदा हुआ तो पता लगा सत्यम तो fraud कर रही है window tracing कर रही है इसका मतलब investigation doubt के base पे होती है आपकी सारी चीज़े okay है auditor मतलब investigation के अंदर investigating authority तब भी doubt करेगी जैसे माल लो आप कह रहे हो हमारे profit इतने है तो investigating authority तब भी doubt करेगी कि इतने है कैसे लेकिन audit में ऐसे थोड़ी होता है audit में आपकी company कहती है इतने profit है आपकी बात को माल लेगा वो इतना सब detail में नहीं जाएगा कि कहां से आया थे इतना profit बगयरा बगयरा लेकिन अगर आपकी company में doubt हो गया तो investigating authority income tax वाले तो आपको proper doubt करेंगे अगर आपने profit कम दिखाया है जारा दिखाया है तो कैसे दिखाया वो तो proper doubt करेंगे वो doubt के बेस्पे investigation होती है इसका मतलब audit जो होता है वो doubt के बेस्पे नहीं होता है audit तो आपकी बात पर बरोसा ही नहीं कड़ता वो unbelieving होता है जो आप दिखाओगे वो माल लेगा बस उसको ownership document से verify करेगा लेकिन यहां पर तो ownership document से verify होने के बाद भी investigation के अंदर वो proper हर चीच चेक करेगा क्या है ownership document तो नगली नहीं है investigation में तो यह सब चीजे भी check की जाएंगी अच्छा देखे है auditor है आपने बोला आप इस चीच के माली को auditor कहेगा पहले तो वो कहेंगा ownership document दिखाओ उसके बाद वो ownership document को verify भी करवाएंगे कि यह okay है या नहीं है यह वाली बात है इसका लोग investigation doubt के बेस पर चलती है periodicity मैं तुमारा को बता है auditor है periodical concept है routine concept है generally annually होता है लेकिन मैं तुमारा को बता है quarterly भी हो सकता है half fairly भी हो सकता है audit लेकिन क्या investigation ऐसी होती है वो एक साल से ज़्यादा भी हो सकती है अगर देखो मालों किसी कमनी का बहुत हजारो क्रोड औरपे का fraud है तो कई बार ऐसा होता है investigation साल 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 दो दो साल तिन तिन साल तक चलती है तो investigation एक साल से बड़ी भी हो सकती है लेकिन auditing जनरली एक साल का होता है या छे मेने का होता है या quarterly होता है यह था audit और investigation में difference अब आता है aspects to be covered in audit paper में आ सकता है ये भी कि paper के अंदर ये भी आ सकता है कि जब आप audit करने जाते है जब भी कोई auditor audit करने जाता है तो वो क्या-क्या चीज़े cover करता audit में वो क्या-क्या चीज़े check करता है उसके बारे में बात हो रही है तो उसके लेना मैं तुम्हारे को लिखवा देता है इसकी summary बनवा देता हूँ इसकी नहींने 4 points हैं इसकी मैंने summary बनाई हुई है तुम इसको याद कर लो इसकी मैंने वो बनाई है निमोनिक बनाई हुई है ऐसे याद कर लो यहाँ पर heading डालो aspects to be covered in audit कि एक auditor जब audit करने जाएगा तो वो क्या-क्या चीज़े audit करेगा उसके बारे में हम पढ़ने जा रहे है ठीक है तो इसको तुम याद करने के लिए ऐसे याद कर लो इसकी short form याद कर लो aspects उमारे paper नो question आज़ा what are the aspects to be covered in audit तो चार point लिखने है E.A.R.C अच्छा तुम सुनते कहां से हो E.R.C सुनते कहां से हो E.R.C C को C मान लो E.R.C अब कोई बिशीच कान से सुनते हो न तो यह तो निमोनिक हो गया E.A.R.C E.M.O.N.I.K अर्क इसको अब ऐसे बोल सकते हो अर्क यह मैंने बनाया है aspects to be covered in audit अगर आप किसी कमने को audit कर रहे हो तो आप पर चार्च यह ध्यान दखनी है auditor को चार्च यह ध्यान दखनी E.A.R.C अब यह E.A.R.C क्या है पर ध्यान से सुनना E.Stands for Examination of Books and Records Examination of Books Records etc A.Stands for Accounting and Internal Control System R.Stands for Reporting or C.Stands for Compliance with Gap G.A.A.P Compliance with Gap अब एक क्या मतलब है इनका सुनना बड़ ज्यान से देखो auditor कभी भी तुमारी company में जाएगा तो एक तो वो यह चेक करेगा कि तुमारे books of accounts धंग से maintain होया नहीं होया अच्छा books of accounts चेक करने के लिए क्या करेगा cash book, sale book, लिएजर चेक करेगा फिर यह देखेगा कि उसके base पर जो accounting की गई है क्या वो okay है नहीं है accounting में क्या कोई financial statements वगएरा तो आपके वो books of accounts checks, books of accounts चेक करेगा, records चेक करेगा अच्छा records में क्या सकता है मानलो तुमारी company ने कोई resolution पास करा है आपको पता है, company लोग में बड़ से resolution पास होते है तो कि वो resolutions प्रॉपर record में maintain कर रखे नहीं कर रखे मोन सब चीजा को records maintain करेगा minutes बनते है company के, वो बने नहीं बने यह सब auditory काम है, तो पहला काम होगा examination करना, दूसरा accounting and internal control system यह internal control क्या तो भी समझाँगा फिर उसके बाद step 3 यह होता है यह R वैसे वैसे, तुमारे को मैंने learn करवाने के लिए R यहां लिख दिया step C होता है कि इंडिया में बड़ सारे accounting policies है generally accepted accounting principles है, accounting principles क्या होते है इसके अंदर क्या क्या आ आ गया step 1 जो है वैसे, तो यह steps है step 1 है कि company के accounts ready है यह नहीं है यह देखना फिर accounts के बेस पर उनको proper books of accounts बनाएगा है यह नहीं बनाएगा है step 2 फिर उसके बाद step 3 है कि company ने proper law follow करे है यह नहीं करे है फिर उसके बाद सब कुछ हो किया तो अडिटर उसके बेस पर क्या बनादेगा report बनादेगा step 4 है लेकिन तुम्हार को याद करने के लिए मैंने क्या करा steps उपर नीचे कर दिया तुम paper में steps के हिसाब से लिख किया ना यह जो 4 step है steps के हिसाब से लिख किया ना पहला accounts ready करने का मतलब है journal बगहरा में entry जाए की cashbook बगहरा में उसके base पे books of accounts बनेगा और financial statement बनेगी वो यहाँ आ गया second step फिर उसके बाद third step हो किया company ने proper law follow करे या नी करे है और third step अगर सब कुछ हो किया तो उसके बाद auditor क्या गया रहेगा रिपोर्ट बना कर दे देगा यह रिपोर्टिंग हो गई यह आर सी अब यह शब्द यूज हो रहे है यहाँ पर मैंने बोला कि company की proper accounting follow हो या नी हो रहे है और company का internal control system अच्छा है यह चेक करना अब what is internal control system मैं तो मैं यह समझा देता हूँ यह internal control system क्या होता है यह समझा देता हूँ पहले लिखो देखो internal control system क्या होते है नाम से क्लिव रहा है एक ऐसा system जो company को internally control कर रहा है जो internally क्या कर रहा है control कर रहा है अंदर दर के तरीके से और यह दो तरीके की होते हैं एक होते हैं from the point of view of technology और एक होते हैं from the point of view of humans internal controls दो तरीके की होते हैं एक होते हैं from the point of view of technology जी एक होते हैं from the point of view of humans, अच्छा एक बाव बताओ, हर एक company में बढ़ सारे department होते हैं, जैसे marketing department हो गया, है ना, legal department हो गया, production department हो गया, sales department हो गया, HR human resource department हो गया, etc, हर एक company में बढ़ सारे क्या होते हैं, departments होते हैं, अच्छा तुम्हारे पापा लोगों की गली मुहले की दुकान होती है, पापा आपकी दुकान के अंदर दुकान की marketing भी खुद देख रहे हैं, हैंना, sale purchase भी खुद देख रहे हैं, किसी दुकान पर Newakar को hire करना तो Hr वाला काम वह खुद conduct रहे है, अगर कोई दुकान भी dispute होगे तो legal भी सुमान भी खुआना तो marketing भी खुद ही देख रहे हैं, वहला पापा गली मोले में सारे काम भी देखते हैं, लेकिन बड़ी बड़ी companies क्या करती है क्योंकि वहाँ पर काम बड़े level पर होता है तो वह सारा काम खुद नहीं करती है वह अंदर बड़े सारे department create करती है marketing का department create करेंगे वह खाली marketing का काम देखेंगे company का समान market कैसे करना है market में बढ़ाना कैसे है बेचने वाला काम sales वाले देखेंगे company का product को production कैसे करने का production वाले देखेंगे company का legal matter उसके case वाखेरा देखने तो legal department देखेगा company में नए employees को hire करना है निकालना है अच्छा department देखेगा इसका वाले ये सारे मिलके company को internally control कर रहे है इसका मतलब ये जो company में department बने होते हैं ये company का internal control system है यही company का क्या है internal control system है तो ये हो गया from the point of view of humans जो humans काम कर रहे है एक होते हैं internal control system जो company के from the point of view of technology होते हैं इसके अंदर बड़े सारे softwares लगे होए है जैसे अब तुम पता है जैसे बड़े सारे employees काम चोर होते हैं काम नहीं करते तो आजकल company में ऐसे software लग गए हैं जो employee के computer में fit होते हैं कि अगर कोई employee किसी computer पे बैठ के 10 मिनट से जादा सो रहा है तो boss को message पहुच जाएगा कि ये वाला employee इस वाले computer पे बैठ के काम नहीं कर रहा है अगर आपकी आखे बंद हो ही तो boss के पास automatic message चल जाएगा इसका मतलब वो software क्या है internal control system है जो boss को internally बता रहा है automatic control कर रहा है वो company के employees को कि ये employee धंसे काम नहीं कर रहा सेम पहले क्या होता था employees company में बैठ कर पौन website देखते थे या गलत गलत काम करते थे तो जो भी employee अगर website पे गलत किसी गलत website पे जाते थे तो आजकल companies के अंदर ऐसे softwares लगे हैं बड़ी-बड़ी companies के अंदर जो आपके boss को automatic mail कर देगे कि ये वाला employee इस time पे इस वाली website पे ये चीज़े देख रहा है तो इसको हम बोलते हैं ये भी internal control system है लेकिन from the point of view of technology है तो internal control system दो तरीके के हो गए एक हो गए from the point of view of technology एक हो गए from the point of view of humans humans मतला है जो company में departments बने हुए हैं क्या वो धंग से काम कर रहे हैं निहीं कर रहे हैं अगर हर department अच्छे से काम कर रहा है और auditor ये चेक करेगा दूसरा auditor ये चेक करेगा कंपनी के जो software लगे हुए है क्या वो धंग से work कर रहे हैं निहीं कर रहे हैं क्या company के employees के ओपर धंग से निजर रखी जारी हैं जारी क्योंकि अभी हमने starting में पढ़ा था और audit के अंदर हम खाली financial matters चेक नहीं करते हैं नौन-financial matters भी चेक करते हैं तो पहला गाम अब हम हम पढ़ के रहे हैं हम adding क्या पढ़ रहे है aspects to be covered in audit के बलब एक auditor जब audit करने जाएगा तो वह क्या के चेक करेंगा पहले क्या company के proper accounting की proper entry की जारी नहीं की जारी है और दूसरा company का internal control system अच्छा है या नहीं है और internal control क्या हो तब तब तुमारा को समझ आ गया दूसरा हम यह चेक करेंगे कि company ने proper books of accounts जो accounting company ने की है तुमने आज माल बेचा उसकी accounts में entry डाल ली लेकिन उस accounts के entry डालने के बाद उसके proper books of accounts और financial statements बन रही है नहीं बन रही है क्या उसकी earth medical accuracy मतलब होता है mathematical accuracy कि आपने ऐसा दो नहीं कि books of accounts में आपने sale दिखा ही है एक लग की और financial statements के अपने sale दिखा दिखा दिए 10 लग के आपने 0 उपर नीचे हो गई है यह सब चेक की रहेंगे records proper maintain हो रहे नहीं हो रहे next उसके बाद क्या company proper तरीके से law follow कर रही है नहीं कर रही है company के पर जितने भी law लग रहे है accounting standard auditing standards सारे follow कर रही है नहीं कर रही E stands for examination of books of records, A stands for accounting and general control system, R stands for reporting, C stands for compliance with generally accepted accounting principles यह सारे चीज़े follow हो रही है नहीं हो रही है यह खतम हो गया फिर next आता है paper में यह भी important नेक्स topic तॉपिक तुमारा objective of auditing तो auditor के दो objective यह तो कुछ खास नहीं objective auditing में उसके दो objective होते है आपको पता है एक होता primary objective और secondary objective आपको दो नहीं पता है प्रामरी objective होता auditor के चेक करना कि financial statement true and fair भी दे रही है नहीं दे रही है और secondary objective होता auditor के check करना है to detect error and frauds क्या starting में बता दिया था मैने बात अगर देखो सारी financial statement true and fair भी दे रही है तो बात वहीं खतम हो जाएगी वह secondary objective पे जाए गई नहीं दे रही है अगर company तो ढंग से फॉलर नहीं हुआ या accounting जंक से फॉलर नहीं और auditor को कुछ गड़डी लग रही है तो अब वह secondary objective पे मूव करेगा और देखेगा कि गड़डी कहा है अगर fraud हुआ है तो कहा है कहा है रहा है कहा दिक्कत है वह secondary objective पे मूव करेगा यह हो गया आपका खतम objectives of audit अब आगे बढ़ेंगे अब हम करेंगे basic principles से तो कोई जब आगे बढ़ो और अब हम करेंगे कहां से basic principles governing audit Institute of Chartered Accountants of India आपको पता auditing standards भी बनाता है और accounting standards भी बनाता है तो उनका एक ऐसे दोस्तों auditing standards दोस्तों है standard and auditing अब इसके अंदर तुर ध्यान सुनना इन्होंने कुछ basic principles बताया audit करने के लिए मलब जब कोई auditor audit करने जाएगा तो इन चीजों को पने दिमाग में रखते हुए जाएगा एक होते हैं प्रिंसिपल को मतलब बहुत है rules and regulation basic संसकार जो आपको regulate कर रहे हैं तो basic संसकार जैसे basic etiquette इसकॉम बोल सकते हैं जैसे माल लो एक auditor audit करने जा रहा है तो आपको आपके client के बारे में बहुत सार के secret कैसे client का इतना बड़ा profit हो कैसे रहा है वह ऐसी क्या techniques follow कर रहा है बहुत बड़ी-बड़ी companies अपने auditors वगएरो को बाते बता देती है क्योंकि उनको यह होता है कि auditor को बताएंगे तो थोड़ा सा वो हमारे business को ज्यादा better समझ पाएगा अब उन्होंने auditor को बताई तो वो पर किसी जिसके घर में उसने चोरी करी थी उन्होंने case कर दिया तो एक ची सुनना देखो जो case कर रहे है वो अपना वकील hire करेंगा जो चोर है वो अपना वकील hire करेगा और चोर अब भले court में जाकर यह बोले कि मैंने चोरी नहीं करी है लेकिन उसका मन तो जानता है उसने सारी बात है वकील को भी बताएगा अपने कि उसने चोरी करी है देखो आ कोई भी जो कोई भी ऐसा कहलो कि जो culprit होता है चोर हो डकैत हो मडर करने वाला हो rapist हो वो दुनिया को ना बताएगा तो फर्स जाएगा वो court में ना बताएगा तो court में सजा मिल जाएगी लेकिन वो इसलिए आपको भी देखना जब इंडिया में जो advocates के लिए अलग से law बने है और उन law में clear cut लिखा हुआ है कि अगर किसी advocate का कोई client उसको कोई बात बताता भी है भले वो offense करके आया है गलत काम करा है लेकिन still उस advocate की duty बनती है कि वो से confidential रखेगा और किसी को बताएगा नहीं ऐसा पते क्यों है अगर ऐसा ना हुआ और यह confidential law ना बने तो लोगों का Indian judiciary system पे और advocate से भरोसा ही उठ जाएगा है अगर वो बाते confidential नहीं रहेंगी तो इसका मतलब चोर चोरी करके आए ना दुनिया के लिए वो चोर होगा लेकिन वकील के लिए वो उसका client है वकील के लिए तो कोई fraud पकड़ा गया है तो auditor चूपना रहा है अभी हम आगे पढ़ेंगे company law में एक section है अभी तुमार को बताऊंगा audit जो है वो company law कही पाट है तो अभी तुमार को company audit जब मैं करवाँगा तो आप एक section 143 sub section 12 वो deal करता है reporting of fraud by auditors के अंदर reporting of fraud by auditors और उसके अंदर clear cut central government को दो दिन के अंदर intimate करे जैसे उसने fraud पकड़ा उसकी duty बनती है कि within two days वो central government को क्या करे reporting करे central government को भी बताए reporting करे कि भई मैंने इस company के अंदर क्या पकड़ा है fraud पकड़ा अगर उस fraud की value कितनी है अगर उस fraud की value एक करोड यह उससे जादा है तो अगर उस fraud की value कितनी है एक करोड रमोर यह बात कहां लिख हुई है section 143 12 में लिख हुई है लेकिन मैं तुम्हार को अभी से लिंक कर रहा हूं और अगर उसकी fraud की value एक करोड से कम है तो उसकी duty बनती है कि central government को ना बताए लेकिन company की management की जानकारी में बात डाल दे कि मैंने fraud पकड़ा है फिर management अगर management खुदी fraud में इंवाल हुई पता चले है management खुदी इंवाल है तो उनके against वो complaint कर दे central government को लेकिन अगर management खुद fraud में इंवाल नहीं है और उसको लगा रहे है कि company में दूसरे बंदे fraud कर रहे है तो उसकी duty बनते है कि फटर बट किसको पताए वो company की management को reporting करें company के directors को inform करें कितने में बताना होता है fraud पकड़ने के दो दिन में section 143 12 में लिखा ही हुआ है वो अलग बात है कि तब है जब fraud पकड़ लिया जाए लेकिन अगर आपके पास कोई वैसे secret information है company की तो auditor की duty बनती है कि वहने confidential रखे तो अब ज़रे बड़े जान सुनने ह इसका क्या रहे है basic principles में क्या क्या है paper में आ सकता है पहली बात तो integrity, objectivity and independence integrity का मतलब होता है honesty यह 5-6 कोई भी ना paper में straight forward question आ सकता है वाटा था basic principles governing audit पैसमें 6-7-8, 8-9 point दियो है कोई भी 5-6 याद करें ना 6 तो minimum याद करी लिए ना पहला है क्या integrity, objectivity and independence इसका मतलब क्या है the auditor should be straight forward, honest and sincere, free from any influence on his auditor, auditor हमेशा honesty से work करेगा and free from influence होना चाहिए, free from influence का मतलब यह नहीं कि company ने company के directors ने उसको थोड़ा सा पैसा पकड़ा दिया और बोला कि है काम कर तुना okay report बना दे clean report बना दे कि हमारी company बिल्कुल अच्छे तरीके से काम कर रही है, ऐसा नहीं कि auditor बिक जाए वो कहता है auditor should be independent, वो free from influence होना चाहिए, free from influence का मतलब है उसके उपर कोई भी पैसे कर दबाव नहीं होना चाहिए, उसके पर ऐसे नहीं कि आप रिश्वत देके auditor को खरीद लो, वैसे बुकिश बात है practical life में auditor बिकते हैं, यह सचा है, unless and until fraud ना पकड़ा जाए, है ना तो बहु सारे CACACM में बिखते हैं, उन्होंने अगर वो company में fraud पकड़ भी लेते हैं, still वो clean report देते हैं, क्योंकि उनको पता है कि अगर छोटा मोटा fraud है तो फानी से पकड़ा है जाएगा, हमारी gym में कुछ पैसा जरूर आ जाएगा, बहुत बढ़ा fraud होता है ना उसमें उनके बिख करें, वो किसी influence में ना आए, next आद है confidentiality, मैं तुम्हार को बताई दिया, auditor के duty बनती है, he should not disclose the client's information, client यहाँ पर client का मतलब क्या है, वो company जिसका वो audit कर रहा है, जिसका वो audit कर रहा है, उसके लिए तो client है ना, तो auditor के duty बनती है, अगर उस auditor के पास अपने client company की कोई secret information तो किसी और को ना बताए, next skills and competence, वो कहा रहा है, हर एक company एक ऐसा auditor hire करें, जो proper skill हो, जो proper qualification वाला बनता हो, जिसको proper experience हो, ऐसा नहीं मूठा के, किसी भी बन्दे को auditor बना लिए, और वैसे भी आपको बताए, कि auditor as per, जो company, एक्टेमन ना तुमार को बताए है, कि statutory audit, जो होता है, financial statement का audit, वो खली CA ही कर सकता, और वो यह कर नहीं सकता, पहली बात, qualification तो उसकी okay है, अब यह देखना बढ़ेगा, कि CA okay है या नहीं है, CA भी तो सारे CA बढ़िया नहीं होते है, उस CA को experience कितना है, हर industry ना अपनी साब से hire करती है, अगर छोटी मोटी company है, तो वो fresher CA भी hire कर लेती audit करन E&Y, Ernest & Young, Deloitte, PwC, और हर एक CACCM में के बच्चे का सपना होता है, यहां जाना बनने के बाद, क्योंकि यहां पर pay package बहुत अच्छा है, लेकिन काम बहुत करवाते हैं, लेकिन learning बहुत अच्छी है, तो जो बड़ी-बड़ी company सा वो तो चाहतर big four को hire करती है, जो बहुत senior top 20, top 30 जो advocate firms हैं, जो consultancy के लिए, और top 20, 30 जो chartered accountant firms हैं, उनको audit के लिए hire करती है, next, work performed by others, care of the auditory should carefully supervise the work performed by others, such as subordinates, other auditors, experts, etc, as remain responsible for the work delegated by him to his assistants or other auditor experts, यहां बड़ी बड़ी बादर सुनना, आपने कभी सुना होगा, जैसे आप लोग CA करते हो, CS करते हो, CMMA करते हो, तो आप लोग जब article ship period के दोरान जाते हो, article ship करते हो, तो article ship में क्या होता है, आपका boss आपको audit पे भेत देता है, कि जा यार इस company audit करता है, साथ में एक-दो senior को भी भेतता है, लेकिन साथ में starting, starting के senior को वह एक-दो बारी बेतता है, उसको समझ आ जाते हैं कि मेरे trainee को audit करना आ गया, तो अगली बार से वह कहता है, तो अगली बार से वह कहता है, तो अब जब trainee audit करने जा रहा है, तो trainee के sign तो होने नहीं, audit report पे sign तो किसके होने, CA के, तो वह यही कह रहा है, कि अगर आप माल माल लो मैं दिली में हूँ, मेरा client पंजाब में है, और मैंने अपने trainee इसको बोला कि जाओ, तो मुझ जाकर audit करा, वह तो qualified सी है ही नहीं, तो अगर मेरे trainee audit करके आ भी रहा है, तो वो मेरे subordinate हो गए तो वह कह रहा है, ऐसा नहीं कि उन्होंने जो audit कर लिया, आपने उनकी बा अगरी auditor के basic next documentation, auditor के duty बनती है, देख लिगा न, proper working paper should be maintained by the auditor to evidence the audit work, working paper which is maintained to demonstrate that the audit is in adherence with the basic, proper working paper, सभी हम working paper के बारे में आगे पढ़ेंगे, जब auditor जब भी audit वहाँ पर करेगा, तो सारे record maintain करेगा, proper working paper maintain करेगा, उसने किस किस शिच को audit कर लिया, किस किस शिच कर नहीं करा, जो ज चीज़े check करता जाएगा, अचा हर एक auditor की duty बनती है, पहले books of accounts check करें, legends check करें, फिर बाद में financial statements के उपर आए, फिर उन चीज़ों को actual चीज़ों से verify करें, vouchers मंगवाए उनके, तो वो सारी चीज़ों को जो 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 ज पहले वो एक planning करेंगा, कि उसको किस तरीके से audit करना है, कैसे नहीं करना, पहले कौन से चीज़ों करना है, बाद में कौन से चीज़ों करना है, एक proper steps होते है, next audit evidence, evidence के अंदर आते हैं vouchers, मानलो अगर आपकी company कहती है, कि हमने इस बर इतने expenses करें, हमने इतना electricity का bill पे करा तो तो हम कहेंगे, electricity का चलान दिखा दो, जो अपने bill पे करा, उसका चलान दिखा दो, तो वो क्या हमारे लिए voucher है, वो evidence का का काम करेगा, तो हमारी company कहती है, इस बार हम लोगों ने staff को इतनी इतनी salary दी है, तो हम कहेंगे, क्या करो, salary slips की copy दिखा दो, और उनका payroll की slip दिखा अपनी company की passbook में, कि तुमने कप transfer करा था, next होता है, कि हम यह चेक करेंगे, कि company का accounting system और internal control अच्छा है, या, नहीं है, मैंने अच्छा है, और internal control क्या होते है, मैंने तुमारे को बताए भी देखा, हमने जो उपर पढ़ा था, EARC, मैंने पढ़ा था, EARC aspects to be covered in audit, इसमें प company के अंदर बड़ सारे department बने होते हैं, है ना, तो that is what from the point of view of human है, और technology के point of view से बता है, बहुत सारे softwares है, अच्छा तुमारे पता है, आज की data में सबसे बड़ी power क्या है, हर एक company की सबसे बड़ी power क्या है data, मांग तो इस बात को, अच्छा तुम कभी भी आजमाने ना, Facebook Facebook है, Instagram है, YouTube है, इस सब data पर काम कर रहे हैं, इंडिया में, क्या दुनिया में बेटा कुछ भी free नहीं है, आपको लगता है, आप फ्री में Facebook, Instagram चला रहे हो, WhatsApp चला रहे हो, कुछ भी free नहीं है, आप इसका कभी भी example देखना, आप ऐसे चेक कर लेना, तुम YouTube के अपर लिख दे हो जाएगी, तुम YouTube के पर लिखो, best jeans, best shoes, किस company के, तुम दुकर शाम को देखना, तुम शूज की आड़ा ने शूरू हो जाएगी, cases company के shoes better है, मैं बहुत तुम्हारे को इतना track कर रहे हैं, तुम्हारे लोग को इतना track कर रहे हैं, सुबह से लेकर शाम तक, और तुम्हारा शाम साथ है, तुम सेम डेशाम को खरीद लोगे वो चीज को, क्योंकि तुमने सर्च कर रहे है, आज तुम्हारा mood है, हाथ तुम्हारा का आड़ानी शूरू हो जाएगी, इसका मतलब तुम्हारे डेटा को क्या करते है, इतनी बड़ी power है, तुम्हारे को सुबस लेकर शा करने के लिए, बहुत सारे softwares लगाते हैं, क्योंकि आज के जमाने की चोरी ना, modern चोरी है, पुराने जमाने से लगए, जैसे पुराने जमाने में क्याता है, जब एक कंप्यूटर वगर का सिस्टम नहीं होता है, अगर आप किसी की घर में चोरी कर तो लोग चोरी से बचा क्रोड़ो क्रोड़ो रुपय का डेटा होता है, क्योंकि डेटा की बहुत वैल्लियो से कस्टमर को खीचना असान होता है, मालो किसी के बहुत स्ट्रॉंग डेटा है, आपने पता चले एक बहुत बढ़ी hard disk लेकर आपने सारा का सारा data कॉपी कर लिया, बहुत सारी companies को अग और यह तो इनका सारा data store होता है, उस data जहां पर इनका data room उसको data room बोलते हैं जहां पे इनका सारा सारा data store होता है अलगलग softwares के अंदर और अलगलग hard disk के अंदर hard drives के अंदर data store होता है उस room के बाहर इन लोगों ने क्या कर रहा है sense बड़े बड़े silent silent वो लगाएंगे क्या बोलते हैं उसको साइरन टाइप लगाए में है साइरन टाइप मलब जैसे ही आप उनके रूम के सो मीटर के दायरे के अंदर आओगे तो ऑटमेटिक साइरन बने लग जाएगा कि इनके डेटा रूम के पास कोई बंदा खड़ा है जो की अभी सो मीटर के दायरे के अंतर आ गया है जैसी वह आएगा तो वह साइरन बने शुरू हो जाएंगे तो वह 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 बी इंटरनल कंट्रोल है फॉम्ट अच्छे तरीके से कंट्रोल कर रहे हैं ताकि ओवरॉल कंट्रोल हो जाए कर एक में लिखो लिख़ो क्या होता है लिखो लिखों ईंट्रनल कंट्रोल इंटर्नल कंट्रोल रेफर्स तू वेरियस डिपार्टमेंट्स various department and measures that client has taken that client has taken for smooth functioning of its business. In simple words, for every functioning of company, company has created different departments for different work. This is called internal control. तो जैसे कंपनी अलगलग काम के लिए अलगलग डिपार्टमेंट करती है, वो हर डिपार्टमेंट को इंटर्नल तरीके से कंट्रोल कर रहा है. अलगलग नहीं हो रही है. तो ये सब चीज़ों अच्छा बोलता है कि सवर आईटी वाली चीज़े नॉर्मल चीज़ेंट वाली चीज़े वो कैसे चेक करेगा? तो बिटा आईटी वाली चीज़ेंट के लिए न साथ में न हमारी कमपनी के अंदर जो ये नॉर्मल डिपार्टमेंट तो चेक करता है आईटी के लिए इंडिया के अंदर information system auditor point कर जाते हैं अभी हम उनके बारे में आगे पढ़ेंगे जो आईटी वाली चीज़े चेक करते हैं उन्हें IS auditor भी बोलते हैं पढ़ेंगे उनके बारे तो यह सब चीज़े वो बड़ा important topic है significance of audit इसकी ना significance of audit का मतलब कै significance का मतलब होता है importance significance का मतलब क्या होता है importance अब एक क्या topic है बड़े ध्यान से सुनना अब इसको पढ़ते है significance of audit की audit क्यों जरूरी है importance of audit audit की importance क्या है क्यों जरूरी है इसको आप connect करो पहले पहले के जमाने से जब मैंने starting starting में chapter audit पढ़ाना शुरू करा था तो मैंने तुम्हार को पताया था कि पहले के जमाने में audit नहीं हुआ करता था initial days में audit नहीं हुआ करता था तो initial days में क्या होता था लेकिन company का concept तो शुरू से ही है company का concept तो बहुत पहरे से चलता रहा है एक होती है company की management और एक होते है company के honors honors वो होते है जो company को funds देते है और management वो होती है जो company को manage करती है honors हम किसको बोल रहे है शेयर holders को और मैंने जब management हम किसको बोल रहे हैं company के board of directors को और मैंने आपको बताया था कि company की financial statements को बनाने की जिम्मेवारी किसकी होती है board of directors की होती है अभी तुम्हार को नहीं प्रैक्टिकल balance sheet पगरा दिखा दूगा कैसी होती है और practical audit report भी दिखा दूगा और उसके पर दिखा दूगा sign कैसे होते हैं तो company की financial statement बनाने की जिम्मेवारी किसकी होती है management की और हर एक company की duty है कि shareholder ने पैसा लगा कर छोड़ दिया company के अंदर अब shareholder रोज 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 company में आके check तो गज़े तो दिखो बहुत सारे shareholder ऐसे जो company के अंदर जाते हैं बैठते हैं देखते हैं कि company ढंसे काम कर रहे नहीं करी लेकिन बहुत सारे shareholder ऐसे हैं जो company में जाते नहीं लेकिन उनका पैसा लगा जैसे तुम अपना ले लो example मेरा ले लो किसी का भी ले लो तो मेरे मेरे ऐसे लोग stock market से बहुत सारी company के share खरीते हैं तो इसकrav हमारा भी उस company में पैसा लगाये लेकिन क्या हम रोज उस company में जाते हैं in the form of dividend और जो share का market price बड़ेगा वो तो बड़ेगा इबाद में तो capital appreciation का भी benefit चाहिए और dividend का benefit भी चाहिए तो क्या होता है कि company की duty बनते है कि shareholder तो हो जाएगा नी तो management की duty बनते है कि वो financial statements को ready करें अगर वो खुद नहीं कर सकती तो accountant से ready करवाए और उसको ready करवाने के बाद क्या आता है shareholders को बताए shareholders को हर साल जो company general meeting होती है shareholders की जो AGM होती है annual meeting उसके अंतर उन accounts को पेश किया रहे लेकिन दिक्कत क्या है कि पहले क्या होता था कि लोग लोग क्या कर बड़ी करते देखो इसमें वो क्या क्या करते थे एक तो दो चीज होती है एक होता है error एक होता है fraud मैंने तुम्हार को बताया था कि जो error है वो भी एक गलती है लेकिन वो unintentional गलती है आपने जान के नहीं कर आप आप से गलती से हो गया जो fraud है वो भी एक गलती है लेकिन वह intentional गलती है एक है कि मान लो company को profit हुआ 10 करोड का और आपने गलती से एक zero कम कर दी तो आपने एक करोड लिख दिया एक है कि आपने जान के एक करोड लिख है आपने शेरोड उसको बताने नहीं चाहते एक्षिल प्रॉफिट कितना हुगा है तो वो fraud है एक है आप से गलती से एक होगी वो error है तो जो directors होते हैं पहले के जमाने के और आज के जमाने भी आपको मिल जाएं के बहुत सारे directors पढ़े लिखे नहीं होते हैं तो उनकी reports में error होते थे अगर कोई fraud होते था वो बताते नहीं थे वो inadvertly inadvertly का मतलब होता है intentionally unintentionally unintentionally misleading unintentionally मतलब जानके नहीं कर रहें मगर वो गलती से misleading है मतलब कुछ गलत शो हो रहा है वो दिखाना है तो नहीं चाहिए लेकिन उसमें कुछ गलत error आगे मतलब वह error की बात हो रही है next deliberately misleading है से दोनों फरक्स में रहे हैं डेलिवरेट का मतलब है intentionally एक है कि आप company की true position कंपनी को कितना profit हुआ कितने losses हुए कंपनी पर कितने इस ख्लोज relevant information और दूसरा है failed to confirm regulations जो relevant information शेरोल्डर को जो भी बतानी चाहिए हैं आप information नहीं बता रहे हैं आप चीज़े बता रहे हैं तो गलत बता रहे हो या आप अच्छा वो गलत जो बता रहे हैं जान के बता रहे हैं गलती से बता रहे हो कुछ भी हो सकता है या जो भी law लग रहे हैं वो law follow नहीं कर रहे हैं ऐसे बहुत सारी दिख्ते पहले होती थी तो इन सारी दिख्तों का solution क्या है कि account बनाओ आप लेकिन check आप मन करो देखो अगर किसी चीज़ को ready भी आप करोगे और उसकी गलती भी आप ही को निकालने बोल जाएगा तो इनसान अपन क्योंकि हम उसको क्यों क्योंकि हम उसकी गलती वो खुद नहीं बता पाएगा हम बताएंगे वो का गलती कर रहा है तो सेम यहां पर भी जब management की जिम्मेवारी है financial statements को बनाना लेकिन उसको check भी वो ना करें वो check किस से करवाई सब का solution क्या है तक यह सब चीज़े ना हो independent auditor से चीज़े ना होगा और इंडिपेंडनेंट शब्दा के क्यों लगा रहा हूं क्योंकि वो auditor तुम्हारे कहने पर काम नहीं करेगा वो एस पर law audit करेगा और वो तुम्हारी कमिया निकाल कर उसके base auditory vote बनाएगा और बनाकर बता कर बताएगा कि तुम्हारी कमनी में क्या क्या चीज़े हो के हैं क्या क्या चीज़े हो के नहीं है और वो अपनी opinion फर्म करेगा और मैं तुम्हारे को पहले बताया गया था हम उसके base पर opinion दे रहे हैं मैं तुम्हारे क्या बोला था अगर यह प्रूव हो गया कि जो चीज़े उसने चेक करी तो अपने हैंड से पूरी कोशिश करी और उसके अंदर मेरी opinion कोई दिक्कत नहीं है अगर बाकी कोई बच्ची चीज़े निकलता फिर ऑडिटर जिम्मेवार नहीं हो को फिर बच जाएगा तो इसलिए अगर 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 फ्रॉड में जर्ली उसकी लाइबिल्टी होती भी नहीं अलाएं उन्स अंटिल वो खुद इंटेंशनली फ्रॉड में इंक्रूड इंक्रूड ना हो तो वह यह कहरे है कि पहले प्रॉब्लम क्या होती थी कि मैने प्रॉब्लम है जालवेज क्या करें इन सारी चीजों का सल्यूशन क्या है कि कंपनी क्या करें एक इंडिपेंडेंट ऑडिटर अपॉइंट करें लिखा है ना सारी चीजों का सल्यूशन एक ही है कि कंपनी क्या करें एक इंडिपेंडेंट ऑडिटर अपॉइंट करें जिसको अम ऑडिटर बोलेंगे जो पूरी investigation करने के पर एक report बनाएगा और अपनी findings लिखके देगा कि उसने क्या-क्या company में देखा और क्या-क्या नहीं देगा और उसके basis पर अपनी एक opinion फॉर्म करेगा बार-बार मेरे शब्ड़ फोकस कर लो opinion, auditor कभी भी कोई अब मैं तुम्हार को practical audit report दिखाता हूँ पहले देखना रूको मैं धूननी पड़ेगी मैं वीडियो स्टॉप करता हूँ यह देखो गाईज अब मैं आपको audit report दिखा रहा हूँ practical यह हमारी किसी client company की थी पहले की देखो स्टार्ट कैसे हूँ पहले उपर heading ही क्या लिखे हूँ है इन लोगाने पहले तो वो auditor का नाम आ रहा है chartered accountants वगयरा वगयरा उसको छोड़ो में यहां से स्टार्टर है independent auditor report अब तुम्हार को पता है independent का मतलब क्या होता है कि auditor की कोई जिम्मेवारी नहीं है और उसने किसी के दबाव में आके नहीं डाला है उसके facts जो उसको दिखाए गए तो उसके base पे और law according जो उसका बनता था उसने check करके report बनाई और उसने अपनी opinion form करी है audit report किसको दी जाती है shareholders को दी जाती है सबसे पहले तो नहीं के आगे पेश की जाती है क्योंकि नहीं का पैसा लगा कंपनी में तो जब financial statements ready करते है management तो उस financial statements को audit करने के बाद उसको हम बोलते है audited financial statements और उसको shareholder का आगे रखी जाती है तो दे मेंबर साथी बिल्डर कंपनी का नाम साथी बिल्डर उनके shareholders को कौन लिखके दे रहा है auditor लिखके दे रहा है क्या लिखके दे रहा है we have audited the accompanying financial statement of srd builders जो की balance sheet ही पुरानी है 27 की balance sheet है at the end the statement of profit and loss account हमने सारी चीज़े audit कर ली है और आगे Godこんにちは क्या बोल रहे देखो समें बता रहा है Clear Cut क्या रहा हमारी meditate management की responsibility management ऑनलब बोर रेक्टर क्या management is responsible for the preparation of this financial statement clear volt दिया ना помने नी बनाई है financial statement बनाने की जिमेवारी किस की थी management की इसका मतलब वो यह क्या रहा है कि management की जो financial statement बनाने की जिम्मेवारी थी management ने वो financial statement प्रॉपर तरीके से बनाई है और हमने वो चेक कर लिए और financial statement क्या दे रही है through and fairview दे रही है अब हमारी responsibility क्या है क्या है auditor की क्या responsibility अब ज़र रहे यह देखो क्या क्या था अब या next column मैं auditor responsibility का our responsibility is to express an opinion आगी नहीं वो guarantee नहीं देता auditor की जो अपनी audit करता है वो कोई guarantee नहीं कि सब कुछ okay होगा उन्होंने खाली क्या करी है opinion form करी है अपनी एक इच्छा जाहिर करी है on this financial statement based on our audit we conducted our audit in accordance with the standards on auditing issued by ICI आपको बता है standards on auditing को नहीं इसू करता है ICI those standards require that we comply with the ethical requirements and plan and perform the audit to obtain the reasonable assurance यह शब्द बड़े important है to obtain reasonable assurance assurance का मतलब होता है guarantee reasonable का मतलब है exact guarantee नहीं मतलब ठीक ठाक guarantee दे दो किस से ले रहे हैं reasonable assurance सामने वाले से management से जो उन्होंने financial statement बनाई है हम यह मान के चल रहे हैं कि उन्होंने ठीक ठाक बनाई है थोड़ा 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 जो हमें चीज़े चेक करने थी उसके according okay reasonable का मतलब कि exact देखो एक होता है assurance assurance guarantee उसने exact assurance नहीं लिखा reasonable assurance लिखा है reasonable assurance का मतलब होता है कि जितना उन्होंने management ने उसको दिखाया और जितना वो अपने end से check कर सकता था उसके according financial statements लास में देखना क्या बोलता है यहां तो auditor की responsibility है so we believe that the audit evidence obtained is sufficient and appropriate to provide a basis for our audit opinion वो क्या रहा है कि हमने जितना check कर और जितने हमने evidence मांगे उसके according financial statements okay बनी है उसमें कोई दिक्कत नहीं है हमने सारे sufficient evidence बगार obtained कर ले था अगर बोला है कि हमने इतने expenses करें तो हमने वसारे expense check कर लिए वाउचर से उनकी detail गई दिखा दो company बोला हमने इतनी staff को salary दी है तो हम उनकी bank statement की copy दिखा दो company की company बोलती है कि मने यह land purchase करी है तो उसकी purchase deed दिखा दो हमने चीच बेची यह sale deed दिखा दो तो हमने वह सब चेक करी हैं, अब opinion, अब last में final opinion क्या बोल रहा है, in our opinion and to the best of our information, line important, इस पे इनों ने यही सारा खेल, यही बदल देती है, in our opinion and to the best of our information and according to the explanation given, तो अपने उपर जिम्मेवारी लही नहीं रहा है, कैसे खतम कर ली, line क्या दुबारा पड़ो, in our opinion and to the best of our information and according to the explanation given to us, according to the explanation given to us, expression किसने दी होगी, management है, जब auditor audit करने किया होगा, तो वो company के staffs और management से detail मांग रहा है, यह चीज़े दिखाओ, तो क्या, जितनी चीज़ें उन्होंने मेरे को दिखाई, उसके according हमारी opinion क्या है, कि company के financial statement true and fair view दे रही है, और proper accounting principles और accounting standards follow कर रही है, उसके according, अगर इसका मतलब जितना उन्होंने इसने ये line डाल के अपनी जिम्मेवारी शुडा ली, अब कल को ये अगर कोई extra चीज़ में fraud पकड़ा गया, मैंने तुम्मेवार क्या वह ओला था, आडिटर नॉर्मली जिम्मेवार नहीं होता, वो सरफ उन चीज़ों के लिए जिम्मेवार होता है, जिन चीज़ों की वह हामी भर रहा है, कि जितनी management ने उसको बताई थी, तो बड़े fraud के अंदर पर 90% cases के अंदर बच जाते हैं ये बोलके, कि भाई management ने हमार से चुपाई है, लेकिन जब बहुत ज़्यादा बड़े fraud होते हैं, तो उसमें na NCLT और बड़ी-बड़े authorities इसनी पागल ने होती हो, समझ जाती है कि auditor मिला होगा था, लेकिन still, ये line ही जो होती है, छोटी-छोटी-छोटी-छोटी, ये auditor को बचा देती है, ये बोलके, क्योंकि वो अपने उपर जिम्मेवारी लेता ही नहीं है, वो क्या बोलके बाद खतम कर रहता है, कि जितना मेरे को बताया गया था, उसके according opinion form कर रहा हूँ, एक्स्ट्रा चीज़े नहीं ब कोपी, बैलन शीट की कोपी दिखा देता हूँ, यहां पर साइन नहीं हुए वे, अभी ये मेरे पास अंसाइन पढ़ी है, अच्छा, अंसाइन पढ़ी है, लेकिन कोई बात नहीं, तो मैं फिर भी दिखा देता हूँ, ये बैलन शीट बगएरा, इस से हमेशे पहले उपर लगती है, नीचे बैलन शीट लगती है, ये कंपनी की बैलन शीट में शेयर कैपिटाल, रिजर्ब्स, ये तुम लोग अन प्रैक्टिकल लाइप में देखी होगी, मैंने तुम्हें क्या पता है था, फनेट साइड में क्या लिखा हूँ है, और लेफ्ट साइड में क्या सवीक्त είस के लिखाल, ये कंपनी की बैलन शीट खुद नहीं बनाती, बहुत सारे हों पढ़ chp कि युझी नहीं होती है साइन साइट करते हैं दूसरी फीलॉग करते हैं उनके साइन होने का मतलब क्या है कि वो जिम्मेवारी भर रहे हैं कि जिस बैलेंस्यट में जो भी लिखा है वो और कल को अगर कोई fraud पकड़ा गया इस balance sheet के अंदर से तो management भी फसेगी क्योंकि उनके sign होएवे हैं और auditor तो तब फसेगा अगर उसने opinion में कुछ और बोल रखा और balance sheet में कुछ और निकला तो क्योंकि balance sheet तो वो check करके गया है और उसके बाद भी balance sheet पकड़ा गया तो auditor फस जाएगा लेकि नॉर्मली वह नहीं फस था यह बात समझ आ गई है आपको जी यह PNL है इसके ओपर भी क्योंकि PNL तो balance sheet गई पार्ट है तो उसमें भी sign किसके होंगे दो director के और auditor के क्यों हो रहे है लॉजिक समझ आ गया यह लॉजिक समझा ने जलूरी है क्योंकि मैंने फानेचर सेट्मेंट के होती है और यह क्यों हो रहे हैं क्योंकि यह audited financial statement से तो auditor के sign तो होंगे ठीक है जी चलो कि अब बुक से पढ़ते हैं अब तुमने प्रैक्टिकली देख लिया अब हम significance of audit पढ़ रहे थे अब हम पढ़ते हैं कि audit की क्या significance है अलग-लग point of view से देखो audit की significance ना वह तुमार को तीन point of view से पढ़वाएगा 2 तीन point of view से एक पढ़वाएगा लीगल point of view से एक पढ़वाएगा हो इंटर्नल gives kole points of view से एक पढ़वाएगा हो illsे लिए सिगनिफिकों से यह plupart में देखो other paper में सीधा इतना आगे味 heures इतना आ गया तो पहले तीनों बना देना लीगal point of view, internal, internal control point of view और आपके कहते एकsternal affairs point of view और सब के बारे में 2-3-3 point लिख देना फिर तीसरा है वाय से बूछ सकता है कि audit की significance external affairs के point of view से बता तो फिर तुम खाली उसी की significance explain करना है तो यह हो गया from legal point of view एक येवली significance पढ़ेंगे भी हम दूसरी है from internal control point of view और तीसरी है from external point of view external affairs point of view तीनों में क्या फर्क है भी हम पढ़ेंगे तो तीन तरीके से audit की importance पढ़ेंगे legal point of view से audit की क्या importance है internal control के point of view से audit की क्या importance है और external affairs के point of view से audit की क्या importance है पहला आता है लीगल का मतलब है अच्छे वैसे हर्ची लीगल ही है अच्छे पहला है from filing of income tax return अच्छे एक बाव बता हो आपको पता होगा जो बड़ी-बड़ी companies होती है उनको tax audit करवाना होता है क्या करवाना होता है कि उनका tax कितना बन रहा कितना नहीं बन रहा देखो एक होता है financial statements audit and tax audit में थोड़ा सा फर्क होता है भर दिख होता है वह चेक करते हैं कि company की financial statement true and fair वी दे रही है नहीं दे रही है तो एक बार अगर एक शीर मान के चलो किया रहा है Income Tax Authority generated a profit and loss account that has been audited by qualified auditor and they do not go into details of the account अच्छा समझो क्या Income Tax Authority के पास मैंने तुम क्या पता हर financial statement का audit कौन करती है auditor करता है वो तो करना ही होता auditor को छोटी कंपनी बड़ी कंपनी अच्छा समय करता है और वो कौन करता है Income Tax Authority पर इतना टाम था है नहीं कि हर कंपनी की balance sheet पड़ेगी तो वो कहा रहा है कि हम जनरली मान के चलते हैं CA के sign कि इतनी value है कि अगर CA ने उस financial statement में sign लगा रखे हैं तो इसका मतलब company की balance sheet okay है वह लग बात है साला कि हर balance sheet में CA के sign तो होते ही क्योंकि auditory होती है और बाब में पता लगता है कि इसमें fraud निकला है लेकिन जनरली यह पहली presumption ले जाती कि CA का ठपा लग गया तो वो okay next अच्छा तुम्हें पता होगा सब्सक्राइब को उसकी copy लेकर आओ साथ में तीन साल की क्या लेकर आओ कि तुम्हारे इस टेम पे total asset कितने है total liability कितनी है total तुम्हारे को कितना पैसा चुकाना है कितना लेना है कितने surplus पड़े हैं उनके detail बनवा कर लाओ एक report बनवा कर लाओ और जो आपके asset उनकी current की valuation लगवा कर लो क्योंकि बहुत सारी कमपनिया secured loan नेती है secured loan का मतलब है कि वह company बैंक के पास कुछ चीज गिरवी रखेंगी बदल में loan लेंगी तो उसके उपर भी CA का ठपपा लगता है लगी है CA के sign करवा दो कि कितना actual loss होगा CA determine करके देदे हम उसके वेस पर claim देदे के तो क्या ही है कि सारे audit कराने के इतना सारे फाइदे है कि insurance claim easily मिल जाएगा loan easily मिल जाएगा income tax department आपको भरोसा करेगा sales tax और GST payments GST की जो payment है आपको आपको पता होगा GST audit पहले mandatory आप तो हट चुका है GST audit के concept होगा लेकिन पहले तो आपको पता होगा जो GST authorities होती है अगर आपने अगर देखो आपको GST audit नहीं करवाना होता है लेकिन financial statement audit तो अभी भी करवाना होता है और आपके जो एक साल में profit कितने हुआ है आप उसी के बेस पे और एक साल में आपने कितनी collection करी उसी के बेस बढ़ते हो तो कहता है GST authority भी आपकी अगर financial statement audit नहीं तो आपके वरोसा कर लेती है कि आप जो GST profit के बेस पर आप 18% का GST दे रहे हो या 28% का GST दे रहे हो तुम बोलते हैं बहुत सरे लोग क्या करते हैं जानके insolvent होना चाते हैं क्योंकि उनके पास पैसा नहीं है चुगाने को तुम बोलना चाते हैं तुम बैंक को जाकर बोले हो कि मैं कंगला हो गया हूं तो कोई भी कोट उस कंपनी को easily bankrupt declare कर देगा ताकि वो कंपनी बिना टेंशन के क्या हो जाए बंद हो जाए तो यह एक फायदा है तो हमने पहली फायदा देगा legal point of view से यह सारे फायदे हैं कि अगर आपकी कमनी audit करवा रही है तो उसको income tax department उसको व्रोसा करेगा GST department उसको व्र आर्सी वाला करवाया था जब मैंने तुम्हार को यह आर्सी वाला करवाया था topic यह वाला कि aspects to be covered in audit इसके नहीं देखा था कि अच्छा करना की कंपनी के इंटर्न कंट्रोल सिस्टम कैसे तो अगर वो इंटर्न कंट्रोल सिस्टम चेक कर रहा तो फायदे के कंपनी अंदर क्या अलगे होए अलगलग department बने होए है कि हर एक department अपने department को फ्रोड पकड़ सकता है तो अगर डिपार्टमें इन से नहीं करना पड़ेगा वो अलगलग डिपार्टमेंट वालो पह जाएगा झाए गर अगर नेक्स्ट मोरल चेक का मतलब क्या होता था इंटरन जोटो ना अगर कमपनी के एंपलोई को पता है कि हर साल हमारी कंपडी में और आधर में तर कि अगर गलत काम करेंगे तो यह अगर रहाख सकते ना तर सिंगिन्युकंस में आगया कि employees के पर एक moral check रहता है उनके पर डर बना रहता है कि उनको पता है कि हमार को auditor अगर हमने कोई गड़बड़ी करी तो आपके पकड़ लेगा next advice to the management अच्छे को बता हो यह भी एक फायदा है इंपॉडिट का फायदा है कि अगर अगर बने होई है और एंप्लोई के तो ऐसी डर रहते हैं और इसलिए अगर इसको दमाद की तरह चाता है उसको ला कर देंगे उसको स्नेक्स ला कर देंगे सब कुछ ला कर देते हैं एक इंजत मिलती है उसको company के अंतर तो यह वह ही किया रही है मैं अपन दर दे मैंनेजमेंट में कंसल्ड ऑडिटर को एडवाइज दने की जिम्मेवारी नहीं होती है लेकिन ऑडिट करवाने का फायदा यह है कि अगर वह किसी डिपार्टमेंट में कोई कमी पकड़ रहा है तो ऑडिटर अपनी वैसे तो ओपीनियन में फॉर्म कर रि तो बताओ आगे से नावे से कैसे सुधा रहे तो यह भी एक अडिट का बैनिफीट है कि अडिटर कमणी में आएगा तो वह कंपनी कमियां देखता भी और कमियां सुधार निके से बता भी जिसे नेच्ट आथे यूनिफॉर्मिटियर अकाउंट से तो हो यह ही है उच्छ इसka बाइट जोस्त को यह है है कि अब जोटा है है लेकिन अब इतक तुमने अडिट नी कर वाए है और तुम बोल रहे हैं कि तुम्हारी balance sheet के अंदर इस बर इतने profit है और अब हम अपनी company को बंद करना चाहते हैं और अपने सारे shareholders में आपको पता हो जब भी कोई company बंद होती है तो सबसे पहले creditors को payment दी जाती है उसके बाद secured creditors को उसके बाद unsecured creditors कुछ बचता है ता shareholders को और shareholder में पहले preference shareholders को payment मिलती है जब कोई company बंद होती है बाद में equity वाले को मिलती है तो वो accounts settled कब होते हैं accounts audit होने के बाद वारना अगर un-audited accounts है तो shareholders को भी भरोसा नहीं होगा कि accounts होके है या नहीं है कि क्या management ने गलत profit तो नहीं दिखाए ताक इस shareholders में कम पैसा बटे लेकिन अगर वो accounts audit हो जाएंगे तो उसके बाद अब यह पहला फाइद ही है कि audited accounts से settlement easily हो जाती है क्योंकि लोग उने accounts पर trust करते हैं next एस तुमारी बॉलने से कुछ नहीं होगा मुझाए तुमारी बोलने से कुछ नहीं होगा हा लेकिन अगर ओडिटर ने ठपका लगा दिया उसके अपर कि तुमारी कमनी की एसेट्स की वेलिऊशन इतनी बनती है तो अब वो जह एक बड़ ठपा लग गया तो वह एक authenticity माली तो दुनिया आपकी कंपनी की अगर तुम्हारी कंपनी बोलती है तुम्हारी गुडविल इतनी है तुम्हारी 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 इतनी है तुम् और सेम ऐसा भी हो सकता है कि कम्पनी ने पहले सल 10 क्रोड कमाया आगले सल 20 कमाया इसका लगा कंपनी का प्रॉफिट हर सल इंक्रीज हो रहे है अगर आप अपने जुबान से बोलोगे तो कोई वरोसा नहीं करेगा लेकिन अगर वही एककाउंट आडिट होंगे तो लोग आप इस फ्यूचर ट्रेंड क्या होने वाला अगर आडिट एकाउंट से देखना असान होड़ेगा उनकी वैसेट्स की वैलेशन गुडविल अगर सी एक ठपा लगा तो उसको अनलाइस करना असान हो जाता है अब आता है अब आता है इंहेरेंट लिमिटेशन आफ और इंहेरे लिमिटेशन आफ और इंहेरेंट लिमिटेशन का मतलब होता है इंहेरेंट का मतलब होता है इंटर्नल इंहेरेंट का मतलब क्या होता है इंटर्नल तो हम इसे ऐसे कह सकते हैं कि internal limitations of audit, limitation मतलब क्या इसका मलब topic की पहले heading समझो, फिर अंदर का माल समझेगे, यह heading यह कहना चाहा रही है कि जब हम audit करवाते हैं, तो auditor अपनी तरफ से तो अच्छा ही करता है, है ना कि अपनी तरफ से वो सारी चीज़े चेक करके true and fair view दे रहे हैं कि financial statement true and fair view दे रहे हैं लेकिन वो सब कुछ चेक करने के बाद उसमें कुछ ना कुछ limitations है, कुछ ना कुछ कमिया है, internal कमिया है, वो क्या है, जरा मैं तुम्हें एक example लेके बाद करता हूँ, जैसे बाब बताओ, auditor जब audit करता है ना, तो वो test audit करता है, यह हम ऐसे कह सकते हैं कि वो sample test करता है, ऐसे समझो, मलब आप एची समझो, एक company हजारों लाखों transactions, कितनी कितनी कमपनियां तो ऐसी जिसे Amazon type हो गई, इनके अंदर हजारों transactions daily basis पे होती है, तो इनकी sale book, purchase book के अंदर कितनी entry यां रोज होती होंगी, है ना, और same ऐसी finance, जो सारा सारा पैसा आ रहा है, तो सारी entry है, sale book, purchase book के इलावा, जितना पैसा lane देना है, सारी expenses और income के entry भी होती होंगी daily basis पे, तो तुम्हें क्या लगता है, कि जब एक auditor audit करने जाता हो, वो तो पूरे साल का audit एक साथ करने जा रहा है, तो तुम्हें क्या लगता है, वो daily, एक दिन की, Monday की, Tuesday की, Wednesday की, सारी transactions चेक करता होगा, यह random testing होती होगी, random testing होती होगी, मतलब वो पता है, क्या करता होगा, तुम समझो, कि एक मन्त की, any four या five transactions उठा लेता होगा, any four या five days की क्या उठा लेता होगा, transaction उठा लेता होगा, और यह मैं चार-पाद दिन भी ज़्यादा बोल रहा हम, कई बार तर ऐ साथ है, एक-एक मन्त की, एक-एक-दो-दो, बस, क्योंकि पूरे साल की testing करने हैं, तो हर एक मन्त की, एक-एक-दो-दो transaction बीच मस उठा ली, और उनको cash book, sale book वगएरा को match करना शुरू करा, किस से, यह तो books of accounts है, फिर books of accounts को journal से, ledgers से, और उसके बाद, आपको क्या करते हैं कि company के expenses, total के अंदर हम P&L में इतने दिखा रहे हैं, तो क्या हम सारे expenses, day by day verify करते होंगे, P&L में तो तो पूरे साल के expenses लिखे हुए हैं, है ना, पूरे साल की income लिखे हुई हैं, तो मगर हम income तो daily base पे collect होकर इतनी हुई हैं, expenses daily base पे collect होकर इतनी हुई हैं, तो auditor के हर रोज क सुबे से लेकर शाम तक के पूरे साल के 300-65 दिन के check करता है, नहीं, इसका मतलब auditor की भी कुछ limitations है, इस पे इतना time थोड़ी है कि पूरी economy देखनी है, मतलब एक कितने limited auditor है, कि आवा रोज के बैठ के company में लगा रहेगा, ऐस दो एक एक company को audit खतम नहीं होगा, तो वो ना test audit ह मतलब होते हैं कि सारी शी check नहीं होती, random testing होती है, महीने की, एक एक महीने की, दो या तिन दिन की बुरी बुरी transaction है verify कर ली, उसके base पे audit कर लिया, है ना, और उसके base पे ऐसी हर महीने का, अच्छे, देखो, idea तो होई जाता, अगर आप गडबडी कर रहे हो, तो आपकी गड पड़ी, किसी ना, किसी मन्त में तो पकड़ी जाएगी, जब अब random testing करोगे, हर मन्त की 2-3 दिन की transition देखो, तो किसी ना, किसी मन्त की transition में तो गलती पकड़ी जाएगी, तो इसलिए company है, अपनी डर के मारे, वो पहर ऐसी better करने की उजशिश करती है, लेकिन still, auditor के point of view से द आती है, तो ले देके, लेकिन हम क्या समझने की एक limitation है, कि exact, इसलिए auditor की report पे exact भरोसा नहीं कर सकते, इसलिए auditor क्या बोलता है, कि मैं खली opinion form कर रहा हूँ, आप तो practical report दे भी चुके हो, auditor की report कभी भी guarantee नहीं देती, कि मैं सब कुछ जो कर रहा हूँ, सही कर रहा हूँ, auditor की report work as a guarantee काम नहीं करती है, कि भाई, जो उस report में लिखा है, वो पत्थर की लकीर है, सब कुछ okay है, नहीं, ऐसा नहीं होता, वो खाली एक reasonable assurance देती है, क्या देती है, reasonable assurance, ये शब तुमार को बैठ जाना चाहिए रिमांग में, एक reasonable ठीक थाक assurance देती है, कि मेरे हिसाब से company के क्या रहा है, कि जो भी बंदा, अच्छा, बहुत सारे लोग क्या करते हैं, जब किसी company की stock market में invest करते हैं, जैसे मालूम मैं हूँ, मैं reliance में invest करना चाहता हूँ, मैं टाटा में invest करना चाहता हूँ, इंडिया में ने दो तरीके के investor होते हैं, एक वो वले investor ने, हाँ तूने क के बाद की company के past में profit कितने थे, company expenses कितने थे, company profit में आया है, loss में है, company dividend कितना बाटा, वो सब कुछ analyze करने के बाद, 3-4 साल की financial performance analyze करने के बाद, वो बंदा उस company में invest कर रहा है, तो इसको बोलते हैं, well educated investors, इनको बोलते हैं, prudent investors, समद्दार investors, जैस सोच समझ के पैसा लगा र रहा है, तो आप लगाओ, कोई दिक्कत नहीं है, वो almost balance sheet true and fair view दे रही है, लेकिन आप उस balance sheet को guarantee मत मालने हैं, auditor की हाँ यह company अगर आज तक 3 साल से profit में है, और आज आप उस company के sharement invest करोगा, तो कल को भी profit होगा, ऐसा नहीं है, auditor की balance sheet कभी भी, auditor की जो report है, उस balance sheet के पर लगी ह वो कभी भी act as a guarantee काम नहीं करती, कि आप उसकी report को guarantee मालो कि हाँ, auditor ने जो लिखा, वो सही होगा, पत्थर की लकीर होगा, तीन साल से profit हो रहा तो आगे आने वाले साल में profit होगा, क्योंकि बहुत सारे auditor ना अपनी opinion form करता है, वक्त ये भी पता देते हैं, कि तीन साल की performance ऐसी करो, अपने हिसाब से company का past track record market में goodwill कैसी analyze करके source समझ के लगा, auditor अपनी तरफ से अच्छा कर रहा है, उसके जितना best हो रहा है वो कर रहा है, लेकिन still आप भी अपनी checking करो, उसकी report को guarantee मत मानो, खाली reasonable assurance मानो, अब आपको ये topic की heading ले रही, inherent limitation of what it means, auditor जितना मर्जी अच्छा करे, कोई ना कोई कमिया थोड़ी बहुत रह जाती है, हर इंसान में भी कमी होती है, तो आप उसको as it is believe मत करो कि वह सब कुछ okay ही है, हाँ, मोटा मोटा 90% वो okay होता है, reasonable assurance होती है, छोटी मोटी कोई कमी रह जाती है, तो उसके लिए auditor जिम्मेवार नहीं, अब पढ़ो, there are some inherent limitations of audit, यह paper में आ सकता है topic inherent limitations of audit, इसमें चार चीज़ आती है, यह ध्यान रतना, inherent limitations में चार चीज़ आती है, यह क्या है, भी मैं पढ़ाऊँगा, चीक है, पहला तो क्या क्यारा जारा देखना, as per essay 200a on objective and scope of audit, objective and scope of audit, essay 200a on standard of auditing, जो ICA issue करता है, वो किसमें deal करता है, objective and scope of audit, क्या है, बोलता है, the objective of an audit is to express an opinion, as to the true and fair view of the financial statement, यह यह न, auditor का objective यह है, कि audit का main objective यह है, कि check करना कि financial statement true and fair view दे रही है, नहीं दे रही है, the user should not, user का मतलब कोन है, जो उन audited financial statements को पढ़ कर, company में transaction करने जा रहा है, अच्छा, user के अंदर, कोन कोन आ सकता है, shareholder आ सकता है, user कोन हो हो सकता है, creditor हो सकता है, कोई employee हो सकता है, कोई भी हो सकता है, user का मतलब है कैसा बनता, जो उस financial statements को पढ़ कर, decision ले रहा है, उस company में जाना चाहिए नहीं, देखो, बहुत सारे लोग company की financial statement देखकर, की company की financial performance कैसे decision लेते हैं, कि इस company में job join करने है, नहीं करने है, बहुत सारे banks, बहुत सारे बड़ी-बड़ी financing companies, company की financial statements देखकर, यह decision लेते हैं, audited financial statement देखकर, की इस company को loan देना है नहीं देना, यह आपनो पर पढ़ा भी था, बहुत सारे shareholder company का past financial performance देखकर, track record देखकर decision लेते हैं, कि इस company के shares में invest करना है या नहीं करना, तो यह सब कोनों का user, तो कह assurance as to the future viability of the enterprise or the efficiency or effectiveness with which the management has conducted the affairs of the enterprise, कै रहा रही नहीं, कै रहा है, user यह believe नहीं कर लेगे, एफ exact assurance है, कि हम भी assurance का रहा गरंटी है, यह proper assurance नहीं होती है, यह reasonable assurance होती है, उसने बोला ना, कि यह जब हम बोले assurance, assurance का मतलब होता है guarantee, कै यह exact guarantee होती है, यह reasonable assurance होती है, pure insurance नहीं होती है, 100% assurance नहीं होती है, कि सब कुछ okay है, reasonable होता है, कि मोटा मोटा हमने sample testing करी है, हमारे सब से चीज़ें okay है, तो कह रहा है, इसलिए हो कह रहा है, कि उसकी auditor की audit report बनाने से कहीं से भी यह test नहीं होता है, कि भाई future के अंदर, अगर auditor नहीं report बनाई है, कि भाई अभी तक company अच्छी है, तो अब इसका मतलब यह नहीं कि आगे भी अच्छी चलेगी, अरे इनसान की guarantee नहीं होती, company तो बहुत दूर की बात है, कितने माबब बोलते हैं, हमारा बच्चा बहुत अच्छा है, जब तक व स्कूल में होता है, जैसे बच्चा hostel में जाता है, कॉलेज में जाता है, स सारे करम कांड कर रखे हैं, तो इसका मतलब यह guarantee नहीं होती, company कहां से होगी, auditor अपने ही साब से मोटा मोटा बता देता है, कि मैं मेरे साब से okay है, लेकिन still कोई ना कोई कम ही रह जाएंगी, तो आप auditor की जुबान पे, पीछे की चीज़ों को मान लो कि यह okay और आगे भी okay हो अब यही कहा रहा है, an audit does not guarantee that all material misstatements will be detected because of the falling inherent limitations of audit, तो वो auditor कहा रहा है कि वो यह guarantee नहीं होती, कि सारी कमिया, material misstatements सारी कमिया पकड़ी जाएंगी, क्योंकि audit की भी कुछ limitations है, क्या limitations है, पहला, test nature of audit, यही बताए था भी, test nature of audit का मतलब होता है, test nature of audit का मतलब होता है, कि हम सारी चीज़े खोल-खोल के detail में चेक नहीं कर रहे है, हम random testing करते हैं, sample testing भी बोलते हैं, उसको, कुछ-कुछ चीज़ा करते हैं, महीने के 2-3 दिन उठा लिए, random चीज़े चेक कर लिए, कि एक एक दिन में कितनी हुई, यह यह नहीं कि हर एक दिन की पूरी-पूरी सुबस लेकर audit evidence available to the auditor is persuasive rather than conclusive, जिसका मतलब यह है, कि auditor जब audit करने जाता है, तो अगर किसी company में कोई कमी है, तो वह उसको खुद ही detect करनी होती है, परसुद ही detect करनी है, company खुद अपनी कमी पर उसके लिए देगी उसके आगे, अच्छा, एक बाब बता, किसी इंसान की कमी है, तो आप ही अपनी कमी है, financial statements में खुद ही detect करता है, company खुद नहीं बताती, यह एक limitation है कि आपको खुद detect करना पड़ेगा, company खुद आपके अपनी कमी नहीं बताएगा, यह भी दिक्क्त है और उसके लिए time लगता है, है ना, next आता है, inherent limitation, internal control, example, certain level of management, may be in a position to override control, यह बड़ी मलब उनके internal staff, वैसे तो पता है, auditor क्या करता है, auditor क्या करता है, company employees को बुलवाता है, और उनसे पूछता है, अच्छा बताओ, यह चील ले के, और तो ऐसा भी करते है, जसे तुमने पिच्छरों में भी देखा हुआ, कई पर ऐसा भी करते है, practicalizing auditor, कि एक employee से same चीज को पूछ अगर दोनों का लग लगा रहा है, तो auditor चेक करता है, auditor चीज़े चेक करता है, लेकिन वो कहता है, कई बार management इतने बड़े level पर scam में involved होती है, management वाले खुदी मिले होते हैं, और वो internally गड़बडियां कर रहे होते हैं, और fraud पकड़ाई नहीं जाता है, बलब lower level से लेकर top level त अगर पर करता है, तो auditor को क्या है, auditor तो वैसे भाला है नहीं, वो तो यही बोलते हैं, जाके जितना मैंने मांगा तो उन्हें को दिखाया, जो मैं कुछ और मांग रहा था, तो auditor बोलते हैं, और कल को fraud पकड़ा है, तो auditor जिम्मेवार नहीं होगा, तो यह उसकी लिमिटेशन है कि कई बार वो अपने एंटर्ना कंट्रोल प्रॉपर चेक करता है, हर डिपार्टमेंट से प्रॉफर्मेंस की डिटेल लेनी कोशिश करता है, जो भी उस अच्छा हर डिपार्टमेंट का कहीं नहीं अगर नहीं बताते है, अगर उसके अंदर पकड़ा है तो auditor जिम्मेव था skepticism का मतलब होता है unbelieving auditor का nature ही क्या है unbelieving मैंने तुमार को बताया था दो चीजे होती है एक मिंट रुको एक मिंट रुको एक मिंट रुको एक मिंट रुको एक चल गया skepticism का मतलब होता है unbelieving unbelieving मैंने तुमार को बताया था auditor का जो नेचर है वो skepticism वाला नेचर होता है rather than कौन सा वाला आपको यह दो को मैंने ऊपर चीज पढ़वाई थी कहां पे कहां पे कहां पे मैंने बताया था auditor skeptical होता है मतलब unbelieving होता है rather than suspicious auditor को company में कोई doubt नहीं होता वो कई गलत सोच से नहीं जाता वो तो भरोसा ही नहीं करता तुमारी बातों पर वो तो सरफ unbelieving nature होता है तो वो सरफ इतना मान के चलता है इतना तुम दिखा रहे हो वो उसी पर believe करेगा और वो आपकी जुबान पर believe नहीं करेगा जुबान के साथ साथ evidence भी होने चाहिए लाइक vouchers मैंने तुमार को बताया था sales कितनी करें उसकी details दिखाओ expenses करें था expenses की details दिखाओ कहां कहां करें है है ना purchases करें तो purchase के bill दिखाओ है ना salary pay करें salary slips दिखाओ तो वो आपके उपर doubt नहीं कर रहा है वो भरोसा ही नहीं कर रहा है तो कई बर अच्छे लोग जो होते हैं ने रेखो अच्छल में कहाता है कि तरह इंसान बहुत ज़्यादा ऐसे nature का नहीं कि वो किसी पर वरोसा नहीं करता तो कई बर अच्छे लोग भी उसकी नहीजरों से छूट जाते हैं है ने क्योंकि आप हर चीज evidence की बेस पर करोगे तो बहुत सारे company में लोग ऐसे भी होते हैं जो बुरे होते हैं आपको अपनी company की कमियां बताते हैं लेकिन आप खुद ही नहीं मानना चाहते हैं उनकी बात सुनते ही नहीं आप ना अच्छों की ना बुरों की वो आप लाइफ में auditor लोगों की सुनता भी है मानता भी है सब कुछ करता है लिए लिखा ना बुकों के अंदर independent auditor management की नहीं सुनता मैं तुम्हार को बोलना निचा रहा तुम्हारा वरोसा उड़ जाएगा मैंने अपने हाथ से audit करें auditor कंपनियों के अंदर ऐसा भी करते हैं कि management के कहने पर clean report बना देते हैं company में कमी पकड़ने के बाद भी पैसे लेकर clean report बना देते हैं कि हाँ company होगते है कि सोचते हैं कि जो एगी future में जब पकड़ा जाएगा फ्रोड तब पकड़ा जाएगा देखी जाएगी इंडिया में इतनी company है कौन सा पकड़ा जा रहा है छोटा मधा फ्रोड शोटा मधे फ्रोड में बड़े फ्रोड में तो उनको डर होता खोदी तो इसमें वह नहीं सब्सक्राइब कर लेती है तो यह बहुत बड़ी लिमिटेशन है कि आपको कमिया पकड़ी नहीं पाते है और नेक्स्ट प्रोफेशनल स्केप्टिसम मतलब आप अनभी लीविंग नेचर कि आप बरोसा नहीं करें तो आपको हर चीज प्रोपर चेक करने हैं उस पर टाइम प्रोफेशन लिए कम प्रेजियन लिखा है कम पैरीजन कम पैरीजन बिट्वीन एक्सराणल अड़ीट आइंड इंटर्नल अड़िट अभी एक्स्टर्न अड़ीट न इंटरनल और नोईट में क्या फरकोता बड़ जांसा सुनना कुछ नहीं देखो यह आप statutory audit पढ़ रहे हो statutory audit मैंने तो होता है कौन करता है practicing CA करता है है ना independent और यह कौन होता है independent CA होता है यह आपकी company के employee है यह आपके कहने पर काम कर रहा है यह बहारवालों के शेयर ओलटर से सब्सक्राइब करते हैं और यह law के इस आप से चलता है independent professional होता है तो यह तो statutory audit होता है, इसी को में external audit बोलते हैं, तो statutory audit के दूसरा नाम क्या होता है? external audit, तो देखो दो तरीके के audit है, एक है external audit, और एक है internal audit, पहले तो दोनों में फरक समझो, फरक क्या है? जो external audit है, यह from shareholders से point of view होता है, shareholders point of view होता है, यह share holders के point of view से होता है, और जो internal audit होता है, यह from management point of view होता है, management का मतलब board of directors, management point of view से होता है, board of directors, देखो, जो एक internal audit मेरे बने मेनेज्मेंट के point of view होता है, इसका मतलब यह है, यहाँ आप ऐसे समझो कि external auditors are appointed by shareholders external auditors are appointed by shareholders external auditors को कों appoint करते हैं shareholders appoint करते हैं और internal auditors को कों appoint करते हैं internal auditors are appointed by board of directors internal auditors को board of directors appoint करते हैं by board of directors और यह जो external auditors इसी को हम क्या बोलते हैं statutory audit भी बोलते हैं next it is done by यह कों करता है statutory audit done by practicing chartered accountant कों करता है practicing CA और यह कों करता है it can be done by anyone it can be done by anyone CA CS CMA etc even employee of the company can become auditor मलब आपको बाहर का कोई बंदा point करने जो रोती हैं आप अपनी company के किसी employee को भी internal auditor बना सकते हो even employee of the company can become can become even employee of the company can become internal auditor next और एक point में it is mandatory for every company आपको मैंने बताया था financial statements को audit हर company के लिए mandatory है it is mandatory only for those companies which are mentioned under section take me to which are mentioned under section 138 section 138 of companies act 2030 इसका मतलब internal audit सारी company को नहीं कराना खाली उन company को कराना है जो 138 में है इसके लावा जो बचियोई company है अपनी मर्जी से कराना चाहे तो करा ले लेकिन ये तो हर company के लिए mandatory है अब जरह समझो फरक क्या होता है क्या यहाँ पे auditor का main name क्या होता है यहाँ पे auditor का main name क्या होता है main objective क्या होता है objective क्या होता है to check whether financial statements are giving true and fairview or not बस यह खाली financial statements को देखता है कि true and fairview दे रही है या नहीं दे रही लेकिन अगर मैं इसकी बात करूँ internal audit की अगर मैं internal audit की बात करूँ तो internal auditor खाली यह नहीं चेक करता कि financial statement true and fairview दे रही नहीं दे रही here internal audit का objective क्या होता लिखो objective क्या है to check each and everything assigned by the management to check each and everything assigned by the management assigned by the management मलब यहाँ पर internal audit कोई specific financial statements के लिए नहीं होता आप कुछ भी management check करवाने को बोल सकती है खाली management ऐसे example आपको बोल सकती है आप stock audit करो अब stock audit का मतलब है कि हमारे go down के अंदर company लिख रही है कि अच्छा कितनी बड़ी-बड़ी company ऐसी है जिनके shareholders अपनी management भी वरोसा नहीं करते अब वो यह कहते हैं जैसे example लेके बात करते है company कहती है कि हमारे stock के अंदर 50,000 units पढ़ी है जो closing balance का stock पढ़ा है किसी भी चीज़ का वो जिसमें भी deal करती हो मालनों उनके बाद वो stock की 50,000 units पढ़ी है जो उन्होंने balance sheet में लिखी है shareholders ने वो balance sheet पढ़ी अब उन्होंने देखा company के बाद 50,000 units का closing stock पढ़ा हुआ है अब shareholders को दिक्कत हो रही है जिनको यह लग रहा है कि भाई पता नहीं 50,000 units है भी है नहीं और पूरा stock calculate करवाकर internal wallet से report बनवाकर दो और जो पूरी एक एक चीज गिनके दे कि 50,000 units पढ़ी है या नहीं पढ़ी है exactly stock के नतर जो हमार को उसकी report पर भरूसा होगा इसका मलब करवाती है management है कई बर shareholder करवाने को बोलते है कई बर management खुद करवाती है जैसे ही वो meeting खतम होती है उस meeting में जितने भी decision लिये जाते हैं उसके एक summary बनाई जाते है उसको हम बोलते है minutes of the meeting उसे हम क्या बोलते है minutes of the meeting minutes of the meetings minutes of the meetings का minutes of the meetings का मतलब क्या होता है summary of the meeting minutes of the meeting का मतलब क्या होता है summary of the meeting summary of the meeting summary of the meeting का मतलब है एक meeting में जितने भी decision लिये गए उसके minutes बनते हैं तो हम एक company को audit करने गए थे उस company के directors को अपनी company के company secretary पे और legal department पे शक था क्योंकि minutes बनाने के जिम्मेवारी CS की plus उसकी CS की team होती है company के अंदर उनकी होती है उनको शक था अपनी company के CS के उपर कि उन्होंने minutes धंग से नहीं बनाये तो उस company ने हमार को क्या काम दिया था बड़ ध्यान से सुनना उस company ने हमार को internal audit पे बुलाया वो internal audit इस हा वो भी क्या था इंटरनल audit उस company के directors ने हमार को बुलाया और directors ने हमार को बुला कर पता है क्या बुला directors ने हमार को बुलाया और हमार को बोलते हैं कि हमारी company के एक media pen नहीं चल रहा उस company के directors ने हमार को बुलाया और हमार को बुला कि हमारी company के last 20 years के minutes चेक करो क्या करो minutes चेक करो properly की proper minutes बने या नहीं बने हर meeting के सारी details निकालो अच्छा हम पता minutes कैसे चेक कर रहे थे पर ROC की site पे हर एक company को ना हर साल एक annual return file करनी होती है हर एक company को हर साल क्या करनी होती है ROC को annual return file करनी होती है every year इस annual return के अंदर एक company ने एक साल में कितनी board meeting कराएं देखो company में दो तरह की meeting होती है एक होती है board meetings एक होती है general meetings एक होती है board meeting एक होती है general meeting general meetings होती है shareholders की board meeting होती है directors की तो एक company ने एक साल में कितनी board meeting कराएं general meeting कराएं उस सब की detail annual return में लिखके देनी होती है और अच्छा जब भी meeting होई होगी भी नवी डिसीजन तो लिया ही गई होंगे. तो हम लोग पता है क्या कर रहे थे? मिनट्स को वेरिफाई करने के लिए हम लोगों ने, क्योंकि आपर एंची की साइट के उपर, मिनिस्टियों कोर्वर्ट आफ की साइट पे सारी annual return के form आप डाउनलोड कर सकते हो, हर company के annual return balance sheet आप डाउनलोड कर सकते हो, किसी भी company की 100 रुपे की fees पे करके, तुम्हें दिखा भी देता हूं कहा से डाउनलोड होते हैं, यह देखो, आप किसी भी company की balance sheet वगेरा डाउनलोड कर सकते हो, ROC की site से जाकर, तो हम लोग क्या क आप उसा देंगे, internal audit, लोगो, MC की site पे गए, ministry of corporate affairs की site पे, यहाँ पे आने के बाद आप यह देखो, तुम्हार पर एक topic दिखेगा, एक दिन लोगा ने interface change कर दिया है ना, दोखो, यह रहा, view public documents के नाम से column होगा देखना, document related services यह रहा, और इसके ना, documented services के अंदर MC services में गए, तो हम कहां कहां जाने हैं, पर जान सुन लो, MC की site पे का, MC services में तुम्हारी knowledge के लिए, कि अगर किसी company की balance sheet download करनी हो, किसी भी company की, उन्हें पता भी नहीं लगेगा, उनकी company की balance sheet download हो गई, तो कैसे होती है, मैं सिखा रहा हूँ, यहाँ पर आओगे, MC की services इसके अंतर जाओगे, documented services में, इसके अंतर जाओगे, view public documents में गए, अब यहाँ पर जाने के पता, भी company की, आप क्या कर सकते हो, balance sheet निकाल सकते हो, मैं यहाँ क्लिक कर दिया company का नाम, अब मैं यहाँ पर मालो Reliance Industries Limited डाल दूँगा, ठीक है, अब मैं यहाँ पर submit करूँगा, तो यह automatic आगया, अच्छा, अब इसमें इसके क्लिक करा, अब मैं इस पर क्लिक करूँगा, तो यह ओपर फिल हो जाएगा, यह आगया, अब देखो, वो क्या कह रहा है, आपको document में क्या निकालना है, उस company का, directors की detail निकालनी है, incorporation documents निकालनी है, चार documents निकालनी है, उस company की annual return and balance sheet निकालनी है, उस LLP की document निकालनी है, तो उसकी भी details है, other forms वगयरा वगयरा, आप company की MOA, वे, उस company की director की details, जो कौन appoint होगा, कौन नी होगा, उस company की balance sheet वगयरा, सब निकाल सकते है, मानलो मैंने annual return balance sheet पर क्लिक कर दिया, अब वो पूछ रहा है, कौन से साल की निकालनी है, देखो 2006, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 21, 22, कौन से साल की निकालनी है, वो भी निकालनी है, वो भी निकालनी के submit पर क्लिक कर दो, जैसे मानलो मैं click कर देता हूँ, जैसे example लेके बात करते हैं, 2022 ले लेते हैं मानलो, 21 ले लिया, जलो, अब मैं submit पर क्लिक करूँगा, क्या कह रहा है, so select document category and year of filing to search a document, बोथ fields are mandatory, कर तो दिया, अच्छ, उपर, उपर load हो रहा है, अच्छ, भी net निचल रहा, मलब net कह रहा हूँ, पॉर्टल ली चल रहा, बस इसके बाद कुछ नहीं करना होता, जैसे मैं आप सब्मेट पर क्लिक करूँगा, येलो, देखो, पॉर्टल बंद हो गया, लेकिन आपको समझागा, जैसे मैं submit पर क्लिक करूँगा, बस उसके payment gateway पर खुल जाएगा, पर किसी भी कंपनी के balance sheet निकाल लो, तो अब हो क्या रहा था, हम क्या कर रहे थे, अब audit करते वक्त, हमने क्या कर रहे थे, कंपनी के पिछले 20 साल के minutes बना दो, बना देखो कि minutes बने या नहीं बने, और वो सही बने नहीं बने, हम क्या कर रहे थे, MCA की site पर जाकर, पहले 20 साल की annual return निकाली, क्योंकि annual return से यह पता लग जाएगा कि company ने कितनी board meeting रहे जनर meeting रहे थी, और date पता लग जाएगी किस date को ही थी, और अब हम उस date की जाके उस company के जो अंदर staff है, जो internal staff है, उसको बोलेंगे CS की team को, कि भाई हमार को इस इस date के minutes की copy दिखाओ, तो उससे पता लग जाएगा उन्होंने उस date के minutes बनाया या नहीं बनाया, ऐसे चेक कर रहे हैं हम 20 साल के minutes, तो इस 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 also internal audit, लेकिन क्या है हम financial statement चेक कर रहे हैं, नहीं हम तो minutes चेक कर रहे हैं, वो जो stock audit वाला concept बताया था, कि हम वहाँ पे हम financial statement चेक कर रहे हैं, नहीं, वहाँ पे हम stock चेक कर रहे हैं, इस कलिए internal audit एक बहुत wider time है, जो management चेक करवाने को बोलेगी आपको वो चेक करने है, आपको वो चेक करने है, इसने मैंने लिख दिया, लेकिन external audit में हम खली क्या चेक करते हैं, financial statement चेक करते हैं, तो देख को इसमें यह बता है, एक external auditor को share auditor से point करते हैं, लेकिन internal audit को को बोलेगी करती है, management करती है, यह तुम्हारा को मैंने सारी बाइब बता दी, अच्छा, external auditor का scope law में लिखा हुआ है, कि financial statement चेक करने है, तो कैसे करने है, क्या करना है, क्या नहीं चेक करना, लेकिन internal auditor का scope आपको पता है, law में नहीं लिखा हुआ, वो तो हम management decide करते है, क्या check करवाना है, क्या check नहीं करवाना, तो paper में का difference आ जाए, तो ये इस तरीके से types of audit, अब क्या आता है, types of audit, अचा types of audit, वो खिय रहा है, तीन तरीके के होते है, एक होता है statutory audit, एक होता है internal audit, अचा statutory audit and internal audit में फ़रक ता आपको आपको पता लगी कहा, statutory and internal audit में फरक ता आपको बीपता धिया है, मैंने, और तीसरा कौन सा कहा रहा है, एक होता здесь thoughtful प्राने जमाने से जो नाम चलता रहा है लोगों को सरफ स्टाटरी पता है तो लोग सरफ स्टाटरी का मतलब सीय समझते हैं और जब उन पेपर में तुमसे नॉर्मली स्टाटरी पूछे लेकिन अधरी पता है कि लोग से से जोड़ी नाम देते हैं लोग उसे से बुलते नहीं है लेकिन वो स्ट्रेटरी और को स्ट्रेट और स्ट्रेट लिग रहा है statutory audit और cost audit को अलग मान रहा है statutory audit को अलग मान रहा है लेकिन मैंने तुम्हें बता दिया कि अगर paper में आज़ा statutory audit तुम भी अलगी लिख्या होगे तुम यही बोलोगी कि statutory audit को मतलब financial statements audit जो CA करता है लेकिन still मैंने तुम्हें knowledge के लिए बता दिया कि practical life में जाके अपनी बेस्ती मत करवाना practical life के अंदर statutory audit के अंदर सारे audit आते हैं जो law ने mandatory कर रखे हैं अब statutory audit के अंदर financial statement audit तो आता है जो CA करता है, secretary audit भी आता है, cost audit भी आता है और internal audit क्या होता है तो management करवाती है यह तुम्हार को मैंने बताई दिया अच्छा, अब यह एक लिखा है, आप इसको देखो, वैसे आपको पता है statutory audit जो होता है, जो cost audit होता है यह independent auditor करता है, independent auditor का मतलब क्या है बहार से external auditor आता है, बहार से auditor आता है अच्छा CA, आप अपनी company के CS audit करवाते हैं मैं job कर रहा है, आप उससा audit निकरवा होगे बहार से external CM में आते हैं, जो practicing CM में होते हैं वो आपके audit करते हैं इसका मलब यह independent auditor होते हैं, जो आपकी company के employee नहीं होते हैं बहार से आकर special audit करने आते हैं, उसकी audit fees लेते हैं, चले आते हैं तो यह आपके दबाब में काम नहीं करते हैं, अपने इसाब से law accounting audit करके चले आते हैं और opinion form करके चले आते हैं लेकिन internal auditor के लिए आप कोई बहार का बंदा भी बुला सकते हो और मैंने तुमारे को क्या बताया था, internal auditor चाहो तो आप अपनी company के employee से भी करवा सकते हो मैंने क्या पताया था, even employee of the company can become internal auditor दिखवाया था ना, चाहो ता आप बहार के किसी CSECMA को बुलवा के करवालो चाहो ता आप अपनी company के employee से करवालो तो इसलिए यहाँ पर क्या लिखा है, कि internal auditor independent हो भी सकता है और नई भी लेकिन external auditor मिशा को न होते है, independent reporter होते है और एक अधर statutory special audit का मतलब है कि यह हमेशा नहीं होता जब आपकी company में कोई fraud होता है या fraud का doubt है कि fraud हो सकता है, हुआ नहीं है होगा या तो आपकी company में कोई fraud पकड़ा गया है या doubt है कि fraud हुआ नहीं है हो सकता है तो ऐसे case में central government क्या करती है government क्या करती है आपकी company में एक auditor बेचती है जो जाकर क्या करता है investigation करता है check करता है कि भाई कुमारी company ढंग से काम कर रही है नहीं कर रही और अगर नहीं कर रही है और fraud पकड लिया उन्होंने तो अब आपकी company की पूरी management को वो लोग control करते हैं सरकार के बंदे control करते हैं वो अपने बंदे बेचते हैं सत्यम scam में भी यह हुआ था आपको था सत्यम computers में जब वो case हुआ था जो सुमार को मैंने बताया था पीड़ेवी सी वाला उसके अंदर भी सरकार ने उनकी management को पूरा control कर लिया था अपने बंदे बेच दिया थे वहाँ पर तो ऐसे audit कम बोलते है statutory special audit के हैं यह भी mandatory है तो mandatory सरकार ने बोला audit करने को तो में जो होगा तो हो गए लेकिन इसे special के बोलते हैं कि हर साल होता है नहीं जब आपकी कमणी फ्रॉड करें यह फ्रॉड का डाउट होगा तब ही होगा अपनी टीम पे लेंगे वो रेड मारने के लिए और चेक करवाने के लिए लेकिन यह वाले जो audit है नॉर्मल statutory audit और internal audit यह तो हर साल होते है और मंगर आपने तो हर साल होता है जिन कंपनी के पर इतनी पेड़ आप शेयर कपिटल है तो उनके पर लगेगा वह आगे तुम्हार पर चेप्टर करवांगा वहाँ पढ़वाँगा लेकिन statutory audit हर company पर लगता है तो इसलिए एक समन्ने वरी चीज ये है कि statutory audit जो है आप यह समझो कि वो always mandatory in nature है लेकिन cost audit or secretary audit always mandatory in nature नहीं है वो उन company के लिए mandatory जिनके पर आप applicable हो रहे हैं लेकिन बाकी company की choice है कि आप उन्हें cost audit करवाना करवाओ नहीं कराना नहीं करवाओ जैसे मालो मेरी company है मेरी company के पर मालो cost audit applicable नहीं है cost audit किस company पर applicable है वो section 148 में बताया हुआ है section 148 किस में deal करता है cost audit मे and section 204 company act का किस में deal करता है secretary audit में तो इनकी किन-किन company पर applicable होंगे किन-किन company पर applicable नहीं होगे इनकी applicability इन section हो के अंदर बताई हुई है वो हम आगे जब हम company audit वाला chapter करेंगे तो महाँ पढ़ेंगे तो जिन कंपनियों के ऊपर ये वाले audit लग रहे हैं उनके लिए तो mandatory है लेकिन अगर कोई कंपनिया इन दो section में fall नहीं कर रहे हैं तो उनके लिए cost audit and security audit mandatory नहीं है उन्हें खली एक ये audit करवाना है कौन सा वाला वो statutory वाला financial statements वाला बाकि उनकी मर्जी है कि वो ये वाले audit करवाना चाहें अपनी अच्छाई के लिए अपनी बलाई के लिए तो करवाला नहीं करवाना चाहें तो ना करवाएं तो अब बता रहा है कि देखा रहा है कि देखा रहा है तो तीन ही statutory है लेकिन फिर भी law जो मानता वो किसको मानता अब आता है concept of true and fairview ये तो मेरे को बताने की जो दिने true and fairview क्या होता है true and fairview का मतलब होता है auditor का main काम ही होता है कि हर एक कंपनी के पर company डो लग रहा है schedule 3 और जितनी भी कंपनी की financial statement बनती है न वो section 129 के according बनती है company act बनाई है company लो proper follow कर रहा है accounting standards proper follow कर रहा है secondary standards proper follow कर रहा है तो इसका मतलब यह लिकर है schedule 3 का जिकर हो रहा है इसका मतलब company की balance sheet true and fairview दे रही है और इसी की सबसे बड़ी relevance है और अगर company की इसमें से कोई भी गड़ दिक्कत है तो इसका मतलब company की financial statement true and fairview नहीं दे रही है अब आता है concept of materiality in planning and performing audit यह concept बड़े important materiality यह accounts में सिखाते है accounts के teacher में materiality का concept सिखाते है यह materiality का concept क्या होता है मैं तुम बताता हूं सुनना बढ़ द्यान से तो गाईज अब हम materiality का concept बढ़ते हैं important है भी परगी साब से materiality का concept accounts में भी important है audit में important है देखो auditor का जो हमेशा focus होता है ना आप इच्छी समनना वो miss statement पकड़ने पे होता है अब सुनना आप ऐसे कहलो miss statement कहलो या ऐसे कहलो कि auditor का काम होता है जnes secondary objective होता है primary objective होता है які financial statement ट्रू ञइएं नगे देरी जब वो true and fairview चेक करता है ना जब auditor financial statement में यह चेक करता है कि financial statement true and fairview देरी है नहीं देरी तो उसका उसका check करने का मतलब ही यह होता है कि वो material miss statement stimulus चेक करता है अजया है उसके निदर एक तो यह चेक करता है कि सारे law proper follow वह रहे निये हो रहे हैं और accounting standards proper follow और अजया हो यह सब देखता ही है मगर अब चीजों को match करता है na books of accounts को financials से match करता है कि books of accounts में Perchanges कितने कितने दिखाइए है तो उसमें पervice चीजे मिलाता जो थो मिलाता है material इंस्टेटमेंट्ट का मतलब हो चीजे mismatch हो रही है लेकिन वह सम Matthew material मिस्मैच हो कर व हो रही है आव समन्हा नै jus से मतलब होता है significant important मेटेरियल शब्द का मतलब क्या होता है सिगनिफिकेंट बोल लो या मेटेरियल Alto उसक्यामपल जिए अप्शांपल ले के बाद करते हैं माल लो अगर कोई company एक लाख रपे कमाती ये खाली पूरे साल का कमाती ही बहुत कम है माल लो या ऐसे समल लो माल लो एक company x limited ये पूरे साल की income इसकी 10 लाख रपे की है income इनकी 10 लाख रपे की है और इनकी company के अंदर अगर एक लाख रपे का fraud हो जाए 1 लाट रपे की गरबड़ी हो जाए अगर इनकी company के अंदर 1 लाट रपे का miss match हो जाए पता नहीं लग लगा कि 1 लाख रपे गया काँ अगर इनकी company में हो जाए तो ये material है बहुत बड़ा है म Lipton – 10-10-10-10-iger रपी की total income है उसमें से 1,10-10- vidéo यह नुकसान है तो auditor चेक करेगा कि आखिर हुई कहा है इतनी बड़ी हुई कैसे है वह verify करने की कोशिश करेगा तो इसका मिलब पहले पहले तो यह चेक कर रहा होगा मिला रहा होगा कि सारी चीज़ मैच कर रहे नहीं कर रही जब उसने देखा एक लाकर भी चीज मैच नहीं क से मैच करके पहले तो मैच करता चलेगा अगर मैच होगा तो वह से केंट्री अब्जेक्टिव पर मूब करेगा ही नहीं अगर मैच नहीं करा तो इसका मिसमैच होगा और मालो एक लाकर रपे का मिसमैच हो रहा है है ना books of accounts में transaction 10 लाकर रपे की दिख रही है और financial statements के अंतर 9 लाकर रपे की दिख रही है तो इसका 10% का मिसमैच है बहुत बड़ा मिसमैच है तो इसे हम बोलेंगे कि यह material मिसमैच है material misstatement है और यह एक बहुत बड़ी चीज़ है इसके पर अपना secondary objective move करेगा और देखेगा ऐसा क्यों हुआ और और वह error or fraud detect कर नहीं कोशिश करेगा ल ऐसे मिसमैच को तो company क्या कर देगी miscellaneous expense में show करके खतम कर देगी अगर 100-2500 रुपे नहीं मिल रहे तो कहानी खतम हो जाएगी company दिखा देगी हमारे miscellaneous expense से बात खतम हो जाएगी अब on the other hand डूसरी जगह आना मालो एक company एक साल की income पचास क्रोड़ है मालो अब इतनी बड़ी income है इनकी अगर मालो इनकी company के अंदर एक लाख रुपे का मिसमैच हो जाए क्या इने घंटा फरक पड़ेगा इनकी पचास क्रोड़र पर कमाने वाली company का अगर एक लाख रुपे आगे बीचे खतम कर देना या इसको ignore कर दो खतम कर दो इन चोड़ी चोड़ी कर दो कि पचास क्रोड़र पर कमाने वाली company के लिए एक लाख रुपे कोई उकात नहीं है उन्हें फरगी नहीं पड़ेगा एक लाख रुपे आगे बीचे हो गया वो तो इसको चाई पी लेते होंगे इतन कि लेए दो ताइम का टीन टाइम का खाना नौर्मल है हमें मिलता है लेकिन बहुत सरे गरीब लोग ऐसे हैं जिनको दो कभी पूरे दिन खाना नहीं मिलता तो उनके लिए एक टाइम का खाना भी Material चीज़ है बहुत इंपोर्टन चीज़ है और हमें इतना फरगी नहीं और auditor का काम होता है कि material선 की को पकंडना हो और यह देखना को material fraud तो नहीं है अकर चोटी मोटी गडबडी दिख़ीय तो अब आपको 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 पता है कई तरीके की ओडिक होते हैं देखो प्रिक्स सुना भड़े जान से टाइपस ऑडिक में अब उपड़ से वाड़ेटरी पड़े देखो इप्ञोंत फंच सब्सक्राइब करें जो आगे बात करेंगे अच्छे समझना जो इंटर्नल ओडिट है बच्चा में रिसे पूश्टा है कि सर यह जो इंटर्नल ओडिट है या फिर जो सेक्रेटरिल ओडिट है या फिर जो कॉस्ट ओडिट है क्या यह ऑल्वेज में डेटरी है मलब यह ऑप्शनल में आएगा देखो मैंने तुम्हारे को बताया स्टैटूटरी ओडिट का मतलब होता है में डेटरी जो लौ ने में डेटरी कर रखा है अच्छा जो फाइनेशल स्टेट्मेंट का है यह ओल्वेज कंपल्सरी ओडिट है यह तो आपको पता ओल्वेज कंपल्सरी हर कंपनी को करवाना है ओल्वेज कंपल्सरी ओडिट है ओल्वेज कंपल्सरी है तो हर केसी कंपनी को करवाना ही होता है जो सी यह करता है और यह कौन करता है सी यह करता है इस फ्रेंशल स्ट के audit को हम लोग statutory audit भी बोलते हैं आपको बात पता हिए इसे हम क्या बोलते हैं statutory audit भी बोलते ही हैं क्या यह जो cost audit है यह जो cost audit है internal audit है, secretary audit है क्या यह always statutory है? नहीं इसकी दो category बनेंगी for some companies यह statutory है यहाँ जगा नहीं है इसको अपनी copy में लिख देते हैं आप इसको ऐसे बना लो तक कि clarity आज़ा चीज़ों में समझो देखो देखो जो cost audit है secretary audit है और जो internal audit है यह जिन company के उपर applicable है मैंने पताया ना यह सारी company आपनी रखते हैं internal audit के लिख लखते हैं section 138 है cost audit के लिख सक्षन 148 है और secretary audit के लिख सक्षन 204 है for some companies companies on which these audits are applicable जिन company के उपर यह audit लगते हैं वो limits दी हुई है कि इन company के पेड़ पित नहीं होगी turnover होगा तो उनके उपर लगेगा उनके लिए यह वाला audit statutory audit है उनके लिए statutory audit है या compulsory audit बोल लो एकी बात है compulsory audit बोल लो या statutory बोल लो एकी बात है लेकिन companies in which these audits are not applicable वो वाली companies जिनके उपर यह audit नहीं लगते हैं are not applicable जिनके उपर यह audit नहीं लगते हैं इन company के लिए यह optional है इनकी मर्जी है optional बोल लो या voluntary बोल लो इनकी मर्जी है करवाना है करवाओ नहीं करवाना ना करवाओ देखो ऐसा थोड़ी है कि जिन company के उपर audit लगनी रहे हैं वो करवा नहीं सकती करवा तो वो भी सकती है मगर उनके लिए फिर voluntary होजएगा voluntary का मतलब तो अपनी मर्जी से करवाने करवास नहीं करवाना ना करवाओ तो इसका अगर आप ऐसे समझो कि जो cost audit है secretary audit इंटरन भी इस career audit है internal audit है इनका जो nature है वो always mandatory नहीं है जिन company के उपर यह applicable है उनके लिए mandatory है जिन company के उपर यë applicable नहीं है उनके लिए voluntary है optional है करवाना है करवाओ नहीं करवाना ना करवाओ लेकिन अगर मैं financial statements की बात करूँ financial statements वाले audit की बात करूँ जो CA करता है इसको हम statutory audit भी बोलते है यह always compulsory होता है for every company always compulsory होता है for every company यह तो हर company होकर आ नहीं है तो यह statutory भी है और उन company के लिए compulsory भी हर company के लिए लेकिन यह internal audit, cost audit, security audit सिरफ उनी company के लिए statutory या compulsory कहलाएंगे जिनके उपर यह applicable है बाकी company जिनके उपर applicable है नहीं करवाना है नहीं करवाना ना तरह आपको सारे audit में फरक पता है financial statement, financial statement check की जाती है प्रोइट फिर भी दिरी दिरी, cost audit में हमारे cost records वगेरा चेक की जाते है second audit में हम overall law चेक करते है और internal audit में जो management बोलती है वो करते हैं तो अब यह types of audit के अंदर वो यही सब बता रहा है कितने कितने तरीके के audit होते हैं सबसे पहले किया रहा है voluntary audit voluntary audit का हम private audit भी बोलते हैं जैसे अब sole proprietorship है partnership firm है, LLP है, NGOs है इनके उपर audit normally तो mandatory होता नहीं है तो इनकी तो मर्जी देखो मैंने क्या बोला, every company के लिए statutory audit mandatory है sole proprietorship, partnership वगेरा के लिए mandatory है इनकी मर्जी है करवाना चाहिए तो करवा लें लेकिन statutory audit आपको पता ही अब क्या होता है तो हर गम्री के लिए mandatory है और government audit ये government departments वगेरा के लिए उनके बारे में बात करेंगे अब objective के base में कही तरीकी के audit होते है एक होता है independent financial audit ये statutory audit की बात कर रहा है एक होता है internal audit ये आपको पता ही अब क्या होता है एक होता है cost audit एक होता है management audit अभी सब क्या होता है एक tax audit अभी सब क्या होता है secretary audit आपको पता क्या है कुछ-कुछ इसमें आपको पता है क्या है कुछ-कुछ आपको नहीं पता है में आपको कुछ audit दिखने है नहीं जैसे social audit हो गया environment audit हो गया यह सब voluntary audit का part है आप ऐसे समझो basically audit दो ही होते है एक होते है voluntary एक होते है compulsory आप broad mind बिठालो दिमाग में दो ही तरीके के audit होते है अब होते है orository अब ही मैं आगे बताता जाओंगा kोन-kąn से voluntary है आप समझो सिर्फ यह कोड़ी щit audit है जो every company के लिए compulsory है और यह वाले audit है यह कुछ कमपनियों के लिए compulsory है बाकियों के लिए voluntary है इन मर्जी बिए से करवा रहे हो तो कि यह सब भी इंटर्नल ओडिट का इपार्ट हो गए यह होते हैं अगर यह सब क्या रहे हो सारे नहीं यह तो मैं ऐसी सरकल मार दिया कई पर चले तो मैंने सब्सक्राइब करें नहीं आप जैसे यह एंवायरमेंट ओडिट हो गया परफॉर्मेंस ओ कर रहे थे एंप्रॉइस की प्रफॉर्मेंस चेक कराने के लिए तो यह मेंडेटरी तो होता नहीं है और यह प्रफॉर्मेंस ओडिट मेनेजमेंट कर वा रहे हैं तो इसका लब बहुत सारे आपस में इंटर लिंक है तो आप एक तो आपको दो आपको सारे अपने आपके कि देंगे दिखावें कि उतने सारे हैं मगा होते दो ही हैं पहले तो आप 23 ट्री एक एक वालंट्री की कंपल्सरी का मतलब जो लॉन्री अमें से सट्योंटर लॉंट इसमें सब्राइब वाला और दूसरा कॉसारी शुक्या अगर वह जिन एंप्लिक रहे हैं उन के लिए मेंडेटरी हैं बाकी कमनियों के लिए optional है इसके लावा जो बचे कुछ है अब हम बात करें थे internal audit की internal audit होता क्या है तो मैंने आप तुमारों को यह बताया कि जिसके अंदर management जो बोल रही है वो सब चेक करो गया management अपने हिसाब से करवाएगी तो इसको अगर हम यह देखेंगे जिसे environment audit है company देखना चाहती है कि हमारी company से environment को कितना नुफसान पहुंच रहे है social audit मतलब हम समाज के लिए कितना भला कर पा रहे हैं आप उसकी checking करवाना चाहते हो performance audit में हमारे employees की performance के चेक कर रहे हो और जो आप मर्जी से करवारे हो management करवारे है और जो भी काम management करवा के auditor को point करवा के करवाती है वह सब को किसमें आते है इंटर्नल ओडिट का पार्ट है इंटर्नल ओडिट का पार्ट है ठीक है न ऑपरेशनल ओडिट की कंपनी के ओपरेशन कैसे चल रहे हैं पूरी overall staff office work कैसे कर रहा है वगयरा वगयरा तो और कई तरीकी के विए टाइमिंग के वैस पर में पढ़ेंगे और तुम आतमेटिक समय अगरे में क्या रखो वालटर से पड़ते हैं और दूसरी कैटिगरी क्या रखो कि वह इंटर्नल है यह एक्स्टर्नल राम इंटर्नल डिपेंट करता मैनेजमेंट कर वारी है तो इंटर्नल शेरोल्डर के पाइंट भी तो रहा है चीक है अब इनको बुक्स से पढ़ते हैं तो आप गाइस पढ़ना शुरू करते हैं voluntary audit और private audit इसको हम voluntary audit के दूसरा ना private audit अब आपको पता ये दो ही audit होते हैं compulsory or voluntary voluntary audit क्या है जो अपनी मर्जी से करवा रहे हो तो audit is not necessary for each form of ownership yet they go for audit अच्छा इंडिया में बड़ी सारी form of ownership हैं जिसे company है है ना sole proprietorship है sole proprietorship है partnership है वगेरा वगेरा अब हर एक company के लिए तो audit mandatory है financial audit लेकिन sole proprietorship और partnership के लिए audit mandatory नहीं है लेकिन अगर वो भी करवाना चाते हैं तो करवा सकते हैं अच्छा रहा है कि इनके लिए compulsory तो नहीं लेकिन अगर आप स्टिल अपने अकाउंट्स करवाना चाहें audit तो करवा सकते हैं कहारा मेंली दो तरीके की audit होते है एक होता है statutory audit एक होता है voluntary audit statutory audit का मतलब होता है कहारा है mandatory audit और जिसका best example है कि audit के provision company act में हर company के लिए mandatory है लेकिन voluntary audit का मतलब non statutory audit जो mandatory नहीं आप अपनी मर्जी से करवाना चाहो तो करवा लो तो कहारा there is no requirement for audit for sole trader partnership form वगरा जिसे companies के लिए तो every company के लिए statutory audit mandatory है लेकिन partnership form sole proprietorship के लिए audit mandatory नहीं है अपनी मर्जी से करवाना चाहा है तो करा ले लेकिन वो कह रहा हूं उनको tax audit करवाना पड़ेगा under section 44 a.b as per income tax act अगर उनका एक certain limit exceed कर जाएगी तो वो tax audit की limit अपने 44 a.b में पढ़ी हो पहले वो पहले वो 50 लाग थी फिर वो increase हो के एक करोड हो गई थी तो एक क्रोड की limit है कि अगर एक क्रोड का वो टर्नोवर अब आई एक से भी इंक्रीज हो के दो हो चुकी है वो मैं शोर नहीं हो टेक्स की लिमिट टेक्स वाले टीचर से बूच ले ना अपनी मैं बता रहा हूं कि का मतलब है financial statement audit और tax audit का मतलब है कि एक कंपनी को जो tax computation बनता है कि उनका कितना tax बन रहा है क्या उन्होंने वो सही से निकाला या निकाला कि उन्होंने exact tax liability निकाले निकाले और उन्होंने exactly tax pay जो उनकी बनती है वो उसी के recording pay करना चाहरे है नहीं tax liability तो company calculate करती है उसके बाद although tax जब pay होगा तो वो audited financial statements के base पर ही होगा पहले financial statement audit होंगे लेकि उससे पहले company खुद calculate करती है कि tax liability बनती कितने है तो क्योंने सही calculate करे नहीं करी financial statement बने नहीं बनी वो सब पहले चेक होता है तो overall financial statements को check करना is called statutory audit और taxation matters related उस financial statement से टेक्स वाले matter जुड़े होए है क्या वो ढंग से tax liability calculate की गई नहीं कि tax के provision ढंग से लग रहे है नहीं लग नहीं लगा रही वो सारे matters को check करना is called tax audit और दोनों अलग अलग concept नहीं पर ध्यान से सुनना मैं तुम्हें लिखवा रहा हूँ पहले तो लिखो फिर समझाओ कि tax audit और statutory audit में क्या फरक है लिखो ठीक है यहां पर heading डालो बेसीस फॉर कंपैरिजन बेसीस फॉर कंपैरिजन और तुम्हार को फरक किस में करवा रहा हूँ मैं statutory audit में statutory audit का मतलब आपको पता ही है financial statement का audit और दूसरा हम फरक कर रहे है tax audit में बहुत सा लोग गो कि same लगता है तो फरक पता हो ना जी यह फरक क्या है पहली बात तो meaning पहले आते हैं में इनके meaning के पर बात करते हैं तो meaning का मतलब है statutory audit statutory audit लिखो statutory audit statutory audit is audit made compulsory by company's act compulsory statutory act को compulsory किस ने करा है companies act ने compulsory करा है statutory audit जो है financial statement का audit है वो company act का concept है और tax audit के अगर मैं बात करूँ tax audit is an audit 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 made compulsory by income tax act समझाया दोनों अलग-अलग act से govern हो रहे है statutory audit का concept company's act से आया है और आपको statutory audit अप डिटेल में पता यह क्या होता है financial statement को audit करना true and fair भी जेक करना यह company act ने करना और यह every company के लिए mandatory है और tax audit का जो concept है वो income tax act से आया है और यह हर company के लिए mandatory नहीं है यह हर उस organization के लिए mandatory है जो एक certain limit turnover की exceed कर देगी जो 44 AB में बताई गई है ठीक है जी वो तुम्हारे income tax act अब पहले पचास लाग होती थी फिर वह एक क्रोड़ी अब वह एक क्रोड़ है दो क्रोड़ है वो तुम्हारे को पता होगा चैनल नहीं हो उसके वारे में बात ही नहीं कर रहा नेक्सर часть unit को कोउन करता है stick JUL को कॉन करता है réflex टॉष CR मैं external auditor लिख रहा हूं खाली CA नहीं लिख रहा हूं कि आपको पता statutory audit के अंदर cost audit भी आता है secretary audit भी आता है तो cost audit, secretary audit भी दो CA करता है वो तो CS और CM में करते हैं इसलिए मैं आप external auditor लिख रहा हूं कि external auditor जब मैं शब्द लिख दूँ है उसमें तीनों आ जाएंगे होता है कि हर वो चीछ जो लौने mandatory कर रहे है बस statutory audit है तो उसके अकॉर्डिंग फिर statutory audit में थमारा को बताया था कि cost audit भी आता है secretary audit भी आता है और internal audit भी आता है बस परक्या है कि statutory audit जो financial statement वाल audit है वो every organization के लिए every company के लिए mandatory है लेकिन जो cost audit है और जो secretary audit और वो जिन companies के लिए mandatory है उनके लिए statutory है जिनके लिए mandatory नहीं है उनके लिए voluntary है वो उनके section नहीं है किनके लिए mandatory है तो इसलिए यहां पर शब दिखना है external audit लेकिन टेक्स audit को न कर सकता है only Chartered Accountant only CA अच्छा वैसे देख रहे तो यहां पर भी CA आना चाहिए ता लेकिन external लिखके क्यों छोड़ जिया only CA क्यों नहीं लिखा मैंने यहां पर external auditor के अंदर CA, CA, CM में सब आ सकते हैं क्योंकि statutory audit में खाली financial statement को audit नहीं आता बाकी भी आते हैं वो तुम्हार को पता ही है आगे बढ़ते हैं यहां पर audit किस चीज़ का होता है mainly यहां मैं तुम्हें confused चैप से लोट कर देते हैं यहां पर किस चीज़ का होता है यहां पर mainly अग full accounting records का यहां एक काम करो ना क्योंकि तुम paper में तो statutory audit CA वाले लिख क्या होगे तो यहां पर इसको confused मत कर दो यहां भी CA ही लिख दो और वहां भी CA लिख दो ठीक है ना तौना तरफ CA करता क्योंकि paper में तुम्हार को पता वो तो मैंने तुम्हें दिफ्रेंस भादिया paper में त वैसे तुम note डाल के नीचे बता सकते हो कि भाई देखा रहे तो यह भी statutory है cost वाले क्योंकि यह भी law के द्वार में देट रहे है cost वाले लेकिन में ली क्योंकि पुराने जमाने से चलशुटर यह मुसकों मानते हैं तो CA वाले को financial statement वाले को तो इसलिए financial statement वाले लिख देए अब यह audit किस चीच कहुता audit of यह full accounting records कहुता आपको पता यहां पर हम financial statements पूरी देखते हैं और पूरे accounting records देखते हैं और यहां पर जो audit होता है वो किस चीच का होता है only matters related to tax बस यहां पर हमारा पूरा audit नहीं होता रिलेटिट टू टेक्स जहां तक tax के matters हैं कि tax liabilities को प्रोविजन को प्रोविजन को प्रोविजन को नहीं करें हम उन चीज़ों को audit करते हैं बस यहां बाकी financial सच्टेजों को नहीं देखते हैं वह इस वाले audit में देखी ताती स्टाट्यूटरी वाले में अब आता है purpose इसका purpose क्या है और उसका purpose क्या है इसका purpose है इसका purpose है to ensure reliability and transparency of financial statements and इसका purpose क्या है to ensure proper maintenance of books of accounts proper maintenance of books of accounts and so that they truly reflect the taxable income of the assessee ठीक है जी फरक क्लियर हो गया तो basis of comparison उपर लिखवा दिया statutory उदर टेक्स लिखवा दिया तो पहले तो बहुत सर लोगों को स्टेटरी और एक्स ओडिट सेम लगते दोनों को लगता झाइसर क्पल माए लेकिन हर कमपणी के लिखार लेकिनारी इसनल कर लोगता बागते लिख दो है चांवर यह इसों कंपनी के लेकिनारी जनल कर दिखान B तो company अक्ने मेंडेटरी कर रखा हर company के लिए यह भी सीय करता है यहां पर full accounting records चेक के जाते हैं true and fair views of books of accounts से लेकर financial statement तक और यहां पर खाली tax related matters चेक के जाते हैं और tax related matters के लिए accounts अच्छे से बनने चाहिए तो यहां पर हम books of accounts को उतने हद तक देखते हैं कि और यहां पर हम proper हर चीज को transparent view में करने कोईश करते हैं ताकि shareholders proper decision ले पाए जो future shareholders बनना चाहते हैं कि इस company में invest करना नहीं करना और जो existing shareholder उनको पधा लगसा की company की financial performance कैसी चल रही है तो दो नहीं फरक clear हो गया तो वह यहीं कह रहा है कि there is no statute requirement for auditors लेकिन tax audit उनको करवाना पड़ता अगर वह 44 AB की बताई हुए limited turnover की अगर वह exceed करेंगे तब otherwise नहीं advantage जिसके हैं sole proprietorship की audit की यह तो तुम खुद पढ़ लोगे partnership की advantages तो मैं को पढ़ानी जुवत नहीं है अब statutory audit क्या होता यार यह भी मैं इतनी बार तो बता दिया तो तुम खुद ही पढ़ लोगे है यह statutory audit का part government companies also a company ना और every company के लिए audit mandatory है तो statutory audit तो हर कमनी के लिए mandatory है तो है तो है तो यह statutory audit का ही part है देखा जाये तो government audit भी बस इसे government audit क्यों बोल रहे है क्योंकि यह government departments को और government companies को audit किया जा रहा है अच्छा इनको audit कौन करता है जरा अब बढ़ ध्यान से सुनना पहले में गवर्मेंट अणिट क्या होता है simplified wording में लिखवा रहा हूँ जरा लिख लो लिख लो तुमारी बुक मेंने लिखा लेकिन मैंने अपने नोटस में लिखवा आया था अपने बैच्छों को लिखवा तो तुम भी लिखवा रहा हूँ लिखो लिखो पहले तो government audit का मतलब क्य and government enterprises includes government enterprises includes audit of government companies like bail, sale, etc., government corporations corporations which are formed under special act government corporations which are formed under special act example LIC and government departments example health department police department education department government, etc., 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 government audit होता क्या, बड़ ध्यान से समनना, तो कह रहा है government audit का मतलब है एक ऐसा audit जो government enterprises के लिए किया जा रहा है और गयरा government enterprises में तीन चीज़े आती है mainly एक तो government companies और आपने पता है, आपको government companies आप लोगों ने company law में पढ़ा है government companies वो होती है, जिनके अंदर 51% और more की paid up share capital या तो central government hold करती है, या state government hold करती है दोनों मिलके hold करती है दूसरा कह रहा है कि government corporations which are formed under special act example LIC जो खुद के act से बनी LIC act से और तीसरा government department example police department हो गए, departments है education department वगएरा तो यह सब government departments है, जब इन सब को audit करवाया जाता तो समक्या बोलते है government audit बोलते है, अब पढ़ ध्यान से सुनना मैं तुम्हें क्या बोलने वालू हूँ देखो, हमारे इंडिया में एक body है CAG, कभी आपने सुना हो एक body यह CAG, बढ़ ध्यान सुनना Comptroller and Auditor General of India इसको हम बोलते है, Comptroller and Auditor General of India यह body का काम क्या है यह body का काम क्या है General of India देखो, government यह CAG क्या करती है जो government companies होती है government companies example, भारत है, electronic limited, steel authority of India limited, government company और government department अलग-लग चीज़े हैं दोलों आप लोग कंपनी डॉपर पढ़ाया हुए है मैंने, जो बच्चे मारे हैं, उनको आपका मैं पताया है कि government company के employees की सरकारी नोकरी नहीं होती, government department के employees की सरकारी नोकरी होती है दोनों अलग-लग चीज़े हैं और government companies कों से होती है, जिनके अंदर वो होता CAE है, लेकिन उसे appoint कोन करता है appointed by CAG, Comptroller and Auditor General of India लेकिन जो government departments है उनका audit करता ही कोन है audit is conducted by CAG itself समझारी है बात? CAG कोन है, Comptroller and Auditor General of India यह एक बहुत बड़ी बाड़ी है, जो इंडिया में financial systems को देखती है तो government companies का audit CAG खुद नहीं करता government companies का audit auditor CA ही होता है उसे appoint कोन करता है? CAG करता है कि own auditor बनेगा government companies का वो CAG decide करता है लेकिन government departments का audit CAG खुद करता है और audit में करते हैं, आपको सरकार के पास इतना पैसा है, तो सरकार यह कितना maintenance में खर्चा कर रही है, roads बनवाने में highways बनवाने में, कितना पैसा सरकार को collect हुआ, कितना पैसा सरकार ने खर्चा करा, और खर्चा करा तो कहां कहां करा, वो उन सब चीजों के audit की जाते हैं, आच्छा लग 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 है हर department का एक fund decide होता है, है न, hospital वालोग वालग fund दिया जाता है कि इस पैसे को कहां का यूज करा, सरकारी बड़ सारे department है, हर तरीच का department है सरकारी department जितने भी है, education department होगा है, सरकार के health department होगा है सरकार के police department होगा हर किसी को funds दिये जाते हैं, सरकार की तरफ से वो funds कहां यूज़ हो रहे हैं, किस जगह से यूज़ हो रहे हैं, कितना कितना यूज़ हो रहे हैं, कहां कहां पैसा यूज़ किया गया, कितना पैसा सरकार के पास आ रहा है, expenditure कितने सरकार के पास कितना खर्च रही है, और कितना सरकार के पास आ रहा है, और next दूसरा audit होते है का efficiency कम performance audit efficiency कम performance audit कम लब है कि सरकारी करमचारी आपको बता है वैसे उनके हलाद कैसे होते है तो वो कितना काम कर रहे हैं उनको कितना टास्क दिया गया था वो डंसर उनने perform करा नहीं करा, on time करा नहीं करा वो सब चीजे भी चेक की जाती है सरकारी करमचारी होगी और क्या रहे है हम के सारा control किस पात में यह खतम हो गया कि में तुम्हारको सिंपल वर्डिंग में लिखा रीद ही यह यह खतम हो गया अब प्राइवेट ऑडि और सेच्टरी ओडिटी और गवर्मेंट ऑडिट में क्या फर्क होता ओँप दर गें अब आता है independent financial audit financial audit तो समझ आता है financial audit तो statutory audit है independent financial audit कै है अभी मैंने तुम्हार को बताया था कि statutory audit हर एक company के लिए mandatory है और जब मैं बोलू statutory audit और statutory audit का मतलब होता है financial statement audit लेकिन वो हर एक company के लिए mandatory है sole proprietorship और partnership के लिए mandatory नहीं है तो sole proprietorship और partnership खुद अपनी मर्जी से financial statement का audit करवाना चाहती है तो इसे हम बोलेंगे independent financial audit देखो दिखागे ना independent financial audit क्या है जो एक qualified auditor करता है at the request of the client मतलब client खुझ request कर रहा और client कौन हो सकता है sole proprietorship, partnership, non-profit organizations etc इसका मतलब और जहां पर true and fair view चेक के जाता है इसका मलब यह तुम्हार को पता है it is compulsory under some acts which govern the entity, some acts example company act company act में तो financial audit mandatory है उसी को स्टेटरी बोलता है वो only CA कर सकता है आपको पता ही है और financial audit टेक्स audit में क्या फरके में तुम्हार को बता दिया financial audit जिसको स्टेटरी बोलते हैं तो सरफ companies के लिए mandatory है और company act mandatory है बाकी organizations, partnership, LL, partnership, sole proprietorship इनके लिए mandatory नहीं है और tax audit की बात करूँ वो तो किसी के लिए mandatory नहीं है ना companies के लिए mandatory है ना sole proprietorship ना partnership वो किसी के लिए mandatory है unless and until section 44 AB वाली limit exceed ना कर जाए वो भी आपको पता लगे और दोरों में difference भी आपको पता अपको पता अब अब वही कहा है कि जो financial statement का audit है जहांब हम true and fair भी चेक करते है financial statements का वो companies के लिए mandatory है लेकिन अगर sole proprietorship और partnership उसे करवाना चाहें क्योंकि उनके लिए mandatory नहीं है इसका लगा क्या voluntary है क्या statutory है वो तुम्हें देखना पड़ेगा case to case अभी internal audit क्या होता है मेरे को बताना की जुएत नहीं है forensic audit क्या होता है forensic audit के अंदर क्या होता है जो बड़ी-बडी अगर primary objective पूरा नहीं होता तो हम यह चेक करते हैं अब हम secondary objective पर move करते हैं auditor अपने secondary objective पर move करता और उसका secondary objective क्या होता है to detect error and frauds यह objective होता है तो जो error और fraud कैसे हुआ अगर fraud किया गया तो कैसे किया गया उसके क्या क्या evidence है वो सब generate करने के लिए forensic audit किया जाता है समया गई तो forensic audit का main क्या था जो manipulations की गई है जो गड़बड़ियां की गई है वो सब identify करना कैसे होई है इधर CBI वाले भी आएंगे इधर enforcement डिरेक्टरेट वाले भी आएंगे अब वो अपने secondary objective पर मुव करेगा कि fraud हुआ है तो fraud कैसे कैसे हुआ वो सब जब चीज़ा हम चेक करेंगे उसी कम बोलते है अब हरे कंपनी के देखो एक शब्द होता है और इसके लिए ना Companies Act में ये पहले तो mandatory नहीं था लेकिन आज की डेट में Corporate Social Responsibility के लिए Companies Act के अंदर एक mandatory section आ गया है जिसका नाम है section 135 Corporate Social Responsibility के लिए आज की डेट में Companies Act में एक mandatory section आ गया है जिसका नाम कहा है section 135 इसकी topic कहता क्या है देखो कोई भी company एक समाज में grow कर रही है अगर आप किसी company से समान खरीद होगे ही नहीं तो company grow कैसे करेगी तो हर एक organization की growth समाज में होती है जब समाज के लोग उसको पसंद करते हैं अगर समाज के लोग उसको पसंद कर रहे हैं समाज उसका समान उससे समान खरीद रहे हैं तो उस company की growth हो रही है उनको free education provide करा सकती है आसपास के गरीब लोगों का medical treatment करवा सकती है बहुत सारी चीज़े बताई गई है अब section 135 में बहुत सारी चीज़े कर सकते हूँ तो section 135 के उपर कुछ companies के लिए, सारी companies के लिए नी certain companies, वो detail में यहाँ बात करने की जुवत नहीं है कुछ companies के लिए CSR mandatory है बड़ी-बड़ी companies के लिए ऐसे याद रखो बड़ी-बड़ी companies है ना जिनकी net worth 500 crore more है सुरी, जिनकी net worth 500 crore more है जिनका turnover 1000 crore more है जिनकी net profit 5 crore more है महाँ पे limit दी हुई है उन companies के लिए CSR का concept mandatory है कि हर एक company को जितना पैसा वो कमा रहे है उसका 2% जितना पैसा वो कमा रहे है जिनको उनका net profit है मालो अगर उस entity का net profit 100 crore है तो उसका 2% उनको क्या करना है 2% अगर 100 crore है तो 100 crore का 2% कितना हो गया 2 crore उन्हें CSR activities में contribute करना CSR activities में क्या कहा सकता है बच्चों को पढ़ाना गरीब लोगों का medical treatment करवाना है ना गरीबी दूर करने के लिए measures लेना है ना health को लोगों की improve करने के लिए measures लेना बहुत सारी शीचे बताई हुई है वहाँ पे तो जिन जिन कंपनियों के उपर CSR के provisions लग रहे हैं उन कंपनियों ने वो CSR के provisions फॉलो करे थे या नहीं करे थे यह चेक करना है इसको करवाना चाओ तो करवा लो mandatory नहीं अब इसको पतानी है बहुत सारी कंपनियां जब काम करते हैं इसे बहुत सारी इंडस्ट्री इंडिया में बड़ी खतरनाख खतरनाख जैसे टैंडरी अच्छा एंवार्मेंट जब हम बोले था एंवार्मेंट में बड़े सारे pollution आते है एयर pollution, noise pollution, water pollution अचा तुमने पता है water pollution के लिए इंडिया में बहुत गंदी इंडस्ट्री है जो पहले कानपूर साइड में जादा होती है तुम्हें दिखाता हूँ टैंडरी इंडस्ट्री कभी नाम से नहीं टैंडरी इंडस्ट्री तो को दिखाता हूँ गूगल गूगल लिखने हैं टैंड इंडस्ट्री टैंडरी में पर आनेमल की स्किन कारट कर लेथर और कहा जाता है किन है यह सारी टैंडरी इंड़्स्री में यहां सब्सक्राइब पानी इकलता है औरोब ah गंगा में शोड़ देते हैं, क्योंकि कानपूर साइड में जाता हैं, तो कहा जाता है कि जो टैंडरी इंडस्ट्री से पानी निकल रहा है, वो एक गटर के पानी से भी दर्सगूना जादा डेंजरस होता है, तो सोचो जो पानी में मचलिया रह रही हैं, living inhabitants रह रहे हैं, तो कितना नुकसान पोश्ट आओको बिचारियों को, जो पानी के अंदर भी जो प्रजातिया रहती है, तो ये भी एक pollution है, ये kind of कहा है water pollution, कि सब किसका पार्ट है, लोग कैसे गुसे वे अंदर, ये leather बना रहे है तो ये water pollution का पार्ट है, तो हर एक company अगर अपने लिए environmental audit करवाना चाहे, तो United States के अधिये करवाना चाहे, इंडिया में पितक में डेटरी नहीं है, अपकी मर्जी ये करवाना चाहो, तो करवा लो, तो उसके बारे में बात करा है, environment audit क्या होता है, मैंने बता दिया, next efficiency कम performance audit ये तो मैंने पहली बताते है, efficiency का मतलब क्या होता है, doing the task correctly on time with minimum cost, कि company अगर देखो, अगर आप, देखो, दो शब्द होता है, efficient, एक होता है efficiency, एक होता है effectiveness, एक होता है efficiency, देखो, अगर मैंने किसी employee को बोला कि आपको ये 100 unit बनानी है, 4 गंटे में, अगर वो 4 गंटे में 100 ही उसने correctly on time करा, with minimum cost करा, quantity ज़्यादा बढ़िया करी है, तो हर एक employees की efficiency कम performance audit, ये internal audit के पार्ट है, आप employees की efficiency चेक करवाना चाहते है, performance चेक कराना चाहते है, पहले कितनी थी, अब कितनी हर employees को target दी हुए है, उन्होंने वो target meet करे नहीं मरें, क्योंकि बहुत सारी companies के अंदर 1000 unit employees होते हैं, तो उनका आप सबका खुद जाके चेक नहीं कर सकते हैं, आप auditor point कर सकते हैं, जो सारे employees की performance चेक करें, जितना उनको target दियेगा है, तो meet करें नहीं करें, ऐसे audit कम बोलते हैं, efficiency कम performance audit, ये भी voluntary audit का पार्ट है, नहीं है, नहीं है, नेक्ट प्रप्राइशन आपरेश इस chapter में main main चीज़े खतम होगी, जो मैं को कराने वाली थी, technical चीज़ें, बाकी तो simple है, read only वाली है, जो मैं नहीं भी करांगो, तो चलेगा, I hope आपको मज़ा आया होगा, पता है, ये वाला chapter, जो मैंने तुमार को, यहां पर मेरे को लगता है, कितने time लगती होगा, मेरे को तो दोड़ा ही तीन गंटे तो लग गए होंगे, तीन साड़ी गंटे, ये chapter मैं अपनी regular course के इंतर कम से कम 10 class में कराता हूँ, अगर तो मंताज लगो, दो दो गंटे ही class भी ले रहा हूँ, तो 20-22 गंटे में chapter खतम कराता हूँ, मैं word-by-word analysis करा कि जो मैंने regular वाले बच्चे तीन तरीके के resolution पास होते है, ordinary resolution, special resolution, anonymous resolution, although वो company lock apart है, मिरको ये मान लेना चाहिए था, आपको वो आता होगा, लेकिन still company audit में उसकी connectivity होगी, बहुत सरे बच्चे ऐसे होगे, जो group 2 पहले दे रहे हैं, और बहुत सरे ऐसे होगे, जिनोंने पहले lock तुके में पढ़ा हमको आता मेरा नाम है रमंदीप सिंग स्वागदा, आपका मेरी चैनल EFLM के अंदर, and guys आजम स्टार्ट कर रहे हैं, अपना नया chapter audit का audit under companies act, लेकिन इस chapter को स्टार्ट करने से पहले ना, मैं तुम्हार को कुछ basic चीजे सिखाने जा रहा हूँ, जो मेरे को वैसे तो assume कर लेना चाहिए तो कुछ law की चीजें जो इस chapter में use होंगी, तो उनको मैं link करके समझाने वाला हूँ कि वो चीजे क्या होती है, तब इस chapter को समयने में जाता better understanding होगी, ठीक है, तो start करते हैं, अब उन चीजों को मैं समझाना से बताता हूँ, क्या क्या मैं बात करने जा रहा हूँ, आपको प चैलो कि company जो होती है, वो दो पार्ट में divide होती है, एक होती है, management of the company, एक होते है, honors of the company, honors of the company कौन होते है, जिनका company में पैसा लगा है, that is shareholders, that is shareholders, management of the company कौन होती है, जो company को manage कर रहे है, that is board of directors, company के directors, board of directors, B.O.D.s, ये बात समझ आती है, तो company को मैंने दो हिस्सों में divide कर दिया, management of the company, honors of the company, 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 पैसा किसके लगाता है, shareholders के लिए इन company को चलाते है, directors, अब होता क्या है, अब तुम बड़ा समझना बढ़ ध्यान से, जैसे घर वाले, जैसे सबोस हम बच्चे होते हैं, छोटे होते हैं, तो हमें कोई भी काम करना होता है, तो हमें किसकी permission लेनी होती है, सबोस मेरे को पिकनिक पर जाना है, स्कूल में हों है, और मैंको को अगर पिकनिक पर जाना है, तो स्कूल अले बोलते हैं, हजार पर पिकनिक के टूर के पैसे लगेंगे, तो मम्मी पाप से हजार पर लेंगे हो, तो इसका मला मेरे को पहले, मम्मी पाप से permission लेनी पड़ेगी, क्योंकि म Similarly, directors company में जो भी काम करते हैं, उनको किसकी permission लेनी होती है? Shareholders की permission लेनी होती है, कि company पैसा किसका लगा उता है? Shareholders का जिसका पैसा लगा है, उसी से permission लेंगे. Same, वहाँ पर भी हम बश्वर जो चोटे थे, तो पैसा किसका लगा है? Shareholders का तो हम permission किसे लेंगे? Shareholders से. तो company में जब कोई भी काम करना होता है न, तो directors पहले shareholders से permission लेते हैं. और permission given by the shareholder is called resolution. हम ना जगा जगा law में पढ़ते हैं, कि हमने ये resolution पास करवाया, resolution भी कही तरीके के होते हैं, लेकिन अगर हम जगा जगा law में पढ़ते हैं, मैं पता होना चाहिए कि resolution का मतलब क्या है? Permission given by the shareholder is called resolution. Shareholder ने आपको permission दे दी, कि आप ये काम कर लो, आप ये काम कर लो, that is called resolution, that is called resolution, ये बास समझाती हैं. अब मैं तुम्हारे को अगर आगे बात करूँ, तो हमारे Company Act में ना, resolutions पास होते हैं meeting में, हमारे Company Act में ना, दो तरीके की meetings होती हैं, जहां से सुनना, एक होती है board meetings, एक होती है board meetings, और एक होती है general meetings, एक कोन से होती है general meetings बोड meetings और general meetings board meeting किसकी होती है बोर्ड अफ डिरेक्टर्स की बिओ डिस लिगना हो स्वाट में बौर्ड ऑफ डिरेक्टर्स की general meeting किसकी होती है shareholders की shareholders की हमारे company law में क्या है अभी मैंने तुम्हार को पताया कि resolution क्या होते है permission given by the shareholder लेकिन कुछ resolution ऐसे भी हैं जो director खुदी पास कर लेते हैं उनको shareholder की permission लेने की जुवत नहीं है छोटे मोटे काम जैसे example company ने shares issue करें तो आपको पता company call money मंगाती है first call second call तो call money मंगाने के लिए shareholder से उनको shareholder की permission लेने की जुवत नहीं है वो तो company खुद मेंच कर रहे हैं तो call money खुदी मंगाएंगे तो call money मंगाने के लिए अगर वो resolution पास कर रहे हैं तो खुद भी कर सकते हैं जैसे suppose हम चोटे भी होते थे तो उसे जोटे काम है उसके लिए directly के दूसरे डिरेक्टर की परमेशन दे ते जाए काम कर लें लेकिन जो बड़े काम है उसके लिए directors को किसा की परमिशन लेने होती है अब board meeting मेना दो तरीके के resolution पास होते हैं ध्यान से सुनना एक oke Very newly resolution और एक होता है unanimous resolution एक होता है unanimous resolution एक हो गया majority resolution और एक हो गया unanimous resolution और general meeting में अगर मैं आपसे बात करूँ तो तीन तरीके के resolution पास होते हैं एक होता है ordinary resolution एक होता है special resolution और एक होता है unanimous resolution एक कुन सा होता है unanimous resolution unanimous resolution यह कितने में पास होता है majority resolution पास होता है more than 50% पे unanimous resolution कितने पे पास होता है 100% पे फिर इदर मैं अगर बात करूँ तो ordinary resolution कितने पे पास होता है more than 50% पे special resolution कितने पे पास होता है 75% or more पे और unanimous resolution कितने पे पास होता है 100% यह बात समझाती है अब example लेके समझाते है example लेके समझाते है मान लो एक company है X limited इसकी company इस company के अंदर मान लो total में 10,000 shareholders है 10,000 shareholders इस company के अंदर है total 10,000 shareholders है इस company ने अपनी general meeting बुलाई क्या बुलाई general meeting बुलाई resolution पास करवाने के लिए shareholder की permission लेने के लिए और उस general meeting में 1000 shareholder present हुए कितने shareholder present हुए मलब 10,000 में से खाली 1000 आए 9,000 एपसेंट 1000 shareholders present हुए 1000 shareholders present हुए और इन लोगों ने voting में participate करा तो अब मान लो अगर company को ordinary resolution पास करवाना है तो अगर इस 1000 में से 501 और more लोग agree कर जाएंगे तो ordinary resolution पास हो जाएगा क्योंकि ordinary resolution कितने पे पास होता है more than 50% पे तो इसका मतलब मैं 50 और more नहीं है more than 50 है तो मतलब 501 और more क्योंकि 1000 का 50 कितना होगा 500 तो more than 50 कितना होगा 500 एक और तो 501 और more लोग agree करेंगे तो और पास हो जाएगा अगर 750 और more लोग agree करेंगे तो special resolution पास हो जाएगा क्योंकि SR कितने पे पास होता है 75 और more पे SR और OR में फरक का है OR में more than 50 है exact 50 नहीं है SR में exact 75 भी है और उससे more भी तो 75 और more लोग agree करेंगे 700 और more लोग agree करेंगे तो special resolution पास हो जाएगा और अगर 1000 के 1000 लोग agree कर गए तो unanimous resolution पास हो जाएगा unanimous resolution पास हो जाएगा ये मैंने इसलिए समझाया कि तुम्हे न जगा जगा भी तुम नहीं और उडिटर वाले चेप्टर में जगा जगा पढ़ोगे कि इस चीज के लिए ordinary resolution पास करवाना है इस चीज के लिए special resolution पास करवाना है तो ordinary resolution क्या होता है special resolution क्या होता है तो मैं पता हो न चाहिए तुम लोग ने जब लॉट पढ़ा था तुमको पढ़ाया गया था और डिनेर डिपीशेंच कहां पास होगा थिए प्राइब के लिए कोई थमरूरसक्रार वाला हर सेक्षिन के अलग रिकॉयर्मेंट किसी किसी section में और लिखा हुआ कुछ पास करवाने के लिए किसी एसर तुम लोगों ने वहाँ पे section पढ़ा था alteration of capital clause कि अगर company अपने capital clause को alter करना चाहती है alteration of capital clause उसका section पढ़ा था तुमने 61 section 61 और वहाँ पे लिखा हुआ और तुमने वहाँ पढ़ा था कि जब भी अपने articles को alter करेगी तो special resolution पास होगा क्या होगा सर इसका तुम एक सी समय जाती होगी ना अच्छा और पास करना ज्यादा फास करना ज्यादा मुश्किल है क्यों इधर ज्यादा लोग कंसरे ज़िए जितने ज्यादा लोग अपना प्र आण अटा ज्यादा टेंशन होगी देखो इस फोगता है ममी कहती है तो आपके कि वह भी काम करना है पापा से पूछ की दाइगा है तो तुम्हारे सरे एक टेंशन है नहीं कि पापा की पर भी के माम्त कई ते को कोई काम करना तो मेरी भी परमिशन लेगा पापा की घालेगा लेगा और उनके हैं। बताया गया है जो थोड़े लिएंट मैटर उनकी लिए और के लिए उनके लिए फिरमेशन की परमिशन नहीं नहीं लेनी खाली बौड रूसरी बास कर वालो लो और जो बहुत जच्छिक मैटर हुए तो यह कौनियोट परखें लिए यह कुछ तो यह अदेर बोर में ट्वा होते हैं majority और unanimous majority कितने विवास होता है तो मैं कह सकता हूं कि जो यहां पर और वह यहां पर majority है इसका मतलब मान लो अगर कंपनी में टोटल में 10 डिरेक्टर्स हैं तो 10 directors की majority कितनी हो जाएगी 10 का half कितना होगा है 5 तो 5 तो बराबर होगा है तो 6 तो 6 director क्या हो जाएगी majority इसका मतलब अगर 10 में से 6 डिरेक्टर एगरी कर जाएंगे तो majority वाला resolution पास हो जाएगा और अगर 10 के 10 डिरेक्टर एगरी कर जाएंगे तो unanimous resolution पास हो जाएगा अब एक शी याद रगना पूरे company law में अगर सरफ इतना लिख के छोड़ दिया हो इतना लिख के छोड़ दिया हो कि आपको इस particular चीज़ को करने के लिए board resolution पास करवाना है इस particular चीज़ को करने के लिए क्या पास करवाना है board resolution लेकिन ये नहीं पताया board resolution कौन सा वाला majority है unanimous वाला तो हमेशा वो majority वाले की बात कर रहा है किसकी बात कर रहा है majority वाले की इसका मतलब वो कौन से वाले board resolution की बात कर रहा है, unanimous वाले board resolution की बात कर रहा है, इसका मतलब इस वाले case में दोनों को हम नाम board resolution ही बोलते हैं, क्या बोलते हैं, board resolution ही, ऐसे नहीं लिखते हैं कि majority वाला है या unanimous वाला है, वो law में लिखा होता है कि अगर law में से वितना लिखा board resolution तो मतलब वो simply normal majority वाले resolution की बात कर रहा है, बोर्ड resolution की, अगर law में लिखा है कि बोर्ड resolution आपको सारे directors की consent लेके बास कराना है, इसका मतलब वो unanimous resolution की बात कर रहा है, same general meeting में तो लिखा ही होता है, कि ordinary resolution, special resolution या unanimous resolution, अब तो ये कि ये बात हो गई, और आगया आते हैं, दूसरी बात के समझनी है, general meeting भी जो होती है न, वो दो तरीके की होती है, एक होती है AGM, एक होती है annual general meeting, AGM, एक होती है EGM, एक्स्ट्रा ओर्डिनरी general meeting, इसको हम बोलते है EGM, अच्छे general meeting किस की होती है अभी तुम उपर पढ़ क्या है, shareholders की, एक होती है AGM, एक होती है EGM, अब समझने वाली चीज़ यह है, कि EGM नाम से ही clear हो रहा है, नाम से ही clear हो रहा है कि यह साल में एक बार होती है, साल में एक बार होती है, annual लिखेना annual, साल में एक बार होती है, अच्छा, AGM कराने का में मकसद क्या होता है, कम्पनी में पैसे लागा है किसका शेयर ओक्तों अखेना ब этशन, संबहाल रहे हैं शेर- ai booster आप नहीं वह दो इए तो वह तो वh तो company को संभाल रहा है लेकिन तुम्हारे मेरे ऐसल बंदा के अब मैं हमे को मेत ऐसे उब घर करने हैं तो इसके लिए हर साल क्या है जिसमें कंपनी की ऊजाक पर normalized बताना पड़ेगा अब जैसे देखो एक्जाम्पल लेकि बात करूं अगर सुपोज में तुम्हार से बात करूं माल लो अगर मैं 21-22 की बात करूं 21-22 साल चल रहा है तो वो कब से स्टार्ट होगा 142021 से लेकर 31 मार्च 2022 तक तो 21-22 की जो AGM होगी 21-22 की जो AGM होगी वो financial close होने की 6 months में होगी तो financial कब close हो रहा है 22-22 में 31 मार्च को तो यहां से within 6 months में AGM करानी है कंपनी को विदिन 6 months में क्या करानी है AGM तो यहां से अगर मैं 6 months calculate करूं तो वो हो गया 30 सब्टेंबर 2022 क्या है यह due date of AGM तो अब कंपनी की मर्जी है वो या तो इस date को AGM करा या इसके बीच में कभी भी करा ले इसके बीच में कभी भी AGM करा ले और AGM कराने का में मकसद क्या कंपनी क प्रफॉर्मेंस बताना डिविडेंट डिकलेर करना वगएरा वगएरा मानलो कंपनी ने AGM करवाई 30 तरीक को AGM हो गई हो गई बात खतम हो गई मानलो कंपनी का यह तो सब्टेंबर चल रहा था मानलो कंपनी का नवंबर में मूड आता है कि हमना कंपनी की capital को increase करते हैं पास करते हैं अभी मैंने पताया ना कि ordinary resolution special resolution कहां पास होता है जनल मीटिंग में तो कौन पास करते हैं shareholder इसका मतलब यह है कि अगर कंपनी को capital increase करनी है section 61 लगेगा section कुण सा लगेगा 61 लगेगा तो company को क्या पास कराना है और पास कराने के लिए shareholders की meeting बुलानी पड़ेगी अब लेकिन मीटिंग तो हो चुकी है सब्टेंबर में अब तुम नमबर में दुबारा shareholders की meeting बुलाओगे तो तुम उसको AGM नाम दोगे नहीं दो सकते क्यों क्योंकि AGM का तो मतलब ह साल में एक ही बार होगी तो अब तुम AGM नाम तो दे नहीं सकते लेकिन तुम नमबर में एक तरीका तो क्या है कि तुम अगले साल की AGM का इंतिजार करो कि भाई इस साल की AGM तो हो गई अब shareholder से जो भी permission लेने अगले साल लेंगे ऐसा नहीं तुम्हें emergency आज आज है तुम साल लो AGM हो गई इसके इलावा कंपनी साल में तीन बार चार बार शेयरोल्डर की और मीटिंग बुला रही है resolution पास करवाने के लिए कोई भी particular तो वो सब क्या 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 लाएंगी EGM वो सब क्या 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 लाएंगी EGM तो जो AGM नहीं है वो AGM साल में कितनी बार होती है एक बार financial close होने के छे मेंगे इसके इलावा आप शेयरोल्डर की जितनी भी मीटिंग बुल वा रहे हो पूरे साल में शेयरोल्डर को जितनी बार भी बुला रहे हो मीटिंग करने के लिए वो सब क्या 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 लाएंगी EGM क्या लाएंगी तो यह मेरे को ना बताना था तुम्हारा चैप्टर स्टार्ट करने से पहले यह जाओ यह नहीं सिर्ट का बेस था ज्ट अर्पाइक शैप्टर का बेस था कि इसके बिना वो चैप्टर समझ नहीं आता च्टीक है कि का अब तुम्हें अच्छा लगेगा अब तुम चैप्टर पढ़ोगे ना उड़ुक्त पर कंप्रिशे अंग Urban तो अब मैं उन वीडियो को पढ़ाऊंगा तो मैंने अल्री लिंक करके पढ़ा रखा था लेकिन तुम लोगों को मैंने चैप्टर वहां से आपके बेस देदिया कि तुम लोग फस्ट टाइम पढ़के आए थे फस्ट ग्रूप में और बहुत सरे बैचे नहीं पढ़े और बहुत सरे बैचे रट्टा मार के पास होते हैं तो इसलिए मैंने प्रिजम्शन निली कि तुम्हें पता होगा रेजलूशन क्या होते हैं इस इस दरी किसे वीडियो को प्यार देते हैं थैंक्स अलोट बहुत अब एक शिद्यान देने इस चैप्टर के अंदर पहले तो हम शुरूवात करें आकर और अज़ित की तो ऑडिट का जो मतलब होता अगर तुमसे कोई बहुत सीथी सी भार्षा में पूछे कि ऑडिट का मत मतलब क्या है तो क्या बोलोगे किसी चीज को वेरिफाई करना रीचेक करना अचा जो बनी हुई चीज है कि अब उसको वेरिफाई कर रहे हैं और नहीं है अचा एक बार तो चेक जिन लोगों ने बनाई हो कि उन्हों ने करियोग इसलिए हम आगे वर्ड के लिख रहा हूं अब आती है बात audit होता गया यह समझ आ गया नेक्स आता है सर जो audit करते हैं हमारे इंडिया में audit कोन करता है auditor auditor कोन होता है CA या CS भी हो सकते हैं CM में भी हो सकते हैं तीन हो सकते हैं हमारे इंडिया में तीन तरीके के auditor होते हैं लिखो एक होता है statutory auditor एक होता है सेक्रेटेरियल ओडिटर एंड एक होता है कॉस्ट ओडिटर एक हो गया स्टेटिटरी ओडिटर, एक हो गया सेक्रेटेरियल ओडिटर एक हो गया कॉस्ट ओडिटर अब बड़ ध्यान से सुनना इन तीनों का फरक क्या है, इन तीनों का काम क्या है जो statutory auditor होता है न, इसका काम होता है to check to check whether the financial statements are giving true and fair view or not are giving true and fair view or not इसका काम है check करना कि जो company की financial statements है वो true and fair view दे रही है नहीं दे रही और मैंने तुम्हार को बता है था true and fair view देने का मतलब है कि एक company के उपर financial statements के अंदर balance sheet, P&L सब कुछ आता है तो एक company को financial statement बनाने के लिए जितने भी law लग रहे हैं कंपनी law लग रहा है, accounting standards लग रहे हैं, auditing standards लग रहे हैं क्या वो सारे दंग से फॉलो हो रहे हैं नहीं हो रहे हैं इसका काम है check करना अगर वो सारे दंग से फॉलो हो रहे हैं तो इसका financial statement true and fair view दे रही हैं अगर उनमें से कुछ भी violate हो रहा है तो इसका तो ये काम किसका चेक करने का होता है statutory auditor का चेक करने का होता और ये इंडिया में कौन होता है only CA इसके इलावा और कोई नहीं कर सकता फिर next आथा secretary auditor इसका मतलब होता है compliance audit compliance audit अच्छा एक company पर दुनिया जहान के law लगते है company law लग रहा है labor law लग रहा है अगर वो listed company है तो savvy के law लग रहे है क्या वो सारे law ढंग से follow हुए है नहीं हुए है law को follow करने को हम बोलते है compliance law को follow करने को क्या बोलते है compliance तो compliance audit का मतलब क्या होग है वो सारे compliance चेक करना कि वो सारे law ढंग से follow हुए थे या नहीं हुए थे तो अगर हम वो वले चीज़े चेक कर रहे हैं तो उसे हम बोलते हैं compliance audit और यह इंडिया में only CS करते है ठीक है जी फिर तीसरा आता है cost audit अच्छा एक product की cost आपने decide करी है तो वो किस source से decide करी है without compromising the quality और बहुत सारे other cost related matters वो सारी चीज़े कौन चेक करते है cost auditors तो यहाँ पर हम देखते है cost related matters यहाँ पर हम क्या देखते है cost related matters और यह इंडिया में only CM में कर सकता है इसका मालब इंडिया में सारी professionals auditor है सारी professionals के auditor है अपनी अपनी field के यह बास समझ आती है जी अचा statutory जो होता है ना देखा जाए ना तो इसको हम statutory audit भी बोलते है हम लगे जो CA वाले लोग audit करते है यह से हम क्या बोलते है statutory audit भी बोलते है और इस chapter का जो main focus है वो CA पर ही होगा इस chapter जो बढ़ने जा रहा है उसका main focus भी किस पर होगा CA वोगा आखरी में वो बोलते है कि जो सारे provision CA वाले है कुछ जगाओं को छोड़के जैसे applicability सब के लग लग है उसको छोड़के मोटा मोटा सारे provision CA वाले किस पर लगेंगे CA में और CS पर भी लगेंगे लेकिन starting से जो focus रहे किस पर रहेगा CA पर अब इसी समझने वाली यह है Statutory का word आया Statute से Statute का मतलब होता है law पहले इंडिया में खाली Statutory Auditory होगा करते थे Secretary or Cost Auditory mandatory नहीं होते थे और आपको पता होगा शायद पराने वाले company act में अगर यह बात आप लोगो को पता है तो पहले CMA का audit separate नहीं होता था काम तो हम भी कर लेते है पहले कर सकते थे अब कर नहीं सकते अब उनका रोल अलग है तुम्हारा रोल अलग है अब एक शी समझो तो पहले खाली एक ही law audit mandatory होगा करता था पराने वाले company act में इसका नाम क्या था Statutory Audits को में financial statements को audit भी बोलते है इसलिए मिसे statutory बोलते है क्यों के लोके जोवरा mandatory था अचा देखा जा तो logic अधरी तो किसfounded का है? को बोलते हैं अदरवाइस देखा जा तो सारी audit कोन से है? statutory audit है लेकिन फिर भी अगर हमें पेपर में लिखना तो हम लिखके क्या आएंगे statutory audit मतलब financial statements audit और वो कौन करता है CA secretary secretary auditor का मतलब compliance audit और cost auditor जो करता है वो क्या करता है cost audit अच्छी जोड़ statutory audit हर company पर mandatory है छोटी हो या बड़ी हो लेकिन compliance audit secretary audit और cost audit हर company पर mandatory mandatory नहीं है यह सिर्फ बड़ी कम्रियों पर mandatory है छोटी कम्रियों पर mandatory नहीं है ठीक है जी आगे बढ़ो कि यह तो बात हो गई audit की अब हम एक चीज़ और समझोए तो अब हम बात करते है इस चैप्टर के अंदर जो आप लोग sections पढ़ोगे वो पढ़ोगे section 139 से लेकर 148 तक ठीक है जी इस चैप्टर में sections पढ़ोगे और इस चैप्टर के अंदर जो form की series चलेगी वो चलेगी form ADT series कौन सी series form ADT मलब auditor पाइंट कर रहे फॉर्म ADT बन जाएगा तो ऐसे इस तरीके के form ADT 1, ADT 2, ADT 3, ADT 4 को उनको उनको उनकभ जाएग पढ़ेंगे इस चैप्टर में जो form की series चलेगी वो कौन सी चलेगी form ADT series के form आती हैं अब एक चीच पढ़ना शुरू करते हैं अब हम बात करते हैं appointment of auditor की अज सुनना पर ज्यान से appointment of auditor को न हम दो category में divide करेंगे appointment of auditor को हम क्या करेंगे दो category में divide करेंगे एक करेंगे in case of non-government company और एक करेंगे in case of government company in case of government company ऐसा क्यों कर रहा हूं मैं क्योंकि तुम section में जाके पढ़ोगे कि government company में auditor को point करने के provisions different है and non-government company में auditor को point करने के provisions different है अच्छा फिर आगे further भी category बनेगी दो further category क्या बनेगी अगर मालनों non-government company की भी बात करें तो इसमें भी दो तरीके से auditor point होगा एक होगा appointment of first auditor एक क्या होगा appointment of first auditor मतलब company में first time auditor point किये जा रहा है एक होगा appointment of subsequent auditor एक वार आपने appointment करा वो retire हो गया अब उसकी जगह पर क्या लेकर आ रहे हो दूसरा लेकर आ रहे हो उसे हम क्या बोलेंगे subsequent auditor तो इसके provisions अलग है इसके provisions अलग है तो हमने समझा कि अलग अलग category बनेंगी इस chapter के अंदर जो हम पढ़ने जा रहे हैं पहले तो हम यह देखेंगे कि auditor के पुएंट करने के दो तरीकी कम्नियों बटे हैं government non-government फिर उसके बाद भी non-government में भी दो category हो गई सेम ऐसे government में भी आके दो category बनेंगी फिर्स्ट और subsequent auditor स्टार्ट करें अब स्टार्ट करते हैं जी अब मैं पहले इस जो स्टार्ट करने जा रहा हूं वो मैं बात करने जा रहा हूं non-government company के case में appointment of first auditor non-government company के case में किस के बारे मैं पढ़न जा रहा हूं है appointment of first auditor के बारे में अचा कर तुम लॉजिकली देखो यहां पर सोचो कर तुम वाइच सुनके आ रही हो दीदी के वाद नहीं आती है वितितेज जैसे आती पहले नहीं आ रही ना यह तो बच्चों को चिकवारी है तो उनकी आ रही है speaker बंद कर वादी दीदी है इसलिए वाद नहीं आती अब नीचे देखो क्या बोलता पर धान सुनना कहता है section 139 subsection 1 and 6 state that the board of director of a company shall appoint an individual or a firm अच्छा क्या auditor हमेशे individual का firm भी हो सकता हूँ ना हमारे पापा की audit firm है मेरे भाई की audit firm है auditor single भी हो सकता है अगर एक से ज्यादा सी है मिलके firm बनाना चाहे तो firm बनाना चाहे तो single बंदा तो individual auditor के लाएगा अगर एक से ज्यादा सी है तो firm के लाएंगे as the first auditor of a company other than a government company अभी आगे government court आ जा जा जेते हैं कब within 30 days from the date of registration of a company within 30 days from the date of registration मतलब in corporation की बाद कर रहे है the appointment of first auditor shall be ratified by the member at the first AGM AGM मतलब क्या उसका tenure सरफ कब तक कर राएगा ratified का मतलब है subsequent approval मतलब मेंली आप ये समझो कि auditor काली first AGM तक राएगा first AGM के बाद अगर आप उस first auditor का tenure काली इसके बाद अगर आप उसी को point करना चाहो तो कर सकते है अरवाईस किसी जगा किसी और को भी लेकि आना चाहो तो ला सकते हो इसके लाएगा पहला auditor कमनी में point तक हो सरफ कब तक point होगा पहली AGM तक और एक कितना दिमें point होगा within 30 days तो इसका मतलब माल लो अच्छा समझना माल लो एक financial year चल रहा है 22-23 माल लो 14-2022 से लेकर 31 March-2023 तक का साल है ठीक है जी माल लो एक company 14-2022 को incorporate होई है 14-2022 को company क्या होई है incorporate होई है इसी date को अच्छा 14-2022 को incorporate होई है ये company तो इसका मतलब यहां से within 30 days के अंदर इनको क्या करना है company बनने के 30 दिन के अंदर इस company को क्या करना है first auditor appoint करना है company बनने के 30 दिन के अंदर इनको क्या करना है first auditor appoint करना है और इसका tenure कब तक कर आएगा कब से कब तक चलेगा क्याता है first AGM तक और first AGM कब होगी financial close उने के 9 मीने में आपको बता है पहली AGM तो financial close उने के 9 मीने में होती है बाद वाली financial close उने के 6 मीने में होती है तो first AGM हो गई जी financial close कब हो रहे 31.22 को तो यहां से within 9 months में आपकी क्या होगी first AGM होगी तो यह मैं कह सकता हूँ 31.12.2023 यह हो गई आपकी due date of first AGM यह हो गई आपकी due date of first AGM इस तरीक तक आपकी पहली AGM हो जाने चाहिए माल लो company ने 30 September 2023 को ही first AGM करवा दी क्या करवा दी first AGM करवा दी तो इसका मनलब इस वाले auditor का tenure माल लो जो first auditor पॉइंट होता है तो इसका नाम था Mr. A तो यह auditor का tenure खाली इस ही date तक राएगा पहली AGM तक इसके बाद इसको meeting से out होना पड़ेगा अगर इसके बाद ही इस meeting में इसका first auditor हमेशा का पॉइंट होगा company बनने के 30 दिन में और वो कब तक राएगा पहली AGM तक पहली AGM के बाद अब shareholder की मर्जी है अगर वो OR pass करवा के उसे continue करवाना चाहें तो करवा सकते हैं अगर shareholder ने OR pass नहीं कर रहा और इसकी जा किसी और को लेया तो जाएगा बास समय जा गई जी ठीक है ये तो बात हो गई जी first auditor point अच्छा by chance अगर 30 दिन के अंदर first auditor board of director point नहीं करते हैं तो क्या होगा देखो क्या बोलता है पहले तो यहां पर पढ़ो the auditor so appointed shall hold the office from the conclusion of that meeting till the conclusion of 6 AGM अभी में इसके बात में बात नहीं कर रहा हूँ अभी में इसके बात में बात नहीं कर रही है in case of failure of the board to point the first auditor it shall inform the members of the company who shall within 90 days at an EGM appoint the such auditor and auditor shall hold the office till the conclusion of first AGM अच्छा पहले 30 दिन में company बनने के किस ने appoint करना auditor को board of directors ने अच्छा board of directors को appoint करेंगे बाइपासिंग बी आर बोड रेजलूशन बाइपासिंग बी आर बोड रेजलूशन पहला auditor point किया जाएगा कितने दिन के अंदर company बनने के 30 दिन में अगर BODs 30 दिन में fail हो जाते हैं तो next 90 days के अंदर यहां से next 90 days के अंदर कों appoint करेंगे shareholders first auditor को appoint करेंगे next 90 days में shareholders क्या करेंगे first auditor को appoint करेंगे first auditor को appoint करेंग और आपको पताए shareholder jak point करते हैं वो तो अपनी meeting बुलवाएंगे और आपको पताए दो तरिकर की Hai強holder की होगी AGM or EGM AGM होती अनुटार dinner meeting AGM होती है extraordinary meeting अच्छा, AGM तो पहली अभी तो कमपनी बनी ही है इस साल तो, तो इसकी पहली AGM तो financial अच्छार क्लोस होने के no meneam होगी, तो इसका ला, वो तो financial close होने के no meneam होगी, लेकिन अब इसका फॉनेचल अच्छार क्लोस ही नहीं हो, उसके पहले ही हम क्या कर रहे हैं, शेरोलर की मी इसको ऐसे कह सकता हूँ, की जी 30 प्लस 90 हो गया, टोटल में कितना हो गया, 120 देज हो गया, 1st auditor का appointment, 1st auditor का appointment, 30 प्लस 90, अब ये 30 प्लस 90 क्या आपको समझाता है, 1st 30 क्या है, 1st 30 देज है, इसके अंदर कून अपॉइंट करेंगे, Board of Directors अपॉइंट करेंगे, 1st auditor को, और 1st auditor अगर ये fail हो गए, पहले 30 में, तो next 90 देज के अंदर कोन करेंगे, shareholder point करेंगे, next 90 के अंदर, shareholder से point करेंगे 1st auditor को, EGM के अंदर, bypassing OR, ordinary resolution, समझा गई का नहीं, ठीक है, ये किस auditor की पढ़ रहे हो, 1st auditor की पढ़ रहे हो, कौन सी कंपनी का 1st auditor, non-government company का 1st auditor, अभी मैं government की भी बात कर ले दो, पहले 1st फर्स फर्स दोनों को निप्टा देते हैं, ये form में point होता है, form number ADT-1, form ADT-1 में point होता है, और ये form ADT-1, जो होता है, कितने दिन में file करना होता है, within, within, 15 days, 30 दिन होता है, कितने में file करना होता है, 15 दिन में, ADT-1, 15 दिन में file करना होता है, अभी दिखा भी देता हो, तुमारे को, हुँ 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 यह रहा फॉर्म एड़ीटीवन कितने में जाएगा विदिन 15 देज के अंदर जब आपने पॉइंट करा अच्छा पॉइंट करा तब से 15 दिन लेने हैं अगर बोड मिटिक में पॉइंट हो गया तो तो वहान से 15 दिन अगर बोड मिटिंग में पॉइंट नहीं करा बोड डिटर से तो जब EG M में पॉइंट हुआ वहां से 15 दिन में IDT1, ठीक है, फाइल करना है, अब आती है कहनी आगे बढ़ते हैं, यह तो हमने कौन सा पढ़ा, अभी हमने पढ़ा जी, appointment of, non government company का appointment of, first auditor, अब हम पढ़ने जा रहे हैं, government company का appointment of, first auditor, किसके बारे में पढ़ने जा रहे हैं, government company का, appointment of, first auditor, कौन सी कंपनी का, government company का, अचा यहाँ पर सब कुछ सेम है, थोड़ा थोड़ा फरक आएगा, days में, अचा तुमने कभी एक body का नाम सेने है, CAG, CAG, Comptroller and Auditor General of India, Comptroller and, Auditor General of India, अचा यह बॉड़ी का काम क्या है, देखो, यह audit नहीं करती है, government company का auditor कौन होगा, उसे recommend यह करती है, आपउइंट तो shareholder ही करेंगे, बास समझाती है, अचा, normal company इसके नदर shareholder करेंगे, यहाँ पर government company सके नदर कोन करेंगे, यहाँ पर भी shareholder ही करेंगे, पहले BOD अगर BOD नहीं कर पाए तो शेरोड़ अगर एक रूट एक्स्ट्रा हो गया इसमें सबसो पर कौन सा वाला कैग का कि पहले कैग क्या करें अच्छा लेकिन मैं बार बार बोल रहा हूं बार बार बोल रहा हूं एक शी ध्यान अगरा गवर्मेंट कैग अपॉइंटमेंट में भी यह काम करेगी एक शी ध्यान देनी है कैग अपॉइंटमेंट भी करता है भी देखें कि क्या क्या करता है पहले ध्यान यह देने वाली बात ही है कि गैग ऑडिट दिखनी करता क्या क्या करता है और दूसरी चीज़ है कि जो government companies के अंदर अधर निकर रहे देखता है लेकिन government department को audit क्या खुद करता है there is a difference between government company and government department ONGC, Bail, यह सब government companies और आपको पता हो का मैंने एक बाद बाद गाती है government companies के employees की सरकारी नोकरी नहीं होती है government department के employees की सरकारी नोकरी होती है अच्छा दिल्ली पुलिस government department है है ना यह सरकारी hospitals government departments है लेकिन यह ओन जी सी बाद रहे है government companies है तो मैं क्या बोल रहा हूँ नॉर्मल government companies के case के अंदर तो CAG audit खुद नहीं करता लेकिन government department के case के अंदर CAG audit खुद करता है बास समय जा गई जी अब जड़ा पढ़ना शुरू करो क्या बोल रहा है कहां पर दिया हम appointment of first auditor government company के case में पहले government company का first auditor कहा है देखें तेरा नीचे है appointment of auditor in case of government company जड़ा first auditor देखना यहां पर कौन appointment कर रहा है CAG ही कर रहा है अच्छा लेकिन मैं अभी बोला मैंने CAG auditor appoint करेगा लेकिन audit नहीं करेगा अच्छा लेकिन क्या audit कभी भी नहीं करेगा करेगा government department के case में government company के case में नहीं करेगा अच्छा जड़ा बदेखना देखना देश के हैं the first auditor shall be appointed by CAG within 60 days from the rate of incorporation and in case of failure to do so the board shall appoint the auditor within next 30 days तो 60 के बाद 30 और अगर board of director भी फेल रहते हैं it shall inform the members who shall appoint the auditor within next 60 days at the EGM तो अब जड़ा देखो इसका time period कैसे हुआ इसका मालना मालनो वापीस वही 14-2022 से लेकर 31 March-2023 तक का साल है तो मालनो ये company 14-2022 को incorporate हुई है 14-2022 को क्या हुई है incorporate तो इस government company के case में first auditor के प्रेंड में appoint होगा within 60 days के अंदर appoint होगा within 60 days के अंदर appoint होगा और इसे कोन appoint करेगा CAG appoint करेगा लेकिन CAG audit नहीं करेगा audit को कोन करेगा auditor खुदी करेगा within 60 days में CAG appoint करेगा ऐसे within 60 days में appoint करेगा यहां पर लिख देते हैं यह यहां CAG नहीं लिखते within 60 days के अंदर auditor appoint होगा by CAG यहां पर मैंने लिख दिया CAG CAG करेगा अच्छा लेकिन अगर CAG fail होगा CAG fail होगया अगर यह CAG क्या होगया fail होगया appoint करने में तो next 30 days के अंदर कौन करेगा appoint auditor को next 30 days में auditor को appoint किया जाएगा by BODs board of directors bypassing B.R. board resolution अच्छा पिर उसके बाद अगर यह भी fail होगया तो next 60 days के अंदर shareholder सब पॉइंट करेंगे next 60 days के अंदर by shareholders in EGM auditor को appoint किया जाएगा auditor को appoint किया जाएगा अच्छा यह appoint तो हो गया इन में से किसी ने भी कर रहा हो इसका tenure कब तक कर रहेगा first AGM तक ही और first AGM कब होनी है जब यह राज financial year close गुए 31 मार्ट दो जाएगा तो इसके within 9 months में तो इसके within 9 months में क्या होनी है first AGM होनी है और इसके 9 मेने में जब पहले AGM होनी है तो मान लो 30 September को AGM हो रही है 30 September 2023 को first AGM हो रही है तो यह auditor इन में से इन्होंने कहीं पर भी पॉइंट कर रहा हो उसका tenure कहां तक कर रहेगा 30 September 2023 तक का रहेगा पहली AGM को सा out होना पड़ेगा अब वो लग बात है कि इस AGM के अंदर वो अबपीस इसको shareholder पॉइंट कर दे तो कर दे कहां नहीं समझा गई तो इसका मतलब समझो तो अगर हम first auditor के appointment की बात करें तो अगर हम non government company को यहां पर रखें और यहां पर government company को रखें और दोनों का हम किसकी बात करें first auditor की तो यहां पर कितना है 30 प्लस 90 30 प्लस 90 टोटल में 120 डेज है इस first 30 डेज के अंदर BODs पॉइंट करेंगे अगर यह फेल होगा है तो 90 डेज के अंदर shareholders पॉइंट करेंगे अगर हम government company के case में बात करें तो यहां पर time कितना था 60 प्लस 30 प्लस 60 तो टोटल होगा है 1500 दिल rates होगा है ना सरकारी कपने 30 दिन जादा दे दी है ठीक है जी अच्छा तो इसके अंदर क्या है यहां पर कोन करेंगे CAG यह फेल होगा तो BODs और यह भी होगा है तो shareholders हाँ बई समझा गई कानी समझा गई और इसका tenure कब तक कर आएगा दोनों ही केस में कब तक कर आएगा तिल फरस्ट AGM और इनका tenure कब तक कर आएगा तिल फरस्ट AGM तक यह रहेंगे ठीक है जी कानी समझा गई दोनों ही केस में अब तो यह होगा फरस्ट OITER पॉइंट अब क्या बोलता है कि फरस्ट OITER का होने के बाद वो AGM पर आउट होगा है वो अब आता आती है सब्सिकुएंट अपॉइंट मेंट की किसकी बाता रही है सब्सिकुएंट अब आगे पॉइंट होगा अब सब्सक्राइम कब से चार लोगा? फरस्टेडियम से लोग कहाता है अगर वो non-government company का case है तो उसका auditor का appointment का tenure होगा पाँस साल का होगा फरस्टेजियम से सिख्सेजियम तक अचा फरस्टेजियम से second एजियम एक साल second एजियम थर्डेजियम 2 साल 3rd से 4th, 3 साल 4 से 5, 4 साल 5 से 6, 5 साल तो एक auditor से कितना साल तक के लिए point होगा 5 साल के लिए point किया जाएगा और वो tenure कहां से चाल होगा पहली AGM से, पहली AGM से कहां तक 6th AGM तक ये किसके लिए बात कर रहा हूँ मैं Non-government company के case में कि government company में ऐसा होता ही नहीं है government company में एक ही चीछ दिमाग में इठालो government company में हमेशा हर auditor financial year start होने के एक स्वस्चिन में point होगा financial year start होने के और उसका tenure खतम कब होगा AGM पे तो उसका tenure तक हर साल नहीं आने आता रहेगा financial start होने के हर साल के AGM पे out होता जाएगा हर साल नहीं आएगा हर साल एजम पे out होता जाएगा अचा बाद का फरक है आ रहा है इस साल मालोगर 1 April 2000 22-23 साल है तो 1 April 22-23 से लेकर 31 बार 23 साल है तो April के एक स्वस्चिन में point होगा और अगले साल जो AGM होनी उसमें वो क्या होगा out होगा समझ आती है ना बात तो उसका एक-एक साल तक क्या रहेगा tenure रहेगा ऐसे अचा फरी अगले साल में उस सल ने आ चुका होगा वो उस अगले साल के AGM पे जाएगा उस अगले साल और ने आ चुका होगा अगले साल के एक साल के जाएगा समय आती है बात इस कलम मैंने क्या बोला दो के टेगरी बनाई non-government कमनी के के समें और कब है subsequent वाला first AGM से six AGM government कमनी के के समे financial start रहे के स्वस्चिन में point होगा AGM पे आउट हो जाएगा financial start application में point AGM पे आउट नीचे देखो ये अब हम लिखते हैं heading डालते है appointment of subsequent auditor appointment of subsequent auditor पहले हम category बना लेते हैं non-government company के non-government company के ठीक है अब इसमें देखना माल लो एक company बनी है X limited माल लो ये बनी है 14 2022 को ये incorporate हुई है तो इसका साल को उनसा हो गया 22 23 और ये कब से कब तक चलेगा 14 2022 से लेकर 31 March 2023 तक चलेगा अब इसमें एक चीज़ देखना इसके within 30 days के अंदर क्या होगा साल start होने के within 30 days के अंदर क्या होगा first auditor appoint होगा first auditor क्या होगा appoint होगा अच्छा माल लो ये appoint कर लिया अब इसका tenure कब तक होता है first AGM तक और AGM कब हो नहीं है यहां से financial close होने के 9 months first AGM तो वहां से 9 months में होती है within 9 months में क्या होगी within 9 months में इनकी first AGM होगी तो ये जो auditor यहां पर point होगा माल लो उसका नाम था Mr. A ये यहीं तक रहेगा 9 minutes माल लो इसी दिन को AGM करवा जें तो इस date तक रहे गए अब ये जो रहे रहा है यहां पर अब ये यहां से कब तक जाएगा first AGM पर अगर अगर यहां पर आउट हो गया अब company अब shareholder पाइंट करेंगे अब ये तो shareholder इसी को पाइंट कर लेंगे अब यहां से counting चालो होगी यह first AGM है तो यहां से second AGM फिर third AGM फिर fourth AGM फिर fifth AGM पांच में साल की फिर sixth AGM अच्छा अगर तुम देखो तो logically अगर वह यहां point हो रहा है कोई भी auditor मालों Mr. A को यहीं point कर दिया इसी को कर दिया तो यहां से लेकर यह कब तक चलेगा six AGM चलेगा तो यहां से लेकर यहां तक का one year हो गया second AGM, third AGM तक का second year हो गया और third से fourth का third year हो गया fourth से fifth का fourth year हो गया और fifth से sixth का कि Св लुए इसको कितने साल के लिए पौइंट होगा हुँगा है तो कर सकते हैं कि पंगत वाली बात नहीं है अच कैसी सुनन मापत है क्या बोलता पांच मेफ साल कर दालना पड़गा और अगर वह को सिद्धी पाइंद कर दो फाइं करो कि तो इसके लग दालना पड़ए गात्य। अगर इंडिविज्यूल है ठिवाना आफ धो हम सबस्कें के परणलियोंके केस के यौग अंदर तो भान साल की एंग तर्म उसके बाद वह पास तो आईटर ने भी जो घपले करें है, कोई और तुसको चेकर ने आ नी रहा, तो पकड़ाइन जाएंगे, लेकिन अब तुम कुछ सोचो, अगर अगर उडिटर, अगर इसे मोलते है, रोटेशन आफ अप अचार पाइटर, इसे मोलते हैं, रोटेशन आफ अचार दो रोटे कम है लेकिन ऐसा होता रही है जाता तर जब कोई जाता है ना पहले वारा तो उसी का दोस्त आता है और जिस कंपनी में उसका दोस्त था उस कंपनी में यह वाला जाता है तो ऐसी कहानी चलती रहती है ठीक है समझा रही है बात लेते के लेकिन समझे से मैं क्या बोलता पढ़ेगा इसके बाद इसे हम बोलते है cooling period क्या बोलते है cooling period और अगर ये firm है तो ये दो terms के लिए point हो सकती है 5 years की दो terms के लिए point हो सकती है 5 years each इसका माला पहले point हुई 5 साल के लिए उसके बाद दुबारा 5 साल के लिए point हो सकती है उसके बाद अभी ने क्या करना पड़ेगा, पांच साल ता कपनी में दुबारा नी आएंगे, उसके बाद दुबारा बाद में आना चाहे हैं, तो अब जड़ा देखना है, ये बात कहा लिखी है, अच्छा ये जो हम पढ़ रहे है, किसके बारे पर पढ़ एंगा, नौन ग पर उस अकले सल के आएगा ने ओटर आएगा उखले सल के एजएम पर आउट ऐसे हर साल चलता जाज़ेगा गौर्मेंट कवर्में पर हर साल ओटर क्या होगा चेंज होगा बात समझाती है चेंज होता हर साल ओय्टर गवर्मन दो सेम क्या नहीं हो गाए हाँ तो मैंने चेंज बोला तो बात ही वही हो गई ना चेंज हो गे तो बात ही वही हो गई ना क्या करदू और बढ़ा दू ठर्ड़ गृए जब बढ़ा दू करे लिए 26 ठीक है हाँ पर सुनो क्या हो गया अच्छा देखो धान सो सुनो मेरी बात ही रहा गई यह बीच में मैंने क्या बोला कि नॉन गवर्मेंट कमनी के प्स्टिकोंड ओडिटर का पॉइंटमेंट कब तक है पाँच साल तक का का सब चलेगा फर्स एजियम और गवर्मेंट कमनी केस में पांट सल वाला कोई कंसेप्ट नहीं है वहाँ पर क्या होगा हर साल फइनचल एर स्टार्ट होने के सबस्टिम में और प्र एजियम पर क्या हो जाएगा आउट फिर उस अगले साल कोई नया और चुका होगा वह उस सकते है कोई दिख्ट ओली बात नहीं है लेकिन असा करना चाहतों करना नहीं करना चाहतों करें लेकिन अ किस्टम किया एक यह वारे नभी बोल सकता है और लाइफ टेम के पांट हो गया हार साल अपाइटमेंट का प्रोसिर दोबारा ला पडेगा गवर्मेंन गमनी की केस म कहता है, क्या बोलता प्रजान से देखना है, कहता है, the auditor so appointed, अच्छा, कह रहा है, the auditor so appointed, कह मतला है, first AGM में the auditor point होँ वह, वो कम तक चलेगा, कह रहा है, from that meeting मतलब first AGM till the conclusion of, sixth AGM, thereafter till every sixth AGM, मतलब हर साल, पाइट पाइट साल के लिए, बीस साल के लिए point नहीं कर सकते, लेकि नहीं कब होता होगा, देखो, अभी हम आगे कुछ पढ़ने वाले हैं, कि कुछ companies पो rotation of auditor concept लगता है, रोटेशन आफ़टर क मतलब है, कि जिन कम्पनियों पर rotation of auditor concept लग रहा है, उन कम्पनियों में तो individual को 5 साल के बाद ही out होना पड़ेगा, 5 साल गैप डालना पड़ेगा, और firm को 5 पाइट साल की 2 तरम के बाद 10 साल के बाद गैप डालना पड़ेगा, 5 साल का, लेकिन जिन कम अइसां को आईटर चेंज करनेका जुवत नहीं है, जिन को आपर rotation of auditor concept लग रहा है, वह रोटेशन आफ रूटर कंसेट लगते हैं बें पड़ेगेंगे, तो अब नीचे आते हैं, सीथा म्या आओ, यह कंद मने, अच्छा यह तो किसका था, नोन गवर्मेंट गमनी इसका, माल 1 April कर start हुआ तो महां से एक्सवर्फाइल प्यूंट होगा और अगले साल के एग्ंपर इल्द अग्लूजुन उफदा एग्यम पे क्या हो जाेगा आउट क्योंकि इस साल की एजिम अगले साल होगी न बास समय浆ती है तो स्टार्ट होगो वह साल और आगले साल मैं इसी तरीके से जब नया साल स्टार्ट होगा वहाइग पस्टार्टें क्या ऊगला kalau A foot यह खतम हो गई जी अब आती है जी eligibility criteria वो कहता है कि auditor कौन बन सकता है तो कहता है auditor कौन बन सकता है only a chartered accountant क्योंकि मैंने बोला पहला पहला focus ख़ली किस पर है CA पर कह रहा है यह तो CA बनेगा और अगर कोई firm है तो महां पर majority उदा partners क्या होने चाहिए CA उने चाहिए और कह रहा है नीचे अगर LLP को बनाना चाहो तो आप उनको भी बना सकते हो और कह रहा है उसके अंदर लेकिन जो LLP में signing power होगी वो खली किस के बास होनी चाहिए CA के बा कि यह वो वो केसी जहां पर एक auditor आपकी company को auditor नहीं बन सकता यह कुछ केसी है इसको फास्टेक में कर निकोईश करेंगे वरना में को लगता है regular class के वरत में को लगता है मैंने इस topic के पर ही दो एक देट दो class ले लियोंगे है ना लेकिन अभी आइसा नहीं कर सकते हैं यहां फट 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 बगो देखो डिसक्वालिफिकेशन आफ और पढ़ना शुडू कर रहे हैं अच्छा इमनला यह वो लोग है जो auditor नहीं बन सकते आपकी company में कौन-कौन सो लोग आपकी company को नहीं बन सकते देहां सेखना कहता है falling persons cannot become auditor of a company पहला अब body corporate except LLP अचा एक भाव बताओ अचा partnership firm नॉर्मल partnership firm भी हो सकती है असपर partnership firm 1932, LLP भी हो सकती है असपर LLP 2008 दो नहीं firm क्या बन सकती है auditor बन सकती है लेकिन कोई company auditor नहीं बन सकती है तो बच्चे मेरे को बता है क्या बोलते है वो consultancy करती है वो audit नहीं करती है जो इन्होंने इंडिया में KPMG LLP बना रख्ये वो क्या करती है audit करती है अचा इसका मतलब KPMG काम तो कर रही है इंडिया में audit तो कर रही है तो बोट बढ़ी-बडी companies लेकिन वो audit कैसे कर रही है जो companies वाली form था रोखानी करती है औरिट नहीं करती हूं, औरिट हाली कोन करती है, जो उनकी LLP वाली essence है, वो करती है, अच्छा, ऐसा क्यों allowed नहीं है, नॉर्मल कंपनी स्कॉइटर बनना क्यों allowed नहीं है, अच्छा, एक बापता हो, जब हम firm बनाते हैं, partnership firm, तो क्या मेजोरिटी partners होते हैं, वहाँ पर शेयरोल्टर होड़ी होते हैं, महाँ तो कोन होते हैं, partners, और partner जाता है, same background क्यों होते है, CA firm, doctor की firm, lawyer firm, ऐसा होता है न, CS firm, तो क्या सारे same बिरादरी के लोग बैटे हैं, सबको knowledge है, क्या company में same तरीके shareholder होते हैं, कोई भी होता है, मूठा के, कोई भी होता है, सब्सक्राइब कैसे करेंगे, और चीज़े कैसे, company को बनाना लाओर, नहीं, अचा क्या company के अंदर एक चीज़ और दिखका था है, बहुत बड़ी, partnership firm के अंदर तो हम लोग यह बोलते हैं, कि जिए majority of the partner, उनको license पर उसी objective के साफ से मिलते हैं, कि हमारा यह काम होगा, क्या companies के अंदर ऐसा होता है, क्या companies basically idea में ऐसा करने के लिए बनती है, companies के अंदर कि हम share public को issue को रहेंगे आने वाले टाइम पर अगर company बड़ी हो जाएगी, IPO लाते हैं, बहुत सरी चीज़े करते हैं, कि IPO के टाइम यह बोलें कि जितने CAC हैं, वही पैसा लगा होगा के, यह कोई भी लगाएगा, तो इसलिए companies को loud ही नहीं होता है, Mr. A इसी company का क्या है, employee है, यह officer है, अगर आप इसी company के officer यह employee हो तो आप इस company के auditor नहीं बन सकते हैं, Next कैं, Any partner और employee of officer और employee of the, अचा, any partner और employee of officer of the company का मतलब क्या है, अचा, partner और employee of officer, समय ना, अचा, मान लो, इस company यह जो इस company का employee है यह इस company का जो officer है मानलो यह Mr. A किसी XYZ firm के अंदर partner भी है किसी XYZ firm के अंदर यह Mr. A क्या है partner भी है और मानलो यह XYZ firm CA firm है और यह Mr. A जो है यहाँ पर तो क्या है employee है इस company में लेकिन इस firm में क्या है वो partner है और इस firm के अंदर अच्छा obvious है Mr. A partner है लेकिन इसके इलावा Mr. A के इलावा यहाँ पे B C दो partner हो रहे हैं क्या इसके remaining दो partner इधर आके वो बन सकते हैं auditor इस company में लोग कहता है नहीं तो ना तो अगर किसी company के employee हो तो आप ना तो फुद इस company के क्या बन सकते auditor बन सकते हैं अगर आप किसी partnership firm है partner हो तो आपके remaining partner है वाके वो बीज़ना के क्या नहीं बन सकते है auditor नहीं बन सकते हैं क्या है disqualification है next आता है a person who himself or his relative or partner is holding any security or interest in the company or any company which is holding subsidiary or associate जेडिस का मतलब क्या है तुमको पताई है देखना मालो एक company है मालो एक company है x limited मालो एक company है a limited मालो एक company है b limited मालो ये holding company है किसकी a limited की और मालो ये b limited क्या है subsidiary company है किसकी A Limited की, अच्छी इसका हम लोग देखा जाए, तो A Limited यहाँ पर Holding भी है, A Limited यहाँ पर Subsidory है किसकी, X Limited की And A Limited यहाँ पर Holding है किसकी, B Limited की Holding of B Limited, A Limited यहाँ पर B की Holding है, और A की S की कह है, Subsidory है, और मालनों इदर एक Company और है, P Limited, यह A Limited A Limited की Associate Company है, क्या है? Associate Company, Associate आपको पता यह क्या होता है, जब एक Company, दूसरी Company में, 20% और मोर की Total Voting Power hold करती है, तो जो hold कर रही है, वो holding, इसको hold कर रहा है, वो associate अब एक्छी समन्ना क्याता है, अब person who himself or his relative or partner is holding any security or interest in the company, अच्छा यह जो यह Telepine करना है, तो इसको हम बोलेंगे है यह पर DA Company, इसको हम क्या बोलेंगे यह पर? DA Company. तो कहरा है, DA Company or its holding company, इसकी holding company को होन हो गई? X Limited or its subsidiary company, इसकी subsidiary company को होई? B Limited or its associate company её associate company को होई? यह P Limited. तो वो कहरा है, मानलो अब विचान है, Mr. Q अगर ये खुद या इसका कोई रिलेटिव या इसका कोई पार्टनर ये खुद हो गया या इसका कोई रिलेटिव या इसका पार्टनर अगर इन तीनों में से कोई भी इस कंपनी के अंदर A Limited में या तो कोई Financial Interest होल करके बैठा है या तो इस company में या इसकी holding company में या इसकी subsidiary company में या इसकी associate company में तो ये इस A limited में auditor point नहीं हो सकता, बास समझ आती है समझ आती है अच्छा एक चीज़ ओर नीचे इसकी एक exception है कि अगर इसका कोई relative ये तो person who himself भी कवर हो रहा था ना, माल लो ये Mr. A खुद C A, Mr. Q खुद C A तो ये अगर ये C A खुद इन में से किसी में share hold करके बैटा है, तो ये order point नहीं हो सकता अगर इसका कोई इसका इसका कोई partner hold करके बैटा है तो भी point नहीं हो सकता, लेकिन नीचे exception है कि अगर इस Mr. Q का इसका कोई relative है, यहाँ पहे इसका मतलब वो kud cover नहीं है कोई आए? Relative की बात यह ना partner की बात हो रही ना उसकी खुद की बात हो रही यह यहाँ पहली किसकी बात हो रही है? relative की तेंको उपरवाले में ना उपरवाले point में तीनो कवर थे वो kud भी, जो C A है उसका relative भी और उसका partner भी लेकिन नीचे वाले point मखाली कोन cover है उसका relative cover है वो खुद cover नहीं है himself और उसका partner cover नहीं है अगर उसका relative है और उसने इन मेंसे किसी एक company में share hold कर रखे हैं और उन shares की value face value एक लाग से ज्यादा की नहीं है तो वो auditor point हो सकता है लेकिन relative की बात हो रही है इसका मतलब अगर मैं ऐसे बात करूँ तो Mr. Q मानलो CA तो वो तो एक रवे का share भी hold नहीं कर सकता है इन मेंसे किसी भी company में अगर वो auditor बनना चाहता है तो लेकिन Mr. Q का अगर कोई relative है और वो इन मेंसे किसी company में auditor बनना चाहता है तो बन सकता है अगर उसने share hold कर रखे है तब important है face value अचा मानलो पेपर में question आता है कि Mr. Q कुछ सी यह है उसने खुद तो share hold कर रहे है लेकिन उसकी wife ने share hold कर रखे है उस company में जिसमें वोईटर बनना चाहता है wife उसके लिए relative हो गई और उसकी wife ने तीन लाग कर रहे है लेकिन उनकी market value 3 लाग है लेकिन face value खली 80 जा रही एक लाग से यदा नहीं होने चाहिए और इक पॉइंट किसके ओपर खली relative के लिए ना partner के लिए उसके खुद के लिए इसका पार्टनर मुदा मालो मैं CA हूँ तो मैं खुद इन में से किसी भी कमनी में एक रवे कभी share hold कर सकता मैं अगर किसी partnership firm में partner हूँ तो मेरा कोई partner भ कर सकता है लेकिन कितने तक का मैक्सिमम एक लाग तक का हो भी एक लाग भी का है फेस वेल बास समझ आती है अच्छा माल लो बीवी की हस्वेंट से लडा ही हो गई आज बोलेगी आध तो कंपनी से निकलवाती रुख जाए एक लाग से जादा के शेयर लेती हूँ हाथ तो आ साठ दिन में आपको वापिस एक लाग तक के शेयर लेने पढ़ेंगे बाकी क्या करने पड़ेंगे बैसिने पड़ेंगे अगर आप माल लो गर उसकी वाइफ को जोज जादा चल गया था और उसने एक लाग के जगध एड़ लाग के शेयर खरीड लिये थे अपने हस्वे को नो करी से कहाँ हाथ दो ना पढ़ेगा मलब उसका उडिटर वाले पॉजिशन से हाथ दोना पढ़ेगा को ठीक है ठीक ह시 habiliter ded और बाकी इसके अंदर काम-उले पॉइंट हैं इसके नकाम-फव्ज्श हैं कुछ काम काम बाकी तो अर्शके पर लेना बाकी वो 5 साल का है और एक फोर्म अच्छा इसको ना ऐसे मत समझो पांसल मत समझो लो बोलता है rotation of auditor का मतलब क्या है समझना law के कहता है rotation of auditor का मतलब के जरह देखो heading डालते है rotation of auditor rotation of auditor इसका मतलब यह है और वो कहता है अगर आप individual हो तो आप एक टर्म के लिए पॉइंट हो सकते हो कितने टर्म के लिए पॉइंट हो सकते हो अगर आप individual हो तो आप एक टर्म के लिए पॉइंट हो सकते हो और एक टर्म कितने साल की होगी maximum five years की maximum लिख रहा हो मैं साथ में कम की भी हो सकती है maximum five years then आपको क्या करना पड़ेगा then आपको 5 years का उस company में gap डालना पड़ेगा और इसी को हम क्या बोलते हैं cooling period then पाश साल के बाद आप दुबारा आ सकते हो और अगर आप firm हो तो आपको CA firm हो अच्छा individual firm मनलब जहां पर दो यह दो से अधा CA हैं तो वहाँ पर आप maximum two terms के लिए point हो सकते हो two terms के लिए point हो सकते हो जिसमें से one term क्या होगी maximum five years की होगी इसका लग एक term पास साल की तो दो term कितने की हो गई दस साल की then after two terms क्या करना पड़ेगा after two terms five years का gap डालना पड़ेगा इस ही को हम बोलते है rotation of order rotation का बोल रहे हैं कि जितने साल यह पांस साल का जब gap पड़ेगा तो समय से यह वाला auditor कमनी से लड़ेगा इनकी जागा बोई दूसरा auditor कमनी में है किसले हम बोलते है rotation की rotate हो रहे है जा एक जारा दूसरा आ रहा है और अच्छा जैसे यह पांस साल के कूलिंग प्रेट खतम होएगा तो इस पांस साल में कोई और था जैसे पांस साल खतम होगा उसके वह पहले वाला बाप्री समाना चाहे तो आ सकता है समझाँ यह बाद तो इडिजिल को कितने साल के बाद गाप अम्टा बाड़ता एक ताम के बाद पांस साल ही और फ़र्म को डाब कितने चांव पांस साल कि अग या गाप डार पांस लाग刑द्की मैंस्मम अगर मालना इंडिभीज तो तर्म के बाद ही अब मैं उसे दुबारा पॉइंट करो तीन साल की लिए तो लोजिकली अगर देखा रहे हैं तो तो साल की पहले वली टर्म थी तीन साल की दूसरी तो देखा रहे हैं सिर्फ पांची साल होए हैं लेकिन इसकी दो टर्म खतम होगे यह उसको क्या करना पढ़ेगा पांचेल होगे डाल ला पढ़ेगा तो तो तंग के बाद गाप डालना सवस्क्डप टरूस पर करो टंपर करो यह पर मत करो ठीक है? इंडिविजुल के अग तर्म में एक तर्म में दो तर्म थीक है अब इसको पढ़ो पहले तो वह कहाए रिटेशन आफ यह मड़ना किस पर देखना करता है किस किस पर लगता है क्यता है पहला तो all listed companies all listed company जो भार यह खतम .... घ्युदि नहiğन? पर ना कि देखना ही नहीं बात के चलिए रहा ही लगे गगा और लेश्टेथ में प्राइवाले में कोई बी अगर इंडिविज्वीजुल अडिटर है तो पांसल से यादा पॉइंट नहीं रह सकता पांसल के उसे पांसल क्या करना पड़ेगा गैब डालना पड़ेगा और अगर कोई फर्म अडिटर पॉइंट है तो उसको पांच-पांसल की दो तम के पिपती है 50 क्रोड और और तीसरी है all companies नीचे वाले में all, all का मतलब क्या private भी हो गई है और public भी हो गई हो गई अचा उपर वाले में पहले पॉइंट में खाली unlisted public cover ली नीचे वाले में unlisted private cover ली अचा अगर अनलिस्टिट कुन सी है प्राइवेट कंपनी है तो इसके ओपर पेड़ के पिल कितनी है पचास क्रोड रूमर उनके पर रोडेशन वाला गंसर्ट लगेगा और इसके लावा बच्ची हुई कंपनी कह रहा है अल कंपनी भले प्राइवेट हो यह पबलीक हो जो बिलो तो बिलो थ्रैशोल मतलब इन मैंशने ए और बी मतलब जो उपर वाली में दस क्रोड पचास क्रोड लिमिट से अंदर है लेकिन उनका लोन कितना है पचास क्रोड से जादा किसी बैंक वगरा से फिफ्टी क्रोड रमोर है तो इनके ओपर भी लगेगा इसका वाला मानलो का पब्लिक कंपनी जिसकी बॉर्विंग पचास क्रोड से जाना है भले वो पर वाले क्राइटीरी में नहीं आरी उनके ओपर भी रोडेशन वाला कंसेप्ट लगेगा तो फटब पर समप करो किन किन पर लगेगा एक तो और लिस्टेड कंपनी पर रोटेशन वाला जिनकी पेड़ तो इस उपर वाले हमां उनसे नीचे है लेकिन बॉर्विंग क्या है पचास क्रोड से जाए पचास क्रोड यह उससे जादा है 50 क्रोड और मोर है तो उनके ओपर भी लगेगा अच्छा इससी समझ आती है लगेगा इसके लाब बाकी कंपनियों पर इन्दर जे यह होती है तो उनके पर बैसे भी नहीं लगेगा अच्छा के रहा है अल्डides मेंट के लिए सीसाड प्रेपाइपाल रिपाते स्वान थोसकते है अग्र तक के लिए पांस साल तक के लिए पांस साल ना भाड़ गा गाप डालना पड़े Có ुसके बाद आसकता है। और करा अल्ड़ दा कंपनीस मेंचेट अभूँङए अवाव इसलो तसके विए, और कैर आफ या किसकी बाद हो रही है for re-appointment as an auditor in the same company for a five-year. So, इनका वालब दो term के बाद 5 साल का gap दालना है, और individual को एक term के बाद ही 5 साल के क्या करना है, 5 साल का gap दालना है. ये खतम हो गया. हाँ बई, next आता जी, removal of auditor. ये concept important, removal of auditor. सुनना पड़ जहान से क्या करना है? क्या कह रहा है? इसमें आपको तीन चीज़े करनी है. कह रहा है, as per rule 7, अगर आप किसी auditor को remove करना चाहते हो, तो कह रहा है, आपको central government से क्या करना पड़ेगा? approval लेना पड़ेगा, form number ADT, to within 30 days of passing the board resolution. इसका मलब अगर आप किसी auditor को remove करना चाहते हो, कि माइटर को remove करना चाहते हैं, और इसके 30 दिन में क्या करना है? central government approval लेना है, कि मिस auditor को अपनी कमनी से निकालना चाहते हैं. अचा, आगे क्या बोलता है? the company shall hold the general meeting within 60 days from the receipt of approval of CG for passing S.R. इसका मलब क्या S.R. भी बास करना है, shareholder का approval भी लेना है. इसका सबसे पहले company में board resolution पास होगा, उसके 30 दिन में central government से approval लिया जाएगा, एक बार CG का approval आगया, उसके 60 दिन में EGM बुलवाई जाएगी, उसके अंदर special resolution पास करवाई जाएगा, और auditor को निकाल दे जाएगा, लेकिन वो क्या कह रहा है, नीचे निकालने से पहले उसको reasonable opportunity बिंगर दी जाएगी, इसनवाई का मुका दिया जाएगा, जैसे मरने वाले की आखरी इच्छा पूची आती है, सेम उसको पी निकालने से पहले उसकी आखरी इच्छा पूची जाएगी, अच्छा ये तो था removal, आप निकाल रहे हो, नेक्स था था resignation, रेजिगनेशन का वालब क्या है, आप नहीं निकाल रहे, वो खुद जा रहा है, तो यहाँ पर क्या होगा, उसको form वो direct खुद किसको file करेगा, company को ADT3 file करतेगा, company को बात करते हैं, अच्छा उपर वाले case में भी, अगर देखा जाए, तो ADT3 file हो रहा था, ADT2 में, अच्छा सुनना बद्यान से, ADT2 तो आप किसको बेज रहे हो, CG को बेज रहे हो, कि भाई हम इसको क्या करना चाहते है, हटाना चाहिए approval लेने के लिए, बात में जब जब जाएगा, उसको अटाओ के तो ADT3 बात में भी जाएगा, लेकिन यहाँ पर ADT3 जा रहा है, यहाँ पर CG का प्रूब लेने, खतम कर दो, ADT3 file करो, कहानी खतम, यहाँ पर भई, मैं जा रहा हूँ तुम्हारी कमने से, यहाँ आपको याद होगा, चार तरीकी की ओडिनरी सर्विसीज पड़े थी, और दिनरी बिजनस पड़े थे, ADOPTION OF ANAL ACCOUNT, DECLARATION OF DIVIDENT, APPOINTMENT OF DECLARATION OF RETAIRING, चो था था था, APPOINTMENT AND FIXING OF REMONERATION OF PORITORS, तो इसकलब वही से क्लिर हो रहे हैं, कि REMONERATIONAL WORLDर कोण fix करते हैं, जनरल मीटिंग में, AGM में fix होता, BYPASSING, OR, अब आता है, AUDITOR NOT TO RENDER CERTAIN SERVICES, को हम बोलते हैं, PROHIPTED SERVICES, कि AUDITOR यह SERVICES PROVIDE नहीं करेगा, पहला है, ACCOUNTING AND BOOK KEEPING SERVICES, इसका मतलब यह है कि आप जिस कंपनी के ACCOUNTING SERVICES PROVIDE कर रहे हो, आप उस कंपनी के AUDITOR नहीं बनोगे, अच्छा, आप STATUTARY AUDITOR नहीं बनोगे उस कंपनी के, क्या उस कंपनी के INTERNAL AUDITOR बनना जाओ, बन सकते हो, INTERNAL AUDITOR बन सकते हो, कोई दिक्कर नहीं, अभी INTERNAL AUDITOR को नहीं का पढ़ेंगे, NEXT INTERNAL AUDITOR, अच्छा, अभी यह क्या बोल रहा है, जिस कंपनी के आप STATUTORY AUDITOR नहीं बन सकते हैं, STATUTARY AUDITOR किसके POINT VIEWS होता है, SHARE OLDER के POINT VIEWS, SHARE OLDER करवाते हैं, और INTERNAL AUDITOR कोन करवाती है, MANAGEMENT करवाती है, एक शी जोर, STATUTARY AUDITOR को POINT करने के लिए OR PASS होता है, आपने देखा, General Meeting में POINT होता है, INTERNAL AUDITOR को POINT करने के लिए OR PASS होता है, BOARD RESOLUTION PASS होता है, अभी मैंने बोले ना, जब करवाई कोन रही है, MANAGEMENT तो POINT भी कोन करेगी, MANAGEMENT, STATUTARY AUDITOR ONLY CA होता है, INTERNAL AUDITOR CAN BE ANYONE, CA, CA CA में, EVEN EMPLOYEYER COMPANY CAN ALSO BECOME DOITER, उसी कमनी का EMPLOYEY भी क्या बन सकता है, INTERNAL AUDITOR, बन सकता है, समय जाती है बात, STATUTARY AUDITOR AS FOR LAW चलता है, कि यह चीज़े चेक करनी है, Schedule 3 FOLLOW हुआ नहीं हुआ, AUDITING FOLLOW हुआ नहीं हुआ, INTERNAL AUDITOR ऐसे नहीं चलता है, INTERNAL AUDITOR को जो DIRECTOR बोलता है, यह CHECK कर वह सब CHECK करेगा, INTERNAL AUDITOR किस के कहने पे चल रहा है, DIRECTOR के कहने पे चल रहा है, लेकिन STATUTARY AUDITOR INDEPENDENT तरीके से WORK करता है, वो तो अपने इसाफ से काम करता है, किसी की सुनता थोड़ी है, वो तरी बोर्ट बनाएगा, बास समय जाती है, तो क्या कह रहा है, अगर आप किसी कंपनी के STATUTARY AUDITOR हो, तो आप उस कंपनी की क्या नहीं कर सकते, काम उसमें नहीं कर सकते हैं, क्या ही है, प्रोहिप्टिड सर्विसिस, कर ही नहीं सकते हैं, नीचे आते हैं, अब आता है SECRETARY AUDIT, अच्छा SECRETARY AUDIT का मतलब होता है, COMPLIANCE AUDIT, आपका पता ही है, कौन करता है, ONLY CS, और एक ची समयने वाली क्या है, कि इसके अंदर आपको यह पता है, कोन अपाइंट करते हैं, बस इसमें सरफ अपाइंट्मेंट की लिमिट पढ़ ले कि किन किन कमनियों पर लगता है, बात खतम हो जाएगी, कह रहा है SECRETARY AUDIT किस किस कमनियों करवाना है, कह रहा है एक तो EVERY LISTED कमपनी को करवाना है, बात ही खतम हो गई, किसको करवाना है, EVERY LISTED कमपनी को, तो अगर LISTED है तो बात खतम करवाना है, करवाना है, इसके लवा other class of companies, जो बताई जाएंगे और other class of companies नीचे बताई गई गई है, कौन कौन सी है, पहला नीचे है, Every public company जिसकी paid up share capital कितनी है, 50 क्रोड़े उससे, सुनो, अच्छा इसके ले यह कौन सी public company होगी, UNLISTED, क्योंकि LISTED वाले तो उपर ही कवर हो गई न, LISTED है तो क्या paid up turnover देखनी है, अगर LISTED company है, तो बात खतम उनके audit करवाना ही है, कौन सा वाला audit, Secretary audit करवाना ही है, अगर UNLISTED public company है, तो क्या देखना पड़ेगा, यह तो उसकी paid up कितनी है, 50 क्रोड़े उससे जादा, यह उसका turnover कितना है, 2500 क्रोड़े उससे जादा, यहां दोनों में, UNLISTED public company की बात हो रही है, यहां पर किस की बात हो रही है, UNLISTED public, क्योंकि LISTED तो उपर ही कवर हो गई, LISTED है तो बात ही खतम, ना paid up देखने ना turnover देखने, उन पर तो Secretary audit लगे गई, लगेगा, UNLISTED public company के case में, यहां तो paid up कितनी है 50 यह से जादा, turnover कितना देखना देखना, लेकिन तीसरे वाले point में, UNLISTED public company यहां पर every company है, तो तीसरे वाले में private भी आ गई और public भी आ गई, जिनकी borrowing कितनी है 100 क्रोड यह से जादा, इसका लग कोई ऐसी private company है, public company, जो उपर वाले criteria में, फॉल नहीं कर रही है, मालनो उसकी paid up 50 से कम है, यह turnover 200 से कम है, लेकिन उसके loan कितने है 100 क्रोड यह से, जादा, तो उनके पर से क्रेटर रॉडिट लगेगा, कौन करेगा CS in practice, यह खतम हो गया, next अधर जी internal audit, हा, internal audit कोन करता है section 138, मैंने भी पताया, कोन करता है, internal audit करता है, यह कौन हो सकता है, CA भी हो सकता है, CSB हो सकता है, CMA भी हो सकता है, even employee of the company भी हो सकता है, he can be anyone, दूसरी चीज़ क्या है, internal audit, statutory audit पर रहके में, statutory audit से होता है, internal audit, director की point भी होता है, तो internal audit को appoint भी कोन करते है, director भी appoint करते है, bypassing BR, यह किस किस पर लगता है, internal audit कर देखना, क्या रहा है एक तो every listed company, अचा बात ही खतम हो गई, listed है तो कहानी, खतम इनको तो करना ही है, appointed internal audit, दूसरा कोन सी पर निया, unlisted public company है, जिनकी यह तो paid up के bill कितनी है, 50 croda यह उससे जादा है, यह जिनका turnover कितने है, 200 croda यह उससे जादा, यह जिनकी borrowing कितनी है, exceeding 100 croda, 100 croda उससे जाद नहीं है, यहाँ पर exact hundred cover नहीं है, more than 100 croda है, अच्या उपर वाले में 100 भी cover ता, यहां पर more than 100 करोड है, exact 100 करोड नहीं है, गल्ती निकरनी पेपर में, यहां पर more than 100 करोड है, exceeding 100 करोड, ठीक है, और यहां फिर उनके deposits की फ़र्म में लोन कितने है, 25 करोड या उससे जादा, यह तो कही बात unlisted public company, अच्छा लिस्टिड में सब देखना है, लिस्टिड है तो internal audit करवाना ही है, अच्छा अगर यह unlisted में public में यह था, अगर unlisted private company है तो, turnover कितना है, 200 करोड यह से जादा, यह borrowing कितनी है, bank वगेरा से, 100 करोड से जादा, खातम, और who can be internal auditor जा रहा है पड़ना, CA, CMA और such other person as the board में decide, क्या board किसी को भी decide कर सकते है, even employee of the company can also become internal auditor, ठीक है, जी तो काईश चलो, हम अपना audit की revision में next chapter स्टार्ट कर रहे हैं, छोटा से chapter मेरे को लगता है, एक घंटा भी शाया दी लगेगा, हो सकता है, लग जाए एक घंटा इस chapter के उपर, लेकिन मेरे सब से लगेगा नहीं, देखते हैं क्या है, चैप्टर करना है, audit engagement, audit program, audit working paper, audit notebook, audit evidence and audit report, ये chapter जितने भी शब्द यूज हो रहे हैं, audit report तो मैंने तुमारे को पहले भी starting में भी जिकर करके दिखा दी, कि auditor जब audit कर तो देख report बनाता है, कि उसने क्या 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 चेक करा, क्या क्या नहीं करा, बाकि इसके लगए जितने term यूज हो रहे हैं, audit engagement क्या होता है, audit program क्य क्या होता है, audit working paper क्या होता, audit notebook क्या होता, audit evidence क्या होता, उन सब के बारे में बात करेंगे, और paper में मेरे को ऐसा लगता है कि इस topic में से, इस topic में से, 5 से 8 number तक का paper आ सकता है, हो सकता, 4, 4 number के 2 question आजा हो सकता, 5 number के ये की आजा है, अभी audit engagement से start करते हैं, सबसे पहले, सबसे पह audit engagement दिखाऊंगा, फिर audit engagement के लिए audit engagement letter sign होता है, वो भी दिखाता हो, ये रख, example of audit engagement letter, ये तुम्हार को paper में नहीं आएगा, मेरे को नहीं लगता कि तुम्हार को कभी बोलेंगे, कि audit engagement letter draft करके दिखाऊ, तुम्हारी किसमत ही बुरी हुई, तो ये 3-4 page का letter है, draft करने को बोल स example लेके बात करते हैं, आपको पता है कि auditor जो audit करता है, auditor को नहीं हमारे chapter में CA की बात हो रही है, और हमारे इंडिया में CA auditor बनना चाहता है, तो उस पर दो रास्ते हैं, वो CA जब auditor बनेगा, तो उस पर दो रास्ते हैं, या तो वो as a individual auditor बन जाए, individual, या as a firm auditor बन जाए, देखो मैं निया-निया CA बना, मैं अकेला CA हूँ, मैं अकेला ही सारा काम देख रहा हूँ, तो मैं होगे individual, हम तीन चार दोस्तों ने, दो तिन दोस्तों ने, मिलके सारी CA और मिलके CA firm बनाई है, तो वो गई firm, तो firm जादा तर वो लोग बनाते हैं, जो या तो आप समझो कि थोड़ सब बड़े लेवल पर काम करना चाहते हैं, या थोड़ा सा आप ऐसे समझा कि initial days के नदर तो sharing of expenses के लिए बनाते हैं, जैसे मैं जब नया-निया CS qualify हुआ था था हम दो तिन दोस्तों ने मिलके CS firm बनाई जी था कि थोड़े से expenses क्या हो जाएं, share हो जाएं, और एक दूसरा फा firm बोलेंगे, और अगर single CA मिलके, single CA केले ही काम कर रहा हैं, तो हम individual बोलेंगे, तो auditor दो तरीके से बन सकता है, तो individual या firm, अब तुम सुनना ध्यान से क्या है, वो कहता है, अब audit engagement letter क्या होता है, पर ध्यान से सुनना, मानलो एक company है, XYZ Limited, ये company है, और मानलो एक firm है, ABC firm, ये एक CA firm है, यहाँ पे 3-4 CA partners हैं, मिलकर इस firm को चला रहे हैं, इस company ने इस firm के पास proposal रखा, कि क्या आप हमारे auditor बनोगे, क्या आप हमारे auditor बनोगे, अब इन्हों ने तो proposal लख दिया, ये ABC firm, CA firm क्या करेगी, acceptance देने से पहले क्या करेगी, कि इनकी ने कुछ, कोई भी CA मना तो करेगा ने, पैसा आ रहा है, आगर कोई company किसी को अपना auditor बनाएगी, तो obvious सी बाता ने, उसको पैसे भी देगी, तो कोई किसी को भी पैसा आता, बुरा तो लगता नहीं है, तो भाई, CA firm हाँ तो कर देगी, लेकिन CA ऐसा नहीं होते है, कि मूठा कर चले जाएंगे, अब आप मेरे से दो चेप्टर तो कर चुके हो, भी तक आप, दो चेप्टर मेरे से पढ़ चुके हो, कौन-कौन से एक तो आप auditing concept वाला चेप्टर पढ़ चुके हो, और एक audit as per company भी पढ़ चुके हो, अब तीसरा चेप्टर है हमारा, तो ऐ ऐसा नहीं होगा, कि भई, कि तुम्हार को क्या कहते हैं, मुठा कर आप सिधा मना कर दोगे, और ऐसा भी नहीं होगा, मूठा कर चले जाओगे, जब कोई CA जाता है, तो अपने रुतुबे से जाता है, अपनी terms and conditions पर जाता है, कि मैं हाँ audit कर दूँगा, लेकिन मेरी कुछ terms and conditions है, मेरा कुछ scope है, जो company law ने बता रहता है, क्योंकि आपको याद हो का मने बता है, जो auditor होता है, जो auditor होता है, इंडिपेंट होता है, इंडिपेंट अडिटर का मतलब क्या हो था, मैंने बता है, वो कोई partiality नहीं करेगा, और वो जो भी audit करेगा, as per company act करेगा, company law ने जो to detect error and frauds, to detect error and frauds, वो auditor का दूसरा objective था, तो यहाँ पर समनने वाली शीच है कि auditor जब बनेगा ना, तो पहले तो बताएगा, कि मैं audit जो करूँगा, as per company act करूँगा, और ये चीज़ों करूँगा, ये नहीं, प्लस अगर करूँगा, तो कितनी fees लूँगा, वगयरा वगयरा, तो जब आप कोई company auditor को परना proposal लगती है, अगर वो auditor audit करने को त्यार होता है, तो वो एक company को एक engagement letter भेचता है, क्या भेचता है? engagement letter भेचता है, इस letter में क्या होता है? इस letter के अंदर auditor का scope होता है, कि वो किस-किस चीच का audit करेगा? इस engagement letter के अंदर auditor की कुछ terms and conditions होती हैं कि वो इस letter के अंदर remuneration वगयरा भी लिखा होता है कि उसको कितना remuneration मिलेगा कितनी fees वो audit करने के लिए लेगा और हर auditor के अपनी fees होती है अपनी capability अपने तुझूरूरूर। अपने experience के साब से लेते हैं एट सेक्टर यह सब्सक्राइब लिखाऊंगा अभी कैसा होता है तो अगर कोई company किसी auditor को proposal रखती है कि हम तुम्हार को अपना auditor रखना चाहते हैं तो auditor कहते हैं ठीक है मैं तुम्हार को को audit करूंगा और यह audit firm क्या करेगी इस engagement letter पर अपने sign करके भेज़ेगी यह तो अपना sign करके भेज़ देंगे अब company को अगर वो सारी चीजे पढ़ने के बाद उस engagement letter को पढ़ने के बाद लगता है कि हाँ भई हमार को इस auditor की terms and conditions वगारा से कोई दिक्कत नहीं है तो company भी क्या करेगी उस engagement letter के उपर अपने भी sign कर देगी जो company के representative वह भी उस पर sign कर देंगे तो दोनों के sign उडेगे इदर से audit firm वालों के sign उडेंगे इदर से company वालों के sign उडेंगे जैसे दोनों के sign उडेंगे अब audit करने का process हागे चालू हो जाएगा त लेकिन ROC को आपको बताना पड़ेगा कि अगर कोई भी company अब auditor पाइंट करती है तो आपको पता होगा अब यहां पे इन्होंने आपस में रिसाइड कर लिया कि भाई तुम्हारे लिए बनोगे नहीं बनोगे अब उसके लिए इन्होंने रिसाइड कर लिए अब शेयर ओल तो ले देगे engagement letter क्या है अब आपको पल्ले पड़ गया CDC भाषा में engagement letter क्या है कि आप किसी भी auditor को पॉइंटर मैं इसको ऐसे भी कह सकता हूं कि यह kind of auditor का acceptance letter होता है कि हाँ मैं तुम्हारा audit करने को त्यार हूं बट इस acceptance letter के अंदर साथ में वो कुछ अपनी बाते रखते हैं और इसको हम यहाँ पर बोलेंगे जब ऑड़िटर करेगा तो हम इसको बोलेंगे यहाँ पर ऑड़िटर जब एक बार आपका engagement letter sign हो गया और इसको हम ऑड़िटर के लिए तो वो company client हो गई तो यह से मोलेंगे client और इसको हम दूसरा नाम बोल सकते है auditory जो बंदा audit करता है व क्योंको हम ऑड़िटी भी बोल सकते हैं तो जो audit करते हैं वो ऑड़िटर जिसका audit के जाता है वो ऑड़िटी और engagement letter क्या होता है hope आपको पढ़ ले पढ़ गया कि जब सामने वाली company ने प्रपोजल रखा कि आप हमारे auditor बनो गए तो जो audit firm है वो क्या कहती है और यह अच्छ कोई भी auditor को दबाव में डालके audit नहीं करा सकता, auditor is always independent, independent मतला वो free from biasness होगा, है ना वो किसी की सुनेगा नहीं, free from any pressure होगा, उसको कोई बोलके नहीं बोलेगा, हाँ भी clean report बना दे, बढ़िया report बना दे, सब कुछ होके होके दिखा दे, नहीं, जो law के according, वो company law बोलता है वो पर क्या कर देगी, अपने sign मार देगी, अगर company को सारी जोग के लगती है तो, और बहुत पार तो ऐसा होता है, practical life में बता रहा हूं, बहुत बार ऐसा होता है, और यह तुम्हारी book में डाल भी रखा है मैंने, कि बहुत सारी company पहले से ready होती है, कि भाई, इसी audit firm से audit करवान है, बहुत सारी company पहले से ready होती है, इसे बड़ी बड़ी big four है, आपको पता ने, इंडिया में, इंडिया में क्या, world में big four audit firm से, चार बड़ी-बड़ी audit firm से, आपने कभी नाम सुना होगा, सबका KPMG, E&Y, Ernest and Ian, Deloitte, और चोथा होता है PwC, तो यह चार बड़ी-बड़ी audit firms हैं, तो इन लोग, बहुत सारी लोग तो इन बिग audit firm से audit कराने को तरसते हैं, तो फिर वहाँ पर यह वाला खेल नहीं चलता, वहाँ पर बड़ी-बड़ी companies के पास engagement letter की coffee पहले से पढ़ी होती है, तो वह engagement letter company बना कर बेच देती है, और अपनी तरफ से sign करके बेच देती ह पहले से ही, क्योंकि normally तो क्या होता है, normally तो audit firm अपने sign करके अपनी terms and conditions किसको बेचती है, company को बेचती है, और company को बोलती है, अगर तो मुमार से audit करने को त्यार हो, तो आप इस पर अपने sign कर दे हैं, हमने तो अपने sign कर दी हैं, फिर engagement letter sign हो, तो दोनों जुड़ जाते हैं, और audit चालू हो जाते हैं, लेकिन यह primary step होता है, जिसमें आप, अच्छा audit चालू ऐसे नहीं हो था, वो तो एक time के बाद ही होगा, लेकिन एक primary step होता है, सबसे पहली state होती है, यह अगर आप किसी auditor को अपने साथ engage करना चाहते हो, तो उसके बाद आप पहले ACF OK कर लो, लेकि इसमें कुछ insert करवाना तो करवालो, और हमारे auditor बन जाओ, हम तुम्हार से audit करवाना चाहते हैं, तुम्हारे लावा किसी audit नहीं करना चाहते हैं, तो आपको मैंने समझाया कि normally क्या होगा, कि normally engagement letter को issue करेगा, normally आप हमेशे आद रखो, normally engagement letter audit firm issue करेगी किसको, company को, जिसका audit करन चाहती है, और company और अपनी terms and conditions वारी से डाल देगी, और company अगरी होगी, तो वो भी उसके उपर अपने sign कर देगी, लेकिन कुछ exceptional case में क्या होता है, कि company पहले से decided होती है, कि पहले इसी audit firms अपना audit कराएंगे, तो उल्टा हो जाता है, कि वो engagement letter पूरा ready कर लेते हैं, इनकी terms and conditions के according, और अपने sign management वाले करके issue करते हैं, अपने management जो इस company के director से वोलो sign करके बेच देते हैं, कि हमारी तरफ से okay है, तुमें इसमें कुछ और बैड करना कर लो, जो terms and conditions अपनी रख लो, लेकिन audit तुम ही करोगे हमारा, तो उल्टा भी होता है, कई वर signed audit or engagement letter पहले से आता है company के तरफ से, तरफ auditor को accept करना होता है, कि हाँ मैं तुम्हार audit करने को त्यार हूँ या, नहीं, तो अब परना शुरू करते हैं, audit engagement क्या है, तो audit engagement refers to an audit that an auditor performs, obvious सी बात है, जब आप auditor audit करेगा, तो engage हो रहा है, वो company के साथ जुड रहा है, तो उसी को audit engagement बोलते हैं, more specifically it refers only to the initial state of audit, ये initial state audit, audit start होने से पहले, start होने के time पे हम पहले क्या करते हैं, engage करते हैं, उसको, उससे audit again में data sign कराते है, which the auditor notifies the client, अब आपको समझा रहा हूँ, client का मतलब क्या है, यहाँ पे, auditing, और हमारे example में client कोन है, ये company, हमारे example में कोन थी, XYZ Limited, तो कह रहा है कि more specifically it refers only to the initial state of an audit, during which the auditor notifies the client, मतलब company को बताता है, that he has accepted the audit work, मैंने क्या बोला था, पहले ये लोग offer letter बेढ़ेंगे, आपको कि भई, आप हमारे auditor बनोगे, नी बनोगे, कोन बेढ़ेगी, वो company बेढ़ेगी, और auditor बनना चाहता है, तो वो engagement letter बेढ़ेगा, sign करके, कि हाँ मैं बनना चाहता हूँ, मेरी सारी terms and conditions है, ये scope रहेगा, ये remunition हैगा, इसनी इतनी fees लोगा, तुम करवाना चाहते है, तो तुम इस पर sign कर दो, इसकल मैं कैसे, kind of acceptance letter है, कि पहले हमारे को proposal आया था, और हमने accept करेंगे, कि हाँ हम तो करने को दिया रहे है, मगर हमारी कुछ ये बात नहीं है, आपको this is understanding of the audit purpose and scope, और उसमें वो अपनी बाते clarify करता है, कि मैं तुम्हारा इन इंची जोग audit करूँगा, और ये मेरा scope रहेगा, और ये अच्छे मगर पता है क्यों, अब इसमें तुम्हारा को याद होगा, मैंने बताया था, दो तरीके की audit होते है, वो वाले audit तो ही है, आपको जो पता है वैसे तो तीन तरीके की audit होते है, अएक होता है, statutory audit जिसमें financial statement audit होता है, एक होता स aggrav cuz compliance audit होता है, और पॉस्टर इसक्षिन 148 में बताइगा इन सब के लिमेंडेटरी है तो यह दो इनों Statutory audit का पार्ट हैं लेकिन एक मैंने audit आपको और बताया था मैंने आपको बताया था दो तरीके की audit होते हैं एक होता है Statutory audit जिसको हम External audit भी बोलते हैं और एक होता है Internal audit यह दोनों मैं आपको करा चुक हूं सबसे पहले वएले चैप्टर में भी करा चुक हूं यह सब मैं पहले बिता चुक हूं मैंने बताया था कि येवाला ओडिट शेयरोल्टर से पॉइंट इव्यू से होता है और येवाला और इंटरनल आड आडिट मैंचमेंट के पी इव्यू से होता है मैंने बताया था ना ये from the point of view of shareholder सोता है एंद ये वाला О्डिट from the point of view of management होता है अच्छा इस वाले audit में ना इस वाले audit में पहले से scope predefined होता है predefined का मतलब ज़्यादा बताना नहीं पड़ता लौ नहीं बहुत कुछ बोल रखा है law नहीं auditor को बहुत कुछ बोल रखा आपको यह चेक करने है, यह चेक करने है ऐसे ऐसे करने है बहुत कुछ चेक करने है तो इधर स्कोप ज्यादातर predefined होता है आपको खुद भी माँगनी लगाना होता तो यहाँ पे ज्यादार scope की बात नहीं होती है आपको पता है आपने जाके financial statement चेक करनी है आपको journal चेक करने है लेडर चेक करने है तो इधर सारा scope पहले से predefined ही होता है law में लिखा हुआ है ज्यादा दिमाग लगाना नहीं होता scope की दिकत कऊँ होती है यहां वाले पे eternal audit बहुत wider term है अचा company अपने stock को audit करवारी है कि हमारा stock okay है या यह नहीं ये भी internal audit का part है कंपनी को लगता है कि हमारे जो internal records है वो सारे धंग से maintain है और नहीं है वो उस को audit करवारी है कपनी को लगता है कि मैं अपने शेयर का अध़िट करओं कि नियुद रोगे और यहां पे स्कोप की दिख्कात आती है कि जहां पे डर है देखो यहां पे इंटर्नल ओडिटर रहेगा तो इंडिपेंडनेंट ही करेगा तो अपने इसाप से लेकिन आपको बताना तो पड़ेगा ना ओडिट किस चीछ करना दिमाग नहीं लगाना होता अगर आप उसको कॉस्ट के लिए पॉइंट करेगा अगर अगर आप उसको अगर आप उसको फॉइंट करेगा तो अगर आप उससे एजा से करेगा तो सारे कंप्लाइंट में जो बाहुत सरी चीजियों मिलाएगा इंटर्नल डिकॉर्ड कंपनी के जिए से रेजोलूशन वगार हो गए बहुत सरी चीज़े होते हैं वो सारे धंसे मेंटेन और मिनट्स जो कंपनी मीटिंग करा तो उसके मिनट्स वो धंसे बने नहीं बने वो सब चेक करना है ना कंपनी के बास कितने लोगों शेयर लॉट कर इस चीज़ का नहीं डिक्राइब आप करना चाहते हैं तो आपर ज्यादा चीज़ कराना चाहते हो तो दिक्कत यहां जाधा आती है तो नॉर्मली मैं यह बताना चाह रहा हूँ कि जो मैंने तुम्हार को बताया कि जो audit engagement letter होता है उसमें पहले से scope वगेरा लिखा होता है वो scope वगेरा लिखा होता है कि वो किस किस चिछका audit करेगा वो ज्यादा तर इस वले audit में लिखा होता है सेचुटेर्य वाले case में internal audit तो उस company की management बगाती है इस चीछका करो इस चीछका करो इस चीछका करो कमपनी अपने इस साब से करवाती है तो इंटर्लाइट के केस में स्कोप कंपनी बताती है आपको इन चीज करना है तो फिर वो आपको स्कोप बता कर देदेगी आप इसको फिल कर दो या आपका स्कोप का कॉला में शोड़ दे रहाएगा और फिर उसके अकॉडिंग ऑडिटर बैट के क्या करता है और आपस में इसको नौन की मेटिंग होकर बैट के प्रॉपर इंगेश्मेंट लेटर रफ्ट कर लेते हैं और उसके दोनों साइन कर देते हैं तो नौर्मली मैंने बताये कि इसे थिर दिए और इसे करेगा इसे करेगा इसे और यह तो बातली स्कोप पहले कमपनी आपको बदाइए आसाँ के सार ने के साथ किस लिए इपधे इस ही लख सामने वाले क्लाइंट पूहरी ब्Äंटर को तुम्हारी फीज जयाता लग रही है एफ या उल्टा ओ गया अ similar ख्लाइब लेकिन ऊटिटर को एक इंद लेगा कंपनी रचान लग रहा कमपणीre टोक इसलिए दोनों की सेहमती चारी यहां पर एक लाइन लिखे देगों इसको साइन करना है हमाई तरह से ओक है तुम्हारे को करने को त्यार हो कि लेकिन बहुत सरे तो करके देते हैं अब हम एक जांपल ऑफ जांपल में कि किस तरीके का इंगेटमेंट लेटर बनता है है ना अब यह देखते हैं आगे बढ़ते हैं अब इसको पढ़ना शुरू करते हैं अब इसको पढ़ना शुरू करते हैं audit of financial statement under companies act when 2013 and the rules made there under when reporting under section 143 subsection 3 clause i is applicable part a audit of financial statement comment अब यहां से स्टार्ट करो कि कहां तो section number बता है कि section according हम बेथते हैं सिधा यहां से स्टार्ट करते हैं कि भाई अब मैंने क्या पता है थोड़े दिर पहले यह engagement letter कोन इसु करता है normally CA issue करता है CA firm issue करती है अपने rite को कि हम तुम्हारे लिए audit करने को त्यार हैं तुम्हारे लिए किसको XYZ Limited Company को मतलब वो कौन हो गई इसकी Client हो गई या इसको हम Audit T भी बोल सकते हैं और इसको हम क्या बोलेंगे Auditor तो अब देखो हैं कैसे इस्जू कर रहा है To the Board of Directors मतलब यहां से हम भेज रहे हैं न CA भेज रहा है किसको सामने वाली Company को XYZ Limited कोई भी हो सकती है Company का नाम लिख देते हैं Dear Sir हम तुम्हारा लिए Audit करने को त्यार हैं यहां से देखना I or V क्यों लिख रहा है हो सकता है वो CA Individual हो हो सकता है वो CA Firm हो 2-3 CA मिलके चला रहे हो I or V refer to the letter dated क्यों बोल रहा है मान लो वो letter आया होगा ना पहले क्या होता है मैंने तुम्हें क्या बताया था कि पहले वो Company आपको offer letter भेडती है कि आप हमारे लिए Audit करने को त्यार हो या नहीं हो और अगर आप उनको Audit करने को त्यार हो तो आप उनको reply दोगे Engagement letter के थूँ हम तुम्हारा Audit करने को त्यार है यह हमने साइन कर दी है यह हमारी Terms and Condition है यह हमने Remuneration लेंगे और इसके according अब तुम करवाने को त्यार हो यह नहीं final बता दो तो अगर वो त्यार होंगे तो वो उसी Engagement letter पर अपने भी sign कर देंगी कौन वो Company तो देखो यहां पर लिंक कैसे कर रहा है वही आई और भी मैं अकेला या वो firm है तुम्हारे letter का reply कर रहे है left to the letter dated मतलब जो उन्होंने हमें letter भीज़ाओगा हम उसका reply कर रहे है informing about my or our reappointment या तो हो सकता है appointment और reappointment या तो हो सकता है appointment और reappointment वो reappoint होने जा रही है तो उसको दुबारा से engagement letter sign करना पड़ेगा या अगर first time sign करने जा रही है तो भी उसे engagement letter sign करना पड़ेगा दोने ही case में sign करना पड़ता reappointment के case में भी और first time appointment के case में भी अब बताओगे as the auditor of the company हम आपको auditor बनने को त्यार है you have requested that मैंने बोला ना पहले वो हमें request करने आप बन जा और हम तो acceptance letter दे रहे हैं कि हम तुमारा बनने को त्यार है आपने request कर रहा था कि हम आपका क्या करें financial statement को audit करें as per section 2 class 40 section 2 class 40 का जो link कर रहा है क्यों कि financial statement company name section 2 class 40 में defined है और financial statement में क्या क्या आता है balance sheet profit and loss account cash flow statement cfs बोलते हैं और statement of changes in equity अगर आपकी company के equity structure में कोई change आया है तो वो भी financial statement का ही part होता है तो ये चार चीचे फिनेंशल statement में आती है as per section 2 class 40 company act के लिए कि हम तुमारा audit करने को त्यार है और यहां पर आप financial error बताओगे का audit financial error के बेसको होता है ना 2022, 23, 24, कौन साल का आप audit करना चाहते है उसमें वो लिखा होगा और कहरा ने अब हम आपका financial statement का audit करेंगे तो साथ में हम आपकी consolidated financial statement का audit भी कर देंगे I hope आपको consolidated financial statement समझाती होगी consolidated समझाता है ना मानलो एक company देखो दो तरीके की financial statement होती है मानलो एक company है H Limited मानलो एक company है S Limited मानलो ये holding company है और मानलो ये subsidiary company है holding company वो होती है अगर एक company दूसरी company के अंदर आप लोगोंने company law में पड़ रखा है more than 50% के equity shares hold करती है तो जो hold कर रही है उसको holding company बोलते है जिसको hold किया रहा है वो subsidiary company होगी तो holding company एक अपनी balance sheet बनाएगी subsidiary company अपनी balance sheet बनाएगी देखो हर company को हर साल ROC को इसको अपनी balance sheet वगएदा financial statement की copy file करने होती है तो जो यह अपनी अपनी बनाती है न उसे हम बोलते है stand alone financial statement क्या बोलते है stand alone financial statements तो जब एक company अपनी खुद की financial statement ROC को file करती है उसे हम क्या बोलते है stand alone तो holding company अपनी stand alone financial statement बनाएगी और subsidiary company अपनी stand alone financial statement बनाएगी लेकिन holding company के साथ एक दिक्कत हो रहा है holding company का खाली इससे काम नहीं चलेगा holding company को साथ में consolidated financial statement बनानी पड़ेगी एक H limited प्लस S limited की एक combined financial statement भी बनेगी जिसमें दोनों की combined balance sheet होगी, combined penal account होगा उसको हम बोलेंगे consolidated financial statement और ये consolidated financial statement बनाने की जिम्मेवारी किस की होती है holding company की होती है इसका मतलब अगर तुम holding company के point of view से सोचो तो holding company को दो financial statement audit करवानी है एक तो अपनी stand alone वाली और एक अपनी अपनी और subsidiary की साथ combined वाली जिसको हम क्या बोलेंगे consolidated financial statement और subsidiary company को खाली एक ही financial statement audit करवानी है, अपनी वाली, जो उनकी stand alone वाली है और यह financial statement किसको फाइल होंगी R.O.C. को इसको houylding और आपको पता है financial statement R.O.C. को किस form में file होती है, form number A.O.C. 4 में file होती है form number A.O.C. 4 के अंदर जितनी भी financial statement की copy होती है वो ROC को file की जाते हैं जो जितनी भी company की financial statement होती है वो AOC for form में लगा कर ROC को भीजी जाती है रिस्टार कमपनी को और यह AOC for कितने दिन में file होता है within 30 days of AGM जब भी किसी company की जो AGM होती है annual general meeting AGM बोलते हैं उसके 30 दिन में file किया जाता है क्योंकि आपको पता हुआ annual general meeting shareholders की होती है AGM के अंदर यह financial statement shareholders के आगे पेश की जाती है उनको दिखाई जाती है अदर हमने audit कर दिया है यह financial statement की copy है क्योंकि shareholders को financial statement की copy क्यों दिखाई जाती है और उनसे approve करवाई जाती है क्यों करवाई जाए क्योंकि उनी का तो पैसा लगा वे कंपरी में अब जब उनसे अप्रूव करवाली तो वो 30 दिन के अंदर वो कौपी फिनेंशलेट्मेंट की किसको भीज आती है आरोची को भीज आती है किस पॉम में अगर आपने किसी और एक कंसॉलेटर में उस होल्डिंग कंपनी की कोई सबसीडरी कंपनी है कोई जोइंट वेंटर कंपनी है एक हमारी कंपनी है यह हमारी ग्रूप कंपनी है यह हमारी सबसीडरी कंपनी है इनका भी ऑडिट साथ ही होगा तो उसी के कोईडिंग फिर ऑडिटर एंगेजमेंटर में अपनी फीज चार्ज करके बताता है कितनी लेगा तो इसका मला आप यह समझो कि जब ऑडिटर ऑड मैं अबिवीजियुड है तो माय, आवरर अंडिसेंटतो अब से हैं-कस कनेदेड़being दे लेजरे लेए हैं-कस देजर्स में म् Polsce लेंगें। और हमारा जो objective होगा वो खली किसली होगा for expressing opinion मैंने तुम्हारे कहबल था auditor का पहला काम खली opinion form करना होता है वो पहले आते ही उठा के fraud detect करना शुरू नहीं करेगा वो खली check करेगा कि सारी चीज़े ओके हैं नहीं हैं वो उसके according अपनी opinion form कर देगा auditor कभी भी तुम्हारे को jail में नहीं भिजवाता ओ हो भई ये company में fraud पकल लिया auditor क्या करेगा तुम्हारे जो भी तुम्हारे में गलत है उसके एक report बना देगा अगर कुछ सही होगा तो clean report बना देगा गलत होगा तो bad report बना देगा है ना और वो report बनाने के बाद ROC को तो company file करेगी क्योंकि उनको audited reference management copy ROC को लगाने होती है तो ROC अपने अप detect कर लेगा और प्लस अभी आगे company law में section 143.12 वहाँ पे लिखा हो है कि अगर fraud का amount 101 क्रोड से यादा है अगर fraud का amount section 143.12 deal करता है company law का reporting of fraud by auditors reporting of fraud by auditors में deal करता है और वहाँ पे लिखा हुए कि अगर fraud का amount एक क्रोड से यादा है और auditor ने पकड़ लिया है वो fraud तो आपके duty बनती है कि आप ROC वगारा को income tax department वगारा को खुदी बता दो कि ये company fraud करके बैठी है इतना बड़ा लेकिन अगर उससे छोटा amount है एक क्रोड से नीचे का fraud है तो आपको बताने की जुएत नहीं है तो वो सब बात है खेर बहुत भी आप हम जिकर नहीं कर रहे थे मैं तो देख बहुत नॉर्मली बता है लेकि आपको ये पता है कि auditor का का काम mainly fraud वगेरा detect करना बात का काम होता उसका secondary objective होता primary objective तो खली opinion form करना होता है वो सारी ये check करेगा कि आपकी company ने accounting principles जितने है follow करें नहीं करें कि आपकी financial statement true and fair view देरी है निदेरी ये सारी ये check करें और आपको true and fair view का मतलब मैंने बताया था एक company के ओपर जितने भी law लग रहे है balance sheet वगेरा बनाने के लिए companies act लग रहा है accounting standard लग रहे है auditing standard लग रहे है अगर वो सब कुछ follow ढंग से होई है तो इसका वाला company की financial statement true and fair view देरी है अगर वो सब को ढंग से follow नहीं होई है आप सारे पीनल वगेरा सब कुछ चेक करेंगे क्योंकि financial statement बनाने की जिम्मेवारी आपको पता है financial statement auditor नहीं बनाता CA नहीं बनाता आपको पता होगा ना financial statement बनाने की responsibility management की होती है board of directors की जो company की financial statement होती है balance sheet, pnl वगेरा इसको prepare करने की responsibility किसकी होती है करने की responsibility किसकी होती है management की management मतलब company के board of directors और इसको audit कोन करता है इनको check कोन करता है auditor तो auditor financial statement बनाता नहीं है वो बनी फिनेशल statement को check करता है आपको यह बात पता है और बहुत सारे company की management होती है वो खुद अगर financial statement प्रिपेर नहीं करती तो वो CA को या accountant को hire कर लेती है financial statement बनाने के लिए अगर खुद नहीं है या commerce background से बिलॉंग नहीं करते है engineer बगरा है डॉक्टर बगरा है लेकिन जैसे अब यह जो 40s hospital है या जो लाल पैतल है बड़ी बड़ी companies है hospitals के इनके जाता है directors doctors ही है अब यह फोड़ी financial statement बना पाएंगे तो company law में तो यह लिखा हुए कि financial statement directors को बनानी होती है तो वो तो बना नहीं पाते तो वो financial statement बनाने के लिए CA को hire करते हैं या accountants को hire करते हैं उनसे बनाते हैं लेकिन अगर तुम financial statement किसी CA से बनवा रहे हो तो जिस CA से आपने financial statement बनाई है आप उस CA से audit नहीं करा सकते हैं आपको किसी दूसरे CA से audit कराना पड़ेगा क्यों उसका simple logic है मैंने बनाई है मैं अपनी गलती खुद थोड़ी निकालूँगा कोई और ही निकाल पाएगा तो better है तो आपको किसी independent person से audit करवाना पड़ता है जिसने financial statement बनाई है वो से audit नहीं करवा होगे तो यह सब आप इसमें आप बता दोगे कि हम तुम्हारा audit कर देंगे हम as per company लो करेंगे हम सारे auditing standards, accounting standards अब follow करेंगे उसके according audit करेंगे और हम आपकी company के internal controls कैसे हैं सारी चेक करेंगे चेक करने के बाद हमारा audit किस चीज़ पर based होगा आपकी management की बातों पर based होगा पहली बात तो हम यह देखेंगे financial statement true and fair भी देरी देरी हम उसमें यह सब चेक करेंगे कि आपने company लो follow कर दो नहीं कर रहा था आपने proper accounts maintain कर रखे ते नहीं कर रखे थे आपके internal controls अचे से नहीं हम इस सब चेक करेंगे next हम आपका साथ में क्या चेक करेंगे कि future में आप क्या क्या transaction कर सकते हो financial transaction अभी जो कर रहे हैं future में कोन कोन चीज़ों का आप पर negative impact पर सकता है हम उसके बारे में ही बता देंगे प्लस अगर आपके उपर आपकी कंपनी पर कोई केस चल रहा है तो उसका आपकी financial management पर क्या impact पड़ेगा तो कितने केस चल रहे हैं कितने नहीं चल रहे हैं आपने कितने केस चल रहे हैं वह सारी चीज़ें बता देंगे अगर अभी की position के आपसे आपकी कंपनी को future में कितने losses bear करने पड़ सकते हैं अगर हमें को अंदाजा लग रहा है कि long term में आपकी कंपनी losses bear कर सकते हैं अब उस अपकी detail भी audit report में बता देंगे तो यह सारी कोपी लिखा ना यह हम किसको बेज रहे हैं कंपनी की audit committee को बेज रहे हैं और company को और okay लगता है कि audit करने को त्यार है तो साइन कर देगी तो यहां पर इस सब लिखा हो ना कि सारी terms and conditions लोड़ी हुई है कि हम इस इस तरीके से करेंगे यह चेक करेंगे और इन इन चीज़ों में भी क्या-क्या चेक करेंगे यह सब law नहीं बताया हुआ है मैंने बला ना जब आप financial statement को audit करते हो तो उसमें आपको ज्यादा scope खुद नहीं देखना पड़ था law ही बता देता कि क्या-क्या होगा और इसमें आप अपनी फीस वागिरा डालकर जो जो आप extra चीज़े वो डलवाना चाहते हैं आपसे सब करवा डलवा देंगे उसके according अपनी court वागिरा देना अगर वो company को लगता okay है तो वह sign करवा देगी आप से audit करवा लेगी ठीक है जी तो इसका अब आपको समझ आ गय सब्सक्रास में तो बच्चों को लाइन बन पूरा पड़ाया था एक format कैसे कैसे है तो इसके अंदर ctc भाशा में आपको समझा को बूचे एक लाइन में क्या है engagement letter ctc भाशा में audit करने को त्यार है और हम acceptance क्यो देते हैं कि पहले सामने वाली company से हमारे को proposal आया होता है कि आ आप उस company के लिए अंगेज हो जो कि अपना audit स्टार्ट कर दो और अगर आपको लगता है कि नहीं है तो आप refuse कर दो या company आपको refuse कर देगी दोने चीज़े हो सकती है खतम हो गया audit engagement अब आता है next चीज audit program अब यह क्यों होता बढ़ ध्यान से सुनने है यह क्यों होता है बड़ा simple है बहुत इच्छा है यह क्या बदाता अब स्टार्ट करतेंगा इस audit program यह पता है कैसा है यह audit program है इसको आप नॉर्मल प्रोग्राम से लिंक कर लो पहले दो दो नों पाँच friends है example लेके बाद करते हैं उन्होंने एक program बनाया कि यह काम करते है चल भाई गोवा के टूर पर चलते है गोवा का ट्रिप व्लां करते है उन्होंने गोवा का ट्रिप बनाया अब पाँचों दोस्तोंने क्या plan में क्या क्या decide करा कि भाई पहली बात तो budget कितना आएगा पैसे कितने लगेंगे दूसरी बात वहाँ पे क्या क्या विजिट करेंगे किस-किस जगा पे जाएंगे क्या क्या activity करेंगे कुछ food की list बनाई होगी क्या क्या खाएंगे अच्छा कितने दिन का trip होगा days कितने होंगे कितने दिन के अंदर घुमपर के वापिस आएंगे next plan ये करा होगा भाई train के थू जाएंगे या flight के थू जाएंगे etc तो जब हम कोई program बनाते हैं program में बहुत साची decide करते हैं मिलके दोस्ते हैं मिलते हैं आप बैट जाओ सारे meeting करते हैं एक program बनाते हैं कि यहाँ जाएंगे ऐसे जाएंगे ये खाएंगे वो पिएंगे इतना budget लगेगा वगयरा वगयरा पहले इस तरफ जाएंगे फिर उस तरफ जाएंगे पहले ये करेंगे फिर वो करेंगे और सारा कुछ इतने दिन में complete करेंगे घर वापिस आजाएंगे सेम ओडिट प्रोग्राम का मतलब क्या है ओडिट प्रोग्राम का मतलब होता है एक चेक्लिस ट्रेडी करना ओडिट प्रोग्राम का मतलब क्या होता है एक checklist ready करना check list समझते हो check list ready करने का मतलब होता है कि हम लोग audit करने जाएंगे तो हम सबसे पहले वहाँ पे जाकर ये चीज़ चेक करेंगे फिर ये चीज़ चेक करेंगे इसी sequence बाइज चेक करेंगे और check करने के बाद ये चीज़ इतने दिन में खितम कर देंगे। और प्लान में रडी कर रहाना माल रो कर चार बंदे ऻिशेंद आँडित करने जा रहे हैं। तो इसमें से तू यह वाले चीज़ चेक कर लिए चॆपकर लिए तो यह वाले चीज़ें राइब आपसमें बाट ले आपसमें इस इस वीज़ अपने बदाता हूं जब हम लोग जाते थी ना ओडिट करने मैं तो सी एस की हुई है तो आपको याद होगा जब मैं हम से क्रेटर लोग थे थे ना सबसे बहले चेक करते हैं कंपनी के मिनट्स मिनस क्या होता है , summary of the meeting , इस वाली 沒有 के अदर है , इस वाली meeting के इनदर इस वाले मिनट्स में करा है उसके resolutions की copy check करना क्या उन्होंने उसके लिए resolutions proper pass किये थे नहीं किये थे क्योंकि पहले resolution pass होता है बाद में minutes बनते हैं कई बार ऐसा होता है company साला जूटे minutes बना देती हैं हमने यह करा था actual उसके प्रूफ ही नहीं होते उनके पास तो अगर तुम कहा रहे हो कि तुमने meeting में यह काम करा है यह काम करा है तो उसके resolution pass कर रहा होगा ने शेरोल्टर से permission लिए होगी तो resolution की copy थी नहीं थी तुमारे पास है ना अच्छा पर resolution pass कर रहे थे तो क्या उसको time ली जैसे हारे आज यह सब को तावर डिरेक्टर कि अच्छा यह जो resolutions pass होएं इसके लिए general meeting बिल बन साई होगी मीटिक के अंधर pass होते है जैरल मीटिंग या बोर लोडव मीटिंग या पू तो यह पेंधु को ब्रेतन के चलते हैं कुछ आज से इस बीको मीटिक लिएग औप लिटी का न बहुता है। वो उस टाइम पे भीजा था प्सारी चेक होंगे इस तरीके से तो मोघ चेक लिस्ट, लिस्ट से मुंजू Hungary Gastat करेंगे और इसके लिए हम लोग अलॉट कर लेते हैं जैसे माझलोग वह फूर परसंद जा रहें proving तो हम लोग टास्क का लॉट कर लेते थे कि भाई देख मैं resolutions वहाँ पर चेक कर लूँगा तो एक बार minutes का में से पूछ लिए कि किस minutes में क्या क्या कमी है उसके बेस पर resolution मैं चेक कर लूँगा तीसरे बंदे को बोल दिया कि भाई तू MCA की साइट पर विजिट कर और चेक कर कि resolutions की copy महाँ पर फाइल हुई है नहीं हुई है क्योंकि आप किसी भी company के resolutions जो पास होए है वह ROC को फाइल होते हैं आप उनकी inspection करके बहुत सारे forms ROC की साइट से download कर सकते हो चेक कर सकते हो कि company ने यह चीच फाइल करी है ROC करी करी है तो तीसरा बंदा चेक करेगा verify करेगा MCA के portal पर जाकर ministry of corporate affairs की साइट पर जाकर कि वह चीच फाइल हुई थी है नहीं हूँ थी मैं तुम दिखाता हूँ कहां से निकालते हैं तो मैं दिखा भी देता हूँ यह गया हम MCA की साइट पर MCA की साइट पर MCA Services में गए MCA Services में जने के पाद यहां पर कॉलम आ रहा है व्यू पबिक डॉक्यमेंट्स अच्छा व्यू पबिक डॉक्यमेंट्स जैसे माल लो मैं किसी कंपनी के पॉब्लिक डॉक्यमेंट निकालना चाहता हूँ मालनो मैं रिलाइंस के निकालना चाहता हूँ रिलाइंस इंडस्ट इस लिमिटेड मैंने सब्मीट करा मैंने यहां पर क्लिक कर दिया अब वो कह रहा है कि आपको कौन से डॉक्यमेंट निकालने है यह देखो तो अगर मैं उस कंपनी के निकालने होगी के है वो निकालना चाहता हूँ 100 ओर की agreement होती है अब बोछ रहा है यह तेक हÔं कि निकालना चाहते हो दोयर 21, 22, 23 माल लो मैं दोयर 22 की निकालना जाता हूँ मैंने submit पे click करा यह आ गया अब इसके बद क्या रहा है add this company to card बस card मैं add करूँगा, और 100 पे की fees पे करूँगा मैं document निकाल लूँगा तो मैं किसी भी company की balance sheet घर में बैठे हैं मैं निकाल सकता हूँ, उस company को पता भी नहीं लगेगा, हमने निकाल लिए और काम हो गया काम हो गया तो इसका मतलब audit program के अंदर क्या होता है बहुत सारी शी निकाल सकता है इसका एक बंदे को हमने task lot कर दिया कि भाई तो यह चेक करी हो एक को task कर दे तो यह चीज़े चेक करी हो, मैं यह चीज़े चेक करूँगा तो हमने सब आपस में काम बाट लिया तो यह हो गया हमने program ready करा और उसके बाद हम अपने time decide कर लिए कि भाई तू यह वाला काम इतने दिन में खतम करेगा तू यह वाला काम इतने दिन में खतम करेगा फिर पहले individual time decide कर लिए तू एक दिन में करेगा तू एक दिन में करेगा तू दो दिन में करेगा फिर overall time decide कर लिए कि भाई overall काम पाथ दिन में खतम हो जाएगा तो इस पूरी चीज़ को जो ready करा या फाइव डेस में कम्प्लीट हो जाएगा या इसे हम बोलते हैं audit program इसे हम क्या बोलते है audit program तो audit program just like एक checklist ready करना है एक plan बनाना है एक program ready करना है कि भाई तू ये काम करेगा तू ऐसे करेगा तू ऐसे करेगा पहले तो यह चीज़ चेक करी और मैं यह चीज़ चेक करूँगा बगएरा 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 तो audit program क्या होता आपको समझ आ गया अच्छा मैंने तो तुम्हार को उसके इसाफ से example दिया और क्या कहते हैं सेक्रेटर आउडिट के साब से financial statement के audit में हम लोग क्या चेक करते होंगे कि भाई टास्क बाट लिए कि भाई तू जर्नल चेक कर लियो मैं लेजर चेक कर लूँगा कि भाई यह चीज़ बैलेशेट में शो ओर ही है कि जर्नल लेजर में एंट्री डली थी नहीं ड़ी थी इसकी है ना तो सारी चेक करते हैं प्रॉपर रिकौर्ड बने थे नहीं बने थे और उसके बाद पे एनल में एंट्री डाली है अचा कंपनी बोले यह इतना स्टॉक ह करने के लिए जड़ा देखो क्या बोलता है और इप्रोग्राम क्या है एक डिटेल प्लान है एक प्लान है ऑफ दो ऑडिटिंग वर्क तु प्रोसीजर दू भी फॉर्ड वेरिपिकेशन अफ इच आइटम अचा इच आइटम मतलब कि फनाइंचा सेट में लिखा हुआ है एस तो एसेट इतने है करंट इतने फिस्पिवी फिजिकल इतने हैं तो इतने अमाउंन्ट की हैं तो भई करंट एचक करना एच ग्वाण की घभी है नहीं हो कि किद्ना वह देखने ऐसा कहां से शुरू होँए, इस तरीके से आगे बढ़ेंगे कितना टाम में complete होगा, stock taking, मतलब company का कितना stock जो रहने show कर रखा है, मुसे match करेंगे, तो कई बर जो हम time बताते हैं, हो जरूरी निया कि वह timing उतने में complete होगी, कई बर उपर निशे भी हो जाती है, कई बर time consuming ज्यादा हो जाता, लेकि एक average time हम पहले से decide करें चलते हैं, तो यह time में खतम कर देंगे, कहारा, audit program दो तरीके की होते हैं, एक होते है, program common to all types of audit, और एक होते है special program, जब आप company में जा रहे हैं, एक सबका प्रोग्राम पहला तो सेम होता है, books of account चेक करना, बुक्स अपकोंट में क्या आता है, ledger general, उसके base, वो सबके base पे financial statement चेक होंगी, क्योंकि आपको बता है, पहले books of accounts ready होते हैं, उसके बाद financial statement बनती है, balance sheet, पेनल बगएरा, लेजर general के base पे बनती है, तो हम साब में balance sheet रखेंगे, जो management ने ready करी होगी, अब management ने जो चीज़े इसमें show करी है, उसको books of account से match करेंगे, और उसके बाद अब जो जो चीज़े उसमें check करने वाले से asset हो गया, stock हो गया है, अब उसको verify करेंगे, कि ये चीज़े उनके पस जो उनके ने दिखाई है, कि इतना closing stock है, इतना opening stock था, क्या वो सब चीज़े हैं भी उनके पास या नहीं, और करेंगे, कुछ special type of audit होते हैं, जो company के लिए नहीं होते हैं, एक particular firm के लिए होते हैं, इसे partnership firm का audit करने का है, तो उसको audit अलग तरीके से होता है, company is called a general होता है, लेकिन partnership firm अलग तरीके से अपड़ेट करते हैं, उनको audit अलग तरीके से होता है, अब audit program का idea गया है, पहली बा साथ में मिल, और कुछ चीज़े interconnected होगे, वो मिलके check कर लेंगे, आगे बढ़ो, और आपको पता होता है, क्योंकि जब आपने काम बाट लिया, तो आपको पता होता है, तो ये काम इतने time में करी हो, ये इतने time में करी हो, तो ये useful होता है सब के लिए, एक uniformity आ जाती है, useful हो करने के लिए कि जल्दिल्दी काम खतम होगा, as evidence भी create होगा, evidence क्यों हमारे लिए, इस ये proof के लिए क्यों काम करता है, तुम से सामने वाले company ने पूछ लिया, कि तुमने हमारी चीज़ चेक करी नहीं करी, तो आप सीथा मूँ पर बोल सकते हैं, ये देखो सार, checklist की list, इसके disadvantage क्या है, क्यारा, disadvantage क्या है, क्यारा, disadvantage क्या है, क्यारा, 90% companies में वही checklist काम आ जाती, तो कई बार ये ना, become boring और mechanical लगने लगने लगता है, हर company मेरा, हर जार जाकर सेम चीज़ चेक करनी है, लाओ भई अपनी books of account लेकर आओ, जाओ voucher से, अचा, company ने बोला, भई, हमने इतने expenses क करें, तो हम क्या बोलेंगे, कहां का खर्चे करें, उसके vouchers की copy लेओ, दिखा दो हमारे को, हैना, अब इतना boring होने लगता है, कह रहा है, कह रहा है, चोटी companies के लिए तो program बनाने का money नहीं करता, जो बहुत चोटी companies हैं, वहाँ पर क्या list ready करें, मन करता साला, फटा-फट ल अटक गया, inefficient staff था, staff ने नंग से काम नहीं करा, कही पर यह भी दिख्कत होती है, कही पर होता है, rigid program cannot be late for each time, rigid का मतलब क्या होता है, कही पर तुमने program ready कर लिया, लेकिन company की management cooperative नहीं है, आप तो checklist ready करके लेगा, यह चेक करोगे, यह चेक करोगे, वो time पर दिखाई नहीं आप को चीजे, आप अटक गये, आप complain तो कर सकते हैं, अभी तो तुम्हारा काम अटक गये ना, rigid होने की वेज़े से, company की management, rigid होने की वेज़े से, आपका program, और कुछ यह कही पर ऐसा होता है, कि आप बहुत ज़्यादा, rigid हो हर्ची चेक कर रहे हो, लेकिन company हर्ची चेक कर आना ह चाहती है, तो भी दिक्कत होती है, तो एक अट्वांटेज भी है, कुछ दिसड्वांटेज भी है, audit program के, यह होगे audit program आपका खतम, अब आता है audit working papers, यह क्या होते हैं, यह देखते हैं, next concept आता है guys, audit working papers, यह क्या चीज है, आप इसका connection है audit program से, आपने audit program बना दिया, लेकिन उसको detail में check करना कैसे है, उसके लिए program audit working papers का रोल आता है, आपने यह बोला कि हम यह चेक करेंगे, हमने बोला कि हम minutes चेक करेंगे, है ना, हम resolutions pass हुए ने check करेंगे, form filing चेक करेंगे, form file हुए निए, लेकिन उस form file करने के लिए क्या-क्या requirement होती है, कितने दिन में file कर कर जाते हो, उसे हम बोलते है audit working paper, जैसे मैंने सोचा कि भई, मैंने यहां से checklist में ready कर दिया, कि हम वहाँ पे जाकर check करेंगे, कि भई, directors कितने appoint हुए थे, कितने गए थे, ये तो हो गया हमारा audit program का का काम, लेकिन director appoint करने के लिए क्या requirement होती है, जैसे company law में लिखा हुआ है section 15 के अंदर कि director appoint करने के लिए आपको ordinary resolution pass करवाना होता है general meeting के अंदर, और एक बार director को पाइंट कर दी, ordinary resolution pass कर दी, और director को पाइंट करने के लिए उसकी consent लेनी होती है, DIR2 form के अंदर, और एक बार उसकी consent लेनी होती है, DIR12, जिसके अंदर उस resolution की copy और DIR2 consent letter की copy लगा कर और फ्रेंगी, तो लो धंग से follow, यह सब कहा होता है, audit working paper में लिखा होता है, DIR2, audit working paper में लिखा होता है, तो यह उपर से connected है, तो program में हमने सिंपल में यह website कर लें, यह check करेंगे, यह check करें, यह check चेक करेंगे, हमने एक checklist ready कर ली, वो तो हमारा audit program हो गया, लेकिन आप वो चेक करेंगे कैसे, अचा, loan लिये थे, तो loan लेने की requirement company law में क्या लिखी हुई है, जैसे वहाँ पर company law में लिखा हुई है, कि अगर कोई company loan लेती है, secured loan, तो उसको section 77 से लेकर 87 तक के provision follow करने होते है company law के तो क्या वो follow हुए थे, नहीं हुए थे, अगर हमने बोला जी, ये, चार्ज के provision है, चार्ज का मतलब होता है secured loan, कि company लोन लिया, बदले में कोई property गिर भी रखवाई, तो उसके लिए provision दियो है, यहाँ पे, तो हमने ये तो लिख लिए है, वहाँ पर audit program में, कि हम loan लिया न लिया, वो सब section में लिखा हुआ थी हो गए working papers की requirement, हम इसमें लिखके लेकर जाएंगे, कि मैं ये चीज़ है, ऐसे से चेक करेंगे, वहाँ पर ये चेक करेंगे, कि ये load answer follow नहीं हो, अब हमने डाल दिया audit program में, कि हम कितने director appoint हुए, कितने remove हम ये check करेंगे, लेकिन director appoint करने क के लिए और remove करने के लिए जो requirement है, appoint और remove करने की requirement है, company locket section 152 के अंदर, और remove करने की requirement है section 169 के अंदर, तो क्या वो requirement पूरी हुई थी या नहीं हुई थी, proper resolution pass हुआ था, नहीं हुआ था, proper form file हुआ था, नहीं हुआ था, वो सब हम working paper के लिखके लेकर जाएंगे, तो इसले working paper भी दो तरीके की होते हैं, एक होते है permanent working paper और एक होते है, देखो यह लिखा रहा है, अब एक होते है permanent audit file, working paper files बोलते है, score और एक होते है current audit file, अचा permanent audit file का मतलब होता है, यह वो चीज़ है, जो generally change नहीं होती, वो हमेशा वही रहती है, जैसे example company के MOA, अचा memorandum of association, article of association, MOA म चलेगी कैसे एक साल में कितनी meeting होगी, directors कोन कोन होंगे, उनके नाम, उनकी details, वो सब AOA में लिखा होता है, तो company का नाम क्या होगा, काम क्या होगा, वो सब MOA में लिखा होता है, company चलेगी कैसे वो सब AOA में लिखा होता है, यह होता है permanent audit file, जब company बनाई थी, उस time पे ready किये हर साल खोड़ी बनते हैं, अगर future में कोई, आप MOA में कोई changes करना चाहते हो, या AOA में कोई changes करना चाहते हो, तो amendment करना allowed होता है, उसे हमें alteration मोलते है, alteration कर सकते हो, लेकि normally यह सेम रहते हैं, जो बने थे, starting में वही generally lifetime तर चलते है, थो जो alteration होती है, current audit file का मतलब है, जो हर स साल चीज़े बदलती है, हर साल चेक करने होती है, तो इसके अंदर हम क्या चेक करते हैं, like directors कितने अपॉइंट हुए उस साल के अंदर, directors कितने अपॉइंट हुए, कितने रिमूव हुए, क्योंकि director आए दिन company night आती है, कुछ हटा देए, कुछ ले आती है, company ने loans कितने लि है, उनकी detail, तो यह होती ही current file, जो हर साल चेंज होती है, हर साल, दो साल के अंदर, चेंज होती है, हम होते है current audit file, जैसे example लिखाना, annual reappointment, annual reappointment लिखाना, हर साल कोई director आ रहा है, कोई auditor आ रहा है, जा रहा है, permanent audit file का होते है, इस MOA होते है, जो generally same ही रहते है, साल और साल बदल स्टार्टिंग में engagement letter sign करा था, उसमें हमने बोला था कि हम यह चेक करेंगे, हम तुम्हारा यह scope बता दे थे न, पहले से कि हम तुम्हारा इनची जो audit करेंगे, financial statement करेंगे, तुमने यह बना दिया, तो सब तुम से step कैसे चलते है, तुम यह समझो, financial statement में हमने audit engagement में बोला क्या कैचीते बात में करोगे, जैसे पहले journal चेक करोगे, ledger चेक करोगे, panel चेक करोगे, balance sheet चेक करोगे, records चेक करोगे, stock चेक करोगे, वो सब तुमने ready कर दिया audit program में, और कौन को बना चेक करेंगे, उनको task load कर दिया, अब वो चेक करोगे कैसे, वो किसमें लिखा होता है audit working paper में तो तीनों connect हो गए ना, सबसे पहले engagementator में बताए कि हम यह यह चेक करेंगे, चेक, महला पूरा decide कर ले कि हम financial statement audit करेंगे, उसमें तो बहुत कुछ आ गया, फिर उसके program ready करागी, उसमें भी क्या-क्या check करेंगे, वो हमने audit program में ready कर दिया, और यह बंदा चेक करेंगा, फिर आए तीसरे working paper जिसके दरब हमने यह बता दे कि अब यह task तो lot करते कि तो यह करेगा, कैसे करेगा, law की requirement क्या है, वो सब लिखके ले चलो, working paper के अंदर, और उससे फिर match करते चलना, तो यह हो गए audit working paper, तो क्या रहे है, यह record होता है planning का, कि हम कैसे वो सारे काम execute करेंगे जो engagement में mention है, तो यहाँ पर हम set of working paper लेकर जाते हैं हर साल, कि हम इसी स्तरीके ची करते हैं, दो तरीकी की पेपर होते हैं, एक होते है, current year वाले, जिसमें हम current साल की चेक करते हैं, कितने डिरेक्टर आए, कितने गए, कितने गए, कितने गए, है ना, बो सब्सक्री चेक करते ह हैं, और इसके अंदर क्या होते हैं, कई बार ऐसे working paper भी होते हैं, जो एक साल से ज्यादा के लिए relevant होते हैं, जो हर साल जुरत पढ़ती है, इनको हम बोलते है, permanent working paper, तो मलब दो तरीकी की working paper होगा, current और एक permanent, permanent वो जिनकी हर साल जुरत पढ़ती है, ऐसे MOA वे, अच्छा त इतना loan ले सकती है, कितना ने ले सकती है, वो सब powers भी MOA में लिख्योंगी, है ना, अब वो company चल कैसे लिए होगी, कौन-कौन से directors को कौन-कौन सी power दी होई है, है ना, कैसे-कैसे दी होई है, वो सब चीजे कहा लिख्योंगी, AOA में, तो अगर तो MOA, AOA पढ़कर जाओगे किसी company के, तो तुम्हार को उस company के understanding better clear होगी, company manage कैसे हो रही है, तो उसको तुम्हार को audit करना असानी होईगी, तो कहना है, कुछ working paper ऐसे होते हैं, जो हमार को माप audit करने में help करते हैं, जो हर साल पढ़ती है, जो generally same ही रहते हैं, तो उने हम बोलते है, पर्मनेंट working paper, इसका पर example हो दिया, मैंने MOA होए, और कुछ हैसे होते हैं, जो हर साल चेंज होते हैं, जैसे एक बाह बताओ, आड नेया director आया, तो इसका appointment के procedure से, जो form आया होंगे, इसके अलग फाइल करे गए होंगे, अगर इसमें से किसी को निकाल के, कोई दूसरा लेकर आया है, उसके अलग अलग फाइल होंगे, हाना कोई auditor पहले था, वो चला गया, अब उसकी जगा नहीं आया है, तो उसके अलग फाइल होंगे, तो कुछ form ऐसे होते हैं, कुछी जासे होते होते हैं, जो हर साल चेक करने होती है, जब पिछले साल क्रोड करोड कर लोन लिया था, इस साल क्रोड कर लोन लिया, उसके लिए लग form file क्या होगा, उसके लिए अलग asset गिर भी रखवाय होंगे, तो यह वोगल requirement हर साल चेक करने होंगे, इस साल क्या क्या कर रहा है, तो वो सारी चीजिए जो हम उस साल चेक कर रहे हैं, लोग एक वो सब current working paper हो गए, और वो वाले document जो पहले से च पूले के साथ, निकाल कर लए जाओ, डाउन्लोड कर और company audit करने चले, तो आपको idea होगा, उस company के MoAway में लिखा था आप उससे चेक कर सकते हो, कि किस-kis director हो क्या-क्या power दीए, सब AOA में लिखा होगा, कि director यह काम कर सकता है यह नहीं कर सकता है, company यह काम कर सकते यह नहीं कर डोकेंटशन करना है और हम लोग डोकेंटेशन के लिएर्ड कर देए और जो परमनेंट वाली है वो को पढ़ने के लिए यह करकर लेगे करकर लेगे यहिए चाइक करेंगे उसकी लाग कर लेगे कि लॉग लीगली चीज सही है या नहीं है तो फटावर्ट समप करो फटावर्ट समप करो जी कि audit working paper क्या है सबसे बहले समप करो कि जो audit engagement letter सबसे बहले साइन दोसमें हम यह पताते हैं कि हम इन इन चीज़ों audit करेंगे financial statement audit करेंगे balance sheet penal करेंगे आपकी company का भी करेंगे, आपकी subsidy का भी करेंगे standalone वाला भी करेंगे, consolidated वाला भी करेंगे आपकी company के जितने frauds वखरा हो रहे हैं या internal control system में वो सब भी चेक करेंगे यह सब तो हमने लिग दिया engagement letter में उसके according piece वखरा कर दी अब आता है फिर दूसरा audit program जिसमें checklist study करते हैं कि भाई यह बंदा जाकर अब हम उस financial statement में भी चेक करने से पहले हम leisure कौन चेक करेंगा, journal कौन चेक करेंगा, यह सब चीज़े कौन चेक करेंगा, इसके कि यह चीज़ चेक कर लियो, कि यह चीज़ पूरी हुई थी यह नहीं हुई थी, law क्या बोल रहा था, वो सब कहां लिखाओगा, audit working papers में तो इस साथ हो गया, और working paper कितने दरीके कि दो, एक permanent, जो सालो साल जनरली सेम रहते हैं, मैं यह नहीं कर रहते हैं, जो हर साल हमार को help कर सकते हैं, उनको अपने साथ कहरी करें, प्लस कुछ working paper ऐसे हैं, जो हर साल बदलते हैं, जो हमार को उसी साल चेक करने पड़ेंगे जाकर कि इस साल की requirement के according law क्या बोल रहा था, और इन्हों पूरा करके ही director point करा है या हट आया है नहीं और इस डिरेक्टर कमपनी कहते हैं, आपको खतम हो गया, next topic आता, आपको audit notebook, यह तो कुछ भी नहीं है, यह तो बहुत ही simple है, यह तो कुछ भी नहीं है, audit notebook पता है क्या है, जब आप audit कर नहीं है, हात में copy रखो, और आप जो जो चीजें वहाँ पर observe करें, उसको note करते हैं, जो आपको अलग लग लग रही है, या जो आप observe कर रहे हो, जैसे आपने financial statement चेक करी, आपको उसमें न, अभी आपने पकड़ा नहीं है कि fraud हुआ है, आपको कुछ किसी particular point पर doubt हो रहा है, आपने copy में लिख दे कि यह वाला point आपको कुछ चीजें चुपाने की कोशिश कर रहे हैं, उन बंदों का नाम डाल जे कि यह यह बंदे में से धंसे काव बात नहीं कर रहे हैं, कुछ चुपाने की कोशिश कर रहे हैं, तो audit notebook क्या है, जो भी चीजे आप बैट कर वहाँ पर observe कर रहे हो, उन सब को एक copy में note down क यह कहीं file नहीं होती, यह आपके अपने personal purpose के लिए होती है, यह अपने record में रखी जाती है, आप अपने लिए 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 जाता है, आप कोई चीज भूलो मत, आप उसके base पे जब आप audit report जब last में ready होगी, तो उसमें आप उनके behavior के base पे चेक कर रहे हैं, ताकि आप आपको doubt रहे है, ताकि आपको कुछ भी doubt हो रहा है, यह कुछ भी आपको चीज नोट करनी पड़ रही है, तो वह आप maintain करो, और usually क्या होता है, कि हर एक audit के लिए separate notebook maintain होती है, मालो मेरी 10 client company है, ABC Limited, XYZ Limited, तो मैं ऐसा नहीं कि एक audit notebook हर company में उठा के ले जाओंगा, तो कोशिश नोट बुक रहते हो, जो जो टीच रहता रहता है, वो नोट करते रहता है, तो तो सेम झब हम audit करने जारे हैं, तो जो ओम आपको बुरी लग रहे हैं, यह चीज मैं भूल ना झायओ, इको चेक करनी कुछ वाद में, अभी टाइम नहीं है, अभी पहला और चीज चेक करल तो आप उसको भी नोट कर लो, अगर आपको management का behavior अच्छा लग आप वो चीज भी नोट कर लो, अगर आपने कोई चीज management से मांगी थी, और management ने बोला था कल या परसो में दे देंगे, है ना, अभी तो ओन सा आप जा रहे हैं, अभी तो पास सा दिन audit चलेगा, तो आप बोचीज भूल ला जाओ, कि आपने management से मांगी थी, तो उसको भी audit notebook में note down कर लो, कि यह चीज परसो management से ले दी है, अपने purpose के लिए होते हैं, अपनी help करने के लिए audit करते वक्त, हमारे को जो चीज लगता है कि note कर लेनी चाहिए, ताकि हमारी help हो जाए, हम कुछ भूलना जाए, तो उसको एक note कर लो, उसे हम बोलते है audit notebook, simple, जरह पढ़ना, An audit notebook is usually a bound book, in which a large variety of matter observed during the course of audit record, है ना, audit करते है वक्त आपने क्या क्या चीज़े observe करी, आपको behavior कैसा लग रहा था, management का, आपने कुछ चीज़े मांगी थी, और ने बोला, दो दिन बात दे देंगे, आपको किसी चीज़े में doubt था, है ना, आपको लग रहा था कि यार, company बोल क्या चेक करा, वो सब को note कर लो, अपने पास, तो एक kind of audit notebook is a permanent record of the auditory, तो आपके पास ही पढ़ा रहा रहा है, एक बार में लिख लिख लिए, आपके बस record में रहा गया, for each individual audit, the auditor usually maintain a separate audit notebook, audit notebook आगे ना बात, जब अब अलग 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 audit notebook should be maintained clearly, completed and systematically, clearly आपको पता होना चेए, आप किस company की notebook maintain कर रहे हो, है ना, completely वाला हर चीट डाल दो महापे आपको जो जो दिख रही है, और systematically वाला आपको पता होना चेए, शुरू आप सिस्टमेटिकल होता है, सबसे पहले आपने क्या चेक कर रहा तो उसके बाद आपने क्य कल को अगर वो management वाला बोले मैंने तो आपने इस टाइम पे दो दिन पहले मेरे को यह बोला था, देखो मैंने note कर रहा है, एक दम से सामयल शॉक हो जाएगा अच्छा, तुमने मेरी बात को note कर रहा है, तुमने अगर कोई चीज महाँ पर observe करी थी पड़ी होई, कि आप यह यह रखी हुई थी और यह चीज होनी चीज होनी चीज होनी चीज ही थी कंपरी ने नहीं रखी हुई, उसको भी note down कर लो, तो यह विदेंशल काम करता है, defense के लिए कल को अपने आपको protect करने के लिए, जनरी content of what notebook में क्या होता है, enterprise का नाम, है ना, उनका structure की कैसे management बटी हु आपने management को बोला भाई यह चीज दिखा दो, तुम्हें थोड़ी पता company के resolutions कहां रखे हुए है, company के minutes की copy कहां रखे हुए, company ने लेजर जर्नल की books maintain कहां करी हुई है, तुमने company के management के लोगों को बोला हमारको यह चीज है दिखा दो, management बोला हमारको दिखाई नहीं रहे, य पर कर रही है, अच्छे, depreciation होने, SLM पर कर रही है, WDVS पर कर रहा है, वो सब मोटी मोटी चीज नोट कर लो, company के KMP कोन है, KMP में कोना आते है company के director, MD, CS, CFO, उनके detail नोटर कर लो, अगर तुमने कोई बड़ा fraud पकड़ा, उसको अभी के लिए नोट कर लो, अच्छा यह तो जब आप किसी बंदे के साथ भी घूमने फिरने जाते हो, तो दस दिन में उसको अच्छा behavior भी note करते हो, कुछ बुरा behavior भी note करते हो, तो सेम अगर किसी company में न रहे हो, तो कुछ चीज़ आपने अच्छी भी notice करे हो, कुछ बूरी भी, तो आप भूलना जाओ उन चीज़ो करें, उसके base पे तो में audit report बनाना तुम्हार को असान हो जागा और तुमने को 살ड पकड़ा था उसके note कर लेना, कोई behavior में दिख्कत लग इठी तो अपिने में डाल देगा, मैंने में से cooperate नहीं करें, तो वो अपनी audit report में डाल देगा या बात, तो इस notebook के base बाद में audit report बना करने आंधां कर रहा है कंपणी केothesод printing को होगा होता हुआ है एक होता है इनरेंगे इसे जब भी क्राइए तरीका के लिएग कर सकते हैं यह हो खोडर टार करने आता है तो यह का आइप इंलके मुद्ट तक अच्छा कंपनी ने बोला कि हमारे पर हजार यूनिट है स्टॉप कि और सारी गुड कंडिशन में तो और सारी यूनिट बैट के खोल खोल के चेक थोड़ी करेगा दो चार रेंडम चेक कर लेगा कि यह चीछ धंग से काम कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं सबस्टों करते हैं सेम अब कंपनी की लाखों trucks नौट हो रही है तो वह चाहिए ओंठ्टे स्टे यह वो रिस्क जो की, हमार को बाद में पता लगा, में पता है तो सब्सक्कार होती मेरे साथ घलता होती है ना कही बदो तुम्हारा पेपर आने वाला तुम्हें पता लग गया लेकिं अगर Perfect Actine क्योंकि नॉर्मली दस साल से पेपर सान आ रहा तो तुम पहनत करके चलते लेकिन तुम दस साल के साब से पास्टम्ट के पेपर प्रैक्टिस करें चलेगा और पेपर में हाथसा होगे तो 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 आप कंट्रोल नहीं कर पाए क्योंकि आपको लेट पता लगा मतलπό होता है वह पकी कमपनी में कुछ गलतो रहा है आपको आप की कमपनी में कुछ गलतो कोई तो जब तक वह डिटेक्ट ही नहीं होगा तब तो तक वह जेल में कहसे डलवा होगी तो इसको हमेशा रहेगा रहेगा यह नहीं हो पाई तो इसलिए हमारे साथ वह जुड़ गया कि वह जो ओगाई घर में वो पानी की लिके जो जाती है हम सोच रहे हैं कि पानी यहां से लीक हो रहे है लेकिन पता ने लगा रहा है लेकिन पर बिमारी पकड़ में आती है है संब्साइब में अब आगे बढ़ते हैं अ हम पड़ते हैं सरप्राइज चेख अब यह क्या चीज़ है पर ध्यां सुनना बहुत सिंपल खास नहीं नाम से करना सुर्प्राइज विजिटकरा कई बार सब्सक्राइब डिया तो लोगों को लगता है कि यार कई बार महमान सरप्राइब तो भी ना बताया आगया आज तो इसको कुछ वैसे ही है यहाँ पर क्या है सर्प्राइब का मतलब क्या है तो मैं समझाता हूं नॉर्मली जो हम audit करते हैं वो after closure of financial year करते हैं कब करते हैं after closure of financial year जो कि जो balance sheet वागरा बनेगी वो financial year close होने के बाद भी नेगी मालो अगर current year 23-24 चल रहा है मालो अगर current year 23-24 चल रहा है financial year मालो 23-24 चल रहा है तो यह कब से कब तक का हो गया 14-23 से लेकर 31 मार्च 24 तक का साल हो गया तो normally जो हम हो क्योंकि जब यह साल close होगा तो इस date को एक close हो रहा है तो इसके बाद April के आसपास क्या बनती है financial statements prepare होती है साल close होने के बाद क्या होता है financial statements April के आसपास close होती है मलब बनने शुरू होती है पूरे साल की और उसके बाद मई जून के अंदर audit होते है मई जून जुलाई जनरली इन तीन महीनों में ज़ातार audit होते है companies audit करवाती है अपनी financial statements का तो हम यह देख पा रहे हैं कि normally financial statements का जो audit होता है वो साल खतम होने के बाद होता है जिसमें हम हर चीज चेक करते हैं कि इन्होंने जो financial statements शो करा है क्या वो true and fair वो दे रहा नहीं दे रहा फिर उसको हम ledgers से, journal से, cash book, sale book vouchers वगएरा से verify करते हैं लेकिन कुछ-कुछ auditor अगर चाहें तो इस period के बीच में ही जाकर surprise visit कर सकते हैं उसके हम surprise check बोलते हैं कि साल के बीच में ही जाकर चले गए और देख लिया कि बीच-बीच में काम ठीक से कर रहे नहीं कर रहा आप ऐसा नहीं हो कि तुम हर रोजी मूठा कर चले लो वो company को disturb कर रहे वो काम ही नहीं कर पारे वो लो आप once in a month या once in a two month once in two months आप चले जाओ एक महीने में एक बार या दो महीने में एक बार visit कर लो और जाकर देखा हो कि company ढंसे काम कर रहे ही नहीं कर रहे हैं इसको हम बोलते है surprise जब आप साल के बीच में चले गए चेक करने तो नॉर्मली जो audit होता है वो आपको समझा आगे financial close होने के बाद होता है अगर आप साल के बीच में जाकर इससे क्या होगा कि management क्योंकि आपको बता है financial statement बनाने के जिम्मेवारी management की होती है और accountants की होती है तो उनके मन में भी एक दर बैठा रहेगा कि यार कल को अगर हम ऐसा नहीं कुछ गल्ती कर रहे हैं और बीच में surprise चेक पर आगए तो हम लोग फस जाएंगे वह होता है ना जब हम paper दने जाते हैं तो वह squat वाले आते है जो आकर चेक कर लेते हैं बीच के अंदर flying team वाले कि भाई ये बंदा ढंसे कर रहा है निकरा surprise विजट करते हैं वह लोग आगर नहीं आए तो नहीं आए तो नहीं आए लेकिन अगर आगा है बीचिम और आप चीटिंग करते हैं पकड़े आते हैं तो आपको शीट शीन ले जाना था कि आप अच्छे से काम करो और इसलिए अगर वो बीच बीची में अपने बंदे बहिदना चाहें या खुद आना चाहें तो वो आ सकता है surprise check बोलते हैं उसको पेपर में दो-तिन बार आया हुआ है surprise check क्या होता है तो यह optional concept होता है mandatory concept नहीं है मतलब मर्जी है कि auditor अगर विजट करना चाहे या करवाना चाहे surprise check करवा सकता है वो उसकी मर्जी होती है तो कह रहा है auditor and staff have to visit the client place for carrying out the audit generally उनको visit कर लेना चाहिए अब वो करे ना करे फिर उनकी मर्जी होती है तो कह रहा है कि अगर उनका staff जाएगा surprise check पे तो फायदा ही होता है normally the visit is given to understand the accounting system to evaluate the system of internal control, stock taking etc. तो आगा ही बात कह रहा है normally visit क्यों की जाती है ताकि वो लोग accounting धंग से maintain कर रहे है stock धंग से maintain कर रहे है नहीं कर रहे है उनका internal control system अच्छा है या नहीं है यह सब चेक करने के लिए क्या रहा है यह well accepted है कि अगर audit के अंदर moral check भी होता है on employees अच्छा moral check का मतलब क्या है कि जो employees हैं उनके मंद में एक दर बैठ जागा यार कुछ भी गलत करेंगे अगर surprise visit पर आगा तो पकड़े जाएंगे तो एक डर बैठ जागा तो उसके से काम करें पता चले वो आए और हमार पर आकर वो surprise चेक करें और हमारी गलती पकड़े तो बैठ रहे कर भी मत but at the same time if the audit staff visit at regular interval the client or staff may get time be well prepared in advance for the audit queries this may impair the data defect thus there is a need of element of surprise लेकिन क्या रहा अगर आप बता कर जाओगे न हम regular आएंगे हफते में हर हफते Monday आएंगे हर Wednesday आएंगे अगर आप ऐसे regular तरीके से जाओगे तो उनको पहले से पता लग जाएगा आप क्या आप आने वाले हो तो पहले से अपने आपको well prepared रखेंगे आपकी हर चीज को अपनी गल्दियों को पहले चुपा कर रखेंगे ताकि आप पकड़ी न पाओ तो कहना बैटर है कि element of surprise होना चीए बिना बताएगा बिना बताएगा ताकि उनमें डर पैदा हो ताकि बोलो तरीके से काम करें ताकि उनके मन में डर बैठाओ कि कभी भी कोई भी आ सकता है इसको हम बोलते है surprise चेक ये खतम हो गया next concept आता है audit evidence ये audit evidence कुछ नहीं है बहुत simple है अच्छा क्या होता है कि जब आप audit कर रहे होते हो ना तो आपको बहुत सारी assertions मिलती है management से assertions का मतल बहुत आप ये चीत दिखा दो management आपको चीत दिखाई नहीं रही यह दिखा रही है लेकिन पूरी नहीं दिखा रही तो आपके मन में क्या होगा डाउट होड़ेगा तो और आप जो जो वो बोल रहे हैं आप उसको note down कर लो अपने audit notebook में अभी मैं आपको अगोधर बता है evaluate करो जो management ने आप बोला आप उसको evaluate करो और कैरा evaluate करने के लिए आप evidence generate करो तो कैरा आप दो तरी के generate हो सकते हैं या तो external evidence और internal evidence अच external होते हैं आप किसी third party से evidence generate कर रहे हैं example ministry of corporate affairs के portal से निकाल लो तो यहाँ पर MCA का portal क्या हो गया third party अगर घवान लो company बोल रही है कि हमने loan ल MCA की side पर check कर लो कि जब pay करा होगा तो उसके documentation file करी होगी न ROC के पास तो check कर लो MCA की side पर verify कर लो जाकर कि इन्होंने loan pay कर नहीं करा आपको पता है अब सारे documents निकाल सकते हैं MCA की side से कहां से निकालते हैं मैं उसमार को दिखा भी दिया कि MCA services में जाकर view public document में जाओ दूसर 3rd party से पता लगा और 3rd party से मतलब MCA वगरा से पता लगा लो उनकी side पर जाकर चेक कर लो कि जो यह बोल रहे हैं उनकी documentation file हुई है वहां से पता लग जाएगा तो audit evidence का मतलब होता है कि आप evidence generate करो evidence का मतलब क्या है proof कि अगर भाई कम management बोल रहे हैं कि हमने यह काम करा यह नहीं करा मानलो management बोल रहे हैं मैं 100 crore का loan लिया है तो आप check करो कि इन्होंने कहां से लिया है कितने का loan repay कर दिया है तो MCA की side पर check करो कि इन्होंने repay करा है नहीं कर कर सकते हो, external sources के help ले सकते हैं, internal equipment external के लिए, आप MSA के साथ पे विजिट करके वहा से documents निकाल सकते हो, पता लग जाएगा, internally आप चाहो तो किसी के जुबान पर भरोसा कर लो कि अगर एक employee बोल रहा है और बागी के 5 employee भी बात बोल रहा है तो हो सकता है, बात सहच हो इसी के सथ आपको audit evidence वाला topic भी खतम हो गया और आपका chapter खतम हो गया, I hope आपको एले chapter अच्छा लगा होगा, I hope आपको एले chapter अच्छा लगा होगा, I hope आपको आपको पता है, marathon marathon होता है, लेकिन still मजा आ रहा होगा तुमारे लोगों को, और सारी शियोग connective भी कर दिया हम आज की chapter को ही खतम कर देते हैं, अब अगले chapter में बात करेंगे, तो guys, अब में अपना miscellaneous audit वाला chapter स्टार्ट करने जा रहे हैं, and ये मेरा promises that you will love it, मजा आ जाएगा, लेकिन मैं इस topic की अगर मैं आपसे खासियत की बात करूँ, तो खासियत बोलुएं क्या बोलूँ कि ये chapter बहुत ज्यादा company law से connected है, तो जिन लोग का company law में base strong था, उनको ज्यादा better समझ आएगा, जिन लोग का company law में base weak था, उनको समझने में दिक्कत आएगी, लेकिन still मैं कोशिश ये करूँगा कि मैं साथ-साथ company law की linking भी कर दूँ ता कि आपको भी समझ आ जाए, तो ये miscellaneous audit मे share securities by a company, next topic पढ़ा रहा है, alteration of share capital, next topic पढ़ा रहा है issue of bonus shares, ऐसे ऐसे तुम्हारे को topics पढ़ा रहा है, अचा अगर तुम पता है क्या सीदी सी बात है, देखो आप लोग ने पढ़ा होगा, ये company law के सारे aspect कौन चेक करता है, secretarial auditor चेक करता है, आप लोग ने पता है, तीन तरी yes, वो ही secretarial auditor बनता है, तो अगर किसी company के उपर, secretarial audit लग रहा है, क्योंकि secretarial audit हर किसी company पर नहीं लगता है, secretarial audit खाली, section 204 में companies बताई गई है, उन्हीं के उपर लगता है, और section 204 के अंदर ये बताया गया है, जो भी listed company है, उसके उपर secretarial audit लगे गई लगेगा, और जो unlisted companies ह अगर उनकी paid up share capital पचास क्रोड़े उससे ज़्यादा है, public companies या टर्नोवर्स दो-धाई सो क्रोड़े उससे ज़्यादा है, तो उनके ओपर सेक्रेटर लॉडिट लगता है, इसका मुझा सेक्रेटर लॉडिट हर कंपनी में नहीं लगता, कुछ ही कंपनी इस पर लगता है, त अगर कोई कंपनी सेक्रेटर लॉडिट करवा रही है, तो वहाँ पर उस कंपनी के पर जो कंपनी लॉड लग रहा है, लेबर लॉड लग रहे है, सैबी के लॉड लग रहे है, वो सब तो CIC चेक कर लेगा, तो यह सारी चीज़े वहीं चेक हो जाएंगी, फिर तो इसमें अगर उसको ऑडिट कराना चाहती है, तो ऐसे केस के अंदर वो कंपनी क्या कर सकती है, एक इंटरनल ऑडिटर को हायर कर सकती है, क्योंकि आपको पता इंटरनल ऑडिटर को हायर कर सकती है, क्योंकि आपको पता इंटरनल ऑडिटर कौन होता है, जो मैनेजमेंट अपने हिसा तो तो बात ही खत्म होगा, यह सारे कंपनी लग वाला जो पोर्शन है, वो तो सब सेक्रेटरल ओडिटर अपने आप भी चेक कर लेगा, वो कि कि सेक्रेटरल ओडिट का मतलब ही क्या होता है, कंप्लाइंस ओडिट, कि एक कंपनी के उपर जितने भी लग रहे हैं, वो सब धं कंप्लाइंस जितने भी हुए थे, आपकी कंपनी के उपर, वो सारी चेक करवाना चाहते है, तो एक तरीका तो है कि आपके उपर सेक्रेटरल ओडिट नहीं भी लग रहा, तो आप वोलन्टेरली सेक्रेटरल ओडिट को अपनी मर्जी से पॉइंट करके सेक्रेटरल उसकी चेकिंग करवानी है, य हमने भाइबेक कर रहा था वो यह भाइबेक हैं ज़ानने किया, उसकी चेकिंग करवानी है यह भूनस इशूकर देन, वोर दंग्स प्रहों नहीं है, तो दूसरा तरीका ही है कि आप इंटर्निल ओ्डिटर ओडिटर पॉइंट कर लो उसको बोल तो कि भाई तिरेको सरफ यह चीज़ चेक करनी है अपनी फीज़ बना दे कितनी लेगा और जो उसकी फीज़ बनेगी उसके कोडिंग पे कर देना क्योंकि वो CS से तो कम ही लेगा लेकिन CS देखो यह सरफ रास्ता तुम्हारे पास तब है अगर तुम्हारे पर सेकरेटर सेकरेटर यह सारी चीज़ खुदी चेक कर लेगा अपने सेकरेटर लॉडिट का पार्ट होगा उसका वो और जो उसकी फीस बनती है वो ले लेगा और जिन कम्प्री लॉड़ कर वा ले जब जितने भी लॉड़ के कंप्लाइंस इस उनके पर लग रहे हैं और चेक कर वाले यही सारा काम internal auditor को lot कर दो और उसको बोला भाई हम तिरको ए टास्क देरे तू चेक कर दे हमारा और जो तरी फीज बने ही हम दे देंगे उसके according इसलिए heading भी कहा है जहां पर बचे कुछ audit पढ़ेंगे इसमें से most of the topics के जो हम audit पढ़ेंगे वो बहुत सारे audit internal audit का है इंटर लाइट का पार्ट क्यों है क्योंकि यह वो वाले topic है सारे कि भाई सारे company दोसे इनक्टिट है ज़्यादा तर और ज़्यादा तर यह compliance audit में पूरे हो जाते हैं तो उनको यह compliance का वो चेकिंग करवाना चाहती है कि हमना धंग से follow करें नहीं करें तो फिर वह वाली companies अब हम इनके बारे में पढ़ना शुरू कर रहे हैं जिसमें पहला टॉपिक है आपका allotment of securities by company section 39 अब यह कैशीच है पड़े ध्यान से सुनना मजा आएगा तो allotment of securities by company अगर किसी company ने securities allot करी है और आप as a auditor उस company की checking करने जा रहे हो कि उन्हेंने वस securities घंग से allot करी है यह नहीं करी है तो आप क्या क्या चीज़े चेक करोगे हम उसके बारे में पढ़ रहे हैं पहले तो हम यह समलें कि sir security शब्द का मतलब क्या है तो sir security एक wider term है share से जब हम बोलें security तो securities के अंदर equity share, preference share, debenture, bond, mutual funds सबको जोड़ दो तो word बनता है security तो security एक बहुत wider term है और security शब्द company law में define नहीं है security शब्द section 2 clause H of securities contract regulation act 1956 SCRA बोलते हैं उसको securities contract regulation act 1956 उसके अंदर define है security शब्द का मतलब तो वो तो आपके course में नहीं है आपको पढ़ना मी नहीं है वो तो जब कोई auditor audit करने जाएगा वो तो अब ध्यान लखे उस चीज़ को अभी के लिए मैंने दुमन को जाए securities शब्द का मतलब क्या होता है और company law में लिखा हुआ है कि जब भी कोई company securities allot करती है तो उसको methods of issue of securities के बारे में बात की गई है कि company law में कोई भी company जब security allot करती है तो किस किस तरीके से कर सकती है वो section 23 में बताया वा company law के तो आपर मैंने heading के लिखे methods of issue of securities company law के section number 23 के अंदर बताया है कि एक company किस किस तरीके से shares debentures को issue कर सकती है तो वहाँ पर दो category बनाई हुई है public company के लग, private company के लग public company को चार तरीके से shares debentures को issue करना allowed है और private company को तीन तरीके से shares debentures को issue करना allowed है क्या क्या है चार तरीके bonus issue, public issue, right issue, private placement पहले इन चारा में फरक समझते हैं क्या है जब कोई company अपने existing shareholders को free of cost share देती है उसे हम बोलते है bonus issue ठीक है जी जब कोई company बोलते है कि मेरा share आकर कोई भी खरीच जाए पूरी इंडिया के अंदर आकर कोई भी खरीच जाए market में कोई भी आकर खरीच ले ऐसे issue कम बोलते है public issue right issue में क्या होते है कि shares जो company allot करती है वो existing shareholders को allot करती है जो आपके shareholders शेयर होड़र है लेकिन market price से कम पे देती है अच्छा बहुत लोग ने इसको ऐसमाल है थी कि discount पे देती है नहीं company locka section 53 clear cut बोलता है कि कि किसी भी company को shares discount पे issue करना allowed नहीं है तो यहाँ पे discount पे issue नहीं हो रहे है discount का बोता मैं तुम पताता हूँ मालोग किसी share की face value 100 रुपए है और उस share को company 90 रुपए में दे रही है face value से कम पे दे रही है तो वो discount है लेकिन अगर मालोग किसी share की face value 100 रुपए और company ने उस share का market price 200 रुपए रखा है मतलब face value 100 रुपए लेकिन market में company due 200 का बेच रही है और वो दुनिया को 200 को बेच रही है और अपने existing shareholders को 200 को दे रही है इसका मतलब हो नहीं discount पर नहीं दे रही है सस्ते price पर दे रही है market price से कम पर दे रही है लेकिन nominal price से face value से कम पर नहीं दे रही है तो ऐसी चीश को हम बोलते है right issue के case के अंदर कि less than market price है लेकिन discount नहीं तो discount कब बोलेंगे discount शैठ कब यूज होगा जब को shares face value से भी कम पर दे रहेंगे लेकिन यहापर face value से घम पर दे रहे market value से घम पर दे रहे हैं और किसको दे रहे है existing shareholders कोई इसका वहला bonus shares भी existing shareholders को दे रहे है और right issue भी existing shareholder को देड़ा रहे हैं बस फरक है bonus shares तो free of course देड़ा रहे हैं और right issue में पैसे ले जा रहे हैं लेकिन market price से थोड़ा सा कम और चोथा शब्दात है private placement यह private placement क्या होता है जहां पे company shares जिन लोगों को जानती है उन्हीं को a lot करती है लेकिन वो company के existing shareholder नहीं होते मालो company के बराबर में कोई बराबर वाली building में company के पड़ोसी रहते हैं लोग रहते हैं वो shares लेने आ गए मालो directors के कोई relatives हैं उन्होंने shares खरीद लिए मालो किसी और बंदे ने share खरीद लिए जिसको आप जानते हैं उसने अपना नाम company के record में लिखवाया हुआ था मगर वो पहले से company का shareholder नहीं था मगर हम बोलते हैं identified person तो अगर हम identified persons को share or a lot करते हैं तो उसने हम बोलते हैं private placement और प्राइवेट placement और public issue में फरक क्या है प्राइवेट placement में फरक जसको जानते होती हैं उन्हीं को share со lot करते हैं आउसाइडर्स को lot करते हैं हालगि ये भी आउसाइडर्स ही है मुलाब ऐसा नहीं कि किसी ये का ब plenty सफीजा कर के। का जानते हो जानते हो या ना जानते हो anyone can buy कोई भी आकर ले सकता है कोई दिखकती नहीं है तो हम ने बोला कि एक कंपणी डब शेयर से यह security शेयर डिवेंचर इशू करेगी तो कंपणी लोगा सक्षिन 23 के बोलता है कि पब्लीक कंपनी के पास चार रास्ते है प्राइबट प्राइबट प्लेस्मेंट बोनस इशू और private issue, दोनो existing shareholders को issue होते हैं इसके अंदर shares, बस bonus issue में free of cost issue होते हैं और right issue में market price से थोड़े से कम price पे issue होते हैं public issue के अंदर कोई भी shareholder share करीच सकता है, कोई फरक नहीं पड़ता, वो कोई भी हो फिर कोई भी हो, कोई मतलब कोई भी भले कमपनी का वो जानकर हो या ना हो लेकिन private placement में shared ventures खाली unique allot हों के जिनको कमपनी जानती है unknown लोगों को lot नहीं होंगे और private company की तरफ जब हम आए हैं तो private company को तीन रास्तों से shared venture issue करना allowed है, private placement ride issue, bonus issue, private company को public issue लाना allowed नहीं है, public issue लाना allowed नहीं है, उसका बहुत simple logic है जब आप लोगों ने company लो पड़ा होगा, तो महाँ पर private company की definition में लिखा हुआ था section 2, clause 68 के अंदर कि private company को public issue totally prohibited है, तो वहीं पर मना कारा हो था private company के जो खुद के section definition section में, इस वज़े से यहाँ से भी आउट कर दिया गया, उसको section 23 से भी तो private company तीन तरीके से securities को issue कर सकती है, private placement, right issue और public company चार तरीके से issue कर सकती है, और company जब भी securities issue करेगी, जब भी यह private company हो यह public company हो जब अपने securities को issue कर देगी, allot कर देगी तो उस company को एक return of allotment file करने ही होती है, ROC को, to ROC किस form में, in form number P.A.S. 3 कौन से form में file करने ही होती है in form P.A.S. 3 form number P.A.S. 3 form P.A.S. 3 में return of allotment file करने ही होती है, यह P.A.S. पता है कैसे बना है, company law में आपने एक chapter पढ़ा होगा, prospectus and allotment of securities prospectus and allotment of securities, यह chapter आप लोगों को company law में पढ़ाया गया होगा तो इसी को short करके बन गया P.A.S. ए रहा A for allotment और S for securities, तो उससे बन गया P.A.S. 3 बोलते हैं, तो जब एक company अपने shareholders को shares allot कर देती है यह securities allot कर देती है तो उसकी return एक file किया थी है, ROC को shares allot करे गए, उसकी detail file की जाती है ROC को किस form में, form number P.A.S. 3 में, तो return of allotment का form कौन से, form number P.A.S. 3, और यह जिच कहां लिकी हुई है section number 39 में लिकी हुई है section number 39 में लिकी हुई है और वो ही हम पढ़ने जा रहे हैं तो अब तो अगर किसी company ने shares allot करे हैं, तो हम क्या कैसी यह चेक करेंगे पहली बात तो किस method से allot करेंगे right issue, bonus issue, private placement, public issue वगरा के route से next यह कि अगर public issue वगरा के route से करे थे यहां लिकाना है, पहले तो issue कैसे कर रहे था यह determine करना पड़ेगा किस value पर कर रहे था, कितने amount का कर रहे था एक होता है कि अब public issue लाए तो कितने amount का लाए वो चेक करना पड़ेगा, अच्छा prospectus issue करते वक्त, जब आपकी company prospectus issue करती है तो company law में बताया गया है अच्छा एक बाब बता हो, जब कोई company public issue लेकर आ रही है, तो वो prospectus issue करेगी कि आओ हमारी company में invest कर दो तो prospectus issue करने के लिए company law में section number 26 है जहाँ पे condition बताया हुए है कि prospectus के अदर ये चीज़े होनी चाहिए तो क्या वो prospectus वाला सारा criteria पूरा हुआ था या नहीं हुआ था, ये चेक करना है क्या वो minimum subscription का amount आया नहीं आया सैभी ने बोला हुआ है कि जो भी company public issue लेकर आती है उसमें से वो जितना हिस्सा public को issue कर रही है उसका at least 90% सब्सक्राइब होना चाहिए तब ही वो public issue successful माना जाएगा तो अभी आप उनको shares lot करोगे वरना नहीं करोगे अब ना बहुत सारे teachers को गलत पर आते है 90% किसका 90% जितने shares market में आ रहे हैं उसका नी public issue का नी जितने public को issue के रहे हैं उसका जैसे example लेके बात करते हैं मानलों ले company X limited ये 100 करोड का public issue लेकर आ रही है अब 100 करोड में से मानलों 30 करोड promoters ले रहे हैं 70 करोड पब्लिक ले रही है तो अब 70 करोड का 90% की बात हो रही है यहाँ पर promoters वाली calculation में promoters वाले हिस्से को exclude कर देते हैं तो हम 90% किसका गिनते हैं promoters के इलावर जो जंगता को issue किये जा रहे हैं उसका 90% कम से कम अगर जंगता खरीदेगी तो उस company का public issue successful माना जाएगा वरना fail हो जाएगा इस चीज़ को हम बोलते है minimum 90% इसको हम बोलते है minimum subscription और वो savvy की guideline के according कितना है 90% तो यह जो minimum subscription वाली बात है जो मैंने आपको बताई वो यह है कि जो भी company public issue लेकर आ रही है तो savvy बोलता है at least 90% share subscribe हो जाने जीए तो मैंने अपनोंबर को बताया कि 90% calculation किस चीज़ क्यों होती है बहुत सारे टिचर गलत सिखाते है यगर 100 crore का public issue आ रहा है तो 100 crore का 90% नहीं जितने का public issue आ रहा है पहले से उसमें से promoters कितने ले रहे हैं उसको exclude कर दो तो अगर 30 crore promoter ले रहे है तो बच कितने का है 70 70 crore का 90% कम से कम जनता लेगी और company उनको अलोट करेगी तब वो public issue successful माना जाएगा वरना फ्रेल हो जाएगा तो 70 crore का 90% कितना हो गया 63 crore तो वो यही कहा रहे है कि minimum subscription आया या नहीं आया आया आपको यह चेक करना पड़ेगा next आपको यह चेक करना पड़ेगा कि proper board meeting हुई थी तो उसके minutes जब आप देखो कभी कोई company shares a lot कर रही है तो उसके लिए meeting कर वाई होगे ना directors ने decision लिया हुआ कि नए shares a lot करेंगे तो उसके proper minutes बने थे या नहीं बने थे next यह चेक करना पड़ेगा कि application पर पैसा कितना आया था अचा आपको पता हो गए बात जो आजकल तो इस system होता नहीं लेकिन पहले ऐसा था पहले company application money मंगाती थी फिर first call फिर second call ऐसे system होता था ना अब तो आजकल system होता नहीं आप तो एकी बार में पूरा पैसा मंगाती है company लेकिन अगर company ने application money मंगाई थी तो law कहता है कि application money कम से कम कितनी आनी चीए law कहता है कम स इसको market में 300 का वेच रही है तो इसका मतलब face value 100 पे हो गई, market value 300 हो गई तो law कहता है अगर कोई company shares market में issue कर रही है तो उनके जो share की face value हो उसका at least 5% उनको application money पर receive करना पड़ेगा अगर वो धीरे-धीरे करके पैसा मंगा रहे हैं तो लिखा है न, shall not be less than 5% of the nominal amount application money का पैसा होना चाहिए आप लाइन क्या लिखी है, लाइन को पढ़ा है क्या लिखा है, to check whether the amount payable on application on every security shall not be less than 5% of the nominal amount, nominal amount का मतलब होता है face value मालब अगर share 100 रुपे का, market में कितने बिक्राइब उससे वरह नहीं पड़ता बहुत सब्सक्राइब लगाई थी लेकिन अब अपनी application withdraw करना चाहते हैं और उन्हें पूरा पैसा देए से या company लॉट नहीं कर पाई उनको किसी reason की वैसे तो company ने उनका पैसा timely return करा नहीं करा, refund करा या नहीं करा यह चेक किया जाएगा next, क्या company ने timely return of allotment ROC को फाइल करी या नहीं करी और return of allotment की इस form में फाइल होती है मैंने आपको बता दिया, PS3 में फाइल होती है तो return of allotment में क्या होते है कि किन-किन लोगों को allot करा, कितने amount के allotment करी और कितने-कितने shares वगेरा की allotment करी उसकी detail return of allotment में होती है तो क्या company ने proper return of allotment फाइल करी या नहीं करी तो अब as a auditor for about sub check sum up करो क्या क्या check करोगे कि पहली बात तो क्या उन्होंने proper यह decide करा कि कि कितने amount का public issue लेकर आएंगे यह सब check करा कितने amount के allotment करेंगे नेक्स पर यह चेक करोगे कि उसके लिए जो उन्होंने prospectus issue करा market में कि हम इतने amount के allotment करेंगे क्या वह prospectus company लोग एक और सही था या नहीं था section indices की conditions पूरी और नहीं हो रही थी total issue size जो होता है उसमें से जब public को issue कर जा रहे उसका 90% promoters वालों के screwed करेंगे next हम यह देखेंगे अगर company ने धिरे धरे करके पैसा मंगाया कुछ application money पर और कुछ बाकी मंगाईगी बाद में call money पर application money पर जितना पैसा मंगा रहे कम से कम face value का 5% होना चाहिए next proper minutes बने थे नहीं बने थे next अगर company ने क्या कहते है अगर अगर अलॉट्मेंट कर दी थी तो क्या timely return of allotment file गरी थी और उसी को यह नहीं करी थी यह आपका topic खतम हो गया कौन सा allotment of securities वाला next आता alteration of share capital section 61 अब यह क्या है देखते हैं अब next topic करने गाई हमारा alteration of share capital section 61 अब यह क्या चीज़ है जब हम बोल रहे है alteration of share capital मतलब हम अपनी company के share capital structure में change कर रहे हैं जब हम बोल रहे है alteration of share capital तो बच्चों के दिमाग में दो चीज़ आती है या तो company capital बढ़ा रही है पहले से increase कर रहे है decrease कर रहे है decrease जैसे हमालो पहले share issue कर रहे थे लेकिन company हम उनको buyback कर रहे है अब buyback करेगी तो overall share capital कम हो जाएगी तो यह और भी कई तरीकों से decrease होती है तो मैं एक चीज़ क्लियर कर दूँ और जब हम बोल रहे है alteration तो alteration में increase भी कवर होता है decrease भी कवर होता है लेकिन decrease के लिए company law में separate section दिया हुआ section number 66 और अगर आप capital को increase कर रहे हो तो उसके लिए section number 61 और यहाँ पे आपके course में तो section वो कौन सा है 61 इसका मतलब हम यहाँ पे capital increase करने के बारे में बात करेंगे decrease करने के बारे में बात नहीं करेंगे वो आपके course में नहीं है तो मैंने क्या बोला कि normally बंदा जब सुनता है alteration तो alteration का मतलब कि capital बढ़ भी सकती है अगर घट रही है तो उसके लिए company लों में कौन से section है reduction of share capital का section 66 उसके लिए यहाँ पे जिकर नहीं हो रहा increase जब करती है company capital उसके लिए section 61 लगता है उसके बारे में जिकर हो रहा है एक तो तब section 61 लगता है capital जब company बढ़ा रही है तब लगता है उसके लवा और भी कई जगहों पे लगता है और कई जगहों पे कैसे लगता है निसे मैं example लेके बात करता हूँ एक case होता है subdivision का यह subdivision क्या होता है मालोब एक company के 100 share थे 100 रुपे इच वाले 100 share थे 100 रुपे इच वाले उसके वाले उनकी value कितनी हो गई अगर 100 share 100 रुपे के थे 100 रुपे के शेर हो गई face value कितने की हो गई 100 रुपे का एक है 100 share होगा 10 रुपे के होगा amount में अब company क्या कर रही है company अपने 100 share को 200 share में convert कर रही है at rupees 50 each इसका मतलब face value 100 की जगा 50 कर दी लेकिन क्या amount में कोई change आया amount तो पहले भी 10,000 था आज भी 10,000 था आज भी 10,000 था आज भी 10,000 था आज भी 10,000 था आ रही है पहले भी 10,000 था आज भी 10,000 था आज भी 10,000 था आज भी 10,000 था आज भी 10,000 है amount में फरक नहीं आया लेकिन क्या number of shares बढ़ गए yes पहले shares थोते अब 200 हो गए इसका फाइदा क्या होगा, क्या face value घट गई, येस, पहले share की face value सो होती, अब 50 हो गई, अगर कोई company ये चाहती है, कि उसके number of share holders increase हो जाए, अचा किसी भी company के number of share holders कब increase होंगे, जब उसका share price कम हो जाएगा, अचा कोई एक company का share price सो है, अगर वो 100 रपे का share 50 रपे का कर दे, त तो इसका मतलब, अगर मान लो मेरे पास उस company के already 10 share थे, 100 रपे वाले, और company मेरे को ये कह रहे है कि हम आपको इन 10 share के मतले, आपको 20 share देने 50 रपे वाले, तो मेरे amount में कोई फरक नहीं आया, मेरे पास पहले 10 share 100 रपे वाले थे, मतलब 1000 रपे के हो गए, और company ने बाद मेरे को 20 share 50 रपे वाले थे थे, तब भी 1000 रपे के amount में कोई फरक नहीं आया, लेकिन मेरे पास number of shares बढ़ गए, 10 की रहा कितने होगा है, 20, तो अब इसका फाइदा क्या होगा, कि मेरे को market में बेचना असान हो जाएगा, मैं 100 रपे का share बेचता तो शायद हो सकता है, खरीदने व कि पहले अगर company ने total में, example company के total 100 share 100 रपे वाले थे, तो उनकी amount 10 रपे का होगे total में, लेकिन company ने बाद में 100 shares को convert करके 200 में बना दिया, लेकिन उनकी face value होगी है, कितनी करदी 50, तो number of shares बढ़ गए, लेकिन amount आज भी कितना है, 10 रपे तो overall amount में फरक नहीं आता, लेकिन face value कम होने की वैसे क्या होता है, कि number of shares बढ़ जाते हैं, उसकी वैसे क्या होता है, कि number of customers हैं, बलब number of shareholders जो company की share खरीदना चाते हैं, उनकी तादाद बढ़ जाएगी, तो अगर company अपनी company में जादा-स-याद shareholders को attract करना चाती है, तो वो क्या कर सकती है, अपने existing shares की face value का क्या कर सक करती है, तो यह भी alteration of share capital का part है, अगर company ऐसा करती है, subdivision करती है, तो यह alteration of share capital के लाएगी और company को section 61 follow करना पड़ेगा, एक इसी का उल्टा होता है, consolidation, consolidation, मैंने लिग दिया है, यहाँ पर consolidation, इसका भी example बना दिया, यह कैसे है, जैसे same example माल लो company के 100 share है, at rupees 100 each, तो कितने क्यो अब इस 100 share को, पहले क्या करा दो पर वाल example में, 100 के 200 कर दिया थे, अब company कर रहे हैं, इस 100 share को 50 shares बना रहे हैं, लेकिन हम पहले एक share की face value 100 थी, हम हम एक share की face value 200 कर रहे हैं, तो 100 into में 100 अब भी 10 यार था, 50 share into में 200 अब भी 10 यार है, overall amount में company के amount में capital में फरक नहीं आया, लेकि हम हो जाएं, limited shareholder हो, अच्छे, wealthy shareholder जिन पर बहुत पैसा है, सिर्फ वही लिए ऐसा नहीं, हर बंदा मूधा कर company का shareholder बन जाए, अगर company ऐसा चाहती है, तो वो share का price बढ़ा देगी, वो share का price क्या कर देगी, बढ़ा देगी, तो यहाँ पर company ने क्या कर रहे है, अपने 100 shares को हर 2 share को merge करके एक बना दिया, तो इसलिए 100 के कितने होगा है, 50, तो अगर मानलो मेरे पास उस company के 10 share थे, 100 रुपे वाले, तो मेरे को 10 की जगा कितने हो जाएंगे, मेरे 5 share हो जाएंगे, 200 रुपे वाले, तो amount पहले भी 1000 था, 100 into में 10, 1000, अब 200 into में 5, 1000, तो amount आज भी 1000 face value 100 थी, अब 200 हो गई, तो पहले मेरे पर number of shares 10 थे, अब 5 हो गए है, तो मेरे number of shares reduce हो गए, लेकिन amount पे फरक नहीं आया, इसे हम बोलते है, consolidation जहां पर कमने ने 2 share को जोड़कर एक share बना दिया, तो 100 share है, तो इसका अब पहले 100 थे, तो अब कितने हो गए होंगे, 50, अगर 2 का क्या था, amount पहले भी 10 था, यहां भी 10 था, यहां भी 10 था, लेकिन face value घट गई थी, तो जगर company face value घटा देगी, तो number of shares बढ़ जाएंगे, जैसे हमने देखा कि 100 share थे 100 थे 100 रबेच वाले, company उसको 200 share बना दिया, 50 रबेच वाले, तो shares बढ़ गए, लेकिन face value घट गई, लेक इस वाले example में अगर हम देखेंगे, तो यहां पे भी ना तो capital बढ़ी है, ना capital घटी है, पहले भी 10 था, आज भी 10 था, आज भी 10 था, पहले इतनी था, आज भी इतनी है, लेकिन number of shares कम हो गए, face value बढ़ गई, पहले 100 share attributes थे और company ने 2 share को मर्च करके 1 share बना दिया, तो उसकी हम बोलते है, subdivision की, एक share को तोड़के 2 share बना दिया, पहले एक share 100 का था, उसे तोड़के 50-50 के 2 share बना दिया, यहां पे एक share 100 का था, 2 share 100 सो वाले जोड़के 1 बना दिया, दोस्तों का इसे हम बोलते है, consolidation, तो company consolidation कर रही है, subdivision कर रही है, और capital increase कर रही है, इसमें से कुछ भी क चीज को audit करने जा रहे हो कि उन्होंने alteration of share capital दंग से करी है नहीं करी तो इसके लिए मैं तुम्हारे को अची knowledge के लिए बतायता हूँ वहाँ पर company law में लिखा हुए कि जब भी कोई company alteration of share capital करेगी तो उसको ROC को एक form file करना होता है जिस form का नाम होता है SH7 form number है SH7 उसके 30 दिन के अंदर आपको ये form ROC को file करना होता है और section ये भी बोलता है कि जब भी कोई company alteration of share capital करना चाहती है तो उसको general meeting बरवातर ordinary resolution pass करवाना पड़ेगा shareholder से permission लेनी पड़ेगी प्लस उनके articles of association के अंदर भी ये power होनी ज़रूरी है आपको पता है company में दो चीज़े होती है एक होता है MOA एक होता है AOA MOA मतलब memorandum of association AOA मतलब article of association memorandum company के external rules होते है articles company के internal rules होते है तो law कहता है section 61 में ये लिखा हुआ है कि जो भी company alteration of share capital करना चाहती है पहली बात तो उसके AOA में power होनी चाहिए प्लस उसको ordinary resolution pass करना पड़ेगा general meeting में प्लस जब वो alteration कर देगा उसके 30 दिन के तर उनको ROC को एक form file करना पड़ेगा SH7 file करना पड़ेगा किसको 2 ROC कितना दिन में within 30 days of alteration file करना पड़ेगा तो अब ये basic basic बात हैं में क्या impact आना था वो आप में डाला था उन्होंने नहीं डाला था next अब आप company से reason पूछो कि भाई आपने alteration क्यों करी तो उसकी reasoning दो जैसे मैंने दुमार को बताया अगर company ने subdivision करा है तो उनसे reasoning पूछो subdivision कि आपने इसलिए करा है कि अप shareholders बढ़ाने चाते थे अगर company ने consolidation करा है तो अब उनसे पूछो कि आपने consolidation क्यों करा है कि आप shareholders घटाना चाते थे अगर company ने कैपिल बढ़ाही है तो अब पूछो कि अपने अपने capital क्यों बढ़ाही है SEE reasoning loan से next क्या voting percentage में कोई change तो नहीं आ गया आपने share capital इतनी तो नहीं घटा दी या बढ़ा दी कि voting percentage में change आया वो पूछो क्या company ने इसके लिए proper accounting entries pass की थी या नहीं की थी वो check करो तो ये सब क्या हो गया section 61 की requirement है जो आपको issue of bonus share section 63 ये company lock है और bonus share सब आपको मैंने बता दिया bonus share क्या होते हैं जब एक company अपने share holders को जब एक company अपने existing share holders को free of cost shares issue करती है shares issue करती है तो उसका हम bonus issue बोलते हैं और bonus issue करना है कि कई तरीके होते हैं माल लो company scheme निकालती है कि every two share पे हम one bonus share देंगे हम one bonus share देंगे तो इसका मतलब क्या है अगर माल लो कोई company X limited उसने scheme निकाली कि हम हर दो share पे एक bonus share देंगे free of cost तो इसका मतलब यह होगा अगर माल लो कोई mister A है उसके पास 10 shares है तो उसको plus में क्या मिल जाएंगे पांच bonus share मिल जाएंगे हर दो पे एक है तो दस पे कितने हो गए पांच माल लो अगर कोई mister X नाम का बंदा है या माल लो mister B नाम का बंदा है उसके पास उस company के 50 shares अलड़ी है तो उसको 25 shares क्या मिल जाएंगे bonus वले मिल जाएंगे free of cost तो यह होता है bonus issue अच्छा इसके लिए company law कहता है कि अगर आपको bonus shares issue करने है तो आप share order से पैसा तो नहीं ले रहे लेकिन company अपने पास से पे करती है उसके लिए वो पैसा देती है CRR से capital redemption reserve account से पैसा निकालती है bonus share देने के कई तीन रास्ते होते है मेल जा तो आप CRR का पैसा यूज कर लो capital redemption reserve CRR की फुल्वन क्या होती है capital redemption reserve company के पास capital redemption reserve के अंदर पैसा पढ़ा हुआ है आप उस वाले पैसे से bonus share इशू कर सकते हो आप चाहो तो free reserve से bonus इशू कर सकते हो आप चाहो तो securities premium account के पैसे से भी bonus share इशू कर सकते हो इन तीन जगाओं से बोनस shares के पैसे से आप shareholder से पैसा दो ने ले ले लेकिन company अपने पास से बेकरती है तो पैसा इन तीन जगाओं पेसे निकाल कर दे सकती है bonus share का पैसा लेकिन law कहता है कि आपको revaluation reserve से पैसा निकालना allowed नहीं है I hope आप revaluation reserve समझते होगे example लेके बात करते हैं एक company की land है जो उन्होंने 100 करोडर रपे की खरीदी थी year 2000 में एक company ने year 2000 के ने था 100 करोडर रपे की land खरीजी थी मानलो अभी current year 2024 चल रहा है और मानलो आज में उस land की current value 500 करोड है तो company को क्या लग रहा है हो कि हमारा 400 करोडर रपे का फायदा हो गया कि 100 की खरीजी थी आज 500 की हो गयी तो मतलब कितने का increment हो गया अपनी property की तो आपको लग रहा है कि इतना profit हो गया है हो सकता है लेकिन हुआ थोड़ी है वो तो तब तक नहीं होगा जब तक आप उस land को बेचोगे नी तो ऐसे reserves को हम बोलते है revolution reserves की आपने revenue करा है और उसके base पर reserve बना लिया तो यह वो पैसा जो भी तक आपके पास आया ही नी आ सकता था अगर आप उस land को बेच दोगे तो अगर आपने कोई land सन 2000 में खरीदी थी 100 करोड़ की अगर आज वो 500 करोड़ की हो गए तो 400 करोड़ की बेच दी वो पैसा आ गया आपके पास अब आप उस पैसे को यूज कर रहे हो वो अलग बात होती है लेकिन यहाँ पर यह पैसा आपके पास आया नहीं है आ सकता था लेकिन आया नहीं है अगर यह पैसा आ सकता था और आया नहीं है तो आपने इस 400 करोड़ रपे की reserve बना दी है revolution reserve और आप आप यह सोचे हो कि इस पैसे को bonus share में बाढ़ देते हैं तो तुम्हारे पास पैसा ही नहीं यह तो fake reserves है तो आप इसको bonus share में बाढ़ो कि ऐसे तो law कहता है devaluation reserves से bonus issue बाढ़ना allowed नहीं है जो actual आपके बास reserves पढ़े में है free reserve में जो पैसा पढ़ा है capital reserve में जो पैसा पढ़ा अगर आप उस पैसे से bonus shares share holders को free of cost बाढ़ना चाहते हैं बाढ़ दो लेकिन devaluation reserves में तो पैसा होता ही नहीं है तो आपने devaluy करवा ही है और आपको लग रहा है कि आ सकता आया तो ही नहीं तो ऐसे पैसे को आप ऐसे reserves के पैसे को आप bonus share में नहीं बाटो के वालाओ दिनी है और next महां पर यह भी लिखा हुए कि जब भी कोई कमणी bonus share issue करेगी तो articles में power होनी चाहिए section 63 में लिखा हुआ है plus उनको ordinary resolution भी pass करवाना पड़ेगा shareholders से plus उनको board meeting में board resolution भी pass करवाना पड़ेगा पहले board meeting होगी पहले director से permission ली जाएगी हमारी company bonus share देना चाहती है पहले director से लाओ करेंगे board resolution पास करागे फिर shareholders की meeting बलवाई जाएगी general meeting और उसके अंदर ordinary resolution को pass करवाई जाएगा उसके बाद ही क्या होगा bonus shares बटेंगे तो इसका लग कई चाहरी चीज़े देखनी पड़ेंगी कि AOA में power है या नहीं है board meeting में BR pass हुआ था नहीं हुआ था OR pass हुआ था नहीं हुआ था क्या company revaluation deserves से तो bonus share नहीं बाद रही और bonus shares हमेशा fully paid up shareholders को मिलते हैं और bonus shares हमेशा fully paid up होने चाहिए एक तो जो company bonus shares दे रही हो fully paid up होने चाहिए दूसरा आप free of course दे लिए कि उसके payment company तो अपने end से करी जाती तो fully paid up होने चाहिए और जिनको दिये जा रहे हैं bonus shares वो उन्हीं को मिलते हैं जिनके पास fully paid up shares company के पहले से हैं तो वो सब चीजे भी चेक करनी पड़ेंगे जिनके पास fully paid up shares से पहले से company के उन्हीं को fully paid up shares मिलेंगे next कोई भी company revaluation of assets से bonus share issue नहीं करेगी यह आपको पहले से पता है किसी भी company ने पहले से payment of interest में default ना कर रखो देखो ना तुम share holders को free of course share बाट रहे हो और creditors से तुमने loan रखा तुम उनका पैसा time पर चुका आनी रहे तो ऐसी अरकत नहीं होनी चीए तुमने कोई statutory dues अगर income tax department को कोई पैसा देना था क्या company नो उनको fully paid up में convert किया या नहीं किया और next कोई भी company check whether the bonus share shall not be issued in lieu of dividend यू का मतलब होते है क्ये बदले देखो dividend अलगशा देखो dividend भी company के बास जब sufficient profits होते हैं कम भी तब देती है bonus shares भी जब company के बास sufficient profits होते हैं कभी तब ही देती है लेकिन फरक यह कि law कहता है कभी भी dividend के पैसे से आप bonus share नहीं दोगे मतलब क्या है सुनना देखो तुम्हारे पास 100 crore का profit हुआ तुमने पहले से decide कर लिया कि भी मैं 50 crore का bonus share दूगा 50 crore का dividend दूगा that is fine लेकिन तुमने पहले dividend declare कर दिया कि हम 100 crore का देंगे और बात में बोल रहे है नहीं नहीं सौरी सौरी हम तो dividend 100 crore का देंगे हम खाली 50 का देंगे 50 का तुम्हारे को bonus share देंगे law कहता है वो चीज अलाओड नहीं है dividend के पैसे से bonus share नहीं दोगे तो आपको पहले से decide कर लो कि आपको कहीं से भी यह नहीं कहीं और लोक कहीं से भी नहीं कहारा कि आप डूनस share मत दो बस law से भी यह कहारा है आप आपका बोनस शेर इसू करें और आप उनका बॉन शेर करने जा रहे हो अब यह स्क्रीड रही है यह buyback का है अब यह क्या देखते हैं आगे क्या बोलता है purchase of company, power of company to purchase its own security, own security का लोगता है company अपने ही share market से वापिस खरीद रही है, तो इसे हम मैंने क्या बोला है, इसे हम क्या बोलते है buyback, तो ले दे कि आपको company law में section 68 है buyback का, वैसे 68, 69, 70, 3 section होती है, जो साथ में पढ़े ज buyback के लिए company law में requirement किया है, तो company law में requirement है, पहले बात है, जब भी company buyback करेगी तो articles में power होनी ज़रूरी है, अगर articles में power नहीं है तो पहले articles को alter करो, अपने company के articles office association को alter करो, उसके अंदर power ढालो, uh के बाद은 buyback करना, तो articles में power होनी जरूरी है, पहली बात तो इसको हम बोलते है AOA में power होनी चीए अच्छा buyback भी दो तरीके के होते हैं एक होता है छोटा buyback एक होता है बड़ा buyback buyback भी दो होते हैं एक होता है small buyback ये कब तक का होता है अगर company up to 10% of paid up equity capital plus free reserves तक का buyback कर रही है तो board resolution पास करवाना पड़ता है then board resolution is required is required और अगर company बड़ा buyback कर रही है इसको हम big buyback ये large buyback बोलते हैं बड़ा buyback कर रही है तो उसकी requirement अलग है बड़े का मतलब क्या होता है 10% से यादा लेकिन 25% तक 25% यादा तो loud ही नहीं है अगर company 25% of paid up capital अच्छे यहाँ पर word बड़ा important है paid up capital अच्छे जब मैं बोलका paid up capital तो उसमें equity भी आ गई plus preference भी आ गई दोनो plus free reserves तक का buyback कर रही है तो आपको general meeting में special resolution पास करवाना पड़ता है then special resolution is required वहाँ पर company नौ में लिखा हुआ है then आपको क्या पास करवाना पड़ेगा special resolution पास करवाना पड़ेगा तो अगर मैं तुम्हारा को knowledge के लिए बता हूँ तो ऐसे example लेके बात कर लेते हैं मानलो एक company है X limited मानलो इसकी paid up equity capital है 200 करोड मानलो इस company की paid up preference capital है 100 करोड और मानलो इस company के free reserves है 200 करोड के तो वो कहता है अगर company 10% 10% किसका बोल रहा है of paid up equity preference की बात नहीं हो रही plus free reserves तक का buy back करना चाहती है तो इसका लेके 10% paid up equity कितना हो गया तो paid up equity है 100 करोड की नहीं 200 करोड की तो यह हो गया हमारा 10% of 200 करोड plus 200 करोड freeze up भी 200 करोड की है तो 400 करोड हो गया तो 400 करोड का 10% तो यह हो गया हमारा 10% of 400 करोड और यह कितना निकल कर आएगा हमारा 40 करोड तो अगर company इतने amount तक का buy back करना चाहती है अगर company इस amount तक का buy back करना चाहती है अगर company 40 करोड तक का buy back करना चाहती है then board resolution is required then board resolution is required company को board meeting में board resolution पास करवाना पड़ेगा लेकिन अगर company 25% of किसका अब यहाँ पर सारी चीज़े गवर हो रही है paid up capital अच्छा जब मैं बोलो paid up capital यहाँ पर equity values नहीं कर रहा है तो equity preference दोनों आगई plus free reserves तक का buyback करना चाहती है तो company को क्या करना पड़ेगा अच्छा पास करना पड़ेगा तो अब इसमें सारी चीज़े जोड़ दो equity भी preference भी और वो भी तो 500 करोड हो गया तो हम 25% किसका लेंगे of 200 करोड यह आपका equity वाला amount हो गया plus 100 करोड यह आपका preference वाला amount हो गया plus 200 करोड यह आपका free reserve वाल amount हो गया तो यह हो गया हमारा 25% of 500 करोड तो यह हमारा निकल कर आगया कितना 25% 125 करोड तो अगर company इतने amount तक का अगर 87 करोड पे तक का buyback करना चाहती है इतने amount तक का buyback करना चाहती है तो उस case के अंदर company को special resolution pass कराना पड़ेगा वहाँ पे लिखा हुआ है plus एक चीज और लिखी हुई है कभी भी same पैसे से buyback नहीं होगा अच्छा देखो buyback करने के दो रास्ते हैं या तो freeze up से पैसा निकाल लो mainly या आप new shares issue करके पैसा निकाल लो लेकिन ध्यान ये रखना है पैसा वहाँ से लिखा अगर आपको buyback करने तो आपको पैसे shares खरीद रहे हो ना तो आपको इधर से share खरीद रहे तो उनको पैसा देना पड़ेगा तो पैसा कहां से आएगा या तो आपके freeze up में security से buyback allowed नहीं है का मतलब क्या है मैं समझाता हूँ मालो अगर आप equity shares issue कर example लेके बात करते हैं देखो buyback ना बहुत सा literature गलस सिखाते हैं बहुत सा literature यह सिखाते हैं कि buyback खली equity shares का होता है preference shares का नहीं होता है preference shares का तो redemption होता है बहुत सारों के accounts ले literature सिखाते हैं that is totally wrong preference shares पे दो रास्ते company preference का भी buyback कर सकती है equity का भी buyback कर सकती है but बस फरक इतना है कि buyback is a voluntary concept company अपनी मर्जी से करती है and redemption is a mandatory concept redemption तो company कोई भी company preference share issue करती है तो as per section 55 company लोग के 20 साल में preference share redeem करना ही पड़ते है 20 साल में preference share holders की payment उनको देनी ही पड़ती है वापिस तो मैं कह सकता हूँ कि redemption जो होता है वो mandatory concept होता है redemption खाली preference shares का होता है equity shares का नहीं होता तो इसलिए accounts वाले टिचर गलत सिखातेते हैं कि equity shares का buyback होता है redemption नहीं होता preference shares का redemption होता है buyback नहीं होता पहरी, Redemption is a mandatory concept. Redemption तो करना ही पड़ेगा, Repayment तो करना ही पड़ेगी 20 साल के अंतर Preference Shares की. लेकिन buyback is a voluntary concept, company की मर्जी होती है, company buyback करना चाहती है, करें नहीं करना चाहती है, नहीं करना चाहती है, नहीं करना चाहती है, तो मैंने बोला buyback करने के लिए आपको पैसे चाहिए ना, आप share अपने वापिस खरीद रहे हो, तो एक तरीका होते हैं कि आप क्या freeze up में पैसा प buyback कर रहे हो, तो उसके लिए आप 25 क्रोड के नए equity share issue नहीं करोगे, समझागे ना, एक तरफ आप equity buyback कर रहे हो, दूसरे तरफ नए equity share issue कर रहे हो, तो logic क्या हुआ equity buyback करने का पहले वाली rent देते, तो law कहता है, equity के पैसे से equity का buyback नहीं होगा, preference के पैसे से preference का buyback नहीं होगा equity के पैसे से preference का buyback हो सकता है, preference के पैसे से equity का buyback हो सकता है, बात समझा रही है, लेकिन equity के पैसे से equity का buyback नहीं होगा, preference के पैसे से preference का buyback नहीं होगा, इसे हम बोलते है same kind of security, इसका मतलब ये, कि अगर मैं मेरे पास, मानलो, free reserve में पैसा नहीं है, और मानलो, मैं 25 क्रोड रप के equity share buyback करना चाहता हूँ तो मैंने क्या बोला आप buyback करने के लिए आपको पैसा लाने के तरीके क्या है या तो आप free reserve से पैसा ले आओ या आप new share शेशु करके पैसा ले आओ तो अगर आप 25 क्रोड के equity share buyback कर रहे तो आप बदले में 25 क्रोड के नए परेफ्रेशन जयर शेशु निकर सकते हैं 25 क्रोड के नई equity share रिशु कर सकते हैं equity वाले शेशु करकेज़ पैसा आएगा वहांसे आप preference का buyback कर देरा है तो ले देके equity share रिशु करके equity का buyback नosis करें isolated से equity share issue करें यहां से पैसा आये उस से पुराने वाले equity share के shares खरीद लिये buyback कर लिये इसा नहीं करोगे लेकिन equity के पैसे से general buyback नहीं होगा लेकिन equity के पैसे से preference के बाइबेग हो सकते है और law बोलता है कि एक बया अगर अखने buyback कर लिया तो उसके within 7 days में आपको क्या करना पड़ता है shares को extinguish करना होता है destroy करना होता है extinguish करना होता है destroy करना होता है extinguish करना होता है extinguish करना होता है destroy कर देते हैं आग लगा देते हैं क्योंकि company उतने shares को खतम करना चाहती है रिकॉर्ड में company अपनी overall capital को balance कर रही है buyback में buyback का objective क्या होता है making the capital of the company from over capitalized to balance capitalized company अपनी capital को over से balance पर लेकर आ रही है इसलिए buyback कर रही है तो जितने share market में जो उनको खरीदे हैं उनको वो खतम कर देगी आग लगा देगी और अगर वो electronic form में share से dmat form में थे तो उनको dmat entry से cut वा दिया जाएगा जड़ा पढ़ना तो पहले तो पहले चेकर जाएगा next चेकर जाएगा board meeting प्रॉपर होई थी और sr pass हुआ था या नहीं हुआ था अच्छा sr कब कब pass हो अब आपको पता है अगर 10% तक का buyback नहीं है तो आपको खरी vr से काम चल जाएगा board resolution से काम चल जाएगा और नीचे बोलता है कि कभी भी same kind of shares के पैसे से buyback नियुगा अपको इब आप पता है अगर buyback करना है तो same kind के पैसे से नहीं होग अब आपको पता है equity के तो पैसे से preference का buyback नियूगा प्रेफरेंस के पैसे से प्रेफरेंस के कभी नहीं होगा उल्टे शेयर से बाइबेक कर सकते हैं मतलब मेरे पास अगर मैं को एकुटी बाइबेक करनी है और मेरे पर फ्री जब में पैसा नहीं है तो मैं प्रेफरेंस शेयर रिशू कर दूँगा आपको 25% तक का buyback करना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, वो आपको पता ही है, और कहरा, after buyback, आपकी जो debt equity ratio है, वो कभी भी, आपकी company का debt, वो आपकी equity के twice से यादा नहीं होना चाहिए, मालनों कर आपकी equity ए 100 करोड है, तो after buyback आपका debt का amount है, वो 200 करोड से यादा नहीं ह credit of shares का होगा, आपकी कमने listate है, आपको savvy के lobby follow करने पड़ेंगे, और कह रहा है, एक बार अगर आपने buyback कर लिया, तो आप अगले एक साल तक नया buyback लेकर नहीं आ सकता है, आपको कम से कम एक साल का wait करना पड़ेगा, और कह रहा है, buyback का पैसा आप कहां से निकाल सकते हो, freeze करना बढ़ेगा, बहुत सारी बाद लिखिए, तो अगर आप देखो, तो मैंने point पड़े नहीं है, जिसको law clear होगा, उसको इस सारे points automatic clear हो जाएंगे, आपको 8-10 points याद करने है, तो automatic हता है, audit of debentures ते इतना खास है नहीं, इसको ignore कर दो, statutory order, internal order में क्या फरकोते हैं, मैंने पहले हैं, आपको starting में पहले chapter में, अब हम audit of inventories से पढ़ेंगे, यह क्या है, यह देखते हैं, क्या है, तो guys, अब हम अपना next topic कर रहें, जिसका नाम है audit and assurance of standards, अब हम इन्वेंटरी का audit करने जा रहे हैं, जब मैं बोलू inventories, तो inventories का मतलब होता है, tangible property, tangible property का मतलब होता है, जिसको आप देख सकते हो, छू सकते हो, उसे हम बोलते है, inventory, अचा यह tangible property, movable भी हो सकती है, immovable भी हो सकती है, movable property भी हो सकती है, और immovable property भी हो सकती है, बहुत स क्यों नहीं तुम्हें example लेकं समझना तुम्हें बताता हूं, माझनो मैं car का dealer हूं, माझनो मैं car dealer हूं, तो car dealer वाले के लिए जो cars है, वो क्या है, inventory, अगर माझनो मैं electronic appliances बेचता हूं, like AC fridge वगेरा वगेरा तो मेरे लिए ये सब क्या है inventory लेकिन अगर मैं ये सब चीज़े बेचता हूँ और मालो मैं readymade garment बेचता हूँ example लेके बात करते है तो मेरे लिए readymade garment क्या है inventory तो मेरे लिए ये सब inventory है लेकिन अगर मेरे जैसा बंदा land ये सब inventory है तो ये सब मेरे लिए हो गए current assets ये सब मेरे लिए क्या हो गए जो inventory होती है वो किसमें आती है current assets में लेकिन जो मेरे लिए land और building है अगर मैं land building ये सब मेरे पास है हर एक company जब business कर रही है तो उस पर land building भी होगी तो ये वाई की fix asset में ये current asset में नहीं आती है किसमें आती है fix asset में क्योंकि land building किसका part है fix asset का लेकिन on the other hand मैं example लेके बात कर रहा हूं मालो मैं हूँ ही real estate agent मालो मारी real estate company है है ये हमारी construction company है तो अब हम लोगों के लिए तो जो ये plots हैं है ना buildings है flats है shops है ये सब हमारे लिए क्या होंगी inventory हमारे लिए fix asset में थोड़ी आएगा हमारे लिए तो inventory में आएगा क्योंकि हम तो इसको रोज बेचेंगे हमारे लिए तो stock in trade हो जाएगा हमारे लिए तो क्या हो जाएगा इस सब stock in trade और stock in trade किसके अंदर आता है current assets में आता है land building किसी के लिए fixed asset है और किसी के लिए current asset है stock in trade किसका पार्ट है current asset का पार्ट है तो आपको मेरी बात पढ़ने पढ़ रही है मैं कहना कह चाहरा हूँ मैं यह कहना चाहरा हूँ कि जब हम बोले inventory तो inventory को दिमाग में हमत बिठा ले ना कि हम छोटा मोटा stock चेक करने जा रहे हैं तो वह inventory होगा inventory कोई भी tangible property होती है वो movable भी हो सकती है movable भी हो सकती है और अगर हम उसे बेच थोड़ी नहीं है वो तो हम अपने assets है जिसके अंदर हम रहते हैं काम करते हैं जिस अगर हमारी पास land है बहुत बड़ी उसके अपना stock maintain करते है तो land हमारे लिए fixed asset है लेकिन on the other hand अगर हम dealer email property के हैं हम real estate agent है real estate company है हमारी construction company है तो हम लोग तो क्या करते होंगे plots, building plots, flats, shops यह सब बेचते होंगे तो हमारे लिए तो यही सब inventory हो जाएगी यह सब हमारे लिए stock in trade हो जाएगा हमारे current asset में आ जाएगा करते हो जो कि ordinary course of business में हम sale करते हैं या just production करवाकर complete होने के बाहर बेचते हैं है इस सब कुछ इसके अंदर आता है और कहारा inventory जो है significant portion होता है total assets का अच्छा जब हम बोले total assets, total assets में fixed assets भी आते हैं और current assets भी आते हैं और intangible assets भी आते हैं अगर आपको पता हो तो patent, copyright, goodwill उन्हें हम बोलते हैं intangible assets जिन्हें हम देख नहीं सकते हैं छू नहीं सकते हैं वो भी आते हैं तो total assets में बहुत बड़ा portion कहता कि इसका होता है inventory का होता है और कहरा inventory जनली हर किसी के पास होती है भले आप manufacturing unit हो या service sector provider बली unit हो अच्छा service वालों भी inventory होती है बिल्कुल होती है अच्छा example लेके बात करूं मैं तुम्हारे से तो service sector के साब से बात करते हैं मानलो हम लोग car का showroom है हमारे पास car service center हम लोग कारों की service करते हैं तो कहने को हम कारों की service करें लिकिन inventory हमारे पास भी होती है कौन से inventory जो लोग car repair करवाने आए हमारे पास car की service करवाने आए तो इस इंतर जो spare part खराब होगा हम लोग उनको fit करके देते हैं हम लोग पहले से stock maintain करते हैं inventory कहारे कई बास susceptible का मतलब होता है doubt होता है कि हमारे को यह भी लगता है कि वह obsolete होजएगी spoil होजएगी बेकार होजएगी तो इसलिए हमारे को कोशिश करने चाहिए कि जो slow moving वाली जो में लगता है कम बिकेगी कि इसको कम रखो stock में ज्यादा है कि उसको ज़्यादा रखो stock में क्यारे inventories movable nature की भी हो सकती है है और कुछ cases में इंवेबल नेचर की भी inventory हो सकती है example अगर आप entity रियल estate में deal करती है अगर कोई company real estate में deal करती है तो उनके लिए जो inventory होगी वो immol property होगी कहारा कही बार ऐसा होता है कि सारी inventory एक ही जगा पर है और कही बार ऐसा होता है inventory आपने different locations पर अलग-अलग warehouses में रखी हुई है कही बार ऐसा भी होता है कि inventory की जो individual value है वो significant नहीं है लेकिन जब सबको जोड़ देंगे तो बहुत बड़ी value है जैसे example लेके बात करते है तुम लोग toffee खाने रहते हैं दुकान पर एक रुबे की वो एक toffee की एक रुबे की value लेकिन पूरा jar है अगर वो 300 रुबे का jar है तो jar की value है लेकिन बल्क में stock में बहुत ज़्यादा value रखती है तो कह रहा है उसका ध्यान रखना पड़ता है कई बर हमारे को यह भी check करना पड़ता है audit करते है वक्त कि हम लोग ने जब audit करने का inventory तो उसकी physical condition कैसी थी next हमारे को यह भी देखना पड़ता है कि इसमें कई बार ऐसा होता है कि inventory ने दिखा रख्था है कि हमारे पास इतनी inventory पड़ी है इतनी jewelry है मालब jewler हो अब आपने बोला हमारे पास इतने तोला सोना पड़ा हुए लेकिन वह सोना असली भी है या नहीं है उसके लिए हमारे को कई बार ऐसा भी होता है कि third party की opinion लेन पर थे एक्सपर्ट की opinion लेन पर थे एक्जामपल लिका है in case of jewelry तो कई बार आप auditor हो लेकिन आपको उस field की समझी नहीं आप जिस inventory को audit करने को आपको पता ही नहीं कि वह जैन्वन है और आप check भी नहीं कर सकते तो कई बार आपको उस field क expert को hire करना पड़ता है जो speed के बारे में बता सके तो एक खतम होगे audit inventory तो आप क्या कैशी यह देखोगे आप यह देखोगे कि पहली बात तो कि यह fast moving वाली है यह normal वाली है कि खराब हो सकते है नहीं तो खराब होने वाली शीज़ है तो आप उनको बोलो कि फिर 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 next आप यह देखो कि फैक्टरी की सच जितनी भी inventory है वह एक ही जगह पढ़ी है different location पर पढ़ी है next आप यह देखो कि उसकी inventory की value individually कितनी है और overall में कितनी है ताकि उससे आपको audit करते पक्त आइडिया हो सके कि अगर value बहुत ज़्यादा है उनकी aggregate में तो company एक जगह पे stock maintain ना करें ताकि कल को अगर आग लगजे तो पते चले पूरे निफसान हुझा है अलग लगजे का maintain करें next उनकी physical condition कैसी अब company ने बोला जिए हमारे पर करूड और पे का stock है लेकिन साला physically साला destroy पढ़ा हुआ है क्या है उसकी valuation कैसे लगेगी तो आप किसी expert को higher कर सकते हैं और next कह रहा है audit and assurance related to audit of fixed assets अब यहां fixed assets अब आपको पता ही है इसको मशौड में PPE बोलते है plant property equipment और जब आप किसी entity को audit करने जाओ तो जब आप उसको audit करो तो साथ में यह भी देखो कि उन्होंने revise AS AS का मतलब है accounting standards जो बनता है पुरा proper वो follow करा या नहीं करा क्योंकि इसके लिए accounting standards है कि आपको ये वाला AS follow करना है आपको ये PPE इसकी accounting इस तरीके जिखाने के उस तरीके से maintain हुए नहीं कि आप proper उनके बास जो assets है उसमें से fixed assets में कितने पैसा उनका है जो इस पर rental आ रहा है औ और कितने ऐसे जो खुद यूज़ कर रहे हैं अपने purpose के लिए जाकर चेक करो और कितने fix assets उनके पैसे जो इसको कई सालों से यूज़ कर रहे हैं वह उसको ये सब चीज़ा कर चेक करो ये खतम हो गया अब आता है audit of education institutions अच्छा आता है na education educational institutions कोन हो गये example schools colleges वगेरा वगेरा और आपको पता होगा India मेरे जो schools और colleges बनते हैं वो trust की form में बनते हैं जद अतार किस form में बनते हैं trust की form में और जो उस schools को control करते हैं wszyscy कोन होते हैं trustees सुना होगा नं हमारे school ने trustees थे तो trust कौन होती है, trust एक संस्था होती है, जो एक लोगों को, इनका main name जो होता है न, वो profit तो होता है, बहुत सारे school तो social welfare के लिए बंगते हैं, लेकिन आपका, इनका main name pure profit नहीं होता, जैसे public school भी है, तो वो खाली pure profit नहीं कर सकते, उनको आपको पता होगा, आजकल public school के लिए black change lines हैं, कि आपको कुछ percent seats, poor section के people के लिए रखनी पड़ेगी, poor people के लिए रखनी पड़ेगी, गरीब बच्चों के लिए रखनी पड़ेगी कुछ परसंट सीट्स वो अलग-लग क्राइटीरिया बताया हुआ अलग-लग स्टेट्स के अंदर कि 10 परसंट सीट है 15 परसंट सीट है आपको गरीब बच्चों के लिए रखनी पड़ेगी तो मेरे कहने की सैंस यह है कि इंडिया में वैसे तो एजुकेशनल इंस्टूशन प्रॉफिटेबल वाले भी है, पॉब्लिक स्कूल भी है, सरकारी स्कूल भी है और सारे ही ट्रस्ट की फॉर्म में बनते हैं, लेकिन समन्ने वाली चीज यह है समन्ने वाली चीज है कि सारे स्कूल जो ट्रस्ट की फॉर्म में बनते हैं इंडिया के अंदर उसमें ध्यान देने वाली चीज है कि ऐसा नहीं कि वह प्योर्ली प्रॉफिट के लिए बनेंगे या तो पूरा सोशल वेलफिर के लिए होंगे और अगर फ्रॉफिट के लिए हाई बे तो प्योर्ली नहीं हो सकते हैं उसमें कुछ पर्ण सीटे सरकार की गाइडलाइन होती कि आप वो ग्रीब बच्चों के लिए लखनी पड़ती है 1922 तो दिली निवस्टी के जो भी लॉज है वो उस एक्ट में बताएं में है तो कहा रहा है कि अगर आप किसी स्कूल का या किसी एडुकेशन इस्ट करने का है तो पहले तो यह चेक करो कि वो ट्रॉस्ट के एक्ट चल रहे हैं या उनका खुद का एक्ट है और खुद का ए रहे हैं वो कैसे चलेंगी जैसे कमपनी के केस में bit वो होता है ना कि moa में company को चलाना कैसे उसके rules लिखे होते हैं सेम ऐसे स्कूल के कीस के अंदर एडुकेशन इसां कीस में trust deed होती है तो ऑसके अनर स्कूल कैसे चलेगा स्कूल के trust is कोन को होंगे सारी चीजे स्कूल को कितना मिलेगा, school के trustees की meeting कब कब होगी साल के अंदर, सारे चीजे उपर से level लेकर lower level तक hierarchy क्या होगी, वो सारी चीजे बच्चों का passing criteria क्या रखेंगे, वो सारी चीजे trust deed में लिखती होती है, तो आपको जाके असल तो वो पढ़ लो, तो आपको उसका idea अजया का audit करने से पहले जितने भी जो speak जितने भी स्कूल मीटी होते हैं, तो स्कूल याइक होता है, इसको लोगा चिला रहे हैं, वो स्कूल चेला रहे हैं जो इतनी भी meeting होती है साल के अंदर trustees वोगयरा की, तो वो धंकसो के minutes बन रहे हैं नहीं बन रहे हैं. next, अब school वाले कह रहे हैं कि जी, school की जो balance sheet बनी, उसके अंदर लिखा रहे हैं कि हमने इतने बच्चों से fees collect करी, इतने बच्चों का वो था, इतना पैसा collect हुआ, तो अब जाके, इस school वाले जो बोल रहे हैं कि हमने इतनी fees collect करी, उसको class के attendance register होते हैं उससे maintain कर लो, मालनो school वा मंगवालो, उससे calculate कर लो, आपको total माईडिया हो जाएगा, कि अगर ये 500 balance sheet में दिखा रहे हैं कि actual में 500 ही हैं, ये पता चले बच्चे जादा दिखा कम रहे हैं, ताकि tax कम पे करना पड़े, तो उनसे और उनकी monthly fees कितनी collect होते हैं, उसकी receipt मंगा लो, है ना, ये सब चेक कर कर लो, उनके students के नाम चेक कर लो, उनके roll number चेक कर लो, उनसे कितनी fees collect हो रही है, ये चेक कर लो, उससे पता लग जाएगा, है ना, और उनकी जितनी fees आई है, उसमें cash collection कितनी है, और bank में entry कितनी आई है, वो सब verify कर लो, वह जाकर, और चीज़े चेक करनी है, तो जैसे building fund के नाम से पैसा ले लेते हैं, लेकिन साला building में लगाते कुछ नहीं है, तो वह building fund के नाम पे पैसा मांग रहे हैं, अगर उन्होंने वो, वैसे तो वो cash में लेते हैं, उसे चाही तो आप उसे verify करी नहीं सकते, लेकिन वह यही कह रहा है, कि अगर उन्होंने पैसा bank account में वैरिफाई कर लो, और यह चेक करो कि कितने free studentship वाले बच्चे हैं, concession वाले, मैंने बोला ना, कि सारे schools, जितने बड़े public schools हैं, उनके लिए mandatory हैं, कि उन्हें कुछ percent seats, गरीब बच्चों के लिखनी पड़ते हैं, तो आप जाके verify करो, पता लग वालो, class में जाके survey कर वालो कि कितने बच्चे इस class में free पड़ रहे हैं, हाथ खड़े कर वालो, और overall से calculate कर लो कि कितने बच्चे free पड़ रहे हैं, इतने बच्चों के लिए free seat दी भी यह नहीं दी, कही बार ऐसा होता है कि दिखाने के लिए free seat बोलते हैं, लेकि free seat देते नहीं है, next, कितने बच्चे बच्चे से late आते हैं, उनसे late fees ली जाती है, कोई बच्चे छुटी होते हैं, उनके absent की fees ली जाती है, तो वो कितने कलेक्ट हुई, उसकी details निकालो, जितने बच्चे school के, college के hostels में रहे हैं, उनकी details निकालो, और आपको पता हो कि जब आप school college में admission लेते हो, तो आपको कु कितने पीस आ रही है, कितने बच्चे हैं, उनको class से जाके verify कर लो, class register से मेंडे verify कर लो, उनसे attendance की पीस कितने ली जा रही है, को चोरी तो होगी, इसमें बहुत सरी चीज़े हैं, जो पकड़ में नहीं आ सकती है, जैसे building fund के नाम पर पैसा लिया था, वो पकड़ में नहीं यह आपको audit of education शुरु खता मागे, अब आता audit of hospitals, अब यह क्या है, यह देखो, next आता audit of hospital, देखो guys, इसका भी same concept होता, school की तरह, इंडिया में जो hospitals होते हैं, वो भी trust की form में ही बनते हैं, या फिर आजकल companies की form में भी बनने लगे हैं, जो बड़े-बड़े private hospital है, वो तो companies की खूँआ हैं, लेकिन नॉरमली जो हस्पिटल बनते हैं, वो trust की form में बनते हैं, जो सरकारी hospital होते हैं, वो तो बनती हैं, और जो एक के लिए बनते हैं, वो डनती है तो अगर आप किसी hospital को audit करने जा रहे हो, अचाही तो MOA होते हैं, इसी का दूसरा नाम होता है charter, इसको दूसरा हम charter भी बोलते हैं, कि charter का मतलब होता है, वो document शहां पर rules regulation लिखी जाती है, तो कहारा है, सबसे पहले तो आप यह जाकर चेक करो किसी hospital को audit करने जा रहे हो, कि कौन से, जो hospital के senior level directors होते हैं, hospital भी तो company की form में, trust की form में चले हैं, या तो महां पर trustees होंगे, या directors होंगे top level पे, ज्यादातर वो doctors ही होते हैं, उनको स्कोप दिया जाता है, तो उनकी responsibility कि कि किस को क्या काम दिया हो, वो check करो, next आप जाकर उस hospital किस तरीके से work करेगा, तो बैट होसpital कैसे चलेगा, hospital में कितने directors हैं, उनका नाम क्या क्या है, hospital में कितनी capital लगी होई है, कितने funds रहा है, वो चल रहा है, ए रहना, hospital किस किस, आप सारष वार हास्पिकल ची करते हैं आपको ये देखना पड़ा हैfed हो कि अनके पतुरत से पता लग जागा एक और सखोप क्या है कि वो किस चिट में डील करते हैं अब जाकर चेक करो कि उनका internal control system कैसा वो कैसे अपने आपको manage कर रहे है timing क्या है hospital का next वो पेशेंट से जो पैसे ले रहे हैं क्या वो उसकी proper billing काट रहे हैं नहीं काट रहे हैं क्या वो कर्षाइच में पैसे तो निकलेक्ट कर रहे हैं है और वो जो पैसे चार्ज रहे हैं नहीं है next अब अब पेशेंट से भी पोछ सकते हो का था बीच बीच में क्या करो तो वो लोग hospital पहले क्या करते थे? बिल बना, service प्रोवाइड करते थे 2 लाग की, customer को बोलते थे 1 लाग का बिल बनेगा, 1 लाग का बिल नी बनेगा, 1 लाग को cash में देरें पढ़ेंगे तो आप यह check कर लो, copy of bills है, vouch कर लो, patient को पकड़ लो, कि भाई, तुम्हार को बिल अगरा दिया, वो proper है या नहीं है, है ना, और hospital वालो पे इतना पैसा होता है, तो अगर अपने पैसे को किसी अलग जगा पे इंवेस्ट करा हुआ है, जैसे hospitals पे बहुत पैसा होता है, तो hospital व बहुत सर लोग तरस खा के उनको donations भी देते हैं, सरकारी hospital को तो देते हैं, कुछ लोग private hospital को भी donation देते हैं, तो check करो कि donation का पैसा दिया गया है, क्या वो illegal purpose के लिए ऐसे होता है, प्रता चले हो हॉस्पिटल के डिरेक्टर घर में लेके चलेगा है पैसे को, कि अगर hospital में donation मे यह हुरी है, तो वो hospital के लिए use होना चाहिए, किसी ओर purpose के लिए use नहीं होनी चाहिए, यही सब बतारा है, कि donations जो आरही है, वो सारा पैसा, जितने भी subscriptions हैं, लिखा है नहीं사, कई przeci'd multi थ्कूछ वाना सारा शाथ है, वो सारा कि उत्रीम पैसे हैं, जितने बी grants अर हैं, वगा नीचिर किया proper staff को salary दी जारी है ने जी जारी है क्या होस्पिटेल में doctor بنने के लिए जो एक qualification चाहिए होती है क्या वो qualification meet हो रही है या नहीं हो रही है प्लस ये जाकर चेक करो हो приним 16 पिसे इस इसने किटने इमएंटरि किने जितने वो दिछारे हैं उतने हैं या नहीं है दोनों में फरक समझो देखो, सोसाइटी जो होती है ना, इंडिया में सोशल वेलफिर करने के लिए बनती है, लोगों का भला करने के लिए बनती है जिसका बेस्ट एक्जामपल आगर आपको पता हो बींग यूमन फांडेशन, सलमान खान की है जो बींग यूमन फांडेशन रिलाइंस फांडेशन, रिलाइंस वालों अपनी फांडेशन बना रखी है टाटा वालों की फांडेशन बनी हुए टाटा फांडेशन, वो कैंसर पेशेंट्स का ट्रीटमेंट करते हैं तो यह सब जो इंडिया में बनती हैं, यह societies होती हैं, और इंडिया में अगर आपको society बनाना तो आप पर तीन रास्ते होते हैं, आप चाहो तो as per society registration act बना सकते हो society, as per societies registration act बना सकते हो, अपनी society को इंडिया में register करा सकते हो, चाहो तो आप as per trust act अपने आज society को रिस्टा करा सकते हो और चाहो तो as per companies act आप section 8 company बना सकते हो आप लोग उने company आप में पढ़ा होगा ना section 8 company बनती है non-profit के लिए 2013 आप section 8 non-profit company बना सकते हो तो इंडिया में एक होती society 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 का मतलब काम क्या social welfare करना हो और ये इंडिया में तीन तरीके से बनती है society act से भी trust act से भी company से भी हर law के अपने फायद है अपने रुकसान है उसके बारे मैं तुमें डिटेल में बात नहीं करूंगा लेकिन सिर्फ इतना बता रहा हो भी यह आपे कि अलगला एक से बनती है और इनका काम social welfare करना होता है लेकिन cooperative societies जो इंडिया में बनती है वो profit earn करने के लिए बनती है profit earn करने के लिए बनती है जिसका best example अगर आपने सुना हो एक cooperative society का नाम बताए तो marketing federation marketing federation को पता है कोन है आप अमूल का बटर खाते हो ना अमूल ही नहीं का ब्रैंड है अमूल के जो marketing देखते हैं वो सब यही cooperative society देखती है इस society का नाम है marketing federation cooperative limited जब आप अमूल का बटर खाते हो तो उसके पीछे लिखा होगा marketing federation cooperative limited और आपको पता अमूल तो profit earn करी रही है तो अब बच्चा पूछता है कि सर पहले तो societal profit society corporate society उन फरक्लियर हो गया है cooperative society क्यों बनाई तो सर cooperative society का main बनाने का logic पता है क्यों होता है cooperative society में खाली वही members बनते हैं only वही लोग member बन सकते हैं जिनका objective common होता है जिनका objective common होता है and जो उसी business से related जुड़े होए लोग होते हैं जैसे example लेके बात करूँ तो आपको पता होगा यह बात अमूल जो है मैं कह सकता हूँ कि अमूल जो है वो dairy product में deal करता है milk हो गया, butter हो गया, दही हो गया, घी हो गया यह इन सबसीटर में deal करता है तो आपको पता है अमूल के अंदर जितने भी member है उस cooperative society की जितने भी members हो सब farmers ही है वो सब कौन है, farmers ही है, dairy farmers है, जो उसको चला रहे हैं तो यह लोग ना बाहर के बंदे को नहीं जोड़ते, अच्छा समान जिसको मर्जी बेचें जैसे समान तो कोई भी खरीच सकते है, मैं भी खरीच सकते हैं, आप भी खरीच सकते हैं जो customer है वो कोई भी हो सकते हैं, लेकिन जो इनकी cooperative society की member बनेगा जो इस संस्था को चलाएगा, जो इसमें invest करेगा, वो खाली कोन होंगे, farmers होंगे सेम ऐसे ही, इंडिया में अलग-लग cooperative societies बनती हैं, जैसे यह तो हो गई, कौनसी वाली cooperative societies, dairy वाली cooperative societies, ऐसे ही इंडिया में housing cooperative societies भी बनती हैं अच्छा तो यहाँ पर जो भी लोग होंगे, वो वही लोग होंगे, जिनका इस construction line से link होगा, जिनको इस construction की समझ होगी, वही लोग इसके क्या बनते हैं, member बनते हैं जो construction line से connected होगे, वही लोग क्या बनते हैं, इसके member, इन्हें हम बोलते हैं, housing cooperative society, जो बड़ी-बड़ी मकान बनाकर बेशने हैं, बड़ी-बड़ी societies की form में अचा लेकिन अगर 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 आगर है आप Reliance के Tata के member बनना चाहते हैं, member का मतलब क्या था shareholder, लेकिन अगर Reliance के Tata के shares खरीदना चाहते हैं, वह यह बोलते हैं, कि अगर आपको हमारे business की knowledge है, तभी आप हमारे shareholder बनोगे, नहीं, Reliance का share तो भले ही मैं किसी भी background से हो, मैं क्या बन सकते हो, member बन सकते हो, तो profit अन करने के लिए बनती हैं, लेकिन अपने members किसको बनाती है, outside रोग नहीं बनाती, उनी लोगों को बनाती है, जो इनकी field की क्या रखते है, knowledge रखते है, बात समझ आ गई जी, तो यह होता है cooperative society का concept, तो cooperative societies क्यों बनाई जाती है, cooperative society में क्य क्या फर्क होता, आपको यह समझ, आ गया, अच्या, और भी cooperative societies होती है, जैसे housing cooperative societies, ऐसी होती है, credit cooperative societies, सुना है कभी, credit cooperative societies वो होती है, जो लोगों को loan provide करती है, मतलब यहाँ पे होता पता है क्या है, कुछ members मिलके अपना पैसा इकठा कर देते हैं, और उस में से जिस बन्दे क पैसा है, जैसे माल लो, इस credit cooperative society के अंदर 50 member है, माल लो इन सबने 2-2 लाग रपे deposit कर दिया, 2 लाग इच सबने क्या कर दिया, deposit कर दिया, अच्छा, अगर 2 लाग सबने deposit कर दिया, तो मैं कह सकता हो, credit cooperative society के अंदर 1 करोड का fund लिकटा हो गया, fund collect हो गया, अगर 2 लाग सबने दिया तो, अब ये credit cooperative society क्या करेगी, अपने ही member को, outsider को नहीं, अपने ही member को क्या कर देगी, जो इस credit का member है, अगर उसको loan चाहिए, तो उसको loan provide कर देगी, loan provide कर देगी interest पे, तो credit cooperative society को उसमें income मिलेगी, interest पे, मालोगर किसी को 5 लाग का loan चाहिए, किसी को 10 लाग का loan चाहिए, तो वो loan provide कर देगी, और अगर कोई बंदा, और जो जो आपने 2-2 लाग चाहिए, उनको तो interest मिले गई, क्योंकि देगो, credit cooperative is just like bank की तरही काम करेगी, जैसे bank क्या करता है, तुम समझो, bank के पास जब तुम FD कराते हैं, तो bank तुम्हार को FD पे 6-7% की return देता है, मालोगर तुमने bank पे 1 croda पे ज जब आप लोग members और आपने 2-2 लाग पर जमा करके अपनी cooperative society को दे दिये, तो आपको 2-2 लाग के उपर interest मिलेगा, वो कम मिलेगा, 6-7% और जब आप उसी credit cooperative society से loan लेने जाओगे, तो आपको थोड़ा से ज़्यादा महंगा मिलेगा rate of interest, लेकिन आपको loan मिल जाएगा, तो जो लोगों को लगता है कि यार हमार को अपनी cooperative society से loan लेना चाहिए तो लोग इन से loan ले लेते हैं, समझा गई, तो यह लोग जो loan देते हैं, वो खाली किसको देते हैं, इसके लिए इंडिया में cooperative banks भी बने वे हैं, और cooperative bank, अगर आपको इंडिया में cooperative bank से loan चाहिए होता तो वो पहले कहते हैं कि आप में member बन जाओ, क्योंकि अपने members को loan देते हैं, भारवालों को नहीं देते हैं, तो वो यही बता रहा है कि definition cooperative society होती है, कहा रहा है जो कि voluntarily कुछ लोग मिलकर जूड कर बनाते हैं, जिनका objective common होता है, और objective, economic objective, economic का मतलब क्या होता है in terms of money, यह लोग कमाना चाते हैं, और मगर objective common है, जैसे पहले क्या होता था, farmers क्या करते थे, middle man होते थे, middle man ही उनको निचोड देते थे, सारा पैसा बीच में वही लोग खा जाते हैं, middle man farmers को कुछ मिलता ही नहीं था, अब farmers ने क्या करना शुरू कर रहे हैं, यह best example है cooperative society का, पहले क्या क्या कर कोई farmer है, उसके अंदर pesticide provide कर रहा है, कोई farmer उसके अंदर भैसे रख रहा है, कोई farmer क्या कर रहा है, उसकी supply का काम देख रहा है, कोई farmer marketing का काम देख रहा है, सब मिलके ही आपस में संस्था को आगे बढ़ा रहे हैं, सबको objective common है, पैसा कमाना है, लेकिन सब वही लोग जुड अगर आप किसी cooperative society को audit करने जा रहे हो, तो आप क्या चेक करोगे महाँ पर, दो चीज़ चेक करोगे, एक उनकी income और एक उनकी expenditure, कि उनको पैसा कहा कहा से आ रहा है, और वो खर्चा कहा कहा कर रहे है, तो पहले तो आप महाँ पर यह देखो कि audit of income के अंदर, cooperative society के audit of income में क्य कि इनको पैसा कहा से आ रहा है, he should carefully watch the receipt of cash कहा से आ रहा है, कितना पैसा cash में रहा है, कितना नहीं, next आप यह भी देखो कि जितना भी पैसा आ रहा है, वो members के पास से आना, लिकाना cash receipt on account to share, it should be vouched with the register of members, इसका मतलब यह है, कि आप अपने shares, cooperative society, अपने shares, खाली उसी को issue कि जो उसका member है, और उस बंदे का नाम cooperative society के register of members में आना चाहिए, मैंनो तुमार को अभी थोड़ देर पहले क्या बोला था, cooperative society कें तर हर कोई बंदा member नहीं बन सकता, खाली कोन बन सकता है, जो उनका, उनके business की knowledge रखता है, और वो उसी को लोन देगी, उसी से पैसा लेगी तो जिसको उनोंने share capital issue करी, अब उनका member होगे तो उसका नाम register member में है या नहीं, आप यह चेक करोगे, है ना, next year आप यह चेक करोगे कि cash received, as again sales should be vouched with the cash member and invoice issued to the customer, also as sales account, इसका मतलब क्या है, जितना आपने cash receive करा customer से, तो उसके बदले आपने cash receive करा तो अपने कोई समान अपनी member को दोगे, तो उसका loan agreement की copy check करो, वहाँ पर जाकर, ठीक है यह सब basic बात हो गई, तो same वैसे वो था, यह वो पैसा था income का expenditure, अगर audit, sorry, अगर cooperative side ने कुछ पैसा खर्चा करा है, तो कहां खर्चा करा है, वो expenditure long term था, short term था यह देखो, और bank से match करो कि उन्होंने जो ख खर्चा दिखाया है, आपने अपने PNL account में expense दिखाया होगा ना, कि हमारा यह expenditure हुआ है, profit and loss account के अंदर income expenditure account जो बनते है, PNL account जो बनते है, आपने expenses दिखाया होगे, तो आपने expenses दिखाया है, उसकी proper entry पार हुई थी निया नहीं हुई थी, यह चेक करो, next, अगर loan किसी ने repay कर दिया है, अगर आपने किसी को loan बाटा है, तो loan की loan agreement की detail देखो, किसी ने अगर आपको loan repay कर दिया, तो उसकी detail देखो, प्लस आपने जितने भी expenses करें है, उसकी proper billing की copy दिखाओ, company को बोलो, company बोलती है, जी हमने 50RP का electricity का bill पे कर रहा है, तो हम क्या बोलेंगे, जो आपन next topic, आपका bank audit, अब यह क्या चीज है, यह देखते हैं, अच्छा bank audit start करने से पर मेरे दिमाग में एक बात आगा, यह जभी उपर stock audit पढ़ रहे थे, तो stock audit वैसे तो आपको पता होगा, जब कोई auditors, normal statutory auditor, जब CA audit करने आता है financial statement का, तो मोटा मोटा stock audit तो वही कर लेता है, माल खाली stock थोड़ी चेक करने है, उसको हरची चेक करने है, तो exactly जाकर गिन गिन के नहीं देखता है, वो overall idea लगा लेता, उपर उपर से देखे कि एक लाग unit stock पढ़ा है, दस लाग unit stock पढ़ा है, तो वह अंदाजा लगा लेता है, लेकिन अगर आप proper pure stock audit कराने चाहते हैं, हर कितना stock okay है, कितना बेकार है, कितना closing था, कितना opening है, सारी चेक करने हैं, तो आप फिर एक काम करें, internal auditor find करो और उससे stock audit करवाओ, तो फिर वो जाकर सिर्फ focus ही उसी पर करेगा, CA के पास तो और भी काम है, क्योंकि उसको statutory auditor को हर्ची चेक करनी है, अभी balance sheet में, जिरी सी रिख करते हैं, bank India के अंदर mainly दो काम करते हैं, एक करते है banking functions perform, और दूसरा वो करते है financing functions perform, banking function का मतलब क्या होता है, जो आपको चेक book issue करते हैं, तक आप check card law future में, वो सब banking function करते हैं, जो banks आपको loan देते हैं, RBI के कहने पर करते हैं, और इंडिया में banks को चलाने के लिए, इंडिया में एक अलग से act भी बना हुआ है, banking regulation act, जो भी इंडिया में banks है 1949, उनको यह भी एक फॉलो करना पड़ता है, तो कह रहा है, bank industry के अंदर बहुत जरूरी है, क्योंकि हर किसी को पैसे की जरूरा था, और पैसे कौन देता है, bank देता है, हर economy के लिए bank जरूरी है, इंडिया की financial market को grow करने में help करता है, और इंडिया में कह रहा है, RBI जो है, जो bank का regulator है, monetary authority है, और इसको हम central bank भी बोलते हैं, obvious ही बात है, यह जितने भी normal banks, IEC, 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 IEC से तो commercial banks हैं, इनको जो control कर रहा है, वो कौन हो था RBI, तो central bank हो गया, और रहा है, इंडिया में कहीत रह cooperative banks होते हैं, इंडिया में जैसे वैश cooperative bank का कभी आपने नाम सुना हो, वैश cooperative banks होते हैं, इनसे अगर आपको loan लेना है, तो आपको पहले income member बनना पड़ता है, लेकिन normal commercial bank से loan लेना है, आपको उनका shareholder बनना जोगरी नहीं है, कुछ इंडिया में development banks होते हैं, कुछ payment banks होते है payment banks example pay ATM, यह payment bank में आता है, small finance bank, जैसे अपने नाम सुना होगा, अचकल AU small bank, AU small finance bank का अभी नाम सुना होगा, यह वो bank होते हैं, जो ज़्यादा बड़े level पर deal नहीं करते हैं, छोटे level पर deal करते हैं, छोटा मोटा loan देते हैं, तो अलग लग तरीके के इंडिया में banks होते हैं, सबका बन्या criteria लगे, तो कहरा, अगर आप bank audit करने जाते हो, तो bank की financial statement जो बनती है, वो banking regulation act 1949 के schedule 3 के according बनती है, और उनका format यह रहा, और फिर आप बागी तो मेरा को समझाने की जूरत नहीं है, बागी तो इसमें फिर वो ही है, कि जब आप bank audit करोगे तो आप क्या के चेक करो कितना पैसा लोन की फॉर्म में बाटा, उसको चेक करो, कितना पैसा उनके पास cash in hand है, है ना बाकी basic चीज़ उनसे verify कर लो, खतम, इसमें यह सब है, वो सारी जितनी भी item balance sheet में दी हुए ना, उसको इन्होंने point बना कर डाल दिया, नेक्स अधा audit of trust, यह तो बेकार है, trust को audit करने के लिए, trust क्या है, अभी इसके बारे में तुम पहले उपर पढ़ चुक है, hospital इंडिया में trust की form में बनते है, अगर उनको audit करना होगा, तो कैसे करोगा है, या तो society act में मना लो, या sectionate company में मना लो, या trust act में मना लो as a trust, इसी तरीके से बनती है, trust को audit करोगा है, तो क्या check करोगे, trust ने कितनी donation ली, annual subscription कितना कुछ लोग ऐसे हैं, जो monthly पैसा देते हैं, तो यहाँ पे school qualities के अंदर कुछ school ऐसे हैं, तो monthly पैसा लेते हैं, वो subscription होगया, जैस सरकारी school है, वो इंडिया में trust की form में बने है, तो उनका main objective fees ले, मलब पैसा कमाना नहीं है, लेकिन फिर भी वो बच्चों से कुछ fees लेते हैं, मन्तली साट रपे महिना, सो रपे महिना, तो वो monthly subscription हो, कितना पैसा school को monthly fees में आ रहा है, कितना पूरे साल में आ रहा है, उसको फिर match करो, कितने बच्चे हैं, उदर से payment collect करके मिला लो उ कर, और last topic आता audit of municipalities and panchayat, अचा गाउं में panchayat पे भी पैसा होता है, municipality पैसा होता है, आपको बता हूं, municipality पे भी fund होता है, इनको सरकार fund देती है, कि आप आसपास के local एक भला करने के लिए municipality को fund दिये जाते हैं, तो वो उस fund को धंसे जुस करें, municipality को काम लोड़े तब नालि पैसे statement के हम यह जा के चेक करेंगे, next, इनको जो money मिली थी, उन्होंने जिस purpose के लिए पैसे के लिए पैसा के लिए पैसा देती है, कि आप इस पैसे को गलिया मना ले में, नालिया मनाने में, इन सब्सीच में गटर बगएर की सपाई करने में, cleaning करने में लगाओ, तो लगा हैं, उनको वो खर्चने की power थी या नहीं थी, और उन्होंने अगर ज्यादा पैसा खर्च दिया, huge financial expenditure क्यों खर्च दिया, कि इतना पैसा खर्चने की जो थी भी नहीं थी, कई बार ऐसा होता है, रोड वो, गली मोले में, नाली बनवाने में खर्चा आया, दिखा दिया इन मैराथान भी खतम हो गया, I hope आपको अच्छा लगा होगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, यह सब्सक्राइब नहीं कर रहा है, although मैंने fast fast कराया, क्योंकि मैं को आखरी में मैराथान को मैराथान की तरहीं से लिनता, लेकिन फिर मैंने कोशिश करेगी, सब कुछ कवर कर दे अगर तुमने नंग से कर लिया तो तुमारे नंबर दो आएंगे बढ़िया, यह तो मेरा प्रामिस है, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, सार में बैल आइकन को प्रेस कर दो, कर दो कर दो भी तक नहीं कर रहा है तो, ताकि आपको मेरे यू नियू वीडियो की तो